Hello friends, Shanu here. दोस्तों, आज मैं आपको सुनाऊंगी थ्रिलर मिस्ट्री सस्पेंस से भरपूर कहानी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें सो that जैसे ही चैनल पर न्यू स्टोरी अपलोड हो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए, क्योंकि मैं आपके लिए लाती हूँ एक ही बार में कंप्लीट स्टोरी, ताकि आप इंजॉय कर सके without interruption, seamless listening experience. चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी।
मंगलवार 6 जनवरी। चल भीड़ू, तेरी जमानत की कार्यवाही पूरी हो गई है। जीत सिंह ने सिर उठाकर उस हवलदार की तरफ देखा जो जंगले के सिंचों के पार से उससे मुखातिब था। उसने दरवाजा खोला तो जीत सिंह ने जेल की कोठरी से बाहर कदम रखा। वो एक लगभग 28 साल का मामूली शक्ल सूरत वाला दुबला पतला युवक था। उसके सर के बाल घुंघराले और घने थे, भवें भारी थी और कभी मूछें भी वैसी ही भारी होती थी। लेकिन मुंबई में एक जौहरी की सेफ खोलकर उसमें से बारह लाख रुपए लूट जाने की वारदात के बाद जब वो गोवा खिसक गया था तो अपनी सूरत में तब्दीली लाने की नीयत से उसने मूछें मुंडवा दी थी और दोबारा कभी फिर रखने की कोशिश नहीं की थी। पुलिस को उसका तीन दिन का रिमांड मिला था, जिसके दौरान हवालात में उसकी खासी डंडा परेड हुई थी, लेकिन उसने अपनी ये जिद नहीं छोड़ी थी कि वो बेगुनाह था और उसे खामखा फंसाया जा रहा था। सुपर सेल्फ सर्विस चोर की डकैती में उसका कोई हाथ नहीं था और जब उसका कोई हाथ नहीं था तो डकैती में शरीक लोग उसके कोई सगी साथी क्यों कर हो सकते थे। डकैती की वारदात पिछले मंगलवार को हुई थी। उससे अगले रोज यानी कि बुधवार को वो सुपर स्टोर में ही हिरासत में ले लिया गया था। अगला पूरा रोज उसे पुलिस ने तारदेव थाने में रखा था और फिर शुक्रवार सुबह ग्यारह बजे उसे मैजिस्ट्रेट के सामने पेश किया गया था और तीन दिन का रिमांड हासिल किया था। रिमांड के तीसरे दिन यानी कि पिछले रोज सोमवार को उसे जेकब सर्कल के पुलिस लॉकअप में ले जाया गया था। वजह वजह आइडेंटिटी परेड थी, जिसका इंतजाम जेकब सर्कल के पुलिस लॉकअप में ही था, जहां की उसे एक स्टेज जैसे प्लेटफॉर्म पर पांच अन्य उसी के कद काट के लोगों के बीच खड़ा करके गवाह की शिनाख्त के लिए पेश किया गया था। गवाह कौन था जीत सिंह नहीं जानता था, स्टेज के किनारे पर फ्लोर लेवल पर पांच छह फ्लड लाइट्स लगी हुई थी, जिनका रुख उनकी तरफ था। उस चौंधियाहट के पार कहीं गवाह मौजूद था, जिसके सिर्फ कद काट का ही अंदाजा उसे हो पाया। इन छह आदमियों को गौर से देखो, पुलिस का हुक्म हुआ था। गवाह ने हुक्म की तामील में क्या किया था, जीत सिंह नहीं सका था। वो शख्स इनमें है क्या? है बाप, उसे गवाह की संशक आवाज सुनाई दी। पक्की बात? हाँ बाप। कौन सा है? बाएं बाजू से दूसरा। बाएं बाजू से दूसरा? जीत सिंह का दिल डूबने लगा। बाएं बाजू से दूसरा तो वही था, यानी कि पुलिस ने उसके खिलाफ एक चश्मदीद गवाह खोद निकाला था। लेकिन किस चीज का चश्मदीद गवाह था वो? क्या देखा था उसने? किसी ने कुछ नहीं बताया। उसे वापस तारदेव थाने लाया गया, जहां की चश्मदीद गवाह के हवाले से उसे फिर हड़काया गया, फिर से डंडा परेड की गई, लेकिन ये नहीं बताया गया कि वो गवाह कौन था और किस वाकये का चश्मदीद गवाह था। भीतर से बहुत डरा हुआ जीत सिंह एक अंत प्रेरणा के तहत फिर भी अपने इस बयान से फिर कर नहीं दिया कि डकैती में उसका कोई हाथ नहीं था। चौथे दिन उसे फिर अदालत में मैजिस्ट्रेट के सामने पेश किया गया था और पुलिस ने आठ दिन के रिमांड की दरख्वास्त पेश की थी, जिसका उसके वकील ने जमकर विरोध किया था। योर ऑनर, वकील की पुरजोर आवाज तब भी उसके कानों में गूंज रही थी। मेरा मुवक्किल उस सुपर स्टोर से महज एक सूटकेस खरीदने गया था। उसे ना तो वहां पड़ी डकैती की कोई वाकफियत थी और ना उसे मालूम था कि जिस सूटकेस को उसने अपने लिए पसंद किया था उसमें पुलिस डकैती का पैसा बंद होने की अपेक्षा कर रही थी। अपेक्षा नहीं कर रही थी, सरकारी वकील ने विरोध जताया था। यकीनी तौर से जानती थी कि डकैती का माल उसी सूटकेस में बंद था, जिसे खरीदने के बहाने मुलाजिम अगले रोज मौकाए वारदात पर वापस लौटकर आया था। I object your honour. Your honour, मेरा मुवक्किल वहां वापस नहीं लौटा था। वो पहली बार वहां पहुंचा था। वो मामूली सूटकेस खरीदने के मामूली काम को अंजाम देने के लिए। ये मेरे मुवक्किल की बदकिस्मती थी कि इत्तेफाक से उसने वही सूटकेस पसंद किया जिस पर पुलिस की निगाह थी। वो एक आम सूटकेस।
वो आम सूटकेस नहीं था, वो एक खास सूटकेस था जिसमें डकैती की रकम का हिस्सा बंद था। तो फिर वो रकम सूटकेस में से बरामद क्यों नहीं हुई? यही तो पुलिस जानना चाहती है। यही जानने के लिए तो मुलजिम जीत सिंह का रिमांड लिया गया था। जो रकम पुलिस ने खुद अपनी आंखों से उस सूटकेस में बंद देखी थी, वो कहाँ गायब हो गई थी? क्यों कर गायब हो गई थी? किसने किया था उसको गायब? किसी के भी किए गायब हुई हो, मुवक्किल के लिए गायब नहीं हुई थी। डकैती किसी अकेले आदमी का काम नहीं होता, उसमें यकीनन इसके साथ कई लोग शामिल होंगे। उस काम को जरूर इसके किसी डकैती के जोड़ीदार ने अंजाम दिया था। आई ऑब्जेक्ट योर ऑनर, जब मेरा मुवक्किल डकैत नहीं तो इसका जोड़ीदार कहां से आएगा? ये डकैत है और बराबर है। इसके खिलाफ बिना कोई पुख्ता सबूत पेश किए इसे डकैत ठहराना नाइंसाफी है। ये आदमी एक नोन वॉल्ट बस्टर है, एक शातिर ताला तोड़ है। योर ऑनर, मैं अपने क्लाइंट पर ऐसे बेजा इल्जामात की पुरजोर मुखालफत करता हूँ। मेरा क्लाइंट एक हुनरमंद आदमी है जो कि जिन तालों की चाबियां खो जाती हैं उनकी डुप्लीकेट चाबियां बनाने का काम करता है, जो कि इसकी रोजी रोटी का जरिया है। ये वॉल्ट भी खोल सकता है। सकने में और करने में फर्क होता है। ये तो ऐसा ही हुआ जैसे किसी बॉक्सर को इसलिए कातिल करार दिया जाए क्योंकि वो घूसा मारकर किसी की खोपड़ी खोल देने में सक्षम है। एक डॉक्टर को इसीलिए कातिल करार दिया जाए क्योंकि वो ऐसा इंजेक्शन देने का हुनर जानता है जो कि किसी के दिल की धड़कन रोक सकता है। दैट्स इनफ, मैजिस्ट्रेट सख्ती से बोला। I am sorry your honour. Your honour, सरकारी वकील बोला, ये नोन बैड कैरेक्टर है। पुलिस को इस पर पहले से शक है कि कुछ महीने पहले जौहरी बाजार के एक शोरूम की सेफ खोलकर उसमें से बारह लाख रुपए पार करने की वारदात में इसका हाथ था। Your honour, this is nothing but character assassination. But this man has no character. How can I assassinate? Your honour, your honour, I object to this uncharitable remark as impertinent, irrelevant, immaterial.
ऑब्जेक्शन सस्टेन्ड, मैजिस्ट्रेट बोला। Thank you your honour. पिछले केस का हवाला पब्लिक प्रोसिक्यूटर ने दिया है। क्या मुलजिम उस केस में गिरफ्तार हुआ था? सरकारी वकील ने अपने बाजू में बैठे एक इंस्पेक्टर से खुसर फुसर की और फिर बोला, नो योर ऑनर। क्या प्रोसिक्यूशन तीन दिन के रिमांड के बाद ये स्थापित करने की स्थिति में है कि वारदात के वक्त मुलजिम मौकाए वारदात पर या उसके इर्द गिर्द कहीं मौजूद था? उस सवाल से ही जीत सिंह का सांस सूखने लगा था, क्योंकि जवाब से वो वाकिफ था। पिछले रोज की आइडेंटिटी परेड का सस्पेंस अब खत्म होने वाला था। सरकारी वकील और इंस्पेक्टर में फिर खुसर फुसर हुई। फिर पुरजोर अंदाज से पहले इंस्पेक्टर ने और फिर सरकारी वकील ने सहमति में सिर हिलाया। दोनों ने चैलेंज भरे अंदाज से जीत सिंह की ओर देखा। जीत सिंह का दिल डूबने लगा। यस योर ऑनर, सरकारी वकील कुटिल स्वर में बोला। उस जवाब से जीत सिंह का वकील भी हड़बड़ा गया। सशंक भाव से उसने जीत सिंह की तरफ देखा। जीत सिंह उससे निगाह मिलाने की ताव ना ला सका। वो परे देखने लगा। इतने में ही उसके वकील पर ऐसी प्रतिक्रिया हुई जैसे वो तस्लीम कर रहा हो कि केस उसके हाथ से निकला जा रहा था। प्रोसिक्यूशन क्या स्थापित कर सकता है? मैजिस्ट्रेट ने पूछा। ये कि मुलजिम मौकाए वारदात पर मौजूद था या ये कि वो वारदात के वक्त के आसपास मौकाए वारदात के इर्द गिर्द कहीं मौजूद था? इर्द गिर्द कहीं मौजूद था योर ऑनर। वारदात से पहले या बाद में? पहले योर ऑनर, एन पहले। कहा? सुपर स्टोर की इमारत के बाजू में एक गली है जिसमें अमूमन कोई आवाजाही नहीं होती। उस गली में स्टोर का एक दरवाजा है जो हमेशा बंद रहता है और स्टोर के मालिक की आवाजाही के लिए सिर्फ उसी के लिए द्वार खोला जाता है। उस दरवाजे में एक बिल्ट इन लॉक है जिसे अंदर और बाहर दोनों तरफ से खोला जा सकता है। प्रोसिक्यूशन ये कहना चाहते हैं कि दरवाजा स्टोर के मालिक के अपने इस्तेमाल के लिए है। सिर्फ अपने इस्तेमाल के लिए योर ऑनर, एक्सक्लूसिव यूज के लिए। हम्म, प्रोसीड। योर ऑनर, उस दरवाजे के आगे सीढ़ियां हैं जो सीधे ऊपर मालिक के ऑफिस और अकाउंट ऑफिस तक जाती हैं। मुलजिम पर पुलिस का इल्जाम है कि उसने दरवाजे के रास्ते अपने और अपने साथियों के लिए अकाउंट्स ऑफिस तक पहुंच बनाई और वहां डकैती डाली। मुलजिम एक एक्सपर्ट ताला तोड़ है, इसलिए ये उसके लिए मामूली काम था।
I object your honour, Jeet Singh का वकील बोला, ये मेरे क्लाइंट पर बेजा इल्जाम है। Your honour, सरकारी वकील बोला, I object to this objection as it is premature. अभी your honour के सवाल का जवाब पूरा करने का मौका मुझे नहीं मिला है। Objection overruled. You may proceed mister public prosecutor. Thank you your honour. As per record prosecution ने यह दावा किया है कि वो स्थापित कर सकता है कि मुलजिम वारदात के वक्त मौकाए वारदात के करीब मौजूद था। यस your honour. कैसे? एक चश्मदीद गवाह के जरिए। इस केस की तफ्तीश में लगे पुलिस अधिकारियों ने अपने भरपूर मेहनत से एक ऐसे शख्स को खोज निकाला है जिसने अपनी आंखों से मुलजिम को सुपर स्टोर के बाजू की गली में स्टोर मालिक के एक्सक्लूसिव इस्तेमाल में आने वाले बंद दरवाजे के करीब मंडराते देखा था। मैजिस्ट्रेट प्रभावित दिखाई देने लगा था। अगर मुलजिम उस गली में ताला खोलने के लिए मौजूद नहीं था, सरकारी वकील बोला, तो भी क्या अपनी वहां मौजूदगी की ये कोई वजह बता सकता है? मैजिस्ट्रेट ने जीत सिंह की तरफ देखा। मैं वहां मौजूद नहीं था, जीत सिंह दयनीय स्वर में बोला। तुम चश्मदीद गवाह को नहीं झुटला सकते, सरकारी वकील कहर भरे स्वर में बोला। Objection your honour, Jeet Singh का वकील बोला, मेरे क्लाइंट को धमकाने की कोशिश की जा रही है। ऑब्जेक्शन ओवररूल्ड, मैजिस्ट्रेट बोला, गवाह को पेश किया जाए। तब जैसे जीत सिंह के बुरे कर्मों के फल के तौर पर प्रोसिक्यूशन के स्टार अट्रैक्शन वो चश्मदीद गवाह पेश हुआ। उसने बाइबल पर हाथ रखकर सच बोलने की कसम दोहराई। तुम्हारा नाम? सरकारी वकील ने पूछा। गाइलो, गवाह बोला। क्या काम करते हो? टैक्सी चलाता है। मंगलवार 30 दिसंबर की शाम को तुम तारदेव के इलाके में स्थित सुपर सेल्फ सर्विस स्टोर के सामने मौजूद थे क्या? ऐसा ही था। टाइम का कोई अंदाजा है क्या? शाम का टाइम था। अरे शाम तो बहुत लंबी होती है, मैंने घड़ी वाले टाइम की बाबत सवाल किया है। घड़ी का टाइम? हाँ, साढ़े पांच से ऊपर का था बाप। कितना ऊपर था? यही कोई पांच मिनट। यानी कि पांच पैंतीस के करीब तुम तारदेव में सुपर सेल्फ सर्विस स्टोर के सामने मौजूद थे। मैं ऐसा ही तो बोला बाप। वहां क्या कर रहे थे? अपनी टैक्सी में बैठेला था, पैसेंजर के इंतजार में। टैक्सी कहाँ खड़ी की थी तुम्हारी? स्टोर की बाजू में, बाजू की गली के सामने।
गली के सामने क्यों? स्टोर के सामने क्यों नहीं? स्टोर के सामने स्टोर का डोरमैन नहीं खड़ा होने देता, इसलिए पैसेंजर के लिए बाजू हटकर इंतजार करता था। क्या ये सच है कि तुम्हारी टैक्सी ऐसी जगह खड़ी थी कि तुम स्टोर की मेन एंट्रेंस को भी देख सकते थे और बाजू की गली में भी झांक सकते थे? सच है। तुमने गली में कुछ देखा? देखा। क्या देखा? एक भेड़ू बाजू के बंद दरवाजे के सामने खड़ेला था। क्यों? मालूम नहीं, शायद भीतर जाना मांगता था। लेकिन वो दरवाजा तो बंद रहता है। मेरे को नहीं मालूम बाप, मेरे को खाली ये मालूम कि वो उधर उस दरवाजे पर खड़ेला था। तुम्हारे सामने वो दरवाजा खुला था और वो आदमी उसके भीतर दाखिल हुआ था क्या? नक्को। तो क्या किया था उसने? मेरे को नहीं मालूम। क्या मतलब? तभी मेरे को पैसेंजर मिल गया था और मैं उधर से चला गया था। आई सी। लेकिन जाने से पहले तुमने उस शख्स की सूरत देखी थी क्या? बरोबर। ठीक से देखी थी ना? हाँ। उधर सूरत ठीक से देखने लायक रोशनी थी क्या? बरोबर थी। गली के दहाने पर स्ट्रीट लाइट जलता था, उसका लाइट दरवाजे तक पहुंचता था। गुड। बहरहाल तुमने उस शख्स की सूरत इतनी ठीक से देखी थी कि दोबारा देखते ही तो पहचान लेते। हाँ। फिर दोबारा देखी थी? हाँ। कब, कहां, कैसे? कल आफ्टरनून में जेकब सर्कल के पुलिस लॉकअप में पुलिस के दिखाई। लिहाजा तुम पुलिस द्वारा ऑर्गेनाइज की गई आइडेंटिटी परेड में शामिल थे। हाँ। जहां तुमने उस शख्स को साफ पहचाना था जो कि मंगलवार तीस तारीख की शाम को तारदेव में सुपर सेल्फ सर्विस स्टोर के बाजू की गली में उधर के बंद दरवाजे के करीब खड़ा था। हाँ। वो शख्स तुम्हें इस वक्त इस अदालत में दिखाई दे रहा है क्या? नहीं। अब अदालत को बताओ कि वो शख्स। सरकारी वकील ठिठका, हक बकाया। उसने अपने स्टार विटनेस की तरफ देखा। अभी क्या बोला तुमने? वो बोला। मैं नहीं बोला, गवाह बोला। नहीं बोला? किस बात को नहीं बोला? वो आदमी इधर नहीं है। कौन आदमी इधर नहीं है? जिसको मैं पिछले मंगलवार को तारदेव में गली में देखा और कल सोमवार को जेकब सर्कल पर आइडेंटिटी परेड में देखा। क्या वो आदमी इधर नहीं है? ऐसा ऐसा इश तो बोला मैं।
जो आदमी इस वक्त मुलजिम के कटघरे में खड़ा है, क्या ये वो आदमी नहीं है? नहीं है। लेकिन कल आइडेंटिटी परेड में तो तुमने इसकी साफ शिनाख्त की थी। इसकी नहीं बाप, उस भेड़ों की जिसे कि मैंने तारदेव में गली में देखा था। तो ये वो शख्स नहीं है? नहीं है, ये वही शख्स है। इसी को कल जेकब सर्कल के लॉकअप में पांच और आदमियों के साथ तुम्हारे सामने पेश किया गया था। लेकिन ये वो भेड़ू नहीं है, ये यकीनन वही है। तमाम पुलिस वाले इस बात के गवाह हैं। अगर यही भेड़ू कल शिनाख्ती परेड में शामिल था तो मेरे से इसकी शिनाख्त में मिस्टेक हुआ था। मैं सॉरी बोलता है, मैं अब पक्की करके बोलता है कि ये वो आदमी नहीं है जिसे मैंने पिछले मंगलवार को तारदेव में सुपर स्टोर के बाजू की गली में देखा था। तुम झूठ बोल रहे हो, सरकारी वकील गरजा। तुम अदालत में बाइबल पर हाथ रखकर कसम खाने के बावजूद झूठ बोल रहे हो। जानते हो अदालत में झूठी गवाही देने की सजा क्या होती है? योर ऑनर, जीत सिंह का वकील बड़े उच्च स्वर में बोला, नोट किया जाए कि मेरे फाजिल दोस्त सरकारी वकील साहब अपने ही गवाह को झूठा करार दे रहे हैं। मैजिस्ट्रेट ने सरकारी वकील की तरफ देखा। I am sorry your honour, निगाहों से अपने गवाह पर भाले बर्छियां बरसाता सरकारी वकील बोला, मुझे खेद है कि जो बयान सामने आया है उसके लिए मैं तैयार नहीं था। सिखा पढ़ाकर तैयार किए गए गवाह जीत सिंह का वकील बोला, यूं ही ऐन मौके पर गड़बड़ा जाते हैं, कुछ का कुछ बोल देते हैं। असल में आपको खेद इस बात का है कि मिस्टर पब्लिक प्रोसिक्यूटर कि आपका तोता आपका सिखाया बयान ठीक से नहीं रट सका। I object your honour. Sustained, magistrate सख्ती से बोला, no personal remarks mister defence attorney. I am sorry your honour, अपनी विजयी मुस्कुराहट को भरसक छुपाता जीत सिंह का वकील बोला, आई विड्रॉ माई कमेंट्स। लेकिन कमेंट्स ने जो नुकसान करना था वो तो हो ही चुका था। मैजिस्ट्रेट के जहन में ये बात बैठ चुकी थी कि कथित चश्मदीद गवाह पुलिस का पढ़ाया तोता हो सकता था। फिर खुद मैजिस्ट्रेट गवाह से मुखातिब हुआ, इधर मेरी तरफ देखो, वो बोला। गवाह ने आदेश का पालन किया। तुमने एक आदमी को मौकाए वारदात के करीब देखा था, फिर तुमने उस आदमी की आइडेंटिटी परेड में शिनाख्त की थी, ठीक? गवाह ने सहमति में सिर हिलाया। अब तुम कहते हो कि कटघरे में खड़ा मुलजिम वो आदमी नहीं है?
गवाह ने बड़े नर्वस भाव से अपना एक कान खुजाया, एक सतर्क निगाह फिर मुलजिम पर डाली और फिर कठिन स्वर में बोला, साहब, कल मुझे लगा था कि ये वही आदमी था, लेकिन अब मैं इसे इतने करीब से देख रहा हूं तो लग रहा है कि ये वो आदमी नहीं है। लग रहा है यानी कि तुम यकीनी तौर से नहीं कह सकते कि ये वो आदमी नहीं है? साहब, हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। एक जवाब दो, क्या ये वो आदमी है? साहब, मैं बाइबल पर हाथ रख के सच बोलने का कसम खाया, मैं झूठा जवाब नहीं दे सकता। इस भीड़ू की बाबत मेरे को डाउट, मैं कील ठोक के ऐसा नहीं बोल सकता कि ये वही भीड़ू है। कल तो सरकारी वकील चिढ़कर बोला, कील ठोक कर ही कहा था। जब अदालत खुद गवाह से सवाल कर रही है, मैजिस्ट्रेट सख्ती से बोला, तो पब्लिक प्रोसिक्यूटर के दखल अंदाज होने की जरूरत नहीं है। I beg your pardon your honour. ये गवाह कंफ्यूज हो चुका है। कंफ्यूजन की अपनी मौजूदा स्टेज में ये मुलजिम के शिनाख्त के मामले में कोई पुख्ता बात कहने की पोजीशन में नहीं है। This court now decline to accept him as a trustworthy witness against the accused. He may be dismissed. सरकारी वकील ने गवाह को कटघरे में से हट जाने का इशारा किया। गवाह ने आदेश का पालन किया। सरकारी वकील के साथ बैठा इंस्पेक्टर आग्नेय नेत्रों से उसे घूरता रहा। Mister public prosecutor may proceed with his case, पर मैजिस्ट्रेट बोला। Your honour, सरकारी वकील बोला, मौजूदा हालात में अपने विटनेस को विदड्रॉ कर लेने के अलावा मेरे पास और कोई चारा नहीं था। मौजूदा हालात में मुलजिम से उसका गुनाह कबूलवाने के लिए पुलिस को फर्दर रिमांड की जरूरत है। मैं अदालत से दरख्वास्त करता हूं कि आठ दिन का further remand. Your honour, Jeet Singh का वकील बोला, किसी बेगुनाह से उसका गुनाह तीन दिन में भी नहीं कबूलवाया जा सकता, आठ दिन में भी नहीं कबूलवाया जा सकता, अस्सी दिन में भी नहीं कबूलवाया जा सकता। मैजिस्ट्रेट का सिर सहमति में हिला। और फिर इस हकीकत पर भी गौर फरमाया जाए कि इस वक्त हमारी दरख्वास्त सिर्फ बेल की है। जमानत हो जाने से मुलजिम बेगुनाह साबित नहीं हो जा रहा। आइंदा दिनों में पुलिस मेरे मुवक्किल के खिलाफ अगर कोई पुख्ता सबूत मुहैया कर सकती है तो उसे पूरा अख्तियार है मेरे मुवक्किल की बेल को कैंसिल करा लेने का और उसे फिर गिरफ्तार कर लेने का। मौजूदा हालत में जबकि पुलिस इसके खिलाफ कुछ भी साबित कर पाने में असफल रही है, इसको पुलिस हिरासत में रहने देना इसके साथ जुल्म होगा। इसके मौलिक नागरिक अधिकारियों का अधिकारों का हनन होगा।
ये इसको गुनेगार साबित किए बिना गुनेगार ठहराने के समान होगा। मैजिस्ट्रेट ने सरकारी वकील की तरफ देखा। योर ऑनर, पुलिस की तफ्तीश अभी अधूरी है। पुलिस को केस की तफ्तीश के लिए काफी वक्त नहीं मिल पाया है। ये निराधार बात है योर ऑनर, जीत सिंह का वकील बोला। पुलिस का अपना गवाह ना मुकर गया होता तो तफ्तीश मुकम्मल थी। तो पुलिस की निगाहों में मेरे मुवक्किल को सजा हो जाना महज वक्त की बात थी। अब अपना ही गवाह दगा दे गया तो तफ्तीश नामुकम्मल होने की दुहाई दी जा रही है। मैंने कोई दगा नहीं दिया साहब, गवाह बोला। मेरे को बस मुगालता लगा और ऐसा मैं साफ बोला। ऐसा मुगालता किसी को भी। शट अप, सरकारी वकील कहर भरे स्वर में बोला और फिर संभला। आई मीन खामोश रहो, तभी बोलो जब तुम्हें बोलने के लिए कहा जाए। जब बोलने को कहा जाएगा तो तुम्हें वापस कटघरे में खड़ा होने को बोला जाएगा, समझे? बरोबर। योर ऑनर, तफ्तीश के लिए फर्दर रिमांड जरूरी है। क्यों जरूरी है? जीत सिंह का वकील बोला। तफ्तीश क्या रिमांड बिना नहीं होती? योर ऑनर, मेरे मुवक्किल से जो भी और तफ्तीश की जानी है उसकी जमानत पर रिहाई उसमें अड़चन नहीं बन सकता। मैं अपना मुवक्किल की तरफ से इस अदालत को और पुलिस को आश्वासन देता हूं कि मेरा मुवक्किल कैसी भी तफ्तीश के लिए, कैसे भी जवाब तलबी के लिए पुलिस को हमेशा उपलब्ध रहेगा। हम्म मैजिस्ट्रेट ने जोर की हुंकार भरी। क्या मुलजिम का कोई जामिन इस वक्त कोर्ट में मौजूद है? चैन की सांस लेते हुए जीत सिंह के वकील ने एडवार्डो को इशारा किया। वृद्ध एडवार्डो उठकर खड़ा हो गया और आदरपूर्ण मुद्रा बनाए मैजिस्ट्रेट की तरफ देखने लगा। इस जामीन के अलावा मैजिस्ट्रेट बोला, ये अदालत पचास हजार रुपए की कैश बेल का हुक्म देती है। योर ऑनर, सरकारी वकील बोला, कैश बेल की रकम कम है और मुझे मालूम हुआ है कि ये जामीन शहर से बाहर का है, राज्य से भी बाहर का है। मुल्क से बाहर का तो नहीं है, जीत सिंह का वकील गुस्से से बोला। अब क्या मेरे फाजिल दोस्त इस बात पर भी ऐतराज जताना चाहते हैं कि हिंदुस्तान एक है और इसमें बसने वाले सब हिंदुस्तानी हैं? यूं तो इस बात पर भी ऐतराज उठ सकता है कि मेरा मुवक्किल हिंदू धर्म से ताल्लुक रखता है, जबकि उसका जामिन गोवानी है। ऐसा भेदभाव रखना भारत की अखंडता और धर्मनिरपेक्षता की छवि धूमिल करना होगा। क्या ऐसा वांछित होगा कि?
दैट्स इनफ, मैजिस्ट्रेट बोला। मुलजिम को इस शर्त पर पचास हजार की कैश बेल पर और उसके जामीन के आश्वासन पर रिहा किया जाता है कि ये पुलिस को तहकीकात के लिए हमेशा उपलब्ध रहेगा और इस सिलसिले में संबंधित थाने में संबंधित पुलिस अधिकारी के पास नियमित हाजिरी भरेगा, जिसकी नियमितता और वक्त पुलिस खुद मुकर्रर कर सकती है। रोजाना सुबह ग्यारह बजे सर, सरकारी वकील के करीब बैठा इंस्पेक्टर, जिसका नाम गोविलकर था और तारदेव पुलिस स्टेशन से संबंधित था, बोला, रिक्वेस्ट ग्रांटेड। बेल की कार्यवाही मुकम्मल हो जाने के बाद मुलजिम जीत सिंह को आजाद कर दिया जाए। जीत सिंह ने चैन की सांस ली थी। अगर अदालत को किसी प्रकार ये खबर लग जाती कि वो पहले से ही इंदौर से बेल जंप करके भागा हुआ अपराधी ब्रह्मदत्त था, जो कि अब जीत सिंह के नाम से और कभी-कभी बद्रीनाथ के नाम से भी जाना जाता था, तो उसकी बेल ना अब ना आइंदा कभी हरगिज हो पाती। इंदौर में भी वो इस बार की तरह ही वारदात का बराबर कसूरवार था, लेकिन इस बार की तरह उस बार भी ना तो वो ऐन वारदात के वक्त मौकाए वारदात पर पाया गया था और न उसके खिलाफ कोई चश्मदीद गवाह था। तदुपरांत जीत सिंह सिर्फ आधा मिनट एडवार्डो से बात कर सका था। मैं कैश बेल के लिए तैयार होकर नहीं आया था बेटा, वो धीरे से जीत सिंह से बोला। यानी कि जीत सिंह निराश स्वर में बोला, मैं आज रिहा नहीं हो सकूंगा क्या? आज ही होगा, एडवार्डो ने दृढ़ता से कहा, आज ही होगा, मैं जाके आता हूं। वो गवाह, जीत सिंह व्यग्र स्वर में बोला, गाइलो, वो कैसे? तेरा लाइफ बचाया वो, उसी की गवाही से पुलिस का केस सॉलिड होना था, उसी की गवाही से वीक हो गया, बल्कि समझ कि बैठ ही गया। लेकिन उसने क्यों किया ऐसा? क्या सच में वो? बोलेगा बोलेगा, अभी जाने दे। एडवार्डो चला गया। फिर शाम को तारदेव पुलिस स्टेशन में बंद वो जब निराश हो चला था तो थाने के एक हवलदार ने आकर उसे वो गुड न्यूज दी थी कि आखिरकार जमानत की कार्यवाही पूरी हो गई थी। कोठरी से निकलकर उसे एक खाली कमरे में ले जाया गया था, जो कि वहां पड़ी कुर्सियों और बेंचों की वजह से वेटिंग रूम जान पड़ता था। वहां एक बेंच पर बैठा सिर्फ एडवार्डो मौजूद था।
जीत सिंह उसके पहलू में जा बैठा। एडवार्डो ने खामोशी से उसे एक सिगरेट दिया, एक खुद लिया और फिर दोनों सिगरेट सुलगाए। जीत सिंह ने बड़े तृप्तिपूर्ण भाव से सिगरेट का लंबा कश खींचा। एडवार्डो एक कोई साठ साल का लाल भभूका चेहरे वाला वृद्ध था। उसके सिर के तमाम बाल सफ़ेद थे और उसके चेहरे पर वैसे ही फ्रेंच कट दाढ़ी मूछ थी, जिनकी वजह से वो बड़ा संभ्रांत व्यक्ति लगता था। वस्तुतः वो जीत सिंह का ही बिरादरी भाई था, जो कि अभी कल की बात थी कि पणजी के डबल बुल कैसीनो की डकैती में उसके साथ शरीक था। खुद उसने डकैती से हुई महज दो लाख की कमाई से फ़िलहाल सब्र कर लिया था। लेकिन जीत सिंह के मतलब के किसी काम की उसे खबर लगती थी तो वो खबर आगे जीत सिंह को ट्रांसफ़र कर देता था। संजीदा सूरत दोनों खामोशी से धूम्रपान करते रहे। एडवार्डो एकाएक जीत सिंह बोला, यस। कोर्ट में पेशी के बाद तुम्हारी बातों से मुझे लगा था कि तुम उस गवाह की बाबत को जानते थे। उस गोवानी टैक्सी ड्राइवर गाइलो की बाबत? हाँ, क्या जानते हो उसकी बाबत? वो अपना जात भाई है। वो तो हुआ, लेकिन मेरे पर मेहरबान क्यों कर हुआ? खाम खा तो नहीं हुआ। हे भगवान, कहीं तुमने उसे कोई रिश्वत विश्वत तो नहीं दी? अब इस उम्र में मेरे को जेल जाना नहीं माँगता। तो फिर? तो फिर कोर्ट में तेरी पोशी, पेशी होने से पहले मेरे को किधर मालूम था कि पुलिस तेरे खिलाफ कोई आई विटनेस पेश करने वाली थी। मेरे को किधर मालूम था कि वो गवाह कौन था और तेरे खिलाफ क्या डैमेजिंग बात कहने वाला था। मैं कब को उसको रिश्वत पेश करता? करता तो क्या बड़ी बात थी कि वो मेरे को तभी ऑन the spot arrest करा देता। तो फिर खुदा को मानता है ना? आसमानी बाप पर तेरा कोई फेथ है ना? है तो सही। तो दुआ दे आसमानी बाप को कि जिसने तेरे लिए तेरी मौजूदा दुश्वारी खड़ी की, उसी ने तेरे लिए उससे निकलने का रास्ता खोला। गाइलो, हाँ, जिसे तुम जानते हो। अब जानता हूँ। कौन है वो? एंजो का कजन है। एंजो का? एंजो का कजन है? फर्स्ट कजन। मैं उसे नहीं जानता था, लेकिन एंजो की वजह से वो मुझे जानता था। इत्तेफाक से कोर्ट के टॉयलेट में मिल गया। उसी ने मुझे पहचाना और अपना इंट्रोडक्शन दिया। जीते, वो तेरे खिलाफ एकदम चौकस गवाह था। उसने सच में अपनी टैक्सी में से तेरे को उस गली के साइड डोर पर देखा था और बेहिचक लाइन अप में से तेरे को पिक किया था।
मेरे को भी ऐसे जान पड़ता था। जब मैंने उसे बताया कि जिस शख्स के खिलाफ वो गवाही देने जा रहा था, वो एंजो की ज़िंदगी में एंजो का may his soul rest in peace जिगरी था तो फ़ौरन उसका मिजाज बदला था। मैं मैं एंजो की मौत की वजह था। नेवर, जैसे एंजो गोली खाकर मरा था, कंपनी के बिग बॉसेस के गैराज में, वैसे तू मर सकता था। तुम दोनों मर सकते थे। मुझे अभी भी करिश्मा जान पड़ता है कि तू भाई सावंत के कब्जे में था, फिर भी ज़िंदा लौट आया था। जीत सिंह का सिर धीरे से सहमति में हिला। खड़े पैर गवाही से मुकरना बहुत जिगरे का काम था। आज कोर्ट में बहुत किरकिरी हुई पुलिस की। पुलिस उसकी अच्छी खबर ले सकती है। फिर तो जीत सिंह घबराकर बोला, वो फिर मेरी बाबत हकीकत बयान कर देगा। ऐसा नहीं होगा। इतना इग्नोरेंट नहीं है वो कि पुलिस को let down करने के अंजाम से न वाकिफ हो। तो निश्चिंत रह, उसने जो किया है खूब सोच समझकर किया है। पुलिस की कोई छोटी मोटी ज्यादती वो झेल लेगा। आखिर एंजो का भाई है। हम्म। फ़ौरन तो पुलिस भी कुछ नहीं कहेगी, क्योंकि उन्हें मैजिस्ट्रेट से शिकायत हो जाने का आदेश होगा। बहरहाल, जो हुआ अच्छा हुआ, कम से कम तेरे लिए। अब हम यहाँ क्यों बैठे हैं? वो इंस्पेक्टर गोविलकर एक नंबर का कमीना, असली पुलिसिया है। ऊपर से तेरे खास खिलाफ जान पड़ता है। रिमांड नहीं मिला इसीलिए क्या? इसलिए भी उसका गवाह मुकर गया ज़रूर उसके लिए भी वो तुझे ही जिम्मेदार ठहरा रहा होगा। मुझे खाम खा खाम खा ही वो क्या है कहते हैं तेरी ज़ुबान में, कुम्हार का गुस्सा गधे पर। अब कैसे गुस्सा निकाल रहा है? अड़ंगे लगाकर कानून छांटता है, प्रोसीजर बताता है, ये साइन नहीं हुए, वो मोहर नहीं लगी, उस मिसल की कॉपी तथी नहीं हुई जैसे अड़ंगे लगाता है। वो हवलदार तो कहता था कि जमानत की कार्यवाही पूरी हो गई थी। अदालती कार्यवाही पूरी हो गई थी, कमीने की खुद की कार्यवाही बाकी है। तो फिर? मैंने वकील को फ़ोन किया था, उसने आगे एसीपी से बात की थी। वो कमबख्त इंस्पेक्टर अब कुछ सीधा हुआ है। हम्म। फर्स्ट कैसे गया? उस्ताद जी, दीवारों के भी कान होते हैं। वेरी गुड इतना कुछ बोल चुका तो सूझा कि दीवारों के भी कान होते हैं। धीरे बोल, यूँ बोल कि आवाज़ दीवारों के कानों तक ना पहुँचे। बोल क्या हुआ था? ठीक है, बोलता हूँ। वो क्या है कि बल्कि पहले बोल, पीछे पूना में क्या हुआ था? क्या तुम्हें कुछ नहीं मालूम? बस इतना मालूम है कि उधर courtesy Jeet Singh, vault buster, hotel Blue Star का वॉल्ट खोल गया था और उधर लगी कॉइन कन्वेंशन का काफी सारा माल बाद में जिसकी कीमत पौने तीन करोड़ रुपए आंकी गई थी, लूट गया था। और ये मालूम है कि उस वारदात का चीफ आर्किटेक्ट दिलीप बिलथरे को माना गया था, जो कि भागचंद नवलानी नाम के एक और सजाए याफ्ता मुजरिम के साथ मौकाए वारदात पर गोली खाकर मरा पड़ा गया था। अभी और ये मालूम है कि अपना कार्लो बिलथरे के बुलावे पर पूना गया था, लेकिन आज तक लौटकर वापस नहीं आया। अभी तक नहीं आया तो आएगा भी नहीं। क्यों? क्या अखबार नहीं पढ़ते? कभी कभार पढ़ता हूं, इस बाबत कुछ नहीं पढ़ा। उस वारदात के दौरान कार्लो के कत्ल की भी कोशिश हुई थी, लेकिन वो सख्त जान निकला था, जो उसके फौरन प्राण नहीं निकले थे। मेरे पूना से खिसकने तक वो जिंदगी मौत के बीच लटका अस्पताल में पड़ा था। लगता है होश आए बिना ही मर गया, वरना अखबार में उसकी बाबत कुछ छपा होता। ओह, उसके साथ इमरान मिर्ची नाम का एक और आदमी भी जान से गया था, लेकिन कार्लो की तरह उसकी भी शिनाख्त नहीं हो सकी थी। इतना खून खराबा हो कैसे गया? हो गया एक टॉप के कमीने की मेहरबानी से। कौन था वो? नयन बलसारा नाम था उसका। वो सूरत वाला जिसका बख्तावर नाम का कांटेक्ट है मुंबई में? हाँ वही। जानते हो उसे? जानता हूं, कभी मुलाकात नहीं हुई, लेकिन फिर भी जानता हूं। उसका पता ढूंढ कर दे सको तो कमीने का खून पी जाऊं मैं। बख्तावर कुछ नहीं बताता क्या? नहीं, वो एक मोबाइल नंबर पर मिलता है, फोन करो तो बोलता है नंबर बता दो, बलसारा साहब से फोन करा दिया जाएगा। मैं कोशिश करूंगा बलसारा का पता जानने की। या बख्तावर का? उसका भी, यानी कि परेड ही हुई, पल्ले कुछ नहीं पड़ा। पल्ले भी कुछ पड़ा इत्तेफाक से, लेकिन अगर बलसारा धोखा ना देता तो खून खराबा नहीं होता और बिलथरे, नवलानी, मिर्ची और कार्लो आज जिंदा होते। बहरहाल धोखा आखिरकार फिर भी हुआ। हाँ जीते, ये धोखा नाम का प्रेत कब तेरा पीछा छोड़ेगा? शायद कभी नहीं। इस बार का असल किस्सा क्या है? पिछले मंगलवार सुपर सेल्फ सर्विस चोर के कॉन्टेक्स्ट में जो कुछ हुआ बताया जाता है और जिसकी वजह से तू गिरफ्तार हुआ, वो क्या हुआ था?
हाँ। तेरी शिरकत के साथ? हाँ। धोखा साथियों ने दिया। साथी ही देते हैं, गैर से कौन धोखा खाता है? कामयाब हो जाता तो जो हाथ आता तो वो फिर जाकर कोलाबा वाली उस औरत को दे आता। हाँ। पूना वाला पैसा भी उसी को दिया। हाँ। कितना? तीस लाख। इसके बाद से तो खैरियत है ना? फिर पैंतीस लाख और। कल्याण से पैंतीस लाख हाथ लगे थे। हाँ। वो भी कोलाबा वाली औरत की नजर कर दिए। तमाम जहमत उसी के लिए तो की थी। सांता मारिया, अब सुपर स्टोर वाली वारदात में कामयाब हो जाता तो? पक्का नहीं पता, पैंतालीस एक लाख का अंदाजा था। सांता मारिया, जीते, कब खत्म होगा ये सिलसिला? कहां जाकर खत्म होगा? जीत सिंह खामोश रहा। जीते, तू दीवाना है, यू आर इनसेन. पहले भी बोला, तेरी अक्ल से, विवेक से कोई रिश्ता नहीं, तेरे पर किसी प्रेत का साया है, तू किसी जुनून के हवाले है। वो औरत नहीं, चुड़ैल है, जिसने तेरे पर कोई टोना कर दिया है। वो मुझे कुछ नहीं करती, लेकिन तुझे तो करने देती है। तू उस पर दौलत लुटाता है, वो कबूल कर लेती है और अगली किश्त का इंतजार करने लगती है। ऐसा नहीं है? बराबर है। तभी तो जैसे कोई डायन खून चूसती है, वो तेरा माल चूसती है और पुरसूमल की सुहागन होने का दम भरती है। वो कुछ नहीं कहती। ये भी तो उसकी नालायकी है, जलालत है कि कुछ नहीं कहती। ऐसा कब तक चलेगा? नहीं चलेगा, तू बेमौत मारा जाएगा जीते। मुझे परवाह नहीं। वैसे तो मैं हमेशा सेंट फ्रांसिस से तेरी सलामती की दुआ मांगता हूं, चर्च में तेरे नाम की कैंडल जलाकर आता हूं, लेकिन मेरा दिल गवाही देता है कि तेरे मामले में मेरी कोई दुआ कबूल नहीं होने वाली। जीते, अगर तू अपने लक्षण नहीं छोड़ेगा, अपने आप पर काबू नहीं करेगा, तो समझ ले कि इस फानी दुनिया से तेरी रुखसती महज वक्त की बात है। सबके साथ ऐसा ही होता है, तेरे साथ ज्यादा है। और लोगों को गॉड ऑलमाइटी बुलाता है तो वो उसके घर जाते हैं। तो गॉड को फोर्स करता है कि वो तेरे को जल्दी से जल्दी आने को बोले। उस्ताद जी, तुम्हारा पचास हजार रुपया मैं दूध से धोकर वापस करूंगा।
रुपए का नाम किसने लिया? रुपए लौटाने में खुद वालपोई आऊंगा। तू बात को टाल रहा है। जीत सिंह ने उत्तर नहीं दिया। तू बहुत अच्छा लड़का है, लेकिन बेवजह बिफरा भड़का हुआ है। अपनी कम अकली की वजह से खुदकुशी पर आमादा है। जीते, एक औरत के पीछे इतना बर्बाद होना ठीक नहीं होता। बर्बाद कौन है? आबाद भी किधर से है? लॉकअप में बंद है पांच दिन से। ये बर्बादी नहीं तो और क्या है? निजात पा तो रहा हूं तुम्हारे सदके। वक्ती सिर्फ जमानत पर छूट रहा है। जमानत पर छूटने से कोई बेगुनाह साबित नहीं हो जाता। तेरा गुनाह साबित हो गया तो तेरा अंजाम गंभीर होगा। नहीं होगा। जिन लोगों की बाबत मैंने मुंह नहीं खोला, यकीनन वो भी मेरी बाबत मुंह नहीं खोलेंगे। सब ख्याली पुलाव है। खुद कबूल करता है कि उन्होंने तुझे धोखा दिया। धोखेबाज लोग क्या तेरे सगे होंगे? उन्हें जब खबर लगेगी कि तू बाहर आ गया है, तो इससे पहले कि तू उनका कुछ बिगाड़ सके, वो ही तेरा फुल काम कर देंगे। मैं सावधान रहूंगा, लेकिन बास नहीं आएगा। एक उखल से बच जाएगा तो दूसरी में सिर देगा। अब छोड़ो ये किस्सा उस्ताद जी। छोड़ देता हूं, लेकिन मेरा एक कहना मान। प्रैक्टिकल बन, व्यवहारिक बन, दानिशमंद बन। छोड़ दे वो रास्ता जो कहीं नहीं पहुंचता। छोड़ दे वो जिद जो नहीं टूटेगी तो तुझे तोड़ देगी। छोड़ दे वो ख्वाहिश जो कभी पूरी नहीं हो सकती। भूल जा उस झूठी फरेबी धोखेबाज नाशुक्री औरत को। अगर तू दोस्त है, जीत सिंह सिर झुकाए धीरे से बोला, तो नसीहत ना कर खुदा के लिए। मेरा जमीर ही काफी है मेरी सजा के लिए। एडवार्डो ने हक बकाकर उसकी तरफ देखा। क्या कहने, फिर उसके स्वर में क्षण भर को व्यंग्य का पुट आ गया। कैसी फैंसी बात कही, और अभी तू कहता है कि तू अनपढ़ है। जीत सिंह कुछ नहीं बोला। ये सब किताबी बातें हैं बेटा, और किताबों में ही जचती है। और फिर जमीर बाकी कहाँ है तुझमें? जमीर को तो तू अपनी बेहुदा नामुराद आवारा आशिकी में घोल के पी गया। एक सिगरेट और देना उस्ताद जी। एडवार्डो ने गहरी सांस ली, असहाय भाव से गर्दन हिलाई और फिर सिगरेट का पैकेट और माचिस निकालकर जीत सिंह की गोद में डाल दी। रख ले, एडवार्डो बोला।
शुक्रिया, जीत सिंह बोला। उसने सिगरेट सुलगाने की कोशिश नहीं की। एडवार्डो ने एक निगाह बंद दरवाजे की तरफ दौड़ाई और फिर उठ खड़ा हुआ। मैं वकील के पास जाता हूं, वो बोला, और उसे साथ लेकर यहां आता हूं। मेरे लौटने तक अगर तू छूट गया तो बढ़िया, वरना वही करना जो करेगा। ठीक है, जीत सिंह ने सहमति में सिर हिलाया। जाने से पहले एक बात बोलना चाहता हूं, दरख्वास्त के तौर पर। बोलो। बेल जंप ना करना, वरना मेरे लिए मुश्किल हो जाएगी। क्या मुझसे ऐसी उम्मीद करते हो उस्ताद जी? उम्मीद तो नहीं करता, लेकिन फिर भी बोला। ऐसा कुछ नहीं होगा। मुझे तेरे से लगाव है, हमदर्दी है। तेरी जाती ट्रेजेडी से मेरा दिल पसीजता है, इसलिए तेरे दोस्त परदेसी की मार्फत मैसेज मिलते ही वालपोई से यहां दौड़ा चला आया, वरना बाद में जब तेरी तरफ से कोई गिला शिकवा होता तो मैं कह सकता था कि मुझे तेरा मैसेज नहीं मिला था। मैं मशकूर हूं कि तुमने मेरे मैसेज को नजरअंदाज नहीं किया उस्ताद जी। छूट के कहां जाएगा? चिंच पोखली, अपने घर। और कहां जाऊंगा? ठीक है, पणजी लौटने से पहले मैं मिलूंगा तेरे से। अब चलता हूं। वो चला गया। जीत सिंह ने एक सिगरेट सुलगा लिया और प्रतीक्षा करने लगा। उस घड़ी का वो इंतजार उस पर तीन दिन की हिरासत से ज्यादा भारी पड़ रहा था। इंतजार के उस वक्फे में हालिया वाकयात न्यूज रेल की तरह उसके जहन पर उभरे। फ्लैशबैक, सोमवार 22 दिसंबर से शनिवार 27 दिसंबर तक। 30 लाख के साथ जीत सिंह का कोलाबा का फेरा लगे एक हफ्ता बीता था कि उसका दोस्त परदेसी उसके पास पहुंचा। वो 25 दिसंबर गुरुवार का दिन था, जिसे कि फिरंगी लोग बड़ा दिन कहते थे। तेरे लिए संदेशा है, परदेसी बोला। किसका? जीत सिंह संशक भाव से बोला। एडवार्डो का, वालपोई से। उधर ट्रांजिट कैंप में अजमेर सिंह के ढाबे पर टेलीफोन लगाया या उसने? मेरे वास्ते, आगे तेरे को संदेश पहुंचाने के वास्ते तेरे को फौरन उससे बात करने का है। बस यही बोला कि बात करने का है और कुछ नहीं बोला क्या? नक्को। जीत सिंह फौरन एक पीसीओ पर पहुंचा और उसने वहां से गोवा के एक उपनगर वालपोई में स्थित एडवार्डो के घर के टेलीफोन नंबर पर ट्रंक कॉल लगाई। तत्काल उसकी एडवार्डो से बात हुई। आजकल तेरी बहुत पूछ हो गई जान पड़ती है, एडवार्डो बोला। एक साथ दो पार्टियां तेरे को पूछ रही हैं। अच्छा, उधर दोनों के पास तेरे मतलब का काम है, इसलिए तेरे लिए संदेशा छोड़ा।
उधर किधर? भाई जिधर तू है। खास मुंबई में। एक मुंबई में, एक कल्याण में। मेरी राय में पहले कल्याण वाला काम पकड़। इस राय की क्या वजह है? वजह यह है कि कल्याण वाला भेड़ू मेरा वाकिफकार है। दूसरे लोग नवे हैं, मैं उनकी पड़ताल करवा रहा हूँ। जब तक तू कल्याण से निपटेगा, तब तक मैं ये फैसला कर लूँगा कि तेरे को नवे लोगों के साथ काम करना चाहिए या नहीं। क्या फ़र्क पड़ता है? कभी तुम भी तो मेरे नवे थे। फिर भी कल्याण वाले काम को तरजीह दे। बाद में भले ही दूसरा भी पकड़ लेना, बशर्ते कि तब तक नवे लोग कोई दूसरा तो तेरा जैसा कारीगर तलाश ना कर ले। ज़्यादा रोकड़े वाला कौन सा काम है? मालूम नहीं तो कल्याण पहुंचेगा तो कुछ तो मालूम पड़ेगा। ठीक है, फ़ौरन वहाँ जाकर विलास राव नेने से मिल, पता नोट कर ले। जीत सिंह ने किया। काम क्या है? फिर वो उत्सुक स्वर में बोला। फ़ोन पर ज़िक्र ठीक नहीं होगा, जाके नेने से मिल, वही सब बताएगा। है कौन वो? तेरा ही बिरादरी भाई है, लेकिन जो काम तू कर सकता है, वो वो नहीं कर सकता। कर सकने वाला कोई दूसरा भीड़ू उसे मिल भी नहीं रहा। वो मेरे को बोला, मैंने आगे तेरे को बोल दिया। कैसा आदमी है वो? ठीक ही है, फिर भी तेरे को चौकस रहने का है। अब टाइम वेस्ट ना कर, क्योंकि काम ऐसा है कि समझा, टाइम का तोड़ा है। ठीक है, शुक्रिया। उसने संबंध विच्छेद कर दिया। जीत सिंह कल्याण पहुँचा। जो पता उसे बताया गया था, उस पर विलास राव नेने मौजूद था। नेने कोई पचास साल का, जीत सिंह जैसे ही कद काट का, लेकिन कठोर चेहरे वाला मराठा निकला। उसने बहुत बारीकी से सिर से पाँव तक जीत सिंह का मुआयना किया और फिर बोला तो बद्री नाम है तुम्हारा? बद्रीनाथ, जीत सिंह बोला। हाँ भाई, नाथ भी, बैठो। शुक्रिया। क्या कोई चाय वाय पेश करूँ? अभी ज़रूरत नहीं, बाद में देखेंगे। बाद में? अगर गाड़ी आगे सरकी तो। गाड़ी? कौन सी गाड़ी? जिसके तुम ड्राइवर हो या शायद गार्ड हो और ड्राइवर मुझे बनाना चाहते हो। उसने यूँ पलके झपकाई जैसे उसकी समझ में कुछ ना आया हो। एडवार्डो तुम्हारी बहुत तारीफ़ करता था, फिर वो बोला, क्या एडवार्डो से पुराने वाकिफ हो? हाँ, तभी तो उसको बोला कि मेरे को एक टॉप का ताला तोड़ माँगता था। वो बोला, अपना बद्री टॉप से भी टॉप का था, वॉल्ट बस्टर, सेफ़ क्रैकर, और भी कई विलायती नाम लेता था अपना एडवार्डो।
जिसमें से तुम्हारी समझ में सिर्फ ताला तोड़ाया। क्यों भाई, मैं क्या अनपढ़ हूं? तो नहीं हो? नहीं हूं, वो गर्व से बोला, इंटर पास हूं। फिर तो कम से कम इस मामले में मेरे से आगे हो, मैं तो मैट्रिक फेल हूं। कोई वांदा नहीं, अक्खे अनपढ़ होते तो भी चलता। हुनर अपने आप में पढ़ाई होता है, अगर हुनरमंद हो तो पढ़े लिखों से अच्छे हो। जीत सिंह खामोश रहा। अपना कोई हालिया बड़ा कारनामा बयान करो। जीत सिंह ने वैसी कोई कोशिश नहीं की। बद्री, मैं बोला। मैं सुना। जीत सिंह धीरज से बोला, मैं तुम्हें नहीं जानता, एडवार्डो तुम्हें जानता है। तुम एडवार्डो को जानते हो, पहले ही काफी नहीं पूछ चुके हो, तो मेरी बाबत और जो पूछना है एडवार्डो से पूछो, जिसने कि मुझे यहां भेजा है। मैं यहां किसी नौकरी के लिए दरख्वास्त देने नहीं आया, ना ही कोई इम्तिहान पास करने आया हूं। जो मैं हूं, जैसा मैं तुम्हें बताया गया हूं, उस पर एतबार कर आगे बढ़ो, वरना मेरी नमस्ते कबूल करो। बहुत कड़क बोलता है भीड़ू। जीत सिंह ने नकली जम्हाई ली। फिर कुछ क्षण खामोशी से गुजरे। कोई वांदा नहीं, जीत सिंह सहज भाव से बोला, अक्खा दिन अपना है, अखी रात अपनी है, अगला अक्खा दिन भी अपना है, जब मर्जी बोलना। जो दरवाजा खोलना है, इस बार नेने जल्दी से बोला, उसमें बड़े मजबूत वॉल्टो जैसा ट्रिपल लॉक फिट है, खोल सकेगा क्या? डॉक्टर को मर्ज बताकर दवा नहीं ली जाती, उसे मरीज का मुआयना करने का मौका दिया जाता है। बद्री, मुझे तेरा बात करने का स्टाइल पसंद आया, मुझे लगता है तू कुछ कर गुजरेगा। जीत सिंह खामोश रहा। अपने वाकिफ तीन चार ताला तोड़ों से मैंने बात किया था, पर किसी पर भी मेरा एतबार नहीं बैठा था। साफ हिंदुस्तानी में कहा जाए तो किसी के भी बस का तुम्हारा ताला खोलना नहीं था। यार तू तो आगे बढ़ो। तब मुझे वालपोई वाले बिग डैडी एडवार्डो का ख्याल आया। मैं एडवार्डो को कॉल लगाया और अपना प्रॉब्लम उसको बोला। वो बहुत भरोसे के साथ तेरा नाम लिया। बोला तो उधर गोवा में डबल बुल कैसीनो का वॉल्ट चुटकियों में खोल लिया था, वो भी एक नहीं दो बार। पूना के होटल ब्लू स्टार में लगी सिक्कों की नुमाइश के दौरान भी तूने। एडवार्डो को ऐसा नहीं कहना चाहिए था, उसे इतना बढ़ बढ़कर नहीं बोलना चाहिए था। अरे मेरे को ही तो बोला, किसी गैर को तो नहीं बोला। मैं क्या तेरी पोल पुलिस पर खोलूंगा, खुद अपना काम बिगाड़ूंगा? ऐसा भेजा फ्राई नहीं है मेरा। आपसदारी में ऐसी बातें खोल के करने में कोई हर्ज नहीं होता। जीत सिंह ने भावहीन ढंग से सहमति में सिर हिलाया।
वो एक ट्रांसपोर्ट कंपनी का गोदाम है, फिर नेने संजीदगी से बोला, जो कि खर्डी में है। खर्डी? नेशनल हाईवे नंबर तीन पर एक छोटा सा कस्बा है। वहां नानावटी रोडवेज का एक ट्रांजिट गोदाम है। ट्रांजिट गोदाम का क्या मतलब? समझ लो राह चलते रेस्ट करने का या सफर में ब्रेक करने का ठिकाना। ब्रेक जो कि इरादतन भी हो सकता है और मजबूरन भी। मजबूरन भी? जैसे कि आजकल हुआ है। मजबूरी क्या हुई? खर्डी से आगे नेशनल हाईवे पर नासिक के रास्ते में इगतपुरी करके एक जगह है। वहां गवर्नमेंट की ऑर्डिनेंस फैक्ट्री है जो कि गोला बारूद बनाती है। परसों रात फैक्ट्री के गोला बारूद के भंडार में भीषण आग लग गई, जिसकी वजह से उधर ऐसी तबाही मची जैसे प्रलय आ गई हो। अखबार नहीं पढ़ता क्या? नहीं। टीवी भी नहीं देखता? मेरे पास टीवी नहीं है। अरे टीवी देखने के लिए टीवी पास होना। एडवार्डो बोलता था कि ये टाइम के तोड़े वाला काम है, लगता है गलत बोलता था। नेने सक पकाया। उसने कुछ क्षण अपलक जीत सिंह की तरफ देखा। जीत सिंह ने नकली जम्हाई ली। वो बड़ी वारदात है जिसमें सरकार को करोड़ों का नुकसान हुआ है और जिसमें पाकिस्तानी इंटेलिजेंस एजेंसी आईएसआई का हाथ बताया जाता है। मैं अखबार टीवी का जिक्र इसलिए किया था कि अगर तू अखबार टीवी पढ़ता देखता होता तो मुझे उसकी खबर होती। कोई वांदा नहीं, अब हो जाएगी तुम्हारी जुबानी। वहां की आग में गोले फैक्ट्री से पंद्रह किलोमीटर दूर तक जाकर गिरे बताए जाते हैं। रात को घरों की दीवारें तोड़कर, छतें फाड़कर सोते लोगों पर जाकर गिरे। बहुत लोग मरे, बहुत तबाही मची। गवर्नमेंट ने एहतियातन इगतपुरी और आसपास के इलाकों को खाली करवा लिया है, क्योंकि आग पर काबू पाए जा चुकने के बाद जो गोला बारूद फटने से रह गया है वो अभी भी कभी भी फट सकता है। जब तक यूं फटने से रह गए गोलों को निरस्त्र नहीं किया कर दिया जाता, तब तक के लिए उस इलाके में कर्फ्यू लगा दिया गया है, जिसकी वजह से नेशनल हाईवे बंद हो गया है। क्या इस वजह से भी और एक वजह से भी, और वजह यह है कि गोला बारूद फटने की उस वारदात की चपेट में नेशनल हाईवे भी आया है। गोला गिरने की वजह से सड़क पर जगह जगह गहरे खड्डे पड़ गए हैं, जिसकी वजह से ट्रक के तो क्या सड़क किसी छोटे मोटे वाहन के भी चलने के काबिल नहीं रही है। नतीजतन नानावटी रोडवेज के भोपाल जाते दो वॉल्ट जैसे बंद ट्रक रोडवेज के खरड़ी में स्थित गोदाम में बंद है।
कर्फ्यू हट जाने के इंतजार में, सड़क के ठीक हो जाने के इंतजार में? हाँ। क्यों, भोपाल को क्या एक ही सड़क जाती है? बहुत रास्ते हैं, लेकिन उनके लिए वापस जाकर लंबा डाइवर्शन लेना पड़ेगा। ट्रांसपोर्ट कंपनी वालों को या तो कोई जल्दी नहीं है या उन्हें कोई इनसाइड इंफॉर्मेशन है कि हालात बहुत जल्द नॉर्मल हो जाने वाले हैं। बहरहाल, नानावटी ट्रांसपोर्ट कंपनी के भोपाल जाते दो ट्रक खरड़ी में उनके गोदाम में बंद हैं, लेकिन कभी भी मूव कर सकते हैं। क्या तुम्हारा निशाना वो ट्रक है? तुम वो ट्रक कब्जाना चाहते हो? हाँ। मेरे को उन ट्रकों के वॉल्ट जैसे कंटेनरों के ताले खोलने का है क्या? नहीं। जीत सिंह ने सक पकाकर अपने मेजबान को देखा। ट्रकों के भीतर मौजूद माल से मेरा कोई मतलब नहीं। मेरे को वो दोनों ट्रक बंद के बंद किसी को आगे डिलीवर करने का है। वांदा क्या है? वांदा ट्रांसपोर्ट कंपनी को गोदाम है जिसमें कि ट्रक बंद है। उस गोदाम के फाटक में इनबिल्ट ट्रिपल लॉक फिट है, जिसे बर्गलरी प्रूफ बताया जाता है, जिसके बारे में उधर हर कोई बोलता है कि उसे कोई माई का लाल नहीं खोल सकता, सिवाय एक माई के लाल के जो मेरे सामने बैठा है। मैं ठीक बोला ना बद्री? ट्रिपल लॉक का क्या मतलब? भाई ताला तोड़ तू है, तेरे को मालूम होना चाहिए। ट्रिपल लॉक दो तरह का होता है, एक जो तीन अलग अलग चाबियों से, चाबियों के नंबर के हिसाब से एक दो तीन करके खुलता बंद होता है, और दूसरा जिसमें चाबी एक ही होती है लेकिन वो तीन चाबियों का काम करती है। वो कैसे? पहले चाबी ताले के छेद में एक निश्चित फासले तक दाखिल होती है और घुमाए जाने पर समझ लो कि एक ताला खोलती है। पहला ताला खुलने के बाद चाबी और भीतर सरक जाती है और फिर दूसरा ताला खोलती है। फिर चाबी एन भीतर आखिर तक सरक जाती है और तीसरा ताला खोलती है। उधर फाटक पर कौन सा ट्रिपल लॉक है? तीन चाबियों वाला या थ्री इन वन एक चाबी वाला? यार ये तो मुझे मालूम नहीं। बढ़िया, लेकिन तू तो टॉप का वॉल्ट बस्टर बताया जाता है। ताला कैसे भी हो खोल तो तू लेगा ही ना उसे। ताले की किस्म और मार्के की खबर हो तो काम कदरन आसानी से होता है, कदरन जल्दी भी। अब मैं किस्म और मार्के की जानकारी कैसे हासिल करूं? नेने चिंतित भाव से बोला। जितनी देर में ये जानकारी हासिल होगी, पता नहीं हासिल होगा भी या नहीं, उतनी देर में तो गाड़ी छूट जाएगी। लेकिन तू ताले की शक्ल देखकर तो पहचान जाएगा कि वो कैसा ताला है।
बिल्ट इन लॉक बोला तो ताला किधर से दिखाई देगा? इसे लॉक का तो छेद ही दिखाई देता है। यार, तू मुझे कंफ्यूज ना कर, ये तेरा डिपार्टमेंट है। इस बाबत तुझे मालूम होना चाहिए कि जो होगा कैसे होगा। मुझे नतीजे से मतलब है। नतीजा मेरा मन पसंद हो, इसी बात की तो तेरी फीस है। कितनी? यानी कि ताला कैसा भी निकले तो खोल लेगा। फीस कितनी? तो खुद बोल, खुद बोल, तू अपनी कारीगरी को कितनी फीस के काबिल समझता है? आधी। क्या मतलब? एक बटा दो, फिफ्टी परसेंट। अरे रकम बोल। रकम ही तो बोली है। कहां रकम बोली है? बद्री, नैने ने बड़ी सर्द निगाहों से उसे घूरा। मैं वही समझ रहा हूं ना जो तू बोल रहा है। मैं क्या बोल रहा हूं मेरे को मालूम, तुम क्या समझ रहे हो मेरे को नहीं मालूम। समझाओगे तो समझ जाऊंगा। तू मेरा फिफ्टी फिफ्टी का पार्टनर बनना चाहता है? हाँ। जानेगा कैसे कि जिस रकम का आधा हिस्सा तेरे को मांगता है वो कितनी है? तुम ही बताओगे। और जो मैं बताऊंगा तो उस पर यकीन कर लेगा? हाँ। तो समझ ले मैंने दो लाख बताया। बख्तरबंद गाड़ी की तरह बने वॉल्ट वाला ट्रक चौदह पंद्रह लाख से कम का तो क्या होगा? तो उसमें बंद माल कम से कम ट्रक की कीमत से ज्यादा का तो जरूर होगा, वरना उसे वैसे ट्रक में ढोने की जरूरत ना होती। ऊपर से ऐसे दो ट्रक। अरे क्या कहना चाहता है? यही कि जो फीस तुमने बोली वो कोई ऐसा टेम्पो चुराने की जान पड़ती है जिसमें किसी क्लर्क चपरासी के घर का सामान लदा हो। काफी पहुंचे हुए उस्ताद का पढ़ाया शागिर्द है तू बद्री। जीत सिंह खामोश रहा। देख मेरे भाई, माल से या ट्रकों की कीमत से मेरा कुछ लेना देना नहीं है। मेरा काम उन ट्रकों को खरडी के उस गोदाम से निकालकर यहां कल्याण में किसी को सौंपना है। गोदाम का ताला यूं ही नहीं खुल जाने वाला। ये तुम्हारे उस भेड़ू को नहीं मालूम जिसको ट्रक मांगता है? बराबर मालूम है, बखूबी मालूम है। तभी तो इतनी शिद्दत से मेरे को तलाश किया, मेरे को जो कि उसका ये काम कर सकता है, करवा सकता है। किसी ताला तोड़ की खिदमात हासिल हो जाने पर, किसी ता, खास ताला तोड़ की खिदमात हासिल हो जाने पर, खास जो कि मैं हूं।
बद्री, तेरा काम सिर्फ गोदाम का ताला खोलना है, उसके बाद के तमाम खतरे मैंने उठाने हैं। बाद के खतरे बाद में सामने आएंगे, जबकि पहला काम पहले हो चुका होगा और पहला काम करने वाला कोई दूसरा शख्स तुम्हारी निगाह में होता तो मैं यहां मौजूद ना होता। जीत सिंह ने एक क्षण ठिठक कर अपलक नेने की तरफ देखा और फिर बोला, कहने का मतलब ये है बॉस कि तुम्हारे प्रोजेक्ट में मेरे रोल के बिना कुछ नहीं रखा। मैं हूं तो प्रोजेक्ट है, वरना नहीं तो कुछ भी नहीं। मैं कोई दूसरा ताला तोड़ तलाश कर लूंगा। कहना आसान है, करना भी आसान होता तो अब तक कर चुके होते। मैंने कोई खास कोशिश नहीं की थी। अब कर लो, जब तक कामयाब हो पाओगे तब तक तुम्हारे ट्रक भोपाल में होंगे। यार तो स्पेशलिस्ट है, स्पेशलिस्ट की फीस फिक्स होती है। मेरी भी फिक्स है। कितनी? आधी। तौबा, ऐसा लालची, ऐसा धन दीवाना सूरत से लगता तो नहीं तो। मैं डोर हूं, डोर की एक पतंग है, पतंग धन दीवानी है। ओह, तो बाई का चक्कर है, रोकड़ा अपने लिए नहीं बाई के लिए कमाना मांगता है। यही समझ लो। तभी ज्यादा से ज्यादा रोकड़े पर काबिज होना मांगता है। ज्यादा से ज्यादा पर नहीं, कम से कम पर भी नहीं, बराबर बराबर पर। क्या ताला खोल लेने की गारंटी करता है? हाँ। कैसे करता है? अभी तो कह रहा था डॉक्टर से मर्ज बताकर दवा नहीं ली जाती, उसे मरीज का मुआयना करने का मौका दिया जाता है। बड़े डॉक्टरों के तजुर्बे बड़े होते हैं। समझ लो इस मामले में मैं हकीम लुकमान हूं। फिजा सूंघ कर भी मर्ज जान सकता हूं और इलाज कर सकता हूं। कामयाब इलाज? हाँ। इतना गुमान है अपने हुनर पर? हाँ। क्या हाँ? इतना गुमान है मुझे अपने हुनर पर। फेल हुआ तो गोली मार देना। फिर ठीक है, मुझे तेरे साथ फिफ्टी फिफ्टी का डील मंजूर है। समझ ले तूने पंद्रह लाख कमा लिए। क्या रकम तीस लाख है? हाँ। जो कि तुम ट्रक आगे सौंपोगे तो तुम्हें मिल जाएगी। हाँ, इस हाथ दे उस हाथ ले की माफी। लेन देन मेरे सामने होगा। खामखा लेन देन मेरे सामने ही होगा। अरे तो क्यों पंगे में पड़ेगा जब बोला कि तुझे तेरा हिस्सा मिल जाएगा। लेन देन मेरे सामने होगा। अब एक ही बात रटे जाएगा क्या? हाँ। और ऐसी जिद की वजह क्या है? तुम्हें मालूम है। नेने ने असहाय भाव से एक आह सी भरी और फिर बोला, रकम सत्तर लाख है।
फिर तो माल जरूर करोड़ों का होगा, वरना उसको नक्की करने की उजरत इतनी तगड़ी नहीं होती। जाहिर है। माल क्या है? होगा कुछ, हमें माल से क्या लेना देना है? लेना देना तो नहीं है, तुम बोलते हो तो नहीं है, ऐसे पूछा। मालूम है तो बोलो, नहीं मालूम है तो नक्की करो। मुझे पक्का नहीं मालूम, लेकिन टूटा फूटा कुछ फिर भी मालूम है। कैसे? मैं पूछा। जब माल से लेना देना नहीं तो क्यों पूछा? क्योंकि नारकोटिक्स के धंधे में बीस साल तक की सजा है। ओह, ऐसा माल पकड़ा जाए, साथ में मैं पकड़ा जाऊं तो अक्खी जिंदगी खल्लास। इसलिए जिद किया कि माल की बाबत मेरे को कुछ मालूम होना मांगता था। तब अपना ग्राहक कंफर्म किया कि माल नशे वाला नहीं था, वो इलेक्ट्रॉनिक पुर्जे थे, जैसे प्रिंटेड सर्किट, इंटीग्रेटेड सर्किट वगैरह, जो कि मोबाइल फोनों, कंप्यूटरों वगैरह में इस्तेमाल होते हैं और जो कि भोपाल में मौजूद एक इलेक्ट्रॉनिक सामान बनाने वाले कारखाने में पहुंचाए जाने हैं। कोई क्यों वो माल नक्की करना चाहता है? किन्हीं व्यापारियों की आपसी दुश्मनी का किस्सा जान पड़ता है। एक का माल है जो कि वो शायद किसी कारखाने को सप्लाई कर रहा है और दूसरे माल को उस कारखाने में पहुंचाना नहीं देना चाहता, ताकि पहले की साख बिगड़े और उसका भारी नुकसान हो। खुद का फायदा हो ना हो, दूसरे का नुकसान हो। व्यापार में ऐसे चलता है, फिर खुद का भी कोई फायदा जरूर होगा। बहरहाल हमें इन बातों से कुछ लेना देना नहीं है। हमारा काम सुथरा काम है। हमने वो ट्रक उधर खर्डी से निकाल कर इधर कल्याण में डिलीवर करनी है और हमारे सत्तर लाख खरे। काम हम दो जनों ने ही करना है क्या? तो ट्रक चला सकता है? नहीं, मैं भी नहीं चला सकता। हम दोनों ट्रक चला सकते होते तो काम दो जनों का ही था, लेकिन अब हमें दो ड्राइवर भी ढूंढने पड़ेंगे। ढूंढने पड़ेंगे? क्या अभी तक ढूंढ नहीं चुके? दो भेड़ू निगाह में हैं, उनसे बात भी कर ली है, लेकिन असल माजरा उन्हें अभी नहीं बताया है। वो ऐन वक्त पर बताऊंगा। लिहाजा हिस्सेदार दो नहीं चार हुए। खामखा, उन्होंने तो सिर्फ ट्रक चलाने होंगे, उन्हें खर्डी से निकालकर इधर कल्याण पहुंचाना होगा। उन्हें सिर्फ पांच पांच हजार रुपए देने को बोला मैं। गलती की। क्यों? दो दो सौ रुपए बोलना था। मामूली काम की मामूली उजरत होती है। अब वो हैरान होंगे कि जरा सा रास्ता ट्रक चलाने की उनको इतनी बड़ी रकम क्यों मिल रही है। तो उनकी फिक्र न कर, वो लोकल लोग हैं और मैं उनसे पहले से वाकिफ हूं, उन्हें मैं संभाल लूंगा।
और वो ट्रक संभाल लेंगे क्या? क्या मतलब? दोनों एक एक ट्रक के ड्राइविंग सीट पर बैठेंगे, इग्निशन में फूंक मारेंगे, ट्रक चालू हो जाएगा, इजी। बद्री, क्यों मेरी टांग खींच रहा है? अरे इग्निशन की भी तो चाबी ही होती है। जब तू इतना बड़ा काम कर लेगा तो इग्निशन की मामूली चाबी बना लेना तेरे लिए क्या मुश्किल काम होगा? उसके लिए फाटक खोलकर भीतर दाखिल होना पड़ेगा। मैं ऐसा कब करूंगा? रात को ही, जब तू फाटक के लॉक की चाबी बना चुका होगा। मैं भीतर जाके ट्रक में सवार होऊंगा, चाबी बनाऊंगा, चाबी को आजमाऊंगा तो चाबी मुंह से बोलेगी मैं ठीक बन गई हूं। मुंह से बोलेगी क्या मतलब? इंजन का स्टार्ट होना उसका मुंह से बोलना ही तो होगा। ओह, वॉचमैन उस दौरान तेल लेने चला गया होगा, इसीलिए न तो उसे इंजन की आवाज सुनाई देगी और ना ही फाटक खुलता दिखाई देगा। गणपति बप्पा, ये क्या गलाटा है? अरे मेरे भाई, इसका कोई हल सोच। मैं सोचूं? मेरा काम तो तुमने सिर्फ फाटक के ताले की चौकस चाबी बनाना बताया। अरे अब जब तो फिफ्टी परसेंट के हिस्से का दावेदार है तो क्यों भला तेरा काम सिर्फ फाटक के ताले की चाबी बनाना है? बढ़िया, अच्छी नस पकड़ी बद्री के नाथ की। अब कुछ बोल भी तो सही। इंजन इग्निशन की तारों को शॉर्ट सर्किट करने से भी चालू हो जाता है। अपने ड्राइवरों से पूछना कि क्या वो ऐसा कर सकते हैं। जवाब हाँ में हुआ तो इग्निशन की कोई चाबी बनाने की जरूरत ही नहीं रहेगी। मैं पूछूंगा। दूसरे, इग्निशन की चाबियां गोदाम में ही कहीं हो सकती है। अगर फाटक का ताला मालिकों की निगाहों में वाकई बर्गलरी प्रूफ है तो वो अपने अपने ट्रक के इग्निशन में ही लटकी हो सकती हैं। ऐसा ही होगा, नेने हर्षित स्वर में बोला। होगा, जीत सिंह की भवें उठी। अरे दुआ करने में क्या हर्ज है कि ऐसा हो। ठीक है, ठीक तो फिर फिर क्या? अब डॉक्टर को मरीज का मुआयना करने का मौका दो। एक एम्बेसडर कार में सवार होकर वे खरडी पहुंचे। जिस इलाके में नानावटी रोडवेज का गोदाम था वो कस्बे एक ऐसे कोने में था जहां या तो छोटे छोटे कारखाने थे और या वैसे ही गोदाम थे। नानावटी रोडवेज का गोदाम जिस सड़क पर था उसका नाम करवे रोड था और उसके दोनों तरफ वैसे कई गोदाम थे। जीत सिंह के कहने पर नेने ने सड़क पर गोदाम के बंद दरवाजे के सामने कार रोकी। उसका बोनेट खोलकर भीतर झांकने लगा। कार में बैठे बैठे जीत सिंह ने गोदाम के बंद फाटक का मुआयना किया। कई चौकीदार नहीं होता इधर, जीत सिंह बोला।
काहे को होगा? बोनेट पर से सिर उठाकर नेने बोला, जब उन्हें पक्की है कि फाटक का ताला कोई नहीं खोल सकता तो चौकीदार काहे को? अरे, जरूरत के वक्त खोलने बंद करने को तो कोई स्टाफ यहाँ होता होगा। अच्छा वो, हाँ वो, ऐसा कोई स्टाफ मसलन केयर टेकर यहाँ होता जरूर होगा, लेकिन मुझे उसकी बाबत कोई खबर नहीं है। खबर लगाने में बहुत वक्त जाया हो सकता है। तू शायद ये सोच रहा है कि उससे चाबी हथिया कर गोदाम का ताला खोला जा सकता है। ऐसा हो सकता होता तो मुझे तेरी जरूरत ना होती। बहरहाल बद्री, तू इन बातों में सिर खपाई ना कर, ये टाइम जाया करने वाली बातें हैं। तू ये मान के चल कि फाटक का ताला खोले बिना कुछ नहीं होने वाला। फाटक एन सड़क पर है। तेरा इशारा सड़क पर छोटी मोटी आवाजाही की तरफ है तो वो सूरज डूबने के बाद बंद हो जाती है। यानी कि रात को ये सड़क सुनसान। सुनसान तो नहीं, एक नाइट वॉचमैन इधर होता है। अकेला? हाँ, लेकिन लेकिन क्या? एक वायरलेस टेलीफोन के साथ, जो कि उसे गोदाम वालों ने मुहैया कराया हुआ है। उसको हिदायत है कि वो इधर कोई ऊंच नीच देखे, कोई शक के काबिल सिलसिला देखे तो फौरन वायरलेस टेलीफोन इस्तेमाल करे, जो कि नजदीकी पुलिस चौकी पर बोलता है। बढ़िया, इतनी खास बात यूं सरकारी जैसे कि इसकी कोई अहमियत ही ना हो। मैं भूल गया था। मैं रात को इधर ताला खोलने की कोशिश करूंगा तो वॉचमैन मेरे सिर पर आन खड़ा होने की जगह मेरी खबर वायरलेस फोन के जरिए पुलिस को करेगा और फिर मुझे पता भी नहीं चलेगा कि मैं पुलिस की गिरफ्त में होऊंगा। वॉचमैन को काबू में किया जा सकता है। तुमने अभी खुद कहा कि वो इधर कोई शक का सिलसिला देखता है तो पुलिस को खबर कर देता है। उसको काबू करने की कोशिश को वो शक के सिलसिले के तौर पर नहीं देखेगा क्या? देखेगा, वो भी रात के वक्त देखेगा, बोला ना, लेकिन फासले से भी तो। मेरे को फौजदारी नहीं मांगता, तुम्हारे को मांगता है। नहीं तो फिर फिर क्या किया जाए? जुगती कर, जुगत करनी होगी। क्या? जीत सिंह ने बताया। आधी रात के करीब कार्डबोर्ड की पेटियों से लदा एक टेम्पो करवे रोड पर दाखिल हुआ। उसके वहां दाखिले का अंदाज ऐसा था कि किसी की तवज्जो ना भी उधर जानी होती तो जाती। टेम्पो का इंजन बहुत आवाज कर रहा था। बोनेट ठीक से बंद ना होने की वजह से अलग से खड़खड़ कर रहा था और सही कसर टेम्पो का ड्राइवर बार बार हॉर्न बजाकर पूरी किए जा रहा था।
ड्राइविंग सीट पर बैठे शख्स का नाम पोपट था और उसकी बगल में बैठे उसके जोड़ीदार का नाम शकील था। वो दोनों वो शख्स थे जिन्हें नेने ने ट्रक चलाने के लिए ठीक किया था। वो दोनों अब सिर्फ ड्राइवर नहीं रहे थे और गोदाम का ताला खोलने के लिए जो योजना बनाई गई थी उससे भी उन्हें बेखबर रखना संभव नहीं रहा था, क्योंकि टेम्पो में लदी कार्डबोर्ड की पेटियों में से एक में जरूरी औजारों के साथ जीत सिंह बंद था। इसलिए अब उनकी उजरत पांच पांच हजार से बढ़ाकर पंद्रह पंद्रह हजार कर दी गई थी। शकील के पहलू में उन दोनों जैसा ही टपोरी हुलिया बनाए नेने बैठा हुआ था। सड़क के मध्य में मौजूद वॉचमैन सड़क के दहाने पर ठिठके खड़े टेम्पो की तरफ ही बढ़ रहा था। फिर भी पोपट खिड़की में से सर निकालकर उच्च स्वर में बोला, वॉचमैन, वॉचमैन, अरे किधर है भेड़ू? वॉचमैन करीब पहुंचा, लेकिन उसने टेम्पो के सिर पर आन खड़े होने की कोशिश नहीं की। क्या है? वो बोला। नानावटी रोडवेज का गोदाम कौन सा है? पोपट ने पूछा। क्यों पूछता है? उधर का माल है टेम्पो में। गोदाम तो बंद है। आधी रात को बंद ही होगा भीड़ू, मेरे को क्या मालूम नहीं। तो फिर पेटियां गोदाम के फाटक के सामने उतार के जाने का हुक्म है। सुबह केयर टेकर आएगा तो खुद भीतर रखवा लेगा। ओह, वॉचमैन के लिए वो कोई नई बात नहीं थी। वैसी अनलोडिंग उधर अक्सर होती थी। दाईं ओर से सातवां लाल फाटक नानावटी रोडवेज का है। देखता है। पोपट ने तत्काल टेम्पो आगे बढ़ाया। टेम्पो लाल फाटक के सामने आकर रुका। तीनों जने टेम्पो से बाहर निकले। शकील उसका पीछा ढक्कन खोलने लगा। वॉचमैन ने करीब आने की कोशिश नहीं की थी। वो फासले से ही सब नजारा कर रहा था। तीनों ने सबसे पहले वो पेटी उतारी जिसमें जीत सिंह बंद था। उन्होंने उसे ऐन दरवाजे के सामने इस प्रकार रखा कि जीत सिंह पेटी में बैठा बैठा भी उसमें से सिर निकालता तो ताले का छेद ऐन उसके सामने पड़ता। फिर एक के ऊपर एक करके चार ठिकानों पर आठ पेटियां उस एक पेटी के इर्द गिर्द रख दी गई। जीत सिंह ने उन्हें दो घंटे बाद लौटने के लिए बोला था। बकौल उसके अगर वो दो घंटे में ताले को नहीं समझ सकता था और उसे खोलने के लिए डुप्लीकेट चाबी नहीं बना सकता था तो फिर वो काम उसके किए होने वाला ही नहीं था। चाबी दो घंटे से पहले बन जाती तो तो बाकी का वक्फा पेटी में ही बैठे रहना उसकी सजा होता।
माल चौकस कर ले, फिर पोपट उच्च स्वर में बोला, मैं खाम का कर लूं? वॉचमैन बोला, क्या? अरे कोई रसीद वसीद तो देगा ना? मैं क्यों देगा? मैं क्या नानावटी रोडवेज का मुलाजिम है? इलाके का वॉचमैन तो है। तो क्या हुआ? अरे भेड़ू, ख्याल तो रखेगा ना माल का। ख्याल ही ख्याल है, ऐसा माल इधर रोज उतरता है। ठीक है ठीक है, रसीद ना दे, ख्याल रखेगा तो इतना भी चलेगा। ख्याल भी छह बजे तक, फिर अपन की ड्यूटी खल्लास। चलेगा, केयर टेकर को माल की खबर है, सवेरे वो आ जाएगा। फिर क्या वांदा है? कोई वांदा नहीं। टेंपो वहां से रुखसत हो गया। उस सड़क सड़क से परे निकल आने पर एक सुनसान जगह पर टेंपो रुका। वहीं नैने की एम्बेसडर खड़ी थी। नैने टेंपो से निकलकर एम्बेसडर में जा सवार हुआ। वहां उसने अपने टपोरियों जैसे कपड़े उतारे और उनकी जगह सूट पहन लिया और टाई लगा ली। फिर प्रतीक्षा शुरू हुई। सिगरेट फूंकता, बार बार पहलू बदलता, रह रहकर कलाई घड़ी देखता, नैने दो बजने की प्रतीक्षा करता रहा। उस दौरान कई बार उसे लगा कि घड़ी रुक गई थी, लेकिन हर बार तस्दीक करने पर यही पता चला कि ऐसा नहीं था, घड़ी बदस्तूर चल रही थी। एक ही सवाल हथौड़े की तरह नेने के जहन में बज रहा था, क्या बद्री कामयाब होगा? अगर एडवार्डो की बात पर यकीन लाया जाता तो नाकामी का तो सवाल ही नहीं पैदा होता था। वो काम अगर जीत सिंह नहीं कर सकता था तो कोई भी नहीं कर सकता था। यानी कि अगर जीत सिंह हाथ खड़े कर देता तो वो कहानी खत्म थी। यानी कि सत्तर लाख रुपयों की एक मुश्त कमाई उसके लिए सपना बनके रह जाती, जिसका आधा हिस्सा बद्री को देने का उसका कतई कोई इरादा नहीं था। ड्राइवरों को तीस देने के लिए उसे पचास से दूंगा, लाख दे दूंगा, पैंतीस लाख तो हरगिज नहीं दूंगा। फिर भी जिद करेगा तो पेंदे पर एक लात जमाऊंगा जो जाकर एडवार्डो की गोद में गिरेगा। शायद करेगा किससे पंगा, याद करेगा किससे पंगा लिया था। आखिर उसकी कलाई घड़ी ने दो बजाए। उसने हौले से हॉर्न बजाकर टेंपो में बैठे पोपट और शकील का ध्यान अपनी तरफ आकर्षित किया और कार स्टार्ट की। तत्काल टेंपो भी स्टार्ट हुआ और पहले की ही माफिक शोर करता वापस करवे रोड की ओर बढ़ चला। नेने ने कार उसके पीछे लगा दी। दोनों वाहन करवे रोड पर पहुंचे। बेवकूफ, कार से निकलकर वॉचमैन को सुनाता नेने गुस्से से बोला, अक्ल के अंधे, कोई काम ठीक से नहीं कर सकते। मिस्टेक हो गया बाप, टेंपो के सीट पर से पोपट बोला।
गधे, किधर का माल किधर उतार दिया? अभी उठाता है बाप और यही जगह पहुंचा के आता है। अब हिलो भी तो। टेम्पू आगे बढ़ा। वॉचमैन जो तमाम वार्तालाप सुन रहा था, फासले से बोला, क्या हुआ? गलत माल डिलीवर कर दिया कमबख्तों ने। नेने पूर्ववत भुन भुनाता हुआ बोला, जो माल कल्याण पहुंचाना था वो इधर उतार दिया। साले गधे, अक्ल के अंधे, इनका क्या गया? कस्टमर तो मेरी खाट खड़ी करेगा, नौकरी तो मेरी जाएगी। टेम्पो धीरे धीरे आगे बढ़ रहा था और वैसे ही बकता झकता नैने उसके पीछे चल रहा था। टेम्पो पेटियों के करीब पहुंचकर रुका। वॉचमैन को तसल्ली थी कि अपने सूट बूट वाले साहब के साथ वही आदमी वापस लौटे थे जो कि माल उधर छोड़ के गए थे। लेकिन दो, तुम्हारा तीसरा साथी कहाँ गया? वॉचमैन बोला। ड्यूटी खत्म करके घर चला गया। पोपट परेशान हाल स्वर में बोला, हम पकड़ाई में आ गए, अब हम दोनों को ही पेटियां वापस टेम्पो में लादनी पड़ेंगी। अरे भीड़ू, तू हाथ लगवा ना। मैं वॉचमैन हूं। अरे दस रुपए देंगा, अच्छा बीस देंगा अपने पल्ले से। जवाब में वॉचमैन और दो कदम पीछे हट गया। चलो चलो, नेने चिल्लाया, माल उठाओ, गप्पे मत हाँको, वक्त जाया ना करो। दोनों पेटियां वापस टेम्पो में लादने लगे। फिर टेम्पो निर्विघ्न वहां से विदा हुआ। टेम्पो के पीछे पीछे नेने की कार भी रवाना हुई। पहले वाली जगह पर आजू बाजू दोनों वाहन फिर रुके। फिर सबसे पहले कार्डबोर्ड की पेटी में से जीत सिंह को निकाला गया। तुम दोनों, नेने बोला, जैसे मैं बोल के रखा वैसे जाकर टेम्पो ठिकाने लगाकर आओ। पोपट और शकील के सर सहमति में हिले। फिर वो टेम्पो के साथ वहां से रुखसत हो गए। कैसी बीती? पीछे नेने उत्सुक भाव से बोला, क्या हुआ? वही जो होना था, जीत सिंह सहज भाव से बोला। चाबी बना ली क्या? हाँ। आसमा ली? हाँ। कितने टाइम में फारिग हुआ? मालूम नहीं, काफी अरसा खाली बैठा, शायद एक घंटा। एक घंटे में अपना काम कर भी लिया? हाँ, ताला तीन चाबियों वाला था, इसलिए काम कम पेचीदा निकला। थ्री इन वन किस्म की एक चाबी वाला होता तो ज्यादा टाइम लगता, लेकिन फिर भी खोल लेता। हाँ, फिर भी बोलता था दो घंटे में काम ना हुआ तो वो तेरे से नहीं होने वाला था। जीत सिंह खामोश रहा।
पण काम हुआ, बरोबर हुआ, बढ़िया बढ़िया। तो तो तीन चाबियां बनाकर लाया। एक। क्या मतलब? पहली और दूसरी चाबी से चलने वाले लॉक के लीवर मैंने अपने औजारों से खोले, सिर्फ तीसरी चाबी बनाई। मैं समझा नहीं। जो काम पहली और दूसरी चाबी ने करना था वो मैं पीछे हुआ छोड़ के आया हूं। ट्रिपल लॉक के दो ताले खुले पड़े हैं, तीसरे की चाबी बनाई है। ओह, मैं तो तीसरा भी खुला छोड़ के आना चाहता था, लेकिन वॉचमैन की वजह से मुनासिब नहीं समझा। क्या पता वो सुबह अपनी ड्यूटी छोड़ने एक एक गोदाम का दरवाजा चेक करता हो। ठीक किया। फिर आगे का काम दिन के उजाले में होना है, तब वहां आवाजाही शुरू हो गई हो सकती है। तब कोई ये देखकर अचरज कर अचरज कर सकता है कि फाटक बिना कोई चाबी लगाए सिर्फ धक्का देने से खुल गया था। बढ़िया बद्री, मानना पड़ेगा कि आला दिमाग पाया है तूने। तेरा हुनर ही नहीं, तेरी सोच भी उम्दा है। मस्का नहीं मांगता। नैने हड़बड़ाकर चुप हो गया। फिर छह बजने का इंतजार शुरू हो गया, जबकि वॉचमैन ने अपनी ड्यूटी खत्म करके उधर से रुखसत होना था। ठीक छह बजे नाइट वॉचमैन उनके सामने एक बाईसाइकिल पर सवार होकर वहां से रुखसत हुआ। तब वातावरण में भोर का उजाला अभी बस फैल ही रहा था। तैयार? नेने बोला। पोपट और शकील दोनों के सिर सहमति में हिले। चाबी चौकस? हाँ बाप, पोपट बोला। चलो। दोनों कार से निकले और आगे बढ़कर करवे रोड पर दाखिल हो गए। उस वक्त दोनों सलेटी रंग की वैसी वर्दियां पहने थे जैसे कि नानावटी रोडवेज के तमाम ड्राइवर क्लीनर पहनते थे। करवे रोड पर दाखिल होने के बाद वो दोनों कार में से दिखाई देने बंद हो गए। सड़क दोनों तरफ से खुली है, जीत सिंह बोला। ये ट्रक लेके भाग गए तो? भाग गए, नेने हड़बड़ाया। कहां भाग गए? कहीं भी। भाग के क्या करेंगे? ट्रक के वॉल्ट जैसे कंटेनर्स को ये लोग नहीं खोल सकते। वो करतब भी कर लेंगे तो माल ठिकाने नहीं लगा पाएंगे। ठिकाने क्या लगाएंगे, समझ भी नहीं पाएंगे कि माल है क्या। माल कब्जे में तो हो तो समझाने वाले बहुत निकल आते हैं। जमा ट्रकों को कौड़ियों के मोल भी बेचेंगे तो हासिल रकम तुम्हारे से हासिल होने वाली रकम से कहीं ज्यादा होगी। तू काम का खोटी बातें सोच रहा है बद्री। मैं तेरे को पहले ही बोला कि उनको संभालना मेरा काम है। फिर क्या वांदा है? कोई वांदा नहीं, ऐसे सोच के रख। वो वापिस आ रहे हैं। क्या?
उसने जीत सिंह पर से निगाह हटाकर करवे रोड की दिशा में देखा तो दोनों को सच में वापस लौटते पाया। बद्री नेने बदहवास भाव से बोला, तेरी कारीगरी फेल हो गई, तेरी चाबी नहीं लगी। माथा फिरेला है, मैंने उस चाबी को दस बार कामयाबी से आजमा कर देखा था। इनके लौटने की और कोई वजह नहीं हो सकती। जरूर होगी, एक मिनट खामोश बैठो, अभी ये खुद बताएंगे वजह। वो दोनों कार के करीब पहुंचे। क्या हुआ? नेने तीखे स्वर में बोला, लौट क्यों आए? बाप, पोपट बोला, गोदाम के आजू बाजू के गोदाम खुले हैं। खुले हैं तो क्या हुआ? कई भेड़ू बाहर खड़े हैं, उनको शक हो सकता है। कोई, शकील बोला, असली ड्राइवर लोगों को पहचानता हो सकता है। क्या पता, जीत सिंह बोला, ऐसे किसी मौके पर केयर टेकर के साथ होना जरूरी होता है। तौबा, नेने बोला, बद्री, ये बातें तू अब सुझा रहा है? ऐसी बातें तुम्हें पहले से मालूम होनी चाहिए थी। टैम का तोड़ा था। तुम्हें तुम्हारी तैयारी कमजोर है। बिना पूरी तैयारी के किसी काम में हाथ डालने का अंजाम खोटा ही होता है। अरे बोल ना, बोला ना, टैम का तोड़ा था। नेने चिढ़कर बोला, बना बनाया काम बिगड़ा जा रहा है, ऊपर से कोई चौकस सलाह देने की जगह नुक्स निकाल रहा है मेरे में। जीत सिंह खामोश रहा। अरे अब कुछ बोल तो सही। क्यों भला, मेरा काम बोलना नहीं है, बोले पर अमल करना है। जो बोलना है तुम बोलो। यार क्यों सदके ले रहा है, कुछ कर सकता है तो कर, वरना यहां तो और गोदाम खुल जाएंगे, कारखाने खुल जाएंगे और भीड़ हो जाएगी और लोग जमा हो जाएंगे और शक करेंगे। अपना सूट उतारो और पहले वाला टपोरी हुलिया अख्तियार करो। क्या सुना नहीं? नेने ने खामोशी से अपना फैंसी सूट उतार कर अपनी रात वाली खस्ता हाल पोशाक पहन ली। तुम, जीत सिंह पोपट से बोला, चाबियां इधर करो। पोपट ने खामोशी से तीन लंबी चाबियां उसे सौंपी। उन चाबियों में एक जीत सिंह की बनाई डुप्लीकेट चाबी थी और दो तीन चाबियों की गिनती पूरी करने के लिए ब्लैक कीज थी, जिनका रोल महज दिखावे का था, ताकि किसी दर्शक को ये न खलता कि हमेशा तीन चाबियों से खुलने वाला ताला एक ही चाबी से कैसे खुल गया था।
वापस फाटक पर पहुंचो, जीत सिंह बोला। पहुंचकर क्या करें? पोपट संशक भाव से बोला। इंतजार इंतजार करो, चलो फूटो। सहमति में सिर हिलाते दोनों घूमकर फिर करवे रोड की ओर चल पड़े। जीत सिंह ने अपनी कमीज का कॉलर बंद करके नेने की उतारी टाई लगा ली और ऊपर नेने का कोट पहन लिया। पतलून बदलने की कोशिश उससे नहीं की। अब नेने व्याकुल भाव से बोला, अब मैं तुम्हारा साहब, तुम मेरे ड्राइवर, जीत सिंह बोला। उससे क्या होगा? जो होगा सामने आ जाएगा। फिर भी जरूर जानना चाहते हो क्या? अरे कुछ बोलो तो। ठीक है, जान लो, फिर कुछ भी नहीं होगा। कुछ होगा तो तुम्हारे खुद के लिए होगा। पकड़े जाओ तो खबर करना। खुद तो नहीं आ सकूंगा, लेकिन हमदर्दी की चिट्ठी जरूर लिखूंगा तुम्हारे जेल के पते पर। अरे शुभ शुभ बोल बद्री। ठीक है, मैं ड्राइवर तो साहब, आगे बोल। जीत सिंह कार की पिछली सीट पर बैठ गया। नेने झपट कर ड्राइविंग सीट पर बैठा। उसने इंजन स्टार्ट किया और रियर व्यू मिरर में से जीत सिंह की तरफ देखा। अभी थमे रहो, जीत सिंह बोला। उनके गोदाम का आधा रास्ता पार कर चुकने के बाद आगे बढ़ना, ताकि हम ऐन उनके पीछे पीछे ही वहां पहुंचे। ठीक। तदुपरांत कोई एक मिनट नेने ने इंतजार किया और फिर गाड़ी आगे बढ़ा दी। गाड़ी बंद फाटक पर पहुंची तो वहां खड़े पोपट ने गाड़ी को सलाम मारा और शकील को कोहनी मारी। तत्काल शकील ने भी फर्जी सलाम की रस्म अदा की। बगल के खुले फाटक पर खड़े तीन चार लोगों की तवज्जो पहले सलाम की तरफ और फिर कार की तरफ गई। नेने जीत सिंह दांत भींचता फुंकारा, अपने ड्राइवरों की हरकत से कोई सबक ले। नेने हड़बड़ाया, फिर उसका सिर सहमति में हिला। वो तत्काल कार से बाहर निकला और उसने अदब से कार का पिछला दरवाजा खोला। जीत सिंह बड़ी शान से बाहर निकला। वैसे ही शान से चलता वो फाटक के सामने पहुंचा। उसने पहली दो चाबियां लगाने का अभिनय करके और तीसरी चाबी लगाकर फाटक का ताला खोला और नेने को इशारा किया। नेने ने धकेल कर फाटक को थोड़ा सा खोला और पोपट और शकील को भी इशारा किया। दोनों भीतर दाखिल हो गए तो खुद वो भी भीतर चला गया। बगल के फाटक पर खड़े लोग अपलक तमाम नजारा कर रहे थे। जीत सिंह लापरवाही के कदम रखता उनके करीब पहुंचा।
इधर का इंचार्ज कौन है? वो रौब से बोला। एक व्यक्ति एक कदम आगे बढ़ा। क्या नाम है तुम्हारा? भाटे, जवाब मिला। गोविंद भाटे। हमारे केयर टेकर ने तुम्हारा ही नाम लिया था भाटे। किस वास्ते? वो एकाएक बीमार पड़ गया है। रात को उल्टा सीधा कुछ खा पी लिया। नतीजतन अभी भी पेट के दर्द से तड़प रहा है। इधर आके गोदाम खोलने के भी काबिल नहीं था। शाम तक ठीक हो जाएगा। उसने ताला लगाकर गोदाम की चाबियां तुम्हें, गोविंद भाटे को, जो कि बगल के गोदाम का इंचार्ज है, सौंप देने को बोला है। ओह, भाटे के चेहरे पर संदिग्ध मुद्रा बनाए खड़े बाकी लोगों के चेहरे पर भी आश्वासन के भाव आए। कर्फ्यू खुल गया? हाँ, लेकिन फिर लग जाने का अंदेशा है, इसलिए ड्राइवर लोगों को लेकर सुबह सवेरे आना पड़ा। सड़क ठीक हो गई क्या? वो तो जाकर पता चलेगा, लेकिन बड़ा या बड़ी अड़चन कर्फ्यू था। बाकी ड्राइवर लोग होशियार हैं, किसी ना किसी तरह रास्ता बना लेंगे। ड्राइवर नवे हैं? इधर के लिए नवे हैं, हेड ऑफिस से बुलाने पड़े हैं। टॉप के ड्राइवर हैं, स्पेशल बुलाए हैं, खराब रास्ते के अंदेशे की वजह से। हम्म, तुम इधर ही ठहरना भाटे, मैं होके आता हूं। ठीक है साहब। जीत सिंह घूमा और रोप से चलता अधखुले फाटक से भीतर दाखिल हो गया। क्या हुआ? भीतर वो नेने से संबोधित हुआ। नेने खुशी से दमक रहा था। बहुत अच्छी खबर है बद्री, वो बोला। तेरे को इग्निशन की डुप्लीकेट चाबियां नहीं बनानी पड़ेंगी। वायर जंप करके भी इग्निशन स्टार्ट करना नहीं पड़ेगा। अच्छा? हाँ, ट्रकों की अपनी चाबियां ही इधर कीबोर्ड पर टंगी हुई है। बढ़िया, अब क्या वांदा है? कोई नहीं, तू फाटक खोल। जीत सिंह ने सहमति में सिर हिलाया। उसके करीब ऑफिस टेबल थी जिस पर नानावटी रोडवेज का पता छपे कई भूरे लंबे लिफाफे पड़े थे। उसने एक लिफाफा उठा लिया और बाहर निकला। नेने ने फाटक के दोनों पट खोले। दोनों ट्रकों के इंजन गरजे। फिर वो आगे पीछे चलते हुए बाहर निकले और सड़क पर पहुंचे। जीत सिंह ने देखा अगले ट्रक की ड्राइवरिंग सीट पर पोपट था। नेने ने फाटक बंद किया। जीत सिंह ने ताला बंद किया। फिर उसने तीनों चाबियां लंबे लिफाफे में डाली और उसे दोहरा कर दिया। लंबे डग भरता वो गोविंद भाटे के पास पहुंचा। चाबी चौकसी से रखना भाटे, जीत सिंह उसे लिफाफा सौंपता हुआ बोला।
आप फिक्र न करो साहब। गोदाम और गल्ले की चाबियों के बारे में नानावटी रोडवेज की पॉलिसी है कि किसी का भी भरोसा नहीं कर लिया जाना है, इसलिए चाबियां ट्रक के ड्राइवरों को नहीं सौंपी गई। खुद मेरे को इधर आना पड़ा। ठीक, केयरटेकर शाम तक इधर आ जाएगा। जब मर्जी आए साहब, कोई वांदा नहीं, चाबियां इधर सेफ हैं। गुड, ये लो तुम्हारा इनाम। जीत सिंह ने उसे एक सौ का नोट सौंपा नानावटी रोडवेज की तरफ से। भाटे की बांछें खिल गई। उसने ठोक कर जीत सिंह को सैल्यूट मारा। जीत सिंह ने सिर हिलाकर सैल्यूट कबूल किया और घूमकर कार की ओर बढ़ा। नेने ने बड़े तत्पर भाव से आगे बढ़कर कार का पिछला दरवाजा खोला। जीत सिंह कार में सवार हो गया। नेने भी ड्राइविंग सीट पर बैठा। उसने बड़ी दक्षता से कार घुमाई। कार करवे रोड पर दूर होते ट्रकों के पीछे चल पड़ी। वे निर्विघ्न करवे रोड से बाहर निकल आए। कार उस इलाके से भी पार हो गई तो जीत सिंह एकाएक बोला, रोको। नेने ने कार रोकी। कार रुकती देखकर आगे ट्रक भी आगे पीछे रुक गए। जीत सिंह कार से बाहर निकला। उसने टाई उतारकर कार की पिछली सीट पर फेंकी और बोला, दम घुट गया। फिर वैसे ही उसने कोट को तिलांजलि दी। जीत सिंह कार में आगे नेने के पहलू में जा बैठा और बोला, अब आगे क्या प्रोग्राम है? सीधे कल्याण जाना है। वहां स्ट्रैंड होटल में हमारा ग्राहक मौजूद है। ट्रक होटल में डिलीवरी करोगे? पागल हुआ है, ट्रकों के साथ तो हमने उसके होटल के करीब भी नहीं फटकना। तो फिर? रास्ते में एक इमारत है जो कभी प्राइमरी स्कूल हुआ करती थी, अब उजाड़ पड़ी है। उसके पिछवाड़े में स्कूल का प्ले ग्राउंड में ले जाकर लगाने हैं और फिर मोबाइल पर ग्राहक को फोन लगाना है। मोबाइल वो किधर है? मेरे पास है, ग्राहक ने ही दिया, अपना नंबर फीड करके। मेरे को बस एक बटन दबाना होगा कि उसको कॉल लग जाएगी। हम्म, बाद में मोबाइल उसको वापस करने का है। कॉल लग जाने पर क्या होगा? वो या तो खुद उधर पहुंचेगा या हमें कहीं बुलाएगा। फिर हम उसे ट्रकों की चाबियां सौंपेंगे और वो हमें रोकड़ा सौंपेगा। पोपट और शकील के सामने? नहीं, उन्हें तो पहले ही चलता कर दिया जाएगा। पहले कब? जब वो ट्रकों को स्कूल के प्ले ग्राउंड में पहुंचा चुके होंगे।
वो अपनी फीस लिए बिना चले जाएंगे क्या? उनकी फीस? नेने ने अपनी पतलून की एक जेब थपथपाई, मैं साथ लाया हूं। बढ़िया। उन दोनों को मैं एक मिनट भी फालतू साथ नहीं रखना चाहता, इसलिए रकम का इंतजाम बराबर है मेरे पास। उसमें से एक सौ का पत्ता निकालकर इधर करो। क्या? जो मैंने बगल के गोदाम वाले गोविंद भाटे को बख्शीश में दिया। तौबा, साला कैसा लीचड़ आदमी है तू बद्री। सत्तर लाख की रकम में मेरा फिफ्टी फिफ्टी का पार्टनर है और सौ रुपल्ली के लिए मरा जा रहा है। दस्तूर की बात है, हमारे हिमाचल में कहते हैं लेखा मावा धिया, हिसाब किताब माँ बेटी में भी बराबर होना चाहिए। तो हिमाचली है क्या? जीत सिंह खामोश रहा। नेने ने जेब से एक सौ का नोट निकालकर जीत सिंह की गोद में डाल दिया। शुक्रिया, जीत सिंह बोला। उन दोनों को सब समझा दिया ना? नहीं, अभी समझाना है, मैं होके आता हूं। वो कार से निकला और लंबे डग भरता हुआ दूर खड़े ट्रकों की ओर बढ़ चला। कल्याण को जाती सड़क पर नेने की एम्बेसडर कार और चोरी के दोनों ट्रक आगे पीछे चल रहे थे। उस वक्त अभी सात नहीं बजे थे और सड़क पर कोई खास आवाजाही नहीं थी। मौसम का मिजाज ऐसा था कि कभी भी बारिश हो सकती थी। बारिश ना भी होती तो धूप निकलती नहीं जान पड़ती थी। लिहाजा वातावरण में अभी भी भोर जैसा ही छुटपुटा फैला था। जीत सिंह रह रहकर गर्दन घुमाता था और पीछे आते ट्रकों पर निगाह डालता था। एकाएक उसने नेने के कंधे पर हाथ रखा और उसे जोर से दबाया। क्या हुआ? नेने हक बकाया सा बोला। पीछे देखो। नेने ने हड़बड़ाकर पहले रियर व्यू मिरर में से और फिर गर्दन घुमाकर पीछे देखा। ये देखकर उसके छक्के छूट गए कि ट्रक अब सड़क पर उनके पीछे नहीं आ रहे थे। वो दाईं ओर पेड़ों से ढकी एक कच्ची सड़क पर घूम रहे थे। नेने ने जोर से ब्रेक लगाकर कार रोकी। तब तक एक ट्रक सड़क पर से गायब हो चुका था और दूसरे का भी केवल पृष्ठ भाग दिखाई दे रहा था। फिर चुटकियों में वो भी दिखाई देना बंद हो गया। धोखा, नेने के मुंह से निकला। जीत सिंह ने लापरवाही से कंधे उचकाए। गोली लगे कमीनों को, मारोगे तो लग जाएगी। वो ट्रक है, कोई पतंगे थोड़े ही हैं जो हवा में उड़ जाएंगी। गुस्से से दांत किटकिटाते नेने ने कार को यू टर्न दिया और उसे सड़क पर वापस दौड़ा दिया। क्या कोई हथियार है? जीत सिंह ने पूछा। उसने उत्तर नहीं दिया। मैंने पूछा, कोई हथियार है क्या? चुप कर यार। क्यों? क्योंकि उनको संभालना तुम्हारा काम है और अपना ये काम तुम बखूबी कर लोगे। अभी भी जबकि ये ट्रक लेकर भागे जा रहे हैं।
कहीं भागे नहीं जा रहे, मैं अभी इनकी खबर लेता हूं। यानी कि मैं तुम्हारी जुबान में फिक्र ना करूं? हाँ। उसने कार को कच्ची सड़क पर उतारा। सड़क बल खा खा कर चल रही थी, इसलिए कुछ इस वजह से और कुछ पेड़ों की घनी ओट की वजह से उन्हें आगे ट्रक दिखाई नहीं दिए। नेने ने कार की रफ्तार बढ़ाने की कोशिश की तो कार गेंद की तरह उछलने लगी। मजबूरन उसे रफ्तार घटानी पड़ी। तौबा, उसके मुंह से निकला, कहां घुस गए कमीने? ये अहम सवाल नहीं है, जीत सिंह शांति से बोला। अहम सवाल है, क्यों घुस गए? यार, तू तो मुझे दहशत में डाल रहा है। मैं खुद दहशत में हूं, बना बनाया काम आंखों के आगे बिगड़ा जा रहा है। अभी कुछ नहीं बिगड़ा, कुछ बिगड़ेगा भी नहीं, देख लेना तू। तुम्हारे मुंह में घी शक्कर। बद्री, तू तो यूं बोल रहा है जैसे नुकसान हुआ तो वो हमारा नहीं सिर्फ मेरा होगा। ऐसी कोई बात नहीं, और तुम्हारे नुकसान की किसे परवाह है? अच्छा यार है। किसने कहा मैं यार हूं? मैं ताला तोड़ हूं। अच्छा साथी है, अच्छा जोड़ीदार है। जीत सिंह खामोश रहा। उसका दिल गवाही दे रहा था कि हालात ने जो एकाएक नई करवट बदली थी, उसकी वजह से आइंदा कुछ क्षणों में वहां कोई बड़ी घटना घटित होने वाली थी। कार उबड़ खाबड़ सड़क पर फुदकती हिचकोले लेती चल रही थी। फिर एकाएक उसने एक नया मोड़ काटा तो उन्हें सामने ट्रक दिखाई दिए। आगे एक बहुत बड़ा जोहड़ था। जोहड़ के एक बाजू एक टूटी फूटी इमारत थी, जिसके करीब की वो दोनों ट्रक खड़े थे। वहां एक ट्रक के साथ टेक लगाए पोपट यूं खड़ा था जैसे उन्हीं का इंतजार कर रहा हो। उसका जोड़ीदार शकील कहीं दिखाई नहीं दे रहा था। नेने ने कार उसके करीब ले जाकर रोकी। अपनी तरफ का दरवाजा खोलकर उसने बाहर कदम रखा और फिर जैसे जमीन को रौंदते हुए अपने और पोपट के बीच का फासला पार किया। जीत सिंह ने भी कार से बाहर कदम रखा। पोपट, नेने क्रोध से थर थर कांपता हुआ बोला, साले हलकट, ये क्या हरकत हुई? पोपट हंसा। कमीनी हंसी, जीत सिंह ने मन ही मन सोचा। वो हंसी ही बता रही थी कि कमबख्त फुल पंगा लेने के लिए कमर कसे बैठा था। तेरा जोड़ीदार कहाँ है? नेने पूर्ववत क्रोधित भाव से बोला। इधर ही छे, पोपट बोला। दिखाई क्यों नहीं दे रहा? दे जाएगा, अभी मैं है ना। पोपट एक क्षण ठिठका और फिर बोला, बात करने को। बात करने को? कौन सी बात करने को? बोलता है बाप, तू थोड़ा धीरज तो रख, थोड़ा लेवल से तो बात कर। ऐसा भड़केगा तो कैसे बात होगी? फिर बात, कोई बात करनी ही थी तो इधर क्यों आया? ये हरकत क्यों की?
ये शांत जगह है बाप, इधर कोई विघ्न नहीं है, कोई वांदा नहीं है, इधर हम चैन से। अब बोलता ही जाएगा या कुछ कहेगा भी? बोलता है बाप, मेरे को ऐसी बातें बोलने का तजुर्बा नहीं है, इसलिए बोलता है बोलता है। मैं सुन रहा हूं। बाप, पहली बात तो ये है जो कि मैं तेरे को अपनी जुबानी कबूल करना मांगता है कि ये करोड़ों का चक्कर है। चक्कर? कैसा चक्कर? जो तू उधर खरड़ी में चलाया, जिसका नतीजा ये टिरक खड़ेला है। अव्वल तो कोई चक्कर है नहीं, है तो तेरे को क्या? मैं तेरी मुंह मांगी फीस अदा कर रहा हूं या नहीं? तेरी और तेरे जोड़ीदार की भी। फीस नहीं मांगता। फीस नहीं मांगता तो क्या फोकट में काम करना मांगता है? हिस्सा मांगता है। हिस्सा भेजा फिरेला है। हिस्सा बांटने वाली यहां कौन सी चीज दिखाई दे रही है तुझे साले? बाप, तू बार बार मेरे को यूं गाली देगा तो मेरा भेजा फिर जाएगा। तो क्या करेगा? बाद में तो जो करेगा सो करेगा, पहले तो दोनों टिरक फूंक देगा। क्या? डीजल के टैंक का ढक्कन खोलेगा, उसमें कपड़ा डालेगा, कपड़े को माचिस दिखाएगा तो टिरक हवा में उड़ता होएगा। तेरी मजाल नहीं हो सकती। जो होएगा तुम्हारे सामने होएगा बाप। अगर तू समझता है कि ट्रकों में करोड़ों का माल है तो कैसे होगी तेरी मजाल इन्हें फूंकने की? बाप मानता है कि ट्रकों में करोड़ों का माल है। मैं कब बोला ऐसा? माल तो है ना ट्रकों में, खाली तो नहीं है पीछे का कंटेनर। मैं ट्रक ड्राइवर है, ऐसे ट्रक के खड़े होने के स्टाइल से पहचान सकता है कि वो खाली है या भरा हुआ। चलाने पर तो बिल्कुल ही पक्की करके पहचान सकता है। ट्रकों में क्या है मुझे नहीं मालूम, लेकिन वो करोड़ों का माल नहीं है। बाप, जब माल की खबर नहीं तो उसकी कीमत की खबर कैसे होएगा? मेरा मतलब है इनमें करोड़ों का माल नहीं हो सकता, तो लाखों का होएगा। लेकिन जब मैं माल को देखना मांगता है, देख ले किसने रोका है। मैं कंटेनर नहीं खोल सकता। ये भीड़ू, उसने जीत सिंह की तरफ इशारा किया, जो फाटक का ताला खोलने का कमाल करके दिखाया। कंटेनर का ताला भी खोल सकता है। नहीं खोल सकता। खोल सकता है। इसको बोलो एक कंटेनर का ताला खोले। नहीं। काहे बापू, तू नहीं जानना मांगता कि भीतर क्या है? नहीं जानना मांगता। क्यों नहीं जानना मांगता? क्योंकि तेरे को मालूम। क्योंकि मेरा किसी से करार है कि ट्रकों को बिना छेड़खानी के एकदम चौकस आगे सौंपा जाएगा।
कितने रोकड़े के बदले में? तेरे को उससे क्या मतलब है? मतलब बोल तो चुका मैं, अपन हिस्सा माँगता है। तेरा भेजा फिरेला है। तू पहले भी बोला, बाप तो टैम खोटी कर रहा है, उजरत देने की जगह हिस्सा देना कबूल नहीं करेगा तो टिरक इधर ही रहेंगे, हम सब भी इधर ही रहेंगे। तू तू मेरे को इधर रोक के नहीं रख सकता। रख सकता है, पर मेरे को पक्की कि तू खुद ही टिरक पीछू छोड़ के इधर से जाना पसंद नहीं करेगा। नेने ने बेचैनी से पहलू बदला और फिर असहाय भाव से जीत सिंह की तरफ देखा। तेरे को हिस्सा माँगता है? जीत सिंह तब पहली बार पोपट से संबोधित हुआ। हाँ, पोपट निडर भाव से बोला। कितना? बरोबर का। ठीक है, दो जने तुम हो, दो जने हम हैं, एक ट्रक तुम्हारा, एक ट्रक हमारा। ये गलत सौदा है भिड़ू, दोनों के वास्ते। क्यों भला? क्योंकि हम माल की औकात नहीं पहचानते और तुम टिरक नहीं चला सकते। तो फिर कैसे होगी हिस्सेदारी? इतना तो साफ दिखाई देता है कि बाप को, उसने नेने की तरफ इशारा किया, माल से कोई मतलब नहीं है। टिरक चोरी करने के लिए जो दम लगाना पड़ा, उससे साफ दिखाई देता है कि माल कीमती है, भले ही वो तुम्हारे मतलब का नहीं। अब कीमती माल का बाप जो रोकड़ा चौकस करेगा वो भी तो चोखा ही होगा। होगा या नहीं होगा? नेने बोला, लेकिन ये एक ऐसा काम है जो तुम लोग नहीं कर सकते। बरोबर बोला बाप, तभी तो रिक्वेस्ट करता है बाप कि जिधर से करना है रोकड़ा खड़ा कर और फिर आधा है रोकड़ा हमारे हवाले कर। अरे मूर्ख, रोकड़ा एडवांस में मिल सकता होता तो मिल चुका होता। ट्रक डिलीवर होंगे तो रोकड़ा मिलेगा, वरना नहीं मिलेगा। और ट्रकों को तू कब्जाए बैठा है, उन्हें उड़ा देने की धमकी दे रहा है, ऐसे रोकड़ा किधर से आएगा? पोपट के चेहरे पर उलझन के भाव आए। तूने जो हरकत की है, जीत सिंह बोला, उसके लिए बाप को सॉरी बोल और फिर ट्रक लेकर हमारे पीछे वैसे चल जैसे कि हम खरडी से चले थे। आगे कल्याण में जो होगा तेरे सामने होगा। जब रोकड़ा हाथ में आ जाएगा तो हिस्सा भी बटा लेंगे। पोपट ने इंकार में सिर हिलाया। तो फिर कैसे फैसला होगा? बोलता है बाप। पोपट नेने से संबोधित हुआ, तू मेरे को बोलेगा कि टिरक किधर किसको पहुंचाना है। वो भेड़ू एक टिरक के बदले में मेरे को आधा रोकड़ा देगा, जो कि मेरा हिस्सा होगा। अपना हिस्सा खड़ा करने के लिए दूसरा टिरक तुम्हारे हवाले होगा।
हवाले से क्या होगा? जीत सिंह बोला, हम में से किसी को ट्रक चलाना नहीं आता। दूसरे ट्रक को हम यहाँ से कल्याण कैसे पहुंचाएंगे? शकील पहुंचाएगा, पर जब एक ट्रक ट्रक के बदले का रोकड़ा मेरे को मिल जाएगा तब। ये नहीं हो सकता, नेने बोला। जिस ग्राहक से मेरा सौदा है वो मेरे सिवाय किसी से बात नहीं करेगा। उसे तुम्हारी शक्ल देखना भी कबूल नहीं होगा। बात जब तू बोलेगा कि तू अपना आदमी टिरक के साथ भेज रहा है तो कोई फायदा नहीं होगा। वो बहुत बड़ा आदमी है, जैसे उसने अपने आप को मेरे पर एक्सपोज किया। क्या किया? अपना राज मेरे पर खोला। वैसे वो हर किसी पर, खास तौर से तेरे जैसे हल्के आदमी पर अपने आप को एक्सपोज करने को तैयार नहीं हो सकता। पर जब वो टिरक मांगता है तो मेरे से मांगता है, नहीं तो नहीं मांगता। तेरे को एक टिरक के साथ इधर रहने का है बाप, इसी में अपन का सेफ्टी है। बाप, जब तक मेरे हाथ आधा रोकड़ा नहीं लग जाता तब तक शकील के साथ मैं तेरे को इधर ही रहना मांगता है। फिर ये काम नहीं हो सकता। हो सकता है मैं तेरे को हल्का आदमी लगा, तेरा जोड़ीदार तो हल्का आदमी नहीं है। पहले की तरह फिर टाई पहन लेगा, सूट डाट लगा लेगा, तो फिर बड़ा साब लगने लगेगा। तू इसको बोल किधर जाने का है, क्या करने का है। नेने खामोश रहा। बाप, अगर ये कबूल नहीं तो समझ लो सब खेल खत्म। मेरे को अपने जोड़ीदार से मशवरा करने का है। करो, पर जो करना है इधर ही करो। अरे इसे समझाने का है कि इसने किधर पहुंचना है और पहुंचकर क्या करना है। मेरे सामने समझाओ। फिर तू इसे साथ क्यों लेके जाएगा? फिर तो तू खुद ही चल देगा, बल्कि शकील को दूसरा ट्रक भी साथ ले चलने को बोलेगा। ठीक है, समझाओ जो समझाना है। नेने ने जीत सिंह को इशारा किया। दोनों उसके सुनने की रेंज से दूर परे जा खड़े हुए। कमीने ने खामखा पंगा कर दिया। नेने बड़बड़ाया। आम कमीने ने नहीं, खास कमीने ने। जीत सिंह व्यंग्यपूर्ण स्वर में बोला, जो कि तुम्हारे भरोसे का है, जिसे कि तुम बखूबी संभाल सकते हो। तंज कसने से क्या फायदा यार, आदमी पहचानने में गलती किसी को भी हो सकती है, नीयत किसी की भी बद हो सकती है। सवाल ये है कि अब किया क्या जाए। बदरी तुझे तरकीब सूझती है इस दुश्वारी से निजात पाने की? नहीं, तुझे सूझती है क्या? सूझती तो है, लेकिन उस पर अमल करने की मजाल नहीं हो रही। उस दूसरे भिड़ू की शकील की गैर हाजिरी मुझे फिक्र में डाल रही है।
वो हथियारबंद हो सकता है और हमारी ही ताक में कहीं छुपा हो सकता है। वही तो, ऊपर से ट्रक चलाने के मामले में हम इनके मोहताज हैं। वो भी मैं इस काम के लिए कोई दूसरे भिड़ू तलाश कर भी लूं तो भी ये बहुत टाइम जाया करके होने वाला काम होगा। कल्याण जाने में, वहां से दो नए भेड़ू तैयार करने में, उन्हें चोरी के ट्रक चलाने के लिए तैयार करने में, उनके साथ वापस लौटने में तो दोपहर हो जाएगी। और भी ज्यादा वक्त लग जाए तो कोई बड़ी बात नहीं। इतने में अगर ट्रकों की चोरी का राज खुल गया तो ट्रकों के साथ हमारे पकड़े जाने का अंदेशा तो बराबर होगा ही। मैं यकीन से कह सकता हूं कि मेरा ग्राहक भी अपने होटल से हवा की तरह उड़ जाएगा। फिर तो उसकी बात में मान लेने में ही भलाई है। भलाई या पैंतीस लाख का नुकसान। पैंतीस लाख पीछे की बाकी भी तो बचेंगे। कुछ ना होने से कुछ होना बेहतर होता है बॉस। ठीक है फिर। ग्राहक का नाम क्या है? विनोद बिरजे। उसको फोन करके मेरी बाबत तक ताकीद करो। ऐसा करना ठीक नहीं होगा। क्यों? उस कमीने को मोबाइल की खबर नहीं है। खबर लग गई तो फिर वही जिद करने लगेगा कि मैं फोन करके उसकी बाबत ग्राहक को ताकीद करूं, फिर उसे तेरी जरूरत नहीं रह जाएगी। ओह, मोबाइल कहाँ है? कार के डैशबोर्ड में बने बक्से में। तूने उसका सिर्फ एक बाईं ओर का टॉप का बटन दबाना होगा कि विनोद बिरजे से तेरी बात हो जाएगी। बाप पर इसे पोपट उतावले स्वर में बोला, अभी और कितना टाइम खोटी करेगा? बस एक मिनट और, नेने उच्च स्वर में बोला और फिर दबे स्वर में जीत सिंह से संबोधित हुआ, स्कूल की इमारत ढूंढ लेगा? रास्ता समझाओगे और उस पर कोई बोर्ड वोर्ड लगा होगा तो ढूंढ लूंगा। रास्ता स्ट्रैंड होटल वाला ही है। वो होटल शहर से बाहर एक नया बना होटल है। शहर में दाखिल होगा तो जगह जगह स्ट्रैंड के रूट को दर्शाते तीर बने दिखाई देंगे। जब शहर से बाहर निकल जाए तो सड़क पर बाएं बाजू एक जामुन के गिरे पेड़ पर निगाह रखना। उस पेड़ के करीब से ही स्कूल को रास्ता जाता है। ढूंढ लेगा ना? ढूंढना ही पड़ेगा। स्कूल का कोई बोर्ड वोर्ड नहीं लगा उधर? नहीं, कभी लगा हो तो लगा हो, अब नहीं लगा हुआ। वहां कोई मिल तो नहीं जाएगा ना? कोई उम्मीद नहीं। इमारत का तकरीबन हिस्सा खंडर बना पड़ा है। मैंने खुद भी चौकस किया है और विनोद बिरजे से भी ऐसा ही बोला है कि उधर कोई नहीं जाता, तभी तो उसने वो जगह चुनी है।
जगह उसने चुनी है क्या? हाँ, ताकि वो फोकट में ट्रक छीनने के लिए घात में अपने आदमी वहां बिठा सके। ऐसा कुछ नहीं होने वाला। ये किन्हीं टुच्चे मवालियों का कारोबार नहीं, हाई क्लास लोगों का कारोबार है। मौजूदा हालात में फिर भी होता है तो हो, पोपट भुगतेगा और बद्री भुगतेगा। तो उसके साथ नहीं होगा बद्री। क्या? अपने जोड़ीदार के लिए उसने लौट के भी आना होगा। उस जगह का अभी तीस मील का फासला है यहां से। ट्रक तो उसे वहीं छोड़ देना पड़ेगा, फिर वापस क्या वो पांव पांव आएगा? तो फिर वो कार भी साथ लेकर जाएगा। वो दो गाड़ियां नहीं चला सकता और तू ट्रक नहीं चला सकता, इसलिए जाहिर है कि वो तुझे कार चलाने को कहेगा। यूं ट्रक के साथ रास्ते में भी कोई ऊंच नीच होगी तो तू उसके साथ नहीं होगा। बॉस, जब से मिले हो ये पहली खरी अक्ल की बात की है तुमने। अरे खत्म करो, पोपट चिल्लाया। आ रहे हैं बद्री, तू ऐसा सीधा नहीं जान पड़ता जैसा सूरत से लगता है। कोई जुगत भिड़ाने की कोशिश करना कि माल इस हलकट के हाथ ना लगे। ख्वाब देखने बंद करो। फिर भी बोला ना, ख्वाब देखने बंद करो और दुआ करो गणपति बप्पा से कि ये आधे हिस्से से ही सब्र कर ले, सारा ही झपटने की कोशिश ना करे। सारा नेने के नेत्र फैले। जो आधे पर नियत मैली कर सकता है वो सारे पर क्यों नहीं कर सकता? यार शुभ शुभ बोलो। मुझे पोपट से ज्यादा उसके जोड़ीदार का अंदेशा है, जो पता नहीं कहां छुपा हुआ है और क्यों छुपा हुआ है। मेरे को लगता है कि पोपट के तुम्हारे साथ रुखसत होते ही वो जहां कहीं भी छुपा हुआ है वहां से बाहर निकल आएगा। तभी जमीन रौंदता पोपट उसके सिर पर आ खड़ा हुआ। क्या? वो गुस्से से बोला। मैंने बद्री को सब समझा दिया है, नेने धीरज से बोला। ये तेरे साथ जाने के लिए तैयार है। सब समझ लिया ना भीड़ू? हाँ, जीत सिंह बोला। तो सूट पहन टाई लगा, औकात बना, बड़ा बाप बन के दिखा। जीत सिंह ने खामोशी से आदेश का पालन किया। तू कार संभाल, फिर पोपट बोला, मैं टिरक पर तेरे पिच्छू आएगा ताकि तू मेरे को रास्ता बता सके। कार की क्या जरूरत है? जीत सिंह बोला, मैं ट्रक में तुम्हारे साथ। नको, जैसा मैं बोला वैसा ही करने का है। मर्जी तुम्हारी। पोपट नेने बोला, शकील अभी भी दिखाई नहीं दे रहा।
भेलपूरी खाने गया है, लौट के आता है तो दिखाई देता है। नेने फिर नहीं बोला। कार और ट्रक आगे पीछे चलते हुए निर्विघ्न स्कूल की उजाड़ इमारत के पिछवाड़े के प्लेग्राउंड में पहुंचे। पोपट ट्रक से नीचे कूदकर कार के पास पहुंचा। अब वो बोला। जीत सिंह ने डैशबोर्ड का खाना खोलकर वहां से मोबाइल बरामद किया और कार से बाहर निकाल आया। जेबी फोन, पोपट सक पकाया। ये पिच्छू खरडी में यही था? हाँ। नेने जिसको गिराहक करके बोला, तो इस जेबी फोन पर उससे बात करेगा? हाँ। नंबर मालूम है? हाँ। ऐसी बात उधर खरडी में भी हो सकती थी? हाँ। पोपट ने यूं दांत किटकिटाए जैसे उनमें नेने को चबा रहा हो। भेड़ू, आखिरकार वो बोला, अब कर जो करना है। जीत सिंह ने सहमति में सिर हिलाया। पर पहले मेरी एक बात का जवाब दे। जीत सिंह ने भवें उठाकर उसकी तरफ देखा। वो बड़ा साहब, वो गिराहक पूछेगा नेने किधर है तो क्या जवाब देगा? यही कि वो गिरफ्तार है, माथा फिरेला है या मस्करी मारता है। तो फिर बोलना सीढ़ियों से गिर पड़ा, टांग में फ्रैक्चर हो गया, नहीं आ सकता, तेरे को भेजा। कौन सी सीढ़ियों से गिर पड़ा? ज्यास्ती बात नहीं, जैसा बोला है बोलना। भेड़ो, उसको समझाना पटाना, रोकड़े के साथ इधर बुलाना तेरा काम है, समझा? ठीक है, मेरा काम है, अब चुप कर और मुझे अपना काम करने दे। बार बार थूक निकलता पोपट खामोश हो गया। जीत सिंह ने निर्देशित तरीके से मोबाइल पर कॉल लगाई और मोबाइल कान से लगा लिया। कोई नंबर तो मिलाया नहीं, पोपट संशक भाव से बोला, नंबर फोन में है। मिला कैसे? जैसे मिलता है। पर चुप कर, जवाब आ रहा है। दूसरी ओर से आवाज आते ही जीत सिंह ने तस्दीक की कि लाइन पर विरोध बिरजे ही था और फिर उसे वस्तु स्थिति समझाई। ये करार के खिलाफ है। दूसरी तरफ से भुन भुनाती हुई आवाज आई, नेने को खुद आना चाहिए था। बाप, जब टांग टूटेला है तो सब गलत है, नाजायज है। हमने नेने को बोल के रखा था कि हमें उससे और सिर्फ उससे डील करना मांगता था।
ऐसा नहीं हो सकता था, नेने को ट्रक चलाना नहीं आता। उसको ऐसा बोलना चाहिए था। अब नहीं बोला तो मैं क्या बोलेगा बाप? तुम, क्या नाम है तुम्हारा? बद्रीनाथ। हमें कैसे मालूम होगा कि तुम नेने के आदमी हो? मोबाइल से जो आप उसको दिया और वो मेरे को दिया। हम्म तुम तो खुद ट्रक चलाकर लाए ना? नहीं, मेरे को भी ट्रक चलाना नहीं आता, ड्राइवर लाया। हेल, ब्लडी हेल, सब बंगल कर दिया। बाप, नेने को ट्रक चलाना आता भी होता तो वो दो ट्रक कैसे चलाता? किसी को तो साथ आना ही पड़ता। दूसरी तरफ से आवाज नहीं आई। बाप, अब बोलो क्या हुक्म है? तुम बोलता है तुम एक ट्रक लेकर आया, वजह? खतरा लगा बाप। नेने बोला एक ट्रक सेफ पहुंच जाए तो दूसरा पहुंचाने का था, ऐसे आधा माल तो सेफ बचेगा, वो बोला। दूसरा कब आएगा? एक घंटे में, बड़ी हद सवा घंटे में। पीछे खरडी में कोई पंगा तो नहीं पड़ा? बिल्कुल भी नहीं। अभी आधा माल लाया, मतलब आधा पेमेंट। कोई वांदा नहीं, उधर ही वेट करो दस मिनट। दूसरी तरफ का फोन बंद हो गया। क्या बोला? पोपट उत्सुक भाव से बोला। दस मिनट इधर इंतजार करने को बोला है। वो दस मिनट में इधर पहुंचेगा या मोबाइल पर कॉल करेगा? ठीक है, दस मिनट। ठीक दस मिनट बाद दो सफेद एम्बेसडर धूल उड़ाती वहां पहुंची। प्लेग्राउंड के बीच में पहुंचकर वो दाएं बाएं फैल गई तो उनके पीछे से एक खूब लंबा काले रंग की विलायती गाड़ी प्रकट हुई। एम्बेसडर दाएं बाएं होकर खड़ी हो गई तो काली गाड़ी उनके बीच में आ खड़ी हुई। जीत सिंह और पोपट मुंह बाएं गाड़ियों को देखते रहे। एम्बेसडर कारों के पिछले दरवाजे खुले और दोनों में से दो दो आदमी बाहर निकलकर काली कार के करीब आ खड़े हुए। सफेद कारों की अगली सीट पर अभी दो दो आदमी और भी मौजूद थे, जिन्हें भवें सिकोड़े जीत सिंह ने भी देखा और नेत्र फैलाए पोपट ने भी देखा। इतने आदमी किस लिए? एकाएक पोपट संशक भाव से बोला। जीत सिंह ने अनभिज्ञता से कंधे उचकाए। ये कोई साजिश है, तिरक जबरन छीनने का डिरामा है। तू पागल है, वरना इतने आदमी किस लिए, इतनी कारें किस लिए?
बड़े लोग ऐसे ही मूव करते हैं। मेरे को शक, मैं टिरक में जाकर बैठता है। ये लोग टिरक छीनने की नीयत से उधर बढ़े तो मैं साला सबको रौन देगा। मैं टिरक में जाता है। पीछे मैं क्या करूंगा? तेरे को मालूम, तेरे को रोकड़ा काबू में करने का है। बिल्कुल ही माथा फिरेला है। ट्रक का पीछा छोड़ेगा तो रोकड़ा मिलेगा ना। वो तेरे को रोकड़ा देगा। पहले पिछू मैं ट्रक का पीछा छोड़ेगा। रोकड़ा मेरे को तेरे काबू में चौकस पहुंच गया दिखाई देगा तो मैं ट्रक का पीछा छोड़ देगा। लेकिन ऐसा ही होगा भीड़ू, ऐसा ही ना हुआ तो मैं समझेगा कि तू बड़े बाप से मिल गया। खाम खा तू जेबी फोन पर बात करते वक्त कोई चिल्लाकी किया तो हो सकता है जो मेरी पकड़ में नहीं आया होएगा। मैं जैसा बोला वैसे करने का है बीड़ू, वरना सब इधर ही मरे पड़े होंगे। और तू भी कोई वांदा नहीं। तभी काली कार के ड्राइवर ने कार से निकलकर उसके पीछे का दरवाजा खोला। मैं जाता है, पोपट व्यग्र भाव से बोला। जीत सिंह खामोश रहा। काली कार की पिछली सीट पर से एक रोबीला सूट बूट धारी व्यक्ति निकला। वो बड़े बड़े शीशों वाला काला चश्मा लगाए था और सिर पर सूट के रंग से मैच करते रंग का फेल्ट हैट पहने था, जिसको सामने भवों तक झुकाया हुआ था। वो आगे बढ़ा और कार के अग्रभाग से लगकर खड़ा हो गया। थोड़ी देर उसकी निगाह पैन होती हुई अपने सामने घूमी। पोपट को जाकर ट्रक की ड्राइविंग सीट पर सवार होते देखकर उसके नेत्र सिकुड़े। उसने अपने दोनों तरफ अदब की मुद्रा बनाए खड़े दो दो व्यक्तियों की तरफ देखा और निगाह से ट्रक की तरफ कोई इशारा किया। चार व्यक्तियों के सिर बड़ी संजीदगी से सहमति में हिले और फिर उनके हाथ अपने अपने कोट की दाईं जेब में सरक गए। यानी कि जीत सिंह ने सोचा, पोपट का ट्रक लेके भाग जाना सपना ही साबित होने वाला था। फिर एक आदमी ने जीत सिंह को करीब आने का इशारा किया। भारी कदमों से चलता वो फेल्ट हैट वाले के करीब पहुंचा। बद्रीनाथ, हैट वाले ने पूछा। जी हां, जीत सिंह अदब से बोला। आप बिरजे साहब? हैट वाले ने उस बात की तस्दीक करने की जहमत नहीं की। मोबाइल पर फोन तुमने लगाया था? उसने पूछा। जी हां। नेने के आदमी हो? जी हां। मोबाइल किधर है? जीत सिंह ने जेब से निकालकर मोबाइल उसे दिखाया। वापिस करो। आपका माल है बाप, वापिस तो करना ही है, पर दूसरा फेरा भी लगा जाने तक ये मेरे ही पास रहता तो।
ठीक है। बाप, आप अपने बारे में नहीं बोला। आप बिरजे साहब ही हैं ना? मैं आप ही से फोन पर बात किया ना? वो आदमी तुम्हारे साथ क्यों नहीं टिका रहा? जाके ट्रक में क्यों बैठ गया? जीत सिंह खामोश रहा। जवाब दो, हैट वाला सख्ती से बोला। उसे अंदेशा है कि आप लोग ट्रक को जबरन छीनने की कोशिश कर सकते हैं। उसे उसे अंदेशा है? ड्राइवर को अंदेशा है? जी हाँ। उसे किस लिए? ऐसा कुछ है भी तो इससे उसका क्या लेना देना है? जीत सिंह ने उत्तर नहीं दिया। तुम्हें ऐसा अंदेशा नहीं है क्या? जी नहीं। वजह? आप बड़े लोग हैं, हैसियत वाले लोग हैं, रसूख वाले लोग हैं, करार से फिरने की टुच्ची हरकत नहीं कर सकते। समझदार आदमी हो, अब एक बात साफ बोलो। पूछिए। साफ सच और बेहिचक। पूछिए। नेने की टांग टूट गई होने की कहानी फर्जी है ना? जी हाँ। नेने किसी के दबाव में है और जो दबाव उस पर है वो तुम्हारे पर भी है। जी हाँ। सब करतूत इस आदमी की है जो ड्राइवर बना बैठा है, इसकी और इसके एक जोड़ीदार की। नेने उस जोड़ीदार के कब्जे में है क्या? कब्जे में नहीं है, लेकिन हालात ऐसे बन गए हैं कि मजबूर बराबर है। चारों को मोर पड़ रहे हैं। ऐसा ही कुछ है। कुछ कुछ, काफी कुछ। हमारा भी यही अंदाजा था। बहरहाल ये तुम्हारी जाती दुश्वारियां हैं जिनसे हमें कुछ लेना देना नहीं है। तुम उस आदमी को बोलो वो ट्रक से उतरे और जाकर सड़क पर खड़ा हो। वो नहीं मानेगा। क्या? बाप, जब तक आप उसे रोकड़ा अदा करते नहीं दिखाई देंगे वो ट्रक का पीछा नहीं छोड़ेगा। ऐसा क्या? जी हाँ। पीछा नहीं छोड़ेगा तो क्या करेगा? कुछ तो करेगा। जो कुछ भी करेगा खुदकुशी करने जैसा होगा। मेरे को मालूम, पर उसको नहीं मालूम। मूर्ख है, वक्ती कामयाबी से ऐंठा हुआ है। बहरहाल बाप, आप खुद ही बोला कि ये हमारी दुश्वारी है और इससे आपका कुछ लेना देना नहीं है। ठीक, आप रोकड़ा मेरे हवाले कीजिए, ये आदमी कुछ नहीं करेगा। हैट वाले ने सहमति में सिर हिलाया और अपने एक आदमी को इशारा किया। तुरंत वो काली कार में से एक खूब बड़ा ब्रीफकेस निकाल लाया। हैट वाले के इशारे पर उसने ब्रीफकेस कार के विशाल बोनेट पर रख दिया।
पैंतीस लाख, हैट वाला बोला, गिनकर चौकस करो। चौकस ही है बाप। पांच पांच सौ के नोटों में है, जल्दी गिने जाएंगे। बोला ना बाप, चौकस ही। सुना नहीं? बाप, कमी पेशी की तस्दीक करने के लिए गिनने की कोई जरूरत नहीं है। पाकिस्तानी है तो नॉनसेंस, हम जाली नोटों के धंधे में नहीं हैं। मेरे को मालूम, तभी बोला कि अरे गिने नहीं, चौकस तो करो। आप कहते हैं तो। उसने ब्रीफ केस खोला। भीतर निगाह पड़ते ही वो यूं चींका कि बड़ी मुश्किल से अपने आप पर काबू कर पाया। ब्रीफ केस में नोटों के ऊपर एक पिस्तौल पड़ी थी। ये उसके मुंह से निकला, ये अक्लमंद को इशारा काफी है, हैट वाला धीरे से बोला। Thank you बोलता है बाप। उसने एक गुप्त निगाह ट्रक की तरफ डाली। फासले से ट्रक में बैठा पोपट उसे दिखाई नहीं दिया, लेकिन वो जानता था कि उसकी बाज जैसे निगाह उधर ही टिकी होनी थी, लिहाजा ये बात उसकी निगाह में आ सकती थी कि उसने ब्रीफ केस में से कुछ निकालकर अपने काबू में किया था। अलबत्ता ब्रीफ केस बंद करने से पहले हाथ में थमा मोबाइल उसने ब्रीफ केस में गिर जाने दिया। ब्रीफ केस को उसने बोनट पर से उठाया। हैट वाले ने झुककर अभिवादन किया और वापस घूमकर ट्रक की ओर बढ़ा। उसके हक में ये बहुत ही अच्छी बात हुई थी कि रोकड़े की अदायगी के वक्त पोपट ने उसके करीब मौजूद रहने की जिद नहीं की थी। रोकड़ा मिल गया। ट्रक के करीब पहुंचकर वो बोला, नीचे उतर। वो नीचे उतरा। इनको बोल, वो बोला, पहले हमें जाने दे। बाप, जीत सिंह चिल्लाकर बोला, दरख्वास्त है कि आप पहले हमें जाने दें। ठीक है। जीत सिंह ने वापस पोपट की तरफ देखा। कार की चाबी मेरे को दे, पोपट बोला, कार मैं चलाऊंगा। क्यों, मेरे चलाने में नुक्स देखा तूने? सुना नहीं? जीत सिंह ने चाबी उसे सौंप दी। दोनों तत्काल कार में सवार हुए। पोपट ड्राइविंग सीट पर और जीत सिंह उसके पहलू में पैसेंजर सीट पर। पोपट ने इंजन स्टार्ट किया और फिर कार यूं वहां से दौड़ाई जैसे तोप से गोला छूटा हो। सड़क पर पहुंचकर भी वो रह रहकर रियर व्यू मिरर में से पीछे देखता रहा। यूं ही कार वापसी के रास्ते में पांच मील दौड़ चुकी तो उसे तसल्ली हुई कि बाप का कोई आदमी उनके पीछे नहीं आ रहा था।
वो जेबी फोन, फिर एकाएक वो बोला, मुझे दे। क्यों? अब आगे जो करेगा मैं करेगा। तू क्या करेगा? तेरा काम तो हो गया, अब आगे तूने क्या करना है? उसके होंठों पर एक क्रूर मुस्कुराहट उभरी और लुप्त हो गई। फोन मेरे को दे, वो सख्ती से बोला। पोपट, जब तक मैं तेरे हवाले हूं, जब तक खरडी में नेने तेरे जोड़ीदार के हवाले है, तब तक सब कुछ तेरा ही है, लेकिन वो फोन तेरे किसी काम नहीं आने वाला। क्यों? क्योंकि तेरे को बड़े साहब का फोन नंबर नहीं मालूम। तेरे को किधर मालूम था? नंबर फोन में है, पहले से फिट। मैं तेरे को फोन करते देखा, तू नंबर नहीं लगाया, खाली एक बटन दबाया। तेरे को यह भी तो नहीं मालूम कि कौन सा बटन दबाना है। मैं बारी बारी सब बटन दबाएगा, किसी बटन से तो बड़े बाप का नंबर बोलेगा। फोन फिर भी तेरे काम नहीं आने वाला। फिर भी क्यों? क्योंकि मैंने उसमें से सिम कार्ड निकाल लिया है। क्या? ये जीत सिंह ने अपनी दाईं मुट्ठी उसके आगे करके खोली और हथेली पर रखा सिम कार्ड उसे दिखाया। ये सिम कार्ड है, इसके बिना मोबाइल फोन नहीं चलता। फिर ये भी मेरे को दे। मोबाइल फोन सिर्फ जिस्म है, सिम कार्ड उसकी आत्मा है। बोम नहीं मांगता, मेरे को दे ये कारट। जवाब में जीत सिंह ने मुट्ठी बंद कर ली। तत्काल पोपट के चेहरे पर क्रोध के भाव प्रकट हुए। उसने जोर से कार को ब्रेक लगाई और उसे कच्चे में उतारकर एक पेड़ की ओट में रोका। फिर आंखों से कहर बरसाता वो जीत सिंह की तरफ घूमा। जीत सिंह ने फौरन सिम कार्ड मुंह में डाल लिया। अगर, वो चेतावनी भरे स्वर में बोला, तूने मेरे साथ कोई जोर जबरदस्ती की तो मैं ये कार्ड निकल जाऊंगा। ऐसा क्या? हाँ। तत्काल उसके हाथ में एक रामपुरी चाकू प्रकट हुआ। उसने उसका बटन दबाकर चाकू खोला। निगल, वो कहर भरे स्वर में बोला, निगल साले, मैं तेरा पेट फाड़ के इसे बाहर निकालेगा। जीत सिंह ने मुंह से सिम कार्ड निकालकर उसकी गोद में डाल दिया। बस, कांटी देखी तो पेशाब निकल गया। जीत सिंह खामोश रहा। उसने ऐसी शक्ल बनाई जैसे वो पराजय के गहन एहसास के हवाले हो। अब फोन इधर कर। वो जीत सिंह फंसे कंठ में बोला, ब्रीफ केस में है। ब्रीफ केस में क्यों है?
सिम कार्ड के बिना बेकार था, इसलिए रोकड़ा चौकस करते वक्त मैंने उसे ब्रीफकेस में डाल दिया था। निकाल। जीत सिंह जानबूझकर हिचकिचाया। निकाल। पोपट आंखें निकालता बोला, वरना मैं आंतें निकालता है। नहीं नहीं, जीत सिंह भयभीत भाव से बोला, ऐसा ना करना। तो फोन निकाल। निकालता हूं। उसने ब्रीफकेस को घुटनों पर रखकर बाएं हाथ से खोला और दायां हाथ भीतर डाला। पिस्तौल की मूठ पर उसका हाथ पड़ा। उसकी उंगलियां मूठ पर कस गई। उसकी सावधान निगाह पोपट की सूरत पर और फिर वहां से फिसलकर उसके हाथ में थामे खतरनाक चाकू पर पड़ी। फिर उसने हाथ ब्रीफकेस से बाहर खींचा और बिजली की फुर्ती से पिस्तौल की नाल पोपट के माथे से सटा दी। क्या? वो खूंखार लहजे में बोला। पोपट के छक्के छूट गए, उसके चेहरे का खून निचुड़ गया और उस पर ऐसे भाव आए जैसे दिल का दौरा पड़ने वाला हो। फिर उसने जीत सिंह के बिना कहे ही चाकू को अपनी गिरफ्त से निकलकर कार के फर्श पर गिर जाने दिया। क क्या? वो घिघियाता सा बोला। तू बोल कमीने, तू बोल क्या? कका कुछ नहीं। कुछ नहीं कैसे? पूरा माल हथियाना चाहता था ना? नहीं नहीं। क्या नहीं? मेरे को कुछ नहीं मांगता। पहले तो सब कुछ मांगता था, अब अब कुछ नहीं मांगता। कमीने, धोखेबाज, जिंदगी की भीख तो मांगता है। बख्श तो बाप, मैं तुम्हेरा कुत्ता है। तेरा जोड़ीदार शकील उधर जोहड़ वाली जगह पर छुपा क्यों हुआ था? उसके पास गन है, जो देखता मेरे को डेंजर तो गोली चलाता। साले शुरू से ही नीयत मैली किए बैठा था, तभी गन की और रामपुरी का इंतजाम करके रखा। पोपट ने जोर से थूक निगली। वो कहाँ छुपा हुआ था? खंडर में? हाँ, अभी भी छुपा ही होगा। अब नहीं। अब क्यों नहीं? उसने उत्तर नहीं दिया। खामोशी से अपने सूखे होंठों पर जुबान फेरी। जीत सिंह ने जोर से पिस्तौल की नाल उसके माथे में गड़ाई। पोपट पीड़ा से बिल बिलाया। फौरन भोंकना शुरू न किया तो नाल आंख में, फिर दूसरी आंख में। उसके गले की घंटी जोर से उछली। अब क्यों नहीं? वो वो नेने खल्लास तो छुपने की जरूरत न को।
जीत सिंह भोचक्का सा उसका मुंह देखने लगा। क्या शकील ने उसे मार डाला होगा? उसके मुंह से निकला, ऐसा ही छे बाप, पर सब मिस्टेक, तू और इधर तो मेरे को खल्लास कर देता। आ, हाँ। फिर खुद मोबाइल पर ग्राहक को फोन लगाता और बोलता कि दूसरा ट्रक लेके तू आ रहा था। हाँ। कमीने, बख्श दे बाप, मिस्टेक हुआ। तुम लोगों से मिस्टेक होना और किसी का जान से जाना एक ही बात है तेरे लिए। अब क्या बोलेगा बाप, सब जोश में हो गया। कमीने, चोर चोर के घर में चोरी नहीं करता, गिरहकट गिरहकट की पॉकेट नहीं मारता, कुत्ता कुत्ते को नहीं काटता। मिस्टेक हुआ बाप, बस इस बार बख्श दे, फिर तेरे को मेरे से कोई शिकायत कभी नहीं होगी। वो तो मेरे को मालूम। क्या तेरे से कैसे भी शिकायत मुझे कभी नहीं होगी। क्या बोला बाप? अभी मालूम पड़ता है। पहले बोल, शकील वहां जोहड़ के किनारे क्या कर रहा होगा? मेरा इंतजार कर रहा होगा, और क्या करेगा? खंडर में छुप के। अब छुप के काहे को? ओह, तो इतनी गारंटी है उसे कि तू मुझे मारेगा, मैं तुझे नहीं। अब क्या बोलेगा बाप? बोलेगा नहीं, कुछ करेगा। क्या? चाकू उठा। पोपट ने झुककर चाकू उठाया। बंद कर, उसने किया। कार से निकल और इसे जंगल में कहीं फेंक के आ। क, क क्यों? बताता है, पहले जाके आ। डरता झिझकता वो कार से बाहर निकला। सामने से कार का घेरा पार कर वो नीचे ढलान पर उतर गया और आगे बढ़ा। जीत सिंह ने खिड़की में से हाथ निकालकर उसे शूट कर दिया। वो जोहड़ की तरफ जाने वाली कच्ची सड़क से अभी एक मील दूर था कि आगे उसे एक अप्रत्याशित नजारा दिखाई दिया। रोड ब्लॉक। सड़क पर पुलिस की एक जीप और एक मोटरसाइकिल यूं तिरछी खड़ी थी कि एक वक्त में सिर्फ एक ही वाहन सड़क पर से गुजर सकता था। क्या करूं? उसने व्याकुल भाव से मन ही मन सोचा। कार वापस घुमाऊं और भाग चलूं? लेकिन उस वक्त सड़क पर उसकी कार के सिवाय और कोई वाहन नहीं था। यूं कार घुमाकर वापस भागने की कोशिश करना अपनी हालत आ बैल मुझे मार करने जैसा होता। तौबा। रोड ब्लॉक पर कार की तलाशी होती तो उसका फंसना लाजमी होता। ब्रीफकेस में मौजूद पैंतीस लाख रुपयों की बाबत वो क्या जवाब देता? पिस्तौल की क्या सफाई देता?
कार छोड़ के भाग खड़ा हूं तो वो भी कार के साथ भागने जैसा ही काम होता। फिर उसने अपने आप को तसल्ली दी कि खामखा रोड ब्लॉक का रिश्ता ट्रकों की चोरी की वारदात से जोड़ रहा था। क्या पता उस चोरी की खबर अभी आम ना हुई हो और उस रोड ब्लॉक की कोई और ही वजह हो। उसे तनिक राहत महसूस हुई। उसकी कार रोड ब्लॉक के करीब पहुंची। जीप के करीब खड़े पुलिसियों में से एक ने उसे रुकने का इशारा किया। जीत सिंह ने ब्रीफकेस को बगल की सीट पर से नीचे गिरा दिया और कार रोकी। एक सब इंस्पेक्टर कार की ड्राइविंग साइड पर पहुंचा। कहां से आ रहे हैं? उसने पूछा। कल्याण से, जीत सिंह भरसक अपने स्वर को संतुलित रखता बोला। रास्ते में कहीं कोई बड़ा ट्रक देखा था क्या? कंटेनर वाला, सिल्वर कलर का बंद ट्रक, आजू बाजू और सामने नानावटी रोडवेज लिखा हुआ। नहीं। आगे कहां जा रहे हैं? नासिक। रास्ते में सड़क पर निगाह रखिएगा। जैसा ट्रक में बोला वैसा कोई राह में चलता या कहीं खड़ा दिखाई दे तो पुलिस को फोन करना। ठीक है, माजरा क्या है जनाब? वो आप नहीं समझेंगे, जाइए। शुक्रिया। जीत सिंह ने कार आगे बढ़ा दी। पीछे रोड ब्लॉक उसकी दृष्टि से ओझल हो गया तो उसकी जान में जान आई। लेकिन अब जोहड़ का रुख करना मूर्खता थी। अब उस जगह से, उस कस्बे से जल्दी से जल्दी दूर निकल जाने में ही भलाई थी। जिस कार में वो सवार था, अब उससे किनारा करना भी जरूरी था, क्योंकि उसकी बाबत वो कुछ नहीं जानता था कि वो नेने की अपनी थी, कहीं से उधार मांगी हुई थी, किराए की थी या चोरी की थी। ऊपर से करवे रोड पर किसी ने उस कार का नंबर नोट किया हो सकता था। वो वैसे ही किसी को याद रह गया हो सकता था। और फिर सुबह सवेरे उस कार की नानावटी रोडवेज के गोदाम के करीब मौजूदगी की बाबत सवाल किया जा सकता था। जोहड़ को जाती कच्ची सड़क करीब पहुंची तो उसने उस पर कार डालने की जगह उसे तेजी से आगे बढ़ा दिया। खरडी के करीब पहुंचकर उसने कार को एक सुनसान रास्ते पर खड़ा किया और नेने का सूट उतारकर अपने कपड़े पहने। फिर उसने अपने औजार भी ब्रीफकेस के हवाले किए और एक ऑटो पर सवार होकर रोडवेज के बस अड्डे पर पहुंचा। मोबाइल से उसने विनोद बिरजे को फोन किया।
अपेक्षानुसार तुरंत उत्तर मिला। बद्री बोलता है बाप, वो अदब से बोला। बोलो बद्री। सबसे पहले तो अक्लमंद को इशारे का शुक्रिया बोलता है बाप। क्या इशारा काम आया? खूब, पर आपका काम बिगड़ गया। क्या? बाकी का अब दूसरे ट्रक का इंतजार ना कीजिए। क्यों, क्या हुआ? ट्रकों की चोरी की खबर आम हो चुकी है। मुझे वापसी में रोड ब्लॉक मिला। अब दूसरा ट्रक सड़क पर दिखाई दिया तो यकीनन पकड़ा जाएगा। ओह, लेकिन दूसरा ट्रक है कहां? बोलता है साहब, आपकी वजह से मेरी जान बची इसलिए बोलता है। फिर जीत सिंह ने तफसील से बताया कि ट्रक कहां खड़ा था। वहां ट्रक के पास, वो आगे बोला, मेरे साथ आए भीड़ों का शकील करके जोड़ीदार मौजूद है, जो कि हथियारबंद है और जो यकीनी तौर से नेने का कत्ल कर चुका है। वो अब वहां क्या करता है? अपने जोड़ीदार का इंतजार करता है। उस जोड़ीदार का जो कि तुम्हारे साथ था? हाँ। वो अब कहां है? वो अब इस दुनिया में नहीं है। हमारा भी ऐसा ही ख्याल था, लिहाजा हमने जोहड़ के पास मौजूद सिर्फ एक हथियारबंद आदमी से दो चार होना है, जो कि आप बखूबी कर सकते हैं बाप। लेकिन वहां से ट्रक निकालने की कोशिश करना फिर भी नादानी होगी। आप पहला ट्रक तो गायब कर ही चुके होंगे, दूसरा ट्रक गायब करने के लिए वो जोहड़ एंड फिट जगह है। सूरत से जोहड़ बहुत गहरा जान पड़ता है। मुझे यकीन है कि ट्रक का उसमें पता ही नहीं चलेगा कि वो कहाँ गया। हमारी क्लास ले रहे हो क्या? गुस्ताखी माफ साहब, ऐसा ही बोला। मेरे पास आपकी पिस्तौल और मोबाइल फोन है, उसकी बाबत कोई हिदायत हो तो बोलो बाप। पिस्तौल बिना नंबर की है, मोबाइल में कैश कार्ड है, इसलिए हमें दोनों चीजों में से कोई वापस नहीं मांगता। तुम उनको अपने पास रखो या कहीं ठिकाने लगा दो, ये तुम्हारी मर्जी पर है। ठीक है। दूसरे ट्रक का पता बताने का शुक्रिया, जान बचाने का शुक्रिया बाप। ट्रक लेकर हमारे पास आप आते तो पैंतीस लाख और कमा लेते। मैं जितनी कमाई का हकदार था वो मुझे हो चुकी है। Okay, good luck. Line cut गई। अड्डे से वो रोडवेज की मुंबई के लिए रवाना होने को तैयार एक बस में सवार हो गया। फिर आगे कोलाबा, कोलाबा में सुष्मिता, और सुष्मिता के रूबरू पैंतीस लाख की रकम के साथ वो। कॉल बेल बजी। सुष्मिता ने उठकर फ्लैट का प्रवेश द्वार खोला तो सामने मीरा किशनानी को खड़े पाया। मीरा, सुष्मिता हर्षित स्वर में बोली, तू?
सरप्राइज़! मीरा बोली, सरप्राइज़। सुष्मिता उससे गले लग के मिली और फिर बांह पकड़कर उसे भीतर लाई। बड़े प्रेम भाव से उसने उसे ड्राइंग रूम में बिठाया। तो ये घर है तेरा, एक प्रशंसात्मक निगाह चारों तरफ़ दौड़ाती हुई वो बोली, तूने तो मुझे कभी बुलाया नहीं। मैं भी कितनी बेशर्म हूँ, देख ले खुद चली आई। अरे, सुष्मिता फिर उसे गले लगाती हुई बोली, कैसी बातें करती है? सच पूछे तो मैं तुझे याद ही कर रही थी। झूठ। एकदम सच, कसम उठवा ले। क्यों याद कर रही थी? सुष्मिता ने तत्काल उत्तर नहीं दिया। तब उसके चेहरे पर छाई हँसी की जगह संजीदगी ने ले ली। क्या बात है? मीरा भी संजीदगी से बोली। ठहर, मैं तेरे लिए कोल्ड ड्रिंक लाती हूँ। अरे, झाड़ू मार कोल्ड ड्रिंक को। पहले बता चाँद से मुखड़े पर एकाएक बदली क्यों छा गई? उत्तर देने की जगह सुष्मिता ने बेचैनी से पहलू बदला। कोई घर का बखेड़ा तो नहीं? शादी तो ठीक चल रही है ना? हाँ। और बहन के बच्चे? वो भी ठीक है। उन्होंने तीनों को लोनावला के एक रेजिडेंशियल स्कूल में भर्ती करा दिया है। अभी बड़े दिनों की छुट्टियाँ होंगी तो लौट के आएँगे। बढ़िया। ये तो सबाब का काम किया चंगुलानी साहब ने। ज़िंदगी बन जाएगी बेचारे बिन माँ के बच्चों की। वो तो है। तेरी तो बन ही गई है। इतने पैसे वाले आदमी की ठस्सेदार बेगम बनी बैठी है। हाँ। ऐसी ठंडी साँसें क्यों छोड़ रही है? कुछ गलत कह दिया मैंने। नहीं। मैंने यहाँ आकर कोई गलती की क्या? अरे हरगिज नहीं। अब बोल याद क्यों कर रही थी? खुद गर्सी याद करा रही थी। मुझे तेरे से एक काम था इसलिए याद कर रही थी। अरे, सौ काम बोल, मेरी पटाखा पुटड़ी, एक से क्या होता है? मैं कोल्ड ड्रिंक लाती हूँ। छोड़ ना, मैं भी तो पीऊँगी। ठीक है फिर। सुष्मिता उठकर किचन में चली गई। अभी मुश्किल से दो महीने पहले तक ग्रांट रोड के जिस चार्टर्ड अकाउंटेंट के ऑफ़िस में वो क्लर्क की नौकरी करती थी, उसी ऑफ़िस में मीरा बॉस की सेक्रेटरी थी। जहाँ तक उसे याद पड़ता था, उसकी नौकरी छोड़ने के बाद से वो मीरा से चार बार मिली थी। पहली बार अपनी विधवा तीन बच्चों की माँ, बड़ी बहन अस्मिता की मौत के बाद। दूसरी बार बहन के एम्प्लॉयर परसुमल चुंगलानी से अपनी शादी के बाद। तीसरी बार जब वो अपनी तनख्वाह का फाइनल हिसाब करने ऑफ़िस गई थी। और चौथी बार हाल ही में मेट्रो सिनेमा पर, जहाँ की चंगुलानी उसे त्रिमूर्ति का इवनिंग शो दिखाने ले गया था।
मीरा का पति हीरानंद किशनानी पुलिस में सब इंस्पेक्टर था और पुलिस हेडक्वार्टर में क्राइम ब्रांच में ड्यूटी भरता था। असल में वो मीरा के माध्यम से उसके पति से किसी मदद की तलबगार थी। एक ट्रे पर पेप्सी से भरे दो गिलास और काजुओं का एक कटोरा रखे वो वापस ड्राइंग रूम में पहुंची। उसने सहेली को पेप्सी सर्व किया और काजुओं का कटोरा उसके सामने रखा। मीरा ने बड़ी नजाकत से एक काजू खाया, गिलास में से पेप्सी का एक घूंट भरा और बोली, अब बोल क्या बात है? बोलती हूँ, सुष्मिता बोली। मीरा, तू ये तो नहीं सोचेगी कि तू पहली बार मुझसे मिलने आई और मैं तेरे सामने अपना रोना लेके बैठ गई? नहीं, हरगिज नहीं। दरअसल मैं तेरे मिलने आ, तेरे से मिलने आने वाली थी कि तू आ गई। अच्छा हुआ तेरी जहमत बच गई। तू ऐसे सोचती है, तेरी मेहरबानी है। अब बोल क्या प्रॉब्लम है तेरी? प्रॉब्लम बहुत गंभीर है, बहुत बड़ी है। क्या उसे अपने तक रख सकेगी? क्यों नहीं? वादा करती है? पक्का, जिसकी चाहे कसम उठवा लो। मीरा, जो बात मैं तेरे से कहने वाली हूं वो आगे चंगुलानी साहब को पता चल गई तो मैं बर्बाद हो जाऊंगी। मैं तेरी सहेली हूं सुशी, मैं तुझे बर्बाद नहीं होने दूंगी। फिर भी ये कि अब तो ज्यादा सस्पेंस ना फैला और जो कहना है कह चुक। कहती हूं, तुझे उस लड़के की याद है जो चिंच पोकली में मेरे पड़ोस में रहता था और जो अस्मिता का कोई संदेशा लेकर या किसी और काम से कभी-कभी ऑफिस आया करता था? वो मामूली शक्ल सूरत वाला टपोरी सा लड़का जो तेरे को यूं देखा करता था जैसे कोई भक्त भगवान को देखता था। हाँ वही। भला सा नाम बताया था एक बार तूने मुझे उसका। जीत सिंह। चिंच पोकली में हर कोई उसे जीता कहकर बुलाता था। हाँ याद है। उसकी क्या बात है? उसकी ही बात है। क्या? मीरा, मैं तुझे अपना जान के सब बता रही हूं और अपना एक बहुत बड़ा राज तेरे सामने खोल रही हूं। तेरे राज मेरा, तेरा राज मेरे इधर, मीरा ने अपने सीने पर हाथ रखता हुआ कहा। तो सुन, वो लड़का मेरे से मोहब्बत करता है। तेरे से, यानी कि चांद को छूने की हसरत रखता है। कर्मा मारे ने कभी मुंह नहीं देखा था शीशे में अपना? देखा था। वो जानता था, समझता था कि वो मेरे काबिल नहीं था, लेकिन बिना किसी हासिल की उम्मीद से अपनी एक तरफा मोहब्बत से भी वो खुश था।
चढ़िया था क्या? वो एक तरफ मोहब्बत थी जिसका कोई भविष्य नहीं था, जिसमें कोई गुंजाइश नहीं थी, लेकिन मेरी बहन के कैंसर के टर्मिनल केस की वजह से ऐसे हालात बन गए थे कि मुझे उसकी मोहब्बत को कबूल करके अपनी रजामंदगी से उसे मोहर बंद करना पड़ा था। वो कैसे? डॉक्टर कहता था कि अस्मिता की बाकी जिंदगी सिर्फ छह महीने की थी और अगर मैं उसे बड़ी हद तीन महीने में इलाज के लिए जर्मनी ले, जर्मनी ले जा पाती तो उसकी जान बच सकती थी। उस इलाज के लिए दस लाख रुपए दरकार थे, जबकि हम दोनों बहनों के पास दस हजार भी नहीं थे। तू कहीं ये तो नहीं कहना चाहती, मीरा नेत्र फैलाकर बोली, कि वो दस लाख रुपए तुझे जीते ने दिए? देने का वादा किया तीन महीने में। जोश में बड़ा बोल बोल दिया होगा। ऐसे ही जान पड़ता था, लेकिन बहन की जिंदगी का सवाल था, इसलिए मैंने उम्मीद के खिलाफ उम्मीद की कि जोश में ही सही शायद वो कुछ कर गुजरे। उसकी हौसला अफजाई के लिए मैंने भी एक बड़ा बोल बोला। क्या? मैंने कहा कि अगर उसकी वजह से मेरी बहन की जिंदगी बच गई तो मैं उम्र भर उसके पांव धो धो कर पीऊंगी। अरे ऐसा कहा तूने? हाँ, और इस काम के लिए मैंने तीन महीने का टाइम मुकर्रर किया। वो कुछ भी नहीं कर पाया होगा। दस लाख की रकम क्या किसी पेड़ पर टंगी होती है जो हाथ बढ़ाया और तोड़ ली? शर्मिंदगी से दबा वो बेचारा मुंह दिखाने भी नहीं लौटा होगा। वो लौटा था, तीन महीने की मियाद के ऐन आखिरी दिन लौटा था और कामयाब होकर लौटा था। लेकिन लेकिन क्या? मीरा एक क्षण ठिठकी। उसने गौर से सुष्मिता की सूरत देखी और फिर भौचक्की सी बोली, झूलेलाल, तूने उसको दिए वक्त की मियाद खत्म होने से पहले ही पुरसुमल से शादी कर ली। हालात ही ऐसे पैदा हो गए थे, जिस बहन के इलाज के लिए दस लाख चाहिए था वही मर गई, इसलिए तूने उसके लौटने का इंतजार करना जरूरी नहीं समझा, पहले ही शादी कर ली। जो ख्याल तूने करके दिखाया वो तीन महीने की मियाद खत्म होने के बाद भी तो हो सकता था। नहीं हो सकता था। पुरसुमल का अल्टीमेटम था कि मैं समझ गई मेरी बहन, उसका अल्टीमेटम नहीं था। तुझे अंदेशा था कि देर करने से इतने पैसे वाले आदमी का ख्याल ना बदल जाए। तुझे अपना नफा लोहे को ठंडा ना होने देने में दिखाई दिया होगा। तूने गर्म लोहे पर चोट की। बहन के बच्चों के वेलफेयर के बहाने की ओट लेकर अपने जाती फायदे के लिए पुरसुमल से शादी की।
मेरा जाती फ़ायदा? सुष्मिता तड़प कर बोली तो भूल रही है कि वो अट्ठावन साल का है और उसके जवान बच्चे, मेरे से ज़्यादा उम्र के जवान बच्चे इंग्लैंड में रहते हैं। नोट कबूल करते वक्त कोई ये देखता है कि वो कौन से सन में छपे थे? मीरा ने पेप्सी का गिलास टेबल पर रख दिया और बड़े अफसोसनाक ढंग से गर्दन हिलाई। तूने वादा खिलाफी की सुष्मिता, फिर वो धीरे से बोली, गरीब मार की। वो भी सुष्मिता के मुँह से निकला, यही कहता था। ठीक कहता था, किसी गरीब के जज्बात से खिलवाड़ करने का तुझे कोई अख्तियार नहीं था। मैं मजबूर थी। मगरूर को मजबूर कौन कहेगा? मगरूर? हुस्न की दौलत का गुरूर, मेरी बहना, जिसका जादू तूने परसूमल पर चलता देखा तो तूने उसे फ़ौरन एक क्षण भी जाया किए बिना कैश किया। गरीब के दिल को ठोकर मारकर दौलत की दहलीज पर कदम रखा। तू मुझे जलील कर रही है। तूने कहा वो कामयाब होकर लौटा था। क्या मतलब हुआ इसका? वो अपने वादे के मुताबिक तेरे लिए दस लाख रुपए जुटाने में कामयाब हो गया था। हाँ। तुझे कैसे मालूम हुआ? तब तक तो तू शादी कर चुकी थी। वो यहाँ आया था अस्मिता की मौत का अफसोस करने या शादी की मुबारकबाद देने। वो भी देने। रकम की बाबत बंडल मार दिया होगा। ये सोच के कि अब तुझे तो वैसे किसी रकम की ज़रूरत रही नहीं थी। वो रकम साथ लाया था। अच्छा और और क्या? इधर ही छोड़ गया था। क्या इधर ही छोड़ गया था? रकम दस लाख रुपया? हाँ। क्या तेरे से रुसवा और ना उम्मीद हो जाने के बाद भी वो रकम इधर ही छोड़ गया? हाँ। तूने रख ली क्या? वो वो ज़बरदस्ती छोड़ गया। फिर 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 आ गया। फिर क्या करने आ गया? तीस लाख और छोड़ गया। क्या कह रही है तू? मीरा अविश्वासपूर्ण स्वर में बोली। चढ़िया हो गया था वो, मत मारी गई थी उसकी। ऐसा ही था कुछ। न सिर्फ़ पहले से बड़ी रकम छोड़ गया, फिर आने के लिए बोल गया। अभी फिर भी आएगा? ऐसा ही बोलता था वो। फिर किसी बड़ी रकम के साथ। हो सकता है। कोई वजह नहीं बताई उसने अपनी इस दीवानगी की। बताई, ना बताता तो मुझे जलील कैसे कर पाता। क्या बोला? बोला, वो मेरे लालच का घड़ा भर रहा था, मेरे दौलत के सपने साकार कर रहा था। बोला, मुझे किश्तों में दौलत के सपने साकार कर रहा था।
बोला, मुझे किश्तों में खरीदने की कोशिश कर रहा था। झूले लाल। कहता था, वो तब तक आता रहेगा जब तक मैं अपनी जुबानी नहीं कहूंगी कि मेरी कीमत चुकता हो गई थी। कब कहेगी? कोई कीमत मुकर्रर कर ली तूने अपनी? मीरा, सॉरी, अब बोल तेरी प्रॉब्लम क्या है? घर में चालीस लाख रुपए हैं, जिसको घर के मालिक से छुपा के रखना कोई हंसी खेल नहीं। ये बहुत बड़ा फ्लैट है, तभी तो कहीं छुपा पाई, लेकिन वो और रकम ले आया तो मत लेना, जो ली है वो भी वापस करने की जिद करना। वो नहीं सुनता, वो तो इतना रुकता भी नहीं कि मैं उसे कुछ सुना सकूं, कुछ समझा सकूं। हम्म, फिर की फिर देखी जाएगी। तू अब क्या चाहती है? अभी क्या है तेरे मन में? मैं चाहती हूं कि वो मुझे डिस्टर्ब ना करे, वो यहां ना आए, वो मेरा पीछा छोड़ दे। वो पुरसूमल की पीठ पीछे आता है। अभी तक तो खैरियत हुई, लेकिन और अगर आइंदा कभी उसे खबर लग गई कि वो कौन है और क्यों यहां आता है तो गजब हो जाएगा। क्या हो जाएगा? वो मुझे घर से निकाल बाहर करेगा। तो कौन सा पहाड़ टूट पड़ेगा? तो तुझे अपनी वादा खिलाफी की तलाफी का मौका मिल जाएगा। तो दौलत के ढेर पर से उठेगी और दूसरे पर जा बैठेगी। मीरा, तो समझती नहीं। मैं क्या नहीं समझती? इतनी दौलत इतने कम वक्त में किसी जायज तरीके से नहीं कमाई जा सकती। वो एक जराइम पेशा आदमी है, वो सोसाइटी का नासूर है। वो जेल जाएगा या फांसी पर लटकेगा, फिर मेरा क्या होगा? ये सब तुझे तब नहीं मालूम था जब तूने बकौल खुद अपने इतना बड़ा बोल बोला था कि अगर वो तेरी जरूरत पूरी कर देगा तो तू ता जिंदगी उसके पांव धो धो के पिएगी। तुझे तब नहीं मालूम था कि तीन महीने में दस लाख की रकम क्लर्की करके या मजदूरी करके नहीं कमाई जा सकती। सुष्मिता ने जवाब नहीं दिया। सूझा क्यों ना होगा, जरूर सूझा होगा। आखिर पढ़ी लिखी दुनियादार लड़की है, लेकिन तब खुदगर्जी ने खामोश रहने के लिए मजबूर किया होगा। Meera, you are insulting me. तेरी बहन तीन महीने की मियाद से पहले मर गई। ऐसा ना भी होता तो मुझे यकीन है कि वो बेचारा नाम का जीता कुछ नहीं जीतने वाला था, तो फिर भी उसके पल्ले कुछ नहीं डालने वाली थी।
तू मेरी जानबूझकर तौहीन कर रही है। छोड़ मेरी बहना, आपसदारी में तौहीन नहीं होती। अब बोल, तू चाहती क्या है? कैसे बोलूं? बोलने तो तू देती नहीं, मुंह पकड़ लेती है, नया ही किस्सा ले बैठती है। सॉरी। सवाल करती है, जवाब नहीं सुनती। बोला ना सॉरी, अब मैं पूरी तवज्जो से सुन रही हूं। अब बोल, ऐसा क्या चाहती है जिसकी वजह से तू मुझे याद कर रही थी? तेरा हस्बैंड पुलिस में है, शायद क्राइम ब्रांच में सब इंस्पेक्टर बताया था तूने उसे। अब इंस्पेक्टर, कल ही प्रमोशन लेटर मिला। फिर तो बधाई। उसी को देना, ट्रीट देगा। अभी तो तू ही पहुंचना, जब मिलेगी तो उसे भी दूंगी। ठीक है, मेरा हस्बैंड पुलिस में है, आगे। वो खामोशी से बिना मेरे कोई फॉर्मल रपट लिखाए ऐसा कुछ कर सकता है कि जीते से मेरा पीछा छूट जाए, उसकी मेरे पास फटकने की हिम्मत ना हो। कैसे कर सकता है? वो कहां ढूंढेगा उसे? वो चिंच पोकली में मेरे पड़ोस में रहता था, अभी भी वहीं रहता होगा। कहीं चला भी जाता होगा तो लौट के वहीं आता होगा। हम्म वो खामोशी से इधर की भी निगरानी करा सकता है। तेरी दस लाख की पहली किश्त के साथ वो कब यहां आया था? Meera please, for God sake. Okay okay, पहली बार वो कब यहां आया था? तीन महीने की मियाद से आखिरी दिन। उसने एक क्षण सोचा और फिर बोली, शुक्रवार इकतीस अक्टूबर को। और दूसरी बार? इस महीने बुधवार सत्रह दिसंबर को। आज सोमवार बाईस तारीख है, यानी कि पांच दिन पहले। हाँ, दस लाख मुहैया करने में उसने पूरे तीन महीने लगाए, लेकिन उसने तीन गुना रकम आधे टाइम में पैदा कर ली। तो वो बातें छोड़, ब्रांच लाइन पर ना जा, मेन लाइन पर ही रह, प्लीज। मैं कुछ और सोच रही थी। क्या वो अभी दो ही बार यहां आया है? दो फेरों से ही उसकी आमद का कोई शेड्यूल तो नहीं समझा जा सकता। पहली बार तीन महीने में लौटा, दूसरी बार कोई डेढ़ महीने बाद आया, अब तीसरी बार क्या पता वो कब आएगा। मुझे तो लगता है बहुत जल्दी आएगा। कैसे लगता है? ये तो दाव लगने की बात पर है। कोई नोट छापने की मशीन तो होगी नहीं उसके पास। फिर भी मुझे लगता है।
खामखा लगता है तुझे उसकी आमद का अंदेशा है, इसलिए लगता है। हकीकतन वो कल ही आ सकता है, अगले महीने आ सकता है, अगले साल आ सकता है, या नहीं भी आ सकता। नहीं भी आ सकता? हाँ, पकड़ा गया या मारा गया या उसे अक्ल आ गई तो कैसे आएगा, क्यों आएगा? मीरा, मेरा दिल गवाही देता है कि वो इतनी आसानी से मेरा पीछा नहीं छोड़ने वाला। वो जरूर आएगा और जल्द आएगा। ये बात तू अंदेशे के तौर पर कह रही है या तमन्ना के तौर पर कह रही है? फिर शुरू हो गई। तुझे उसकी लाई दौलत की कोई चाह नहीं है ना? कोई चाह नहीं। दिल से कह रही है ना? दिल से कह रही हूं, लेकिन। क्या लेकिन? घर में पड़ा पैसा फेंका भी तो नहीं जाता, लिहाजा लालच का दखल तो बराबर हुआ। ये लालच वाली बात नहीं है, ये सांप छचुंदर जैसी हालत है, न उगलते बनता है न निगलते बनता है। लेकिन उगलना चाहती हो? हाँ, इसलिए क्योंकि मैं पुरसूमल को इस मामले की खबर लगाना अफोर्ड नहीं कर सकती। ऐसा है तो तू एक काम कर। क्या? अभी एक बार उसे और आने दे। उससे क्या होगा? तो दिल से कोशिश करेगी तो उसे मनाने में कामयाब हो जाएगी कि वो तेरा पीछा भी छोड़ दे और जो रकम यहां मौजूद है उसे भी वापस ले जाए। वो नहीं मानेगा, वो कोई नई रकम मेरे मुंह पर मारेगा और चल देगा। मैंने दिल से कोशिश करने को बोला। ईमान से बोल, पहले कभी तूने दिल से कोशिश की? ठीक है, तू कहती है तो मैं ऐसा भी कर देखूंगी। गुड। वैसे हो सकता है वो आए ही नहीं। वो जरूर आएगा। मैंने हो सकता है बोला। सुष्मिता ने विरोध में फिर कुछ कहने को मुंह खोला, लेकिन फिर होंठ भींच लिए। और कुछ नहीं तो मीरा बोली, दुआ ही करना कि वो ना आए। करूंगी, सुबह शाम करूंगी, लेकिन तू अपने हस्बैंड से तो बात करेगी ना? करूंगी। मीरा एकाएक उठ खड़ी हुई। अभी वो आची के केस के सिलसिले में कोल्हापुर गया है, लौटेगा तो पहली बात यही करूंगी। वो तो करना, लेकिन उठ क्यों खड़ी हुई? मैं अब चलती हूं। अरे ठंडा तो लो। अब जाने दे, फिर कभी तेरे साथ लंच करूंगी। मर्जी तेरी। मैं चली। किशनानी साहब से जो बात हो उसकी मुझे खबर करना।
जरूर। मीरा वहां से रुखसत हो गई। मीरा ने सिवर में स्थित अपने घर का रुख नहीं किया। उसने फोर्ट एरिया में स्थित पुलिस हेडक्वार्टर का रुख भी नहीं किया, जहां की उसका पति Hiranand Kishnani inspector crime branch Mumbai police duty भरता था और जो कोल्हापुर नहीं गया हुआ था। बहुत सोच विचार के बाद उसने लेमिंगटन रोड का रुख किया, जहां की पुरसुमल का डिपार्टमेंट स्टोर था और जहां वो पुरसुमल चुंगलानी के नाम से कम सिंधी डिपार्टमेंट स्टोर वाले के नाम से ज्यादा जाना जाता था। सुष्मिता की व्यथा कथा सुनकर उसके मन में उसके लिए कोई हमदर्दी नहीं जागी थी। वादा खिलाफी करके उसने जीत सिंह नाम के शख्स के साथ गरीब मार तो की ही थी। उसकी धी दो बड़ी रकमों पर काबिज हो चुकने के बाद वो उसमें यूं खामियां गिना रही थी जैसे उनके सदके वो उसे गुनेगार ठहराना चाहती हो। जीत सिंह की आमद से वो इसलिए आंदोलित नहीं थी क्योंकि वो पैसा लेकर आता था और उसे जलील करके जाता था, बल्कि इसलिए आंदोलित थी क्योंकि पुरसुमल को उसकी, उससे उसके कच्चे पक्के कैसे भी अफेयर की खबर लग सकती थी। जो कहानी उसने पीछे सुनी थी वो किसी भरी ब्लड बाथ की स्क्रिप्ट जान पड़ती थी। दीवानगी के बेतहाशा हवाले वो शख्स कुछ भी कर सकता था। पैसे से अपनी मंजिल हासिल ना होती पाकर वो पुरसुमल का खून कर सकता था और विधवा सुष्मिता पर अपना दावा लगा सकता था। वो सुष्मिता का खून कर सकता था। उस खून खराबे को रोकने का घड़ी उसे एक ही तरीका सूझ रहा था कि पुरसुमल को हकीकत की खबर होनी चाहिए थी। फिर वो जो मुनासिब समझता करता। उस मामले में सुष्मिता का वो इतना ही लिहाज कर सकती थी कि वो इस बात पर जोर रख सकती थी कि मोहल्लेदारी की वाकफियत से वरगलाया वो लड़का जीता ही खामखा सुष्मिता के पीछे पड़ा हुआ था और खामखा कभी भी उससे मिलने आ टपकता था। सुष्मिता की खातिर रुपए के जिक्र को गोल कर सकती थी। यही ठीक है, उसने दृढ़ता से मन ही मन दोहराया, यही मुनासिब कदम है। पुरसुमल चुंगलानी अट्ठावन साल का था, लेकिन अच्छी तंदुरुस्ती की वजह से उस उम्र में भी उसके सिर के बाल काले थे, जिन्हें वो तीन सौ रुपए देकर ताज होटल में स्थित हेयर स्टाइलिस्ट से करवाता था, जो कि उसकी आईब्रोज की थ्रेडिंग भी करता था और फेशियल भी करता था। वो जैकी श्रॉफ जैसी संवरी मूछें रखता था और हमेशा कीमती सूट बूट में सजकर रहता था।
वस्तुतः उसके व्यक्तित्व में उसकी उम्र की चुगली करने वाली दो ही बातें थी। एक तो वो बाईफोकल्स लगता था, दूसरे उसकी तोंद निकली हुई थी। तोंद की वजह से वो हर मौसम में सूट पहनता था। उसके दर्जी के कमाल से जिसमें तोंद का पता नहीं चलता था। वो एयर कंडीशन फ्लैट में रहता था, एयर कंडीशन गाड़ी में चलता था और एयर कंडीशन ही उसके विशाल डिपार्टमेंट स्टोर के पिछवाड़े में स्थित उसका ऑफिस था। इसलिए मुंबई के किसी मौसम में भी सूट उसके लिए दिक्कत का बायस नहीं बनता था। उसके तीन बच्चे थे जो कि अरसे से इंग्लैंड में वेल सेटल्ड थे। छह साल पहले जब उसकी बीवी टाइफाइड से मरी थी, उसके तीनों बच्चों ने जिद की थी कि वो डिपार्टमेंट स्टोर को बेच बाच दे और चलकर उनके साथ इंग्लैंड में रहे। लेकिन पुरसूमल को बच्चों की कबूल नहीं थी। मुंबई से उसे लगाव था और वहां की अपनी तरक्की पर उसे गुमान था। किराने की एक छोटी सी दुकान से उसने इतना बड़ा डिपार्टमेंट स्टोर खड़ा किया था। ऊपर से मुंबई की फास्ट लाइफ का और वहां के राग रंग का वो आदी बन चुका था। दूसरी शादी उसने वक्ती जुनून के हवाले होकर की थी और वो अभी भी शादी के तकरीबन दो महीने बाद भी फैसला नहीं कर सका था कि जो हरकत उसने की थी वो ठीक थी या गलत। उसी ख्याल से शादी के लिहाज से अट्ठावन साल कोई ज्यादा उम्र नहीं होती थी, खास तौर से तब जबकि तंदुरुस्ती चौकस हो और जिंदगी में जिंदगी में कोई फिक्र फाका ना हो। विलायत में तो लोग सत्तर साल की उम्र तक आम शादी करते पाए जाते थे। पुरसूमल आदतन बहुत ठहराव वाला, बहुत धीर गंभीर आदमी था, जो कि शायद ही कभी उत्तेजित या आंदोलित होता था। लिहाजा अपने मिजाज के मुताबिक ही मूड देखकर उसने मीरा की बात सुनी। मीरा ने उसे जो बुरी खबर सुनाई थी, उसने उसे ऐसे ही सुना था जैसे उसके सप्लायर ने उसे बताया हो कि चाय पत्ती महंगी हो गई थी या रिफाइंड ऑयल की सप्लाई कमजोर हो गई थी या ट्रांसपोर्ट का भाड़ा बढ़ गया था। फिर उसने मीरा को चाय पानी पिलाकर उसका खूब खूब धन्यवाद करके उसे रुखसत कर दिया था। उसके जाते ही उसने एक सिगरेट सुलगा लिया और सोचने लगा, चिंच पोखली, जीत सिंह, टपोरी छोकरा। हम्म। सिगरेट खत्म हुआ तो उसने उसे एस्ट्रे में डालकर फोन उठाया।
लखानी को फोन लगाया। वो माउथ पीस में बोला, यस सर, नई सेक्रेटरी जिसमें जिसने सुष्मिता की जगह ली थी, बोली। उसने फोन वापस रख दिया। खुशाल दास लखानी मारुति का डीलर था। अंधेरी में उसका शोरूम था। वो उसका जात भाई तो था ही, बचपन का दोस्त भी था। फोन का बजर बजा तो उसने रिसीवर उठाया। लखानी साहब लाइन पर हैं सर, सेक्रेटरी बोली। हेलो, पुरसुमल बोला। खुशाल, कैसा है साईं? चोखा, जवाब मिला, अपना बोल। इधर भी ठीक ही है, झूलेलाल की मेहर से। ठीक ही होना चाहिए, कैसे याद किया? नई गाड़ी चाहिए, बोलना भिजवा दूं? अरे नहीं साईं, अभी तो दोनों गाड़ियां नई हैं। फिर तो ठीक है, क्योंकि तीन हो जाने पर इनकम टैक्स वाले घर आ जाते हैं। हा हा हा। पुरसुमल ने बड़े धीरज के साथ उसकी हंसी को ब्रेक लगाने की प्रतीक्षा की। और फिर क्या सेवा है साईं लखानी के वास्ते? खुशाल, एक बार तू एक प्राइवेट डिटेक्टिव के बारे में बोला था, सुन रहा है ना? हाँ हाँ, तू बोल तो सही। क्या किया काम किया था उसने तेरे वास्ते? हाल ही में या पहले? हाल ही में क्या किया था? स्टोर से स्पेयर पार्ट्स की चोरी होती थी। मुझे एक वर्कर पर शक था। मैंने प्राइवेट डिटेक्टिव उसके पीछे लगाया था, तो चार दिन में ही डिटेक्टिव ने साबित कर दिखाया था कि वही चोर था। कर्मा मारे की खूब दुम ठोकी और नौकरी से निकाला। बहुत बढ़िया, चौकसी और मुस्तैद काम था उस डिटेक्टिव ने। पहले क्या किया था? पहले एक शोहदा मेरी छोटी पुटड़ी के पीछे पड़ गया था। ऐसा सिर घुमाया मेरी पुटड़ी का कर्मा मारे ने कि बोलने लगी थी कि उसी से शादी करेगी। मैंने डिटेक्टिव को उस शोधे छोकरे के पीछे लगाया था तो पता चला कि पहले से शादीशुदा था, रत्नागिरी में बीवी रखे था। उस डिटेक्टिव ने सब पोल खोल के रख दी कमबख्त मारे की। पुटड़ी खड़े पैर सीधी हो गई। बहुत उम्दा काम किया नवलानी ने। एक मेजर प्रॉब्लम चुटकियों में हल करके दिखा दी। नवलानी, हाँ, अपना जात भाई है, इसलिए बहुत लिहाज से पेश आता है, बहुत सेटिस्फैक्ट्री काम करता है, उम्दा, चौकस, बढ़िया और मुस्तैद, टॉप सीक्रेसी के साथ। टॉप सीक्रेसी के साथ? हाँ साईं, मजाल है कि किसी को कानों कान खबर लग जाए कि वो क्या कर रहा था, क्यों कर रहा था, किसके लिए कर रहा था।
क्या वो अभी भी इसी धंधे में है? लो, जिस धंधे में नाम कमाया, दाम कमाया, उसे क्या छोड़ देगा? कहाँ पाया जाता है? क्यों पूछता है साईं? क्योंकि मेरे को भी इधर अपने डिपार्टमेंट स्टोर में चोरी चकारी की प्रॉब्लम है। फिर तो नवलानी एंड फिट तेरे काम का आदमी है साईं। चुटकियों में दुम ठोकने के लिए चोर को तेरे सामने ला खड़ा करेगा। बढ़िया, मेरी उससे बात तो करा। तो लाइन कट कर और टिक के बैठ, अभी पांच मिनट में तेरे पास उसका फोन आता है। ठीक है, शुक्रिया। उसने रिसीवर वापस क्रेडल पर रख दिया और प्रतीक्षा करने लगा। नवलानी की फोन कॉल की। नवलानी जो कि प्राइवेट डिटेक्टिव था और हर काम टॉप सीक्रेसी से करता था। हम्म। गुरुवार 25 दिसंबर की सुबह जब पुरसुमल लेमिंगटन रोड पहुंचा तो उसने नवलानी को स्टोर के बाहर टहलते पाया। मैरी क्रिसमस बॉस, वो मधुर स्वर में बोला। मैरी क्रिसमस, पुरसुमल सहज भाव से बोला। शेखर नवलानी उम्र में कोई चालीस साल का, इखरे बदन वाला, अच्छी शक्ल सूरत वाला आदमी था। वो क्लीन शेव था और निगाह का चश्मा लगाता था। अमूमन वो ऐसा थका थका झोल झाल सा आदमी लगता था जैसा कि सचिवालय का कोई क्लर्क हो, लेकिन पलक झपकते ही यूं तना हुआ और चौकन्ना लगने लगता था जैसे कि फ्रंट पर तैनात कोई फौजी अधिकारी हो। पुरसुमल उसे अपने ऑफिस में लेकर आया। कॉफी पियोगे क्या? उसने पूछा। पी लूंगा, नवलानी सहज भाव से बोला। पुरसुमल ने फोन पर सेक्रेटरी को कॉफी के लिए बोला। आज क्रिसमस का दिन है, नवलानी बोला। मुझे अंदेशा था कि कहीं आपका स्टोर बंद ना हो। कोई छुट्टी नहीं होती, तीन सौ पैंसठ दिन खुलता है। बंद होता तो दिक्कत होती, क्योंकि अपने घर पर आने के लिए तो आपने मना किया हुआ है। हम्म। पुरसुमल ने जेब से सिगरेट का पैकेट बरामद किया और उसमें से एक सिगरेट निकाला। नवलानी का हाथ मशीनी अंदाज से आगे बढ़ा, फिर तत्काल उसने उसे यूं वापस खींच लिया जैसे कोई नाजायज हरकत हो गई हो। सॉरी बॉस, वो जबरन हंसा। वो क्या है कि बेध्यानी में। नो प्रॉब्लम। पुरसुमल ने पैकेट उसकी तरफ बढ़ाया। दोनों ने सिगरेट सुलगाई। तब इस चोर का एक कर्मचारी कॉफी ले आया। नवलानी ने कॉफी का एक घूंट पिया। सिगरेट के लगातार तीन चार लंबे लंबे कश खींचकर उसे ट्रे में डाल दिया और फिर संजीदगी से बोला, बॉस, आपका हुक्म अभी उस शख्स के सिर्फ बैकग्राउंड टटोलने का था।
दुरुस्त। कुछ जाना क्या? बहुत कुछ जाना। बहुत जगह पूछताछ की और करवाई। जो नतीजा सामने आया वो मुझे तसल्ली बख्श लगा, इसलिए रिपोर्ट करने चला आया। गुड। तीन ही दिनों में रिपोर्ट के काबिल काफी कुछ जान गए हो तो मैं यही कहूंगा कि लखानी ने तुम्हारी एफिशिएंसी की सही तारीफ की थी। I do my best boss. अब बोलो क्या जाना उस जीत सिंह उर्फ जीते के बारे में? वो चिंच पोकली में रहता था, ये तो आप ही ने मुझे बताया था। वैसे भी उधर के तकरीबन बाशिंदे उसे जानते हैं, क्योंकि वो बड़ा मिलनसार और हर किसी के काम आने वाला बताया जाता है। मैंने जिसका सामने भी उसका नाम लिया, तत्काल उसके मुंह से निकला, वो अपना जीता। आपकी मौजूदा मिसेस शादी होने से पहले जहां रहती थी, उससे कुछ ही इमारतें परे जीते का घर है। कैसा कैसा घर है? घर क्या, सिर छुपाने का ठिकाना है। खोली से जरा बेहतर हालत वाला एक छोटा सा कमरा है, जिस पर अमूमन ताला ही पड़ा दिखाई देता है। वजह? वजह यही होगी कि तन्हा आदमी घर आया या ना आया, क्या फर्क पड़ता है? क्या यूपी का है? हिमाचली, धर्मशाला का। चार साल से चिंचपोकली में है, तभी से मुंबई में है या पहले कहीं और रहता था, ये मालूम नहीं हो सका। करता क्या है? रोजी रोटी का क्या जरिया है? उसका हुनर। हुनर? कैसा हुनर? तालों का गजब का कारीगर बताया जाता है। कैसे भी ताले की डुप्लीकेट चाबी बना लेता है। क्रॉफर्ड मार्केट में एक तालों की बड़ी दुकान पर वैसे उसका अड्डा है, जैसे रेस्टोरेंट में पनवाड़ियों का होता है या बड़े स्टोरों में घड़ी साजों का होता है। इतने से रोजी रोटी चल जाती है क्या? बड़े ताले बहुत महंगे आते हैं बॉस। चाबी खो जाने पर डुप्लीकेट चाबी बनवा लेना सस्ता काम होता है। दुनिया बहुत लापरवाही हो गई है। बहुत लोग चाबियां खोते हैं। बहुत लोगों को एक्स्ट्रा चाबियों की जरूरत होती है। और फिर फील्ड कोई भी हो, बढ़िया कारीगरी दिखाने वाले थोड़े ही होते हैं। शक्ल सूरत कैसी है? मैं अभी खुद तो उसकी शक्ल नहीं देख पाया, अलबत्ता पूछताछ से जो मालूम पड़ा है वो ये है कि वो आम मामूली शक्ल सूरत वाला, लेकिन आदतन साफ सुथरा रहने वाला आदमी है। दूसरी खूबी ये बताई जाती है कि बहुत शरीफ और भला मानस लगता है।
शरीफ और भला मानस। हम्म, क्या पढ़ा लिखा है? उम्मीद तो नहीं। क्यों? ढंग की तालीम हासिल की होती तो तालों का कारीगर होता क्या? ऐसे शख्स से मेरी बीवी की आशनाई थी। ये बात स्थापित नहीं है। कौन सी बात स्थापित नहीं है? यही कि आपकी मौजूदा बीवी की उससे आशनाई थी। You are wrong there my dear friend. मुझे पक्का पता चला है कि वो अब भी मेरी गैर हाजिरी में मेरी बीवी से मिलने आता है। कोई और वजह भी तो हो सकती है ऐसी आमद की, लेकिन मेरी गैर हाजिरी में किस लिए? आपसे, आपके रुतबे से खौफ खाता होगा। जब बात कुछ नहीं तो सुष्मिता ने कभी उसकी आमद का जिक्र क्यों नहीं किया? वो भी आपसे खौफ खाती होगी। तुम उस लड़के की तरफदारी कर रहे हो। रिपोर्ट पेश कर रहा हूं, जो हकीकत है वो बयान कर रहा हूं। When I am on a fact finding mission, I have to find facts and pass them to my client, whether he likes them or not. तो जो फैक्ट तुमने फाइंड किया है वो ये है कि उस लड़के की, जीते की, मेरी बीवी से ना कभी आशनाई थी ना अब है। सर, आप मुझे जुबान दे रहे हैं क्या? You are putting words into my mouth. क्या कहना चाहते हो? मैं कितना भी काबिल जासूस क्यों ना बनकर दिखाऊं, आपकी इनसाइड इंफॉर्मेशन से कंपीट नहीं कर सकता। अगर आपको ऐसी किसी आशनाई की इनसाइड इंफॉर्मेशन है तो समझ लीजिए वो मुझे नहीं हो पाई। ऐसी इनसाइड इंफॉर्मेशन मुझे या आपकी बीवी से हासिल हो सकती है जिससे कि मेरी मुलाकात आपको कोई जरूरत नहीं दिखाई देती, या उस लड़के जीते से हासिल हो सकती है जिससे कि मेरी मुलाकात अभी हो ही नहीं सकी, या आपसे हासिल हो सकती है, बशर्ते कि वो इंफॉर्मेशन आपको मुझसे शेयर करना कबूल हो। नहीं कबूल। सो देयर यू आर. बहरहाल उधर चिंच पोकली में लोग बाग ये कहते हैं कि उन दोनों में ऐसी कोई बात नहीं थी। हाँ, और साथ में ये कहते हैं कि वे दोनों बहनों का बहुत अदब करता था, बहुत इज्जत से पेश आता था उनके साथ। उधर उसकी मकान मालकिन ने इस बात की तस्दीक की है। वो उनके घर आता था, तब भी उनके घर आता था जबकि सुष्मिता घर में अकेली होती थी। मकान मालकिन कहती है कि कभी कोई अभद्र या खटकने वाली या काबिले ऐतराज बात नहीं हुई थी।
वो उस पर दिल रखता होगा और आगे से कोई प्रोत्साहन मिलने का इंतजार करता होगा। बॉस, आशिकी के मामले में वो बेमेल जोड़ी थी जिसमें मेल होने की कोई गुंजाइश नहीं थी। They were class apart. Love make strange bed fellows my dear friend. ये बात तो ठीक है, आप खुद इसकी मिसाल हैं। पुरसोमल ने घूर कर उसे देखा। सॉरी बॉस, लेकिन कहना जरूरी था। To drive a point home, no? और कुछ? बॉस, जीत सिंह के बारे में जो मैंने बयान किया वो वो है जो प्रत्यक्ष दिखाई देता है। अब मैं उन बातों पर आता हूं जो प्रत्यक्षतः दिखाई नहीं देती। मसलन क्या? वो ताला तोड़ है। क्या है? ताला तोड़, safe cracker, vault buster, underworld में बड़ा नाम है उसका, इसलिए उसकी बढ़िया कारीगरी पर जोर था। जी हां, कहते हैं कैसा भी वॉल्ट, कैसा भी ताला, कैसी भी सेफ क्यों ना हो, वो चुटकियों में खोल लेने की कैफियत रखता है। ऐसा आदमी कभी पुलिस के हत्थे नहीं चढ़ा? अभी तक तो नहीं चढ़ा। हैरानी है। लेकिन बॉस, पुलिस उससे और उसके नायाब हुनर से नावाकिफ नहीं। ऐसा क्या? जी हां, पुलिस का कारोबार मुखबिरों के बिना नहीं चलता, इसलिए मुखबिरों के जरिए ऐसे जराइम पेशा लोगों पर वह हमेशा नजर रखती है। जब भी वॉल्ट खोले जाने की कोई वारदात मुंबई में होती है, जीत सिंह पर शक बराबर किया जाता है। पकड़ मंगवाते होंगे वो उसे। इस मामले में ऐसे जराइम पेशा लोगों के बिहेव करने का एक स्टैंडर्ड तरीका होता है। जब भी कोई ऐसी वारदात होती है जिसमें ऐसे किसी शख्स का हाथ हो या जिसमें उसके हाथ होने का अंदेशा हो, तो वो शहर से गायब हो जाता है और तब तक गायब रहता है जब तक केस क्लोज नहीं हो जाता या तफ्तीश ठंडी नहीं पड़ जाती। आई सी। अंडरवर्ल्ड के मेरे एक कांटेक्ट से मुझे मालूम हुआ है कि कोई चार महीने पहले हेनस रोड के एक जौहरी के शोरूम की सेफ से कैश लूट जाने की जो वारदात हुई थी, उसमें सेफ खोलने वाला स्पेशलिस्ट यही लड़का था। हैरानी है कि ये बात तुम्हें मालूम है, पुलिस को नहीं मालूम। पुलिस को जीत सिंह पर शक बराबर था, लेकिन वो ढूंढे नहीं मिला था। कहते हैं गोवा भाग गया था। कभी तो लौटा होगा।
तब तक केस क्लोज हो गया था। कैसे? डकैती से हासिल माल चुनिया नाम के एक शख्स के कब्जे में बताया जाता था। वो धारावी में एक खोली में रहता था, जहां की डकैती के दो दिन बाद वो मरा पड़ा पाया गया था और खोली के फर्श में एक खाली गुप्त खाना पाया गया था, जिसमें कि पुलिस का कहना है कि डकैती का माल था। किसी ने उसका खून करके माल लूट लिया था क्या? पुलिस की यही थ्योरी है। डकैती किसी एक जने का काम तो नहीं होता। और जने भी थे, और जनों में से दो आजकल ऑर्थर रोड जेल में बंद हैं और लंबी सजाएं भुगत रहे हैं। एक और जने का मुंबई से बाहर कहीं खून हो गया बताया जाता है। अभी कोई पांचवा जना और था जो चुनिया नाम के अपने टीममेट का खून करके माल ले उड़ा था, और जरूर वो पांचवा जना ही सेफ क्रैकर था। जीत सिंह हो सकता है, यानी कि वो सेफ क्रैकर ही नहीं मर्डरर भी है। नहीं भी हो सकता। उसके मुंबई लौटने पर उससे कोई पूछताछ नहीं हुई थी क्या? हुई होगी। वो आजाद है, इससे साफ जाहिर है कि पुलिस उसके खिलाफ कुछ साबित नहीं कर सकी थी। केस क्योंकि पहले ही क्लोज हो गया था, इसलिए यह भी हो सकता है कि ना हुई हो। हम्म, और कुछ? इसी महीने की तेरह तारीख को शनिवार के रोज पूना के ब्लू स्टार होटल में एक डकैती पड़ी थी, जिसके जेरे साए बहुत खून खराबा हुआ था। उस वारदात के साथ हमारे वॉल्ट बस्टर जीत सिंह का नाम नहीं जोड़ा गया था, लेकिन अंडरवर्ल्ड में ये अफवाह आम है कि वो वॉल्ट जीत सिंह के सिवाय कोई नहीं खोल सकता था। कितना माल लुटा था? माल दुर्लभ सिक्के थे जिनकी की वहां होटल में नुमाइश लगी थी, और जो नुमाइश का टाइम चुक जाने के बाद होटल के वॉल्ट में बंद कर दिए गए थे। वैसे सिक्कों के सैकड़ों क्रेट डकैत निकाल ले गए थे और उनकी फेस वैल्यू पौने तीन करोड़ के आसपास आंकी गई थी। पौने तीन करोड़, औने पौने में भी किसी फैंस का माल बेचा गया होगा तो आधी नहीं तो एक तिहाई, एक तिहाई नहीं तो एक चौथाई रकम तो हाथ आई ही होगी। हो सकता है किसी के साथ हिस्सा भी बांटना पड़ा हो। हिस्सा भी तो लाखों का होगा। वो तो है। ऐसा ही कोई और करतब?
और किसी करतब की कम से कम मुझे खबर नहीं। बहरहाल, अपने हुनर को बढ़िया तरीके से कैश करता है ये जीता। जी हाँ, ऐसा ही जान पड़ता है। फिर भी चिंचपोकली में फटे हाल रहता है, ताकि किसी को शक ना हो। उसके कई कई दिन घर ना लौटने की भी यही वजह हो सकती है कि जरूर उसका कहीं और भी कोई ठिकाना है जहां की वो पूरे ठाट बाट से रहता होगा, जहां कोई नहीं जानता होगा कि असल में वो एक तिजोरी तोड़ था और बहुत रोकड़ा उसके पल्ले था। हो सकता है। तिजोरी तोड़, अच्छा लफ्ज है ये। नवलानी खामोश रहा। अपने क्राफोर्ड मार्केट वाले चाबियां बनाने के अड्डे पर वो अभी भी बैठता है क्या? मालूम नहीं। मालूम किया होता। बॉस, मुझे सिर्फ उसके बैकग्राउंड टटोलने का हुक्म हुआ था। अब मालूम करना, अगर पता लगे कि वो अभी भी वहां अपने अड्डे पर बैठा रोजाना चाबियां घिसता है तो ये बात हजम करना मुश्किल होगा कि कई डकैतियों का लाखों का माल उसके पल्ले है। मुश्किल होगा, नामुमकिन नहीं होगा। बॉस, ऐसे प्रोफेशनल्स की रूल बुक का पहला रूल ये होता है कि हाथ आया रोकड़ा, हाथ के हाथ ही चमकाने नहीं लग जाना है। बेशुमार चोर और डकैत ऐन इसी वजह से पकड़े जा चुके हैं कि माल हाथ में आते ही उन्होंने बेतहाशा ऐश करना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से वो फोकस में आ गए और पकड़े गए। तुम्हारी बात में दम है, लेकिन तो फिर भी पता करना कि वो अपने उस अड्डे पर पाया जाता है या नहीं। ठीक है, और कोई सेवा? और सेवा यह है कि उस शख्स की राउंड the clock निगरानी का इंतजाम करो। ओके, उसके चिंचपोकली या क्राफोर्ड मार्केट लौटते ही ये निगरानी शुरू हो जाएगी। वो ना लौटे तो अपने अंडरवर्ल्ड के कांटेक्ट से मालूम करो कि उन दोनों जगहों के अलावा वो और कहां हो सकता है। मैं करूंगा। ऐसी निगरानी कब तक जारी रखनी होगी? जब तक मैं ना कहूं कि निगरानी बंद कर दी जाए। भले ही हफ्ता लग जाए, भले ही महीना लग जाए, साल लग जाए। Boss, this is a tall order. I know, but you have to follow it. You can name your own price. ठीक है, मैं झूलेलाल से दुआ करूंगा कि ये सिलसिला लंबा ना चले, अपनी खातिर, तुम्हारी खातिर, उस जीते की खातिर और और भी किसी की खातिर। But you kindly put your heart and soul in my job. Yes sir, of course sir. जब एक आखिरी काम और सुनो, जो कि टेक्निकल है। फरमाइए।
मेरे फ्लैट को, खास तौर से ड्राइंग रूम और मास्टर बेडरूम को ईव्स ड्रॉपिंग के लिए बग करवाओ। जी, मैं चाहता हूं कि आइंदा दिनों में मेरी गैर हाजिरी में और मेरी बीवी की उधर मौजूदगी में उसका किसी से रूबरू या टेलीफोन पर जो भी वार्तालाप हो वो रिकॉर्ड कर लिया जाए, ताकि मैं उसे अपनी सहूलियत से जब चाहूं सुन सकूं। और मैं चाहता हूं कि मेरी गैर हाजिरी में वहां जिस किसी के भी कदम पड़े उसकी मुझे खबर हो। बॉस, ऐसी विजिलेंस उधर विजिलेंस स्टेशन बनाए बिना नहीं हो सकती। वो जगह तुम्हें उधर मुहैया करा दी जाएगी। कोलाबा में तुलसी चैम्बर्स नाम की इमारत के जिस फ्लैट में मैं रहता हूं, वहां मेरा एक कदरन छोटा फ्लैट और भी है जो कि खाली पड़ा है और जिसकी मेरी बीवी को खबर नहीं। वो फ्लैट मैं तुम्हारे हवाले कर दूंगा। वेरी गुड, वहां हम अपना रिकॉर्डिंग का साजो सामान लगा लेंगे। हम आपको रिहाइश वाले फ्लैट में ऐसे नाजुक माइक्रोफोन फिट करेंगे कि उधर सुई गिरने की भी आवाज होगी तो हमें सुनाई देगी, उधर कॉल बेल भी बजेगी तो हमें पता चल जाएगा। यूं हमें आपका फ्लैट के ऐन सामने कोई आदमी तैनात नहीं करना पड़ेगा। गुड, लेकिन फ्लैट में माइक्रोफोन फिट करने के लिए हमारा वहां जाना जरूरी होगा। कितने अरसे के लिए? माइक्रोफोन फिट करने होंगे, छुपाकर तारें बिछानी होगी, फोन की लाइन भी टेप करनी होगी। दो घंटे तो लग ही जाएंगे। आज शाम आठ बजे के बाद तुम्हारे काम के लिए मेरा फ्लैट तुम्हारे हवाले होगा। मैं बीवी को डिनर के लिए ले जाऊंगा और ग्यारह से पहले नहीं लौटूंगा। ओके? Perfectly sir. मैं तुम्हारे लिए चेक और दोनों फ्लैटों की चाबियों का इंतजाम करता हूं। तब तक यहीं बैठो। नो प्रॉब्लम सर। शुक्रवार ग्यारह बजे जीत सिंह मुंबई में रोडवेज के बस स्टैंड पर उतरा और अपने घर का रुख करने की जगह पहले माटुंगा पहुंचा, जहां की शेख मुनीर, जो कि डिब्बा के नाम से बेहतर जाना जाता था, का पिज्जा पार्लर था, जो कि असल में उसके फैंसिंग के चोरी के माल की खरीद फरोख्त के धंधे का ओट था। आज जीते वो उसे देखते ही बोला, बड़ी जल्दी लौटा, फिर कोई बड़ा हाथ मार लिया क्या? नहीं, जीत सिंह धीरज से बोला। तो कैसे आया? जीत सिंह ने उसके सामने पिस्तौल और मोबाइल फोन रखा। दाम बोलो, वो बोला।
गन से कोई वारदात तो नहीं की? नहीं। किधर से मारी? चौपाटी पर मिली। गन के तीस, मोबाइल के दो। पिस्तौल स्मिथ एंड बेसन की है, नवी डेढ़ लाख से ऊपर की आती है। सीरियल नंबर घिस के मिटाया हुआ है। ऊपर से तुझे चौपाटी पर पड़ी मिली, क्या पता ये मर्डर वेपन हो। मोबाइल नोकिया का है। आजकल धक्के खाते हैं नोकिया के फोन। सेकंड हैंड की वैसे ही कोई पूछ नहीं। चालू है, सिम कार्ड भी है। निकाल ले। दोनों के चालीस। डिब्बे ने उसके सामने पांच पांच सौ के नोट रखे। पैंतीस, वो बोला, या नोट उठा ले या अपना माल उठा ले। उसने नोट उठा लिए। शुक्रिया, वो बोला। जीते, डिब्बा व्यग्र भाव से बोला, पिछली बार मैं तेरे बहुत काम आया, तेरी खातिर खास चल के उधर पूना पहुंचा। बलसारा की खातिर, जीत सिंह शुष्क स्वर में बोला। चल दोनों की खातिर सही, लेकिन ये बात अपनी जगह कायम है कि उन सिक्कों का खरीदार मेरे अलावा कोई नहीं था। ऊपर से डकैती का माल पूना से मुंबई ढोने का रिस्क लिया और ऊपर से तेरा रोकड़ा तुझे दूध से धोकर दिया। क्या कहना चाहते हो? आइंदा कोई बड़ा हाथ मारे जीते तो माल के साथ इधर ही आने का है, कहीं और ना पहुंच जाना। इधर ही आऊंगा। जीता रहे। वो चिंच पोखली पहुंचा। अपने घर पहुंचकर उसने दांत साफ किए, बिना दूध की चाय बनाकर पी और चाय के साथ पता नहीं कब के पड़े चार बिस्किट खाए। फिर उसने घोट कर शेव की, स्नान किया और नए कपड़े पहने। नए कपड़े जो उसके खास थे, डेनिम की सफेद जीन्स, गोल गले की सफेद टी शर्ट और उसके ऊपर जीन्स वाले कपड़े की ही बनी पूरी बांह की कमीज, जिसकी बाहें उसने कोहनियों से ऊपर तक चढ़ा ली। उसने ब्रीफकेस खोलकर नोटों को परखा, गिना तो रोकड़ा चौकस पाया, पूरे पैंतीस लाख रुपए। अब क्या वो लेमिंगटन रोड जाने की जगह पुरसुमल के डिपार्टमेंट स्टोर में फोन करके उसके बारे में दरियाफ्त करे? उसे डिपार्टमेंट स्टोर का नंबर नहीं मालूम था, लेकिन वो डायरेक्टरी इंक्वायरी से भी मालूम किया जा सकता था। पता नहीं फोन पुरसुमल खुद उठाता भी था या नहीं। कोई दूसरा उठाता था तो पता नहीं वो उसकी उससे बात कराने को तैयार होता था या नहीं। बात हो भी जाती तो उसे कैसे मालूम होता कि वो पुरसुमल से ही बात कर रहा था। आवाज तो उसकी वो पहचानता नहीं था।
उसने लेमिंगटन रोड जाने का फैसला किया। वो सारी रात का जागा हुआ था और उसकी आंखें नींद से बंद हुई जा रही थी। उसूलन उसे घोड़े बेचकर सो जाना चाहिए था और शाम ढले तक नहीं उठना चाहिए था, लेकिन उसने ऐसी कोई कोशिश नहीं की। एक टैक्सी पर सवार होकर वो लेमिंगटन रोड पहुंचा। उसने टैक्सी स्टोर के प्रवेश द्वार के ऐन सामने रुकवाई और पिछली सीट पर बैठे बैठे ही भीतर झांका। पुरसूमल के पिछवाड़े में बने ऑफिस और स्टोर के विशाल हॉल के बीच एक शीशे की विशाल आयताकार खिड़की थी, जिसमें से पुरसूमल का लगभग सारा ही ऑफिस दिखाई देता था। उसके भीतर बैठे पुरसूमल को तन्मयता से सिगरेट के कश लगाते और सामने पड़े कुछ कागजात पर दस्तखत करते पाया। उसे मालूम था कि स्टोर तो सुबह नौ बजे खुल जाता था, लेकिन खुद पुरसूमल ग्यारह बजे से पहले वहां नहीं आता था। तब बारह बजने को थे। ग्यारह बजे का आया पुरसूमल इतनी जल्दी वहां से कहीं जाने वाला नहीं था। इस बात की तस्दीक वो पहले दो फेरों में कर चुका था। पिछली दोनों बार वो कोलाबा से लौटकर फिर लेमिंगटन रोड पहुंचा था और दोनों बार उसने उसे वैसे ही अपने ऑफिस में बैठे पाया था, जैसा कि वो उसे बैठा छोड़ गया था। बढ़िया, उसने हाथ बढ़ाकर टैक्सी ड्राइवर की पीठ ठकठकाई और बोला, कोलाबा चल, तुलसी चैम्बर्स। टैक्सी कोलाबा की तरफ दौड़ चली। पीछे बैठा जीत सिंह टैक्सी के हिचकोलों में कई बार ऊँघा, लेकिन हर बार उसने जबरन अपनी ऊँघ पर काबू पाया और चौकस होकर बैठ गया। टैक्सी तुलसी चैम्बर्स के सामने पहुंचकर रुकी। उसने टैक्सी को उसका भाड़ा चुकाकर रुखसत कर दिया और खुद ब्रीफ केस संभाले लिफ्ट पर सवार होकर दसवीं मंजिल पर पहुंचा। फ्लोर पर तीन फ्लैट और थे, लेकिन सबके दरवाजे बंद थे और वहां मुकम्मल सन्नाटा था। वो पुरसूमल के फ्लैट के बंद दरवाजे पर पहुंचा। हौले से उसने कॉल बेल बजाई। दरवाजा खुला। चौखट पर सुष्मिता प्रकट हुई तो खाम का उसका दिल धड़क गया। उसने आंख भरकर उसकी तरफ देखा। वो एक सादा, बिना दुपट्टे का शलवार सूट पहने थी। उसके चेहरे पर सलीके का मेकअप था और सिर के बाल भी बड़े करीने से संवरे हुए थे। सिर्फ उसकी पोशाक ही इस बात की चुगली कर रही थी कि वो संवर कर कहीं जा नहीं रही थी। जीत सिंह के मुंह से ना चाहते हुए भी आह निकल गई। कितनी हसीन थी। उसने खामोशी से तनिक मुस्कुराकर, तनिक सिर नवाकर उसका अभिवादन किया। तुम? सुष्मिता के मुंह से निकला। फिर आ गए।
हमेशा की तरह इस बार भी मैं सिर्फ दो मिनट लूंगा, जीत सिंह नम्र स्वर में बोला। मैं इस बार भी तस्दीक करके आया हूं कि तुम्हारा पति डिपार्टमेंट स्टोर पर बैठा है। चाहो तो फोन करके खुद भी पक्की कर लो कि अभी भी वही है। क्या चाहते हो? बोला तो दो मिनट, दो मिनट चाहता हूं तुम्हारे बेशकीमती वक्त में से। फिर? हाँ फिर। पिछली बार डेढ़ महीने में लौटे थे, इस बार डेढ़ हफ्ते में ही लौट आए। इत्तेफाक की बात है। सुष्मिता ने एक गुप्त निगाह उसके हाथ में थामे ब्रीफकेस पर डाली और दरवाजे पर से हट गई। शुक्रिया, भीतर कदम डालता जीत सिंह बोला। उसके पीछे सुष्मिता ने दरवाजा बंद कर दिया। बैठो। सुष्मिता उसके करीब आकर शानदार ड्राइंग रूम के एक शानदार सोफे की तरफ इशारा करती हुई बोली, नहीं, ऐसे ही ठीक है। बैठो, मैं कुछ कहना चाहती हूं। तुम कहना चाहती हो? हाँ, दरख्वास्त के तौर पर, फरियाद के तौर पर। क्या? बैठो, बताती हूं। जीत सिंह बैठ गया तो वो उसके सामने बैठ गई। देखो, वो कातर भाव से बोली, मैं हाथ जोड़ के तुमसे विनती करती हूं, प्लीज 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 मेरा पीछा छोड़ दो। छोड़ सकता हूं, लेकिन उसके लिए तुम्हें कुछ करना होगा। वो नहीं जो पिछली बार तुम करने को तैयार थी, कुछ और करना होगा। क्या? तुम जो कहो मैं करती हूं। मुझे यकीन दिला दो कि तुमने पुरसूमल से दौलत के लिए शादी नहीं की। कैसे यकीन दिलाऊं? जो पैसा मेरे से हासिल हो चुका, जो इस घड़ी हासिल होने जा रहा है और जो परसूमल का यहां मौजूद है, वो तमाम का तमाम कहीं एक जगह इकट्ठा करो और उसे मेरे सामने आग लगा दो। तुम पागल हो? दौलत क्या यूं बर्बाद करने के लिए होती है? तुम उसकी ताकत को समझो। जो पैसा मेरे हवाले करने को लाते हो उसे अपने पास सहेज कर रखो और फिर देखो उसका जहूरा। जहूरा? हाँ, आज की दुनिया में दौलत सबसे बड़ी ताकत है। अपनी दौलत खाम खा किसी के हवाले करना अपनी ताकत खोना है। दौलत है तो सब कुछ है, दौलत नहीं तो कुछ भी नहीं। जरा सोचो, दौलत से क्या नहीं खरीदा जा सकता। दुनिया की हर चीज दौलत से खरीदी जा सकती है।
मैं हर चीज का तमन्नाई नहीं हूं, मैं सिर्फ एक चीज का तमन्नाई हूं और उसे मैं खरीद ही रहा हूं। हे भगवान, ये सिलसिला कब खत्म होगा? जब तुम बोलोगी कि तुम्हारी कीमत चुक गई। उसने हताश भाव से जीत सिंह की तरफ देखा। जीत सिंह विचलित नहीं हुआ। समझ लो, फिर वो बोली, समझ लो मैंने बोल दिया। तो उठ के मेरे साथ चलो। क्या? उठ के मेरे साथ चलो? ये कैसे हो सकता है? क्यों नहीं हो सकता है? अभी बच्चे, उसने झूठ बोला, स्कूल से आने वाले हैं। वो तुम्हारे बच्चे नहीं हैं, मेरी सगी बहन के बच्चे हैं, मेरी उनके लिए जिम्मेदारी है। ठीक है, उन्हें भी साथ ले चलो। तुम तुम पागल हो। बार बार एक ही बात मत दोहराओ। मैं जानता हूं मैं क्या हूं, मैं ये भी जानता हूं तुम क्या हो, इसलिए जानता हूं तुम ऐसा नहीं कर सकती। अपनी बहन की औलाद एक मवाली की छत्र छाया में पलती देखना तुम्हें गवारा नहीं हो सकता। उसके लिए पुरसोमल जैसा हैसियत और रसूख वाला व्यक्ति चाहिए, जिसका कि सोसाइटी में रुतबा है और जिसकी वजह से तुम्हारा रुतबा है। मैं बदवक्त तो तभी तक मुंह लगाने के काबिल था जब तक तुम्हें बहन के इलाज के लिए दस लाख रुपयों की जरूरत थी, जो कि तुम्हें कहीं से हासिल नहीं थे, पुरसोमल से भी नहीं, जिसके पास की तुम्हारी बहन मुलाजिम थी। फिर भी कहीं से हासिल होने की उम्मीद तुम्हें दिखाई दे रही थी तो मुझसे। बाकी तमाम जगहों से तो तुम पहले ही ना उम्मीद हो चुकी थी। लेकिन बहन मर गई, वक्त से पहले मर गई। बहन मर गई तो तुम्हारी जरूरत खत्म हो गई, जरूरत खत्म हो गई तो मैं खत्म हो गया, मेरा वजूद खत्म हो गया, वो वादा खत्म हो गया जो तुमने मुझसे किया था। कुछ नहीं खत्म हुआ तो पुरसोमल की बड़ी औकात का पहाड़, जिसकी सबसे ऊंची चोटी पर तुम जा बैठी और सोच लिया कि अब मेरे जैसे कीड़े मकोड़े की तुम तक पहुंच नहीं होगी। नहीं हो सकती थी, लेकिन मैं पहुंच बना रहा हूं, बना रहा हूं, बना रहा हूं। ये दीवानगी है, मुझे दीवानगी पसंद है। ये सिलसिला कब खत्म होगा? जब तुम बोलोगी कि तुम्हारी कीमत चुक गई। समझ लो मैंने बोल दिया ना, तो समझ लो मैंने तुम्हारे पर अपना क्लेम लगा दिया। अब उठो और चलो मेरे साथ। हे भगवान, फिर वही बात। फिर तुम वही बातें कहोगी तो मुझे भी तो वही बातें कहनी पड़ेंगी। अरे ये नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि बच्चे आने वाले हैं।
क्योंकि मैं पुरसोमल की ब्याहता बीवी हूं। ना होती तो चल देती क्या? ना होती तो पता नहीं क्या होता, लेकिन अब तो हूं। क्या ये बंधन तोड़ा नहीं जाता? मैं कैसे तोड़ सकती हूं? मैं तोड़ सकता हूं। तुम तोड़ सकते हो? तुम क्या कर सकते हो? मैं तुम्हें विधवा बना सकता हूं। हे भगवान, हे भगवान! पुरसोमल की बीवी का जवाब मैंने सुन लिया। अब बोलो, पुरसोमल की विधवा का क्या जवाब होगा? तुम, क्या तुम खून कर सकते हो? खून करना अब कोई नई बात नहीं रहा मेरे लिए। यकीन नहीं आता। मुझे भी नहीं आता। कभी मैं कोई अपनी किस्म का काम करना कबूल करता था तो मेरी पहली शर्त यह होती थी कि मैं सिर्फ ताला खोलूंगा, खून खराबे में मेरी कोई शिरकत नहीं होगी। अब खामखा खून करता हूं, किसी को भी गोली मार देता हूं, किसी को भी। अब बोलो, क्या कहती हो? या तब कहोगी जब मैं वापस आके खबर करूंगा कि मैं परसोमल को शूट कर आया। हे भगवान, अरे तुम समझते क्यों नहीं हो मेरी बात को? ये नहीं हो सकता, नहीं हो सकता। चलो कबूल की अभी नहीं हो सकता, लेकिन कभी तो होगा। दौलत की हवस की मारी औरत कभी तो अपनी जुबानी कहेगी कि बस और नहीं। वही तो मैं कह रही हूं। नहीं कह रही हो। जिस माल की पेमेंट कबूल की जाती है उसे डिलीवर किया जाता है। तुम कहां कर रही हो डिलीवर? मैं कर रही हूं, तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा। क्या दिखाई दे रहा है? कि तुम मैं तुम्हारे हवाले हूं, जो करना चाहो कर लो। फिर पुरसोमल आएगा और वो जो करना चाहेगा कर लेगा। जाने से पहले जो करना चाहा होगा करके गया होगा। तुम मेरे हवाले नहीं हो रही हो, मुझे एडजस्ट कर रही हो। पुरसोमल के दस्तरख्वान का एक निवाला परोस कर। ऐसी सैंपल डिलीवरी का मैं तलबगार नहीं। हे भगवान, ये किस सांसद में फंसा दिया तुमने मुझे? मैंने नहीं, भगवान ने नहीं, खुद तुमने। मैं निजात पाना चाहती हूं। अभी तो पा ही रही हो। जीत सिंह एकाएक उठ खड़ा हुआ, क्योंकि मैं जा रहा हूं, लेकिन मैं फिर आऊंगा। सुष्मिता बाई, मैं फिर आऊंगा और फिर के बाद फिर आऊंगा। तुमने मुझे बाई कहा, वो तमक कर बोली। क्या तुम्हें बुरा लगा? और क्या नहीं लगता? वैसे ही जैसे लंगड़े को लंगड़ा कहा जाए तो उसे बुरा लगता है, भैंगे को भैंगा कहा जाए तो उसे बुरा लगता है। तौबा तौबा, अरे ये कैसी मोहब्बत है? ये तो वहशत है। मोहब्बत में लोग जान कुर्बान कर देते हैं, तुम तो जान लेने पर आमादा हो।
खरीदने पर खरीदने पर आमादा हूं, मुंह मांगी कीमत अदा करके। निकल जाओ, दफा हो जाओ। जरूर, अभी, फौरन, लेकिन मेरा इंतजार करना, क्योंकि मौत ग्राहक और जीता को कोई भरोसा नहीं, कभी भी आ सकता है। उसने आगे बढ़कर खुद दरवाजा खोला और फ्लैट से बाहर निकल गया। शाम को पुरसुमल स्टोर बंद करवा रहा था, जबकि नवलानी वहां पहुंचा। मैं चार बजे भी आया था, नवलानी बोला। कई बार फोन भी लगाया। बिजी था, पुरसुमल सहज भाव से बोला। ट्रेडर्स की मीटिंग थी, देर तक चली, बस अभी तुम्हारे आगे आगे ही लौटा। आई सी। कैसे आए? आपको ये गुड न्यूज देने आया था कि आपके एक साल के प्रोजेक्ट के तो फौरी नतीजे आने लगे हैं। अच्छा? जी हाँ। क्या हुआ? पहले तो यही हुआ कि वो लड़का जीता आज सुबह ग्यारह बजे अपने घर लौटा आया था। ये उसकी तस्वीर है जो मेरे ऑपरेटर ने टेलीलेंस से खींची थी। तस्वीर भी खींच ली? I deliver the goods boss to the entire satisfaction of my customer. Pursumal ने तस्वीर पर एक सरसरी निगाह डाली और फिर उसे जेब में रख लिया। मेरा ऑपरेटर कहता है, नवलानी आगे बढ़ा, कि वापसी पर वह बहुत थका हारा और हलकान लग रहा था, लेकिन फिर भी लगता था कि वो घर पर नहाने धोने और कपड़े बदलने ही आया था, क्योंकि थोड़ी देर बाद सज धज के वो वहां से निकल पड़ा था। कहां के लिए? एक टैक्सी पर सवार होकर पहले वो यहां पहुंचा था और फिर टैक्सी पर कोलाबा गया था। यहां पहुंचा था? क्या मतलब? आपका डिपार्टमेंट स्टोर मतलब? दो बजे तक तो मैं यहीं था। लगता है इसी बात की तस्दीक करने को यहां आया था। मैं समझा नहीं। उसने टैक्सी डिपार्टमेंट स्टोर के सामने रुकवाई थी, लेकिन टैक्सी से बाहर निकलने की कोशिश नहीं की थी। भीतर जाकर कोई खरीदारी करने की कोशिश नहीं की थी। फिर भी वो यहां आया था। मैं समझ गया। आगे कोलाबा अगर वो तुलसी चैम्बर्स पहुंचा था तो और भी अच्छी तरह से समझ गया। वो वहीं पहुंचा था। क्या मेरे घर गया था? जी हाँ, लेकिन सिर्फ पांच मिनट, सिर्फ पांच मिनट वो भीतर ठहरा था। सिर्फ पांच मिनट? जी हाँ। और और ये कि वो सुबह जब वो चिंचपोकली अपने घर लौटा था तो उसके पास एक ब्रीफ केस था। जब वो वहां से टैक्सी में सवार हुआ था तब भी वो ब्रीफ केस उसके पास था, और तब भी उसके पास था जब वो तुलसी चैम्बर्स पहुंचा था। लेकिन अपनी पांच मिनट की विजिट के बाद जब वो वहां से वापस लौटा था तो खाली हाथ था।
हम्म ये बता सकते हो कि ब्रीफ केस देखने में कैसा था? बता सकता हूँ। ऐसी डिटेल्स पर निगाह रखने की खास ट्रेनिंग है मेरे ऑपरेटरों को। कैसा था? वो सलेटी रंग का था और खूब बड़ा था। इतना बड़ा कि सूटकेस ही मालूम होता था। हुलिये से किसी अच्छी कंपनी की प्रोडक्ट जान पड़ता था। सलेटी रंग का सूटकेस जैसा बड़ा ब्रीफ केस। जी हाँ, जिसे कि वो पीछे मेरे फ्लैट पर छोड़ आया था। ऐसा ही लगता है। भीतर जो वार्तालाप हुआ वो रिकॉर्ड किया गया क्या? जी हाँ। कहाँ है वो रिकॉर्डिंग? रिकॉर्डिंग स्टेशन से उसे ऑडियो कैसेट पर नहीं उतारा गया। ये काम सुबह मैं खुद करूंगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि वार्तालाप में कोई ऐरी गैरी बात हो तो वो मेरे ऑपरेटर सुने। That's very good, I appreciate it. Thank you. Cassette मेरे पास कब पहुंचेगी? कल सुबह दस बजे के करीब मैं खुद देने आऊंगा। ग्यारह बजे आना, बल्कि साढ़े ग्यारह बजे मेरे फ्लैट पर। क्या यहां नहीं? नहीं। कल छुट्टी करने का इरादा है क्या? पुरसोमल ने घूर कर उसे देखा। I can take the hint boss, Navlani निरस्त्र अंदाज से मुस्कुराया। It is none of my business no. Yes, Pursumal शुष्क स्वर में बोला। अगले रोज शनिवार सुबह दस बजे पुरसोमल सुष्मिता के साथ डाइनिंग टेबल पर बैठा ब्रेकफास्ट कर रहा था, जबकि वो एकाएक बोला, आज तुझे एक काम करना पड़ेगा। क्या? सुष्मिता संशक भाव से बोली। साबित करके दिखाना होगा कि तू एक व्यापारी की बीवी है। कैसे? क्या करना होगा? आज डिपार्टमेंट स्टोर का कारोबार तुझे सुपरवाइज करना होगा। क्या कोई खास वजह है? खास भी है, आम भी है। आम वजह यह है कि तुझे मेरे कारोबार की जानकारी होनी चाहिए और उसमें शिरकत होनी चाहिए। लो, जब मैंने खुद कहा था कि मुझे स्टोर में अस्मिता वाला काम करने दीजिए तो मना कर दिया। तू मालकिन है, मुलाजमत मालकिन का काम नहीं होता। खास वजह क्या है? खास वजह यह है कि आज इनकम टैक्स ऑफिस में मेरी पेशी है। ग्यारह बजे मैंने वहां पहुंचना है और पता नहीं वहां मुझे कितना टाइम लग जाएगा। ओह, साढ़े दस बजे चलेंगे। तुझे स्टोर पर छोड़ता हुआ मैं आगे निकल जाऊंगा। मेरे लौटने पर ही तेरी वहां से खलासी होगी, ठीक है ना? ठीक तो है, लेकिन मैं कर सकूंगी कुछ वहां? तू बात को यूं समझ कि अभी तेरी वहां हाजिरी ही तेरा काम है। अक्सर जाया करेगी तो सब सीख जाएगी।
पहले ये सब नहीं सूझा था क्या? पहले भी सूझा था, लेकिन फिर सोचा था कि सेठानी अभी कुछ अरसा और मस्ती मार ले। मस्ती? वो होंठ दबाकर हंसी। अब तैयार हो जा, पुरसुमल हड़बड़ाए स्वर में बोला, साढ़े दस बजे चलना है। सहमति में सिर हिलाती वो डाइनिंग टेबल से उठ खड़ी हुई। साढ़े ग्यारह से पहले पुरसुमल अकेला वापस अपने फ्लैट पर मौजूद था। ठीक साढ़े ग्यारह बजे नवलानी एक ऑडियो कैसेट के साथ वहां पहुंचा तो पुरसुमल ने कैसेट लेकर उसे दरवाजे से ही रुखसत कर दिया। कैसेट के साथ वो बेडरूम में पहुंचा। एक पोर्टेबल टेप रिकॉर्डर में कैसेट लगाकर उसने रिकॉर्डर ऑन किया। रिकॉर्डर के स्पीकर में से आवाजें निकलने लगी। उसकी पत्नी की आवाज और एक मर्दाना आवाज जो कि जीत सिंह की थी। ज्यों ज्यों वो रिकॉर्डिंग सुनता गया, उसका चेहरा गंभीर होता गया। वार्तालाप बंद हुआ तो उसने टेप को रिवर्स करके फिर चलाया, फिर चलाया, फिर चलाया। फिर उसने टेप बंद भी कर दिया तो कई बातें हथौड़े की तरह उसके जहन में बजती रही। मैं दो मिनट लूंगा। दो मिनट में क्या हो सकता था? नवलानी की रिपोर्ट के मुताबिक असल में वो पांच मिनट रुका था। पांच मिनट में भी क्या हो सकता था? हमेशा की तरह इस बार भी मैं सिर्फ दो मिनट लूंगा। हमेशा की तरह? हमेशा। फिर सुष्मिता की आवाज उसके जहन में गूंजी। पिछली बार डेढ़ महीने में लौटे थे, इस बार डेढ़ हफ्ते में ही लौट आए। इस लिहाज से तो कल वाले फेरे को भी मिलाकर कुल जमा तीन बार वो लड़का जीता आया था। लेकिन क्या करने? जीत सिंह की आवाज उसकी चेतना से टकराई। जो पैसा मेरे से हासिल हो चुका, हो चुका, लेकिन कब? जरूर पिछले दो फेरों में। जो इस घड़ी हासिल होने जा रहा है, हासिल होने जा रहा है। ब्रीफ केस जिसे वो साथ लाता देखा गया था, लेकिन साथ ले जाता नहीं देखा गया था। एकाएक वो उठ खड़ा हुआ। वो चार बेडरूम का फ्लैट था जिसमें चार ही अटैच्ड बाथरूम थे। काफी बड़ी किचन थी, स्टोर था, खूब बड़ा ड्राइंग डाइनिंग एरिया था और लॉबी थी। बड़ी धीरज के साथ उसने हर जगह की तलाशी लेना शुरू किया। स्टोर में एक परछत्ती थी जिसके वजूद की भी उसे ठीक से खबर नहीं थी। बीवी की मौत के बाद से उसे याद नहीं था कि कब उसने स्टोर में कदम रखा था। स्टोर में तकरीबन ऐसी चीजें थी जो उसने तब भी काम आती नहीं देखी थी, जबकि उसकी बीवी जिंदा थी और बच्चे साथ रहते थे। वहां ऐसी बेतरतीबी थी कि उसे किसी खास चीज की तलाश में टटोलना भारी जहमत का काम था।
किसी तरह से उसने स्टोर की एक एक चीज शिफ्ट करके हर जगह निगाह डाली, कहीं कुछ नहीं मिला। अब परछत्ती। उसे याद था कि परछत्ती तक पहुंचने के लिए एक एल्यूमिनियम की फोल्डिंग सीढ़ी इस्तेमाल होती थी, लेकिन कहां थी वो सीढ़ी? उसे तो कहीं दिखाई नहीं दी थी। बालकनी में। फिर उसे याद आया, एक बालकनी में पड़ी थी। वो मास्टर बेडरूम की बालकनी में पहुंचा। सीढ़ी वहां दीवार के करीब पाम के गमलों के पीछे दोहरी पड़ी थी। उसने सीढ़ी वहां से उठाई और उसे वापस चोर में लाया। वहां उसने उसके दोनों पल्लों को खोलकर सीधा किया और फोल्डिंग हिस्से को लॉक किया। फिर उसने सीढ़ी पर छत्ती के साथ लगाई और एक एक डंडे पर मजबूती से कदम जमाता हाफता सा परछत्ती तक पहुंचा। तब कहीं जाकर उसकी तलाश कामयाब हुई। पर छत्ती पर पड़े दो बड़े ट्रंकों के पीछे से वो सलेटी रंग का ब्रीफ केस बरामद हुआ, जिसका नवलानी ने जिक्र किया था, और एक अपरिचित महरून रंग का सूटकेस बरामद हुआ। दोनों चीजों के साथ वो नीचे उतरा और बेडरूम में पहुंचा। वहां जाकर उसने पाया कि ताला ना सूटकेस को लगा हुआ था और ना ही ब्रीफ केस को। उसने पहले ब्रीफ केस खोला। ब्रीफकेस पांच पांच सौ के नोटों की गड्डियों से भरा पड़ा था। झूले लाल। सूटकेस में चालीस लाख, दस लाख सौ सौ के नोटों में और तीस लाख पांच पांच सौ के नोटों में, कुल जमा पिचहत्तर लाख, पौना करोड़। एक मामूली टपोरी छोकरे के पास, जिसके पास ताला खोलने का हुनर था, वो माल की अभी भी पार्ट पेमेंट थी। माल सुष्मिता, उसकी ब्याहता बीवी, जिसकी फुल पेमेंट अभी होनी थी। कितनी कीमत लगाई थी उसने सुष्मिता की, या खुद सुष्मिता ने अपनी? पिछहत्तर लाख से तो कहीं ज्यादा होगी, क्योंकि वो फिर आने को बोलकर गया था। फिर उसका ध्यान मीरा किशनानी की तरफ गया, जब उसने उसे जीत सिंह की बाबत इतनी बातें बताई थी। ये तक बोला कि वो लड़का खून करने पर आमादा हो सकता था, तो रकम का जिक्र क्यों नहीं किया था? मैं पूछूंगा। नहीं, तत्काल उसकी अक्ल ने ऐतराज किया। मीरा सुष्मिता की सहेली थी। जो कुछ वो मीरा से पूछता, वो मीरा आगे सुष्मिता के सामने दोहरा सकती थी। यूं सुष्मिता को पता चल सकता था कि उसे फ्लैट में छुपाकर रखी गई रकम की खबर थी। तत्काल मीरा से बात करने का ख्याल उसने अपने जहन से झटक दिया। उसने टेप रिकॉर्डर फिर ऑन किया और पूरी तन्मयता से फिर टेप को सुना। मैं तुम्हें विधवा बना सकता हूं। क्या वो शख्स वाकई उसका खून कर सकता था?
नहीं, उसके विवेक ने जवाब दिया, अगर उसने ऐसा करना होता तो कब का कर चुका होता। तो उसने वो रास्ता अख्तियार ना किया होता, जिसका नतीजा पिछहत्तर लाख रुपयों की सूरत में उसके सामने मौजूद था। मैं इस बार भी तस्दीक करके आया हूं कि तुम्हारा पति डिपार्टमेंट स्टोर पर बैठा है। लिहाजा यहाँ आने से पहले वो हमेशा लेमिंगटन रोड का चक्कर लगाता था। इस बार आएगा तो देखूंगा, वो मन ही मन बोला, क्योंकि अब मैं उसकी तस्वीर के जरिए उसे पहचानता हूं। कुछ क्षण वो विचारपूर्ण मुद्रा बनाए बैठा रहा। फिर उसने टेप रिकॉर्डर में से कैसेट निकालकर जेब में रख ली और टेप रिकॉर्डर को वापस यथास्थान रख दिया। उसने सूटकेस और ब्रीफ केस को बंद किया और दोनों को एक एक हाथ में उठा लिया। काफी वजन होता था नोटों का भी। उसके जहन पर एक तराजू का अक्स उभरा, जिसके एक पलड़े में सुष्मिता थी और दूसरे में पिछहत्तर लाख रुपए के नोट थे। उसे सुष्मिता वाला पलड़ा नीचे झुका दिखाई दिया। अभी और नोट, और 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 नोट। उसे जीत सिंह पर तरस आने लगा। उसे उस शख्स पर तरस आने लगा जिसकी कभी उसने सूरत नहीं देखी थी और जो उसकी बीवी का शैदाई था। मूर्ख, अनपढ़ गवार, समझता था कि एक औरत के आगे दुनिया खत्म थी। नहीं जानता था कि इतना रोकड़ा चमकाकर तो वो हजार सुष्मिताएं अपने आगे पीछे नाचती देख सकता था। फरहाद शीरी के लिए पहाड़ तोड़कर नहर निकाल कर लाया था तो उसका शीरी पर कोई दावा तो था, यहां तो कोई दावा भी नहीं था। अक्ल का अंधा, खुदकुशी का तमन्नाई। उसने सूटकेस और ब्रीफ केस वापस परछत्ती पर पहुंचाए और सीढ़ी को दोहरी करके बालकनी में रख कर आया। फिर वो ऐसे लेमिंगटन रोड के लिए रवाना हुआ जैसे पीछे कुछ हुआ ही ना हो। मंगलवार 6 जनवरी। जीत सिंह पैकेट का आखिरी सिगरेट सुलगाने जा रहा था, जबकि हवलदार ने वेटिंग रूम में कदम रखा। उसने आशापूर्ण नेत्रों से हवलदार की तरफ देखा। चल भीड़ू, हवलदार दरवाजे पर से बोला। उसने सिगरेट को जेब के हवाले किया और उछलकर खड़ा हो गया। हवलदार उसे एक छोटे से ऑफिस में ले आया। वहां एक ऑफिस टेबल के पीछे भुनभुनाता सा इंस्पेक्टर गोविलकर मौजूद था। वो ठिठका। उसने खामोशी से गोविलकर की तरफ देखा। मुंह क्या देखता है खड़ा खड़ा? गोविलकर डपट कर बोला, इधर आके साइन करेगा या खंबे की तरह दरवाजे पर ही गड़ा खड़ा रहेगा? जीत सिंह मेज के समीप पहुंचा तो गोविलकर ने यूं एक कागज उसके सामने पटका कि अगर कागज में वजन होता तो जरूर मेज हिल जाती।
क, कलम, जीत सिंह बोला, साले, वो भी मैं दूँगा, एक कलम नहीं रख सकता। सब कुछ तो आपने रखवा लिया। बड़ा जुल्म किया ना तेरे साथ। अबे, यही कायदा है, गिरफ्तारी पर ऐसा ही होता है। मुलजिम का माल माल खाने में और वो खुद हवालात में। जीत सिंह खामोश रहा। रावले, इसकी पोटली दे। हवलदार ने एक रुमाल में बंधा कुछ सामान जीत सिंह के सामने रखा। चौकस कर ले, गोविलकर बोला, कोई बीड़ी सिगरेट जर्दा तंबाकू गायब हो तो बोल। जीत सिंह ने खामोशी से सामान को काबू में किया और उसी में से एक बॉल पेन निकालकर सामने रखे कागज़ पर साइन किए। फूट जा, गोविलकर बोला, लेकिन अगर कल ग्यारह बजे तेरा थोबड़ा तारदेव थाने में ना दिखाई दिया तो साले खैर नहीं तेरी, फरार घोषित करा दूँगा, मिलेगा तो खुद गोली मार दूँगा और रोजनामचे में लिख दूँगा। शॉर्ट वाइल रजिस्टिंग अरेस्ट। बाप, खाम का खफा हो रहे हो, इतना जुल्म तो ढा लिया, अभी कोई बास कसर बाकी है जो। ठहर जा साले, ज़ुबान लड़ाता है, नुक्स निकालता है मुझमें। मेरी ऐसी मजाल कहाँ साहब? अभी पूंछ टांगों में दबी है, इसलिए ऐसा बोलता है। लॉकअप से चार हाथ दूर निकल जाएगा तो शेर हो जाएगा। साले, याद रखना मेरे को, गोविलकर नाम है मेरा। आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों वापिस इधर ही छोगा, टेम्परेरी नहीं, हमेशा के वास्ते। बाप, आप खाम का मेरे खिलाफ। अभी इधर ही खड़ा है, दफा नहीं हुआ। मैं क्या तेरे को घर तक पहुँचा के आने का है? आने का है तो बोल, मैं ये खिदमत भी करता है तेरी। नहीं बाप, एक बात और याद रखना। बोलो बाप। पुलिस के हज़ारों हाथ और लाखों निगाहें होती हैं। मैं समझा नहीं बाप। मेरी हमेशा तेरे पर निगाह रहेगी। बाप, मैं ही हर रोज सुबह ग्यारह बजे दफ़ा हो जा। बरोबर बाप, सलाम बाप। वो फ़ौरन वहाँ से रुखसत हुआ। बाहर सड़क पर बेस्ट की जो पहली बस उसे दिखाई दी, वो उसमें सवार हो गया। उस वक्त आठ बजने को थे और सूरज डूबे डेढ़ घंटे से ऊपर हो चुका था। वो चिंच पोकली में रहता था, लेकिन टिकट लेते वक्त मालूम हुआ कि बस दादर जा रही थी। क्या वांदा है? वो मन ही मन बोला, घर जाकर भी क्या करने का था।
तभी एक पैसेंजर ने उसे कोहनी मारी। वो घूमा। गुस्से में वो उस पैसेंजर पर बरसने ही लगा था कि खामोश हो गया। वो गाइलो था। पहले की माफी की खड़ा रहने का है बाप। वो दबे स्वर में उसके कान में बोला, मेरी तरफ पीठ करके। जीत सिंह ने तत्काल पीठ फेर ली। उधर थाने में या आजू बाजू तेरे से बात करने का हाल नहीं था। कोई पुलिस या आई विटनेस को मुलजिम से बतियाता देख लेता तो पंगा पड़ जाता। अभी भी टैक्सी उधर ही छोड़ के बहुत रिस्क लेके तेरे पिच्छू बस में सवार हुआ। बात क्या है? दो भेड़ू तेरे पिच्छू। पुलिस वाले होंगे। इंस्पेक्टर गोविलकर मेरे को पहले ही वार्न किया कि उसकी हर वक्त मेरे पर निगाह होगी। वो ऐसा अब बोला ना, पीछे थाने के लॉकअप में? हाँ, पर वो दो भेड़ू तो उधर कोर, कोरट में भी थे। ओ, अब कहाँ है वो? पिच्छू ही कहीं होंगे, कोरट के बाहर भी और अभी थाने के बाहर भी। मैं उन्हें एक काले रंग की खटारा फिएट में सवार देखा था। नंबर? नंबर तो याद नहीं। देखने में कैसे थे? एक दाढ़ी मूछ साफ थोबड़े वाला अधगंजा, खूब मोटा था। दूसरा तेरे माफिक बड़ी बॉडी वाला था। उसके सिर पर खिचड़ी बाल थे। कान की लौ से नीचे तक आने वाली लंबी कलमें थी और बारीक तराशी मूछें थी। दोनों ही घिसी हुई जीन्स और टी शर्ट पहने थे। तो उधर थाने में क्या करता था? तेरे को वार्न करने का मौका तलाशता था। अब मैं जाता है, टैक्सी पीछू छोड़ के आया। गाइलो, मैं तेरा शुक्रिया फिर मिलेगा, तब बोलना शुक्रिया। अभी जाता है। तत्काल वो भीड़ में से रास्ता बनाता अगले गेट पर पहुंच गया और फिर जब बस एक जगह थोड़ी धीमी हुई तो चलती बस से उतर गया। जीते ने घूमकर सावधानी से पीछे सड़क पर निगाह डाली। कोई काले रंग की खटारा फिएट उसे बस के पीछे आती दिखाई ना दी। बस दादर पहुंची। वो बस से उतरा और लापरवाही से चलता हुआ स्टेशन की ओर बढ़ चला। इस बार उसने पीछे घूमकर देखने की जहमत नहीं की। स्टेशन पर से वो एक लोकल पर सवार हो गया। वो जानबूझकर लोकल में इस ढंग से सवार हुआ कि अगर कोई उसके पीछे सवार होता तो उसे जरूर दिखाई देता। ऐसा कुछ नहीं हुआ। वो साइन जाकर उतरा। स्टेशन से बाहर निकलकर वो एक टैक्सी में सवार हुआ।
चैम्बूर चल, वो ड्राइवर से बोला। तत्काल टैक्सी सड़क पर दौड़ चली। तब उसे काली फिएट दिखाई दी। टैक्सी चैम्बूर के रास्ते पर अभी एक किलोमीटर ही बढ़ी थी तो जैसे जादू के जोर से सड़क पर उसके पीछे वो खटारा सी काली फिएट प्रकट हुई, जिसका गाइलो ने जिक्र किया था। उसकी अगली सीट पर दो व्यक्ति मौजूद थे। कार की हेडलाइट्स जल्दी होने की वजह से जिनकी सूरतें देख पाना संभव नहीं था। मेरे को अभी चैम्बूर नहीं जाने का है, वो टैक्सी ड्राइवर से बोला, वापस चल धारावी। उधर एक्रेजी के इलाके में पॉस्कल का बार है, मालूम है ना? मालूम, टैक्सी ड्राइवर बोला। उधर ही पहुंचा मेरे को। अभी बाप। टैक्सी पॉस्कल के बार के सामने आकर रुकी। काली फिएट पार्किंग तक नहीं पहुंची, वो सड़क पर ही वहां से काफी परे रुक गई। पॉस्कल का बार जीत सिंह का देखा भाला था। टैक्सी का भाड़ा चुकाकर वो भीतर दाखिल हुआ तो उसने सीधे टॉयलेट का रुख किया। वहां के एक रोशनदान की स्थिति ऐसी थी कि वहां से बार की पार्किंग भी दिखाई देती थी और दूर तक सड़क भी दिखाई देती थी। उसने बाहर झांका तो पाया कि काली फिएट अब बार के सामने पहुंची हुई थी और ड्राइवर उसे रिवर्स करके पार्किंग में लगा रहा था। उसके देखते देखते दो जने कार से बाहर निकले। पार्किंग में पर्याप्त रोशनी थी जिसमें उन दोनों को उसने साफ देखा। वो यकीनन वही दोनों थे जिनका हुलिया गाइलो ने बयान किया था। वो टॉयलेट से निकला और हॉल में पहुंचा। हॉल में वक्त के मुताबिक काफी भीड़ थी, लेकिन लंबे बार काउंटर पर कई स्टूल खाली थे। वो कोने के एक खाली स्टूल पर जा बैठा। बारमैन उसके सामने पहुंचा। विस्की, जीत सिंह बोला। बारमैन ने उससे ब्रांड के मामले में उसकी पसंद पूछने की तकलीफ नहीं की। ऐसा ही बार था वो, जहां की ग्राहक की औकात प्रत्यक्ष होती थी। बारमैन ने क्लासिक का एक लार्ज बैग उसके सामने रखा। सोडा? उसने पूछा, या पानी? सोडा, जीत सिंह बोला। बारमैन ने सोडा की एक बोतल खोलकर गिलास के करीब रख दी। शुक्रिया, जीत सिंह बोला। बारमैन ने सहमति में सिर हिलाया और परे हटने लगा। जरा रुको, जीत सिंह बोला। बारमैन ठिठका। फोन करने का है। बारमैन ने काउंटर के नीचे से फोन उठाकर उसके सामने रख दिया और बोला, पांच रुपया। जीत सिंह की भवें उठी। दरवाजे के बाजू में पब्लिक टेलीफोन बूथ है, उधर एक रुपया।
जीत सिंह ने उसे एक बीस का नोट सौंपा और बोला, डायरेक्टरी भी दो। बारमैन ने फोन के बाजू में डायरेक्टरी रखी और परे हट गया। जीत सिंह ने एंगलर्स क्लब का नंबर डाल लगाया। जो सिल्वेरा साहब से बात करना है, वो फोन में बोला, जो कि उधर मैनेजर हैं। सिल्वेरा साहब छुट्टी पर हैं, जवाब मिला। कब लौटेंगे? लंबी छुट्टी पर हैं, पक्का नहीं। उसने लाइन काटकर अली शाह के लिए ट्राई स्टार में फोन किया। वहां से भी वही जवाब मिला, अली शाह लंबी छुट्टी पर है। उसने घड़ी पर निगाह डाली और फिर सुपर सेल्फ सर्विस स्टोर पर फोन लगाया। सुपर स्टोर ऑपरेटर की आवाज आई, लगेज डिपार्टमेंट प्लीज। एक खट की आवाज हुई और फिर उसे एक नई मर्दाना आवाज सुनाई दी। मिस देसाई से बात करना है, वो बोला। मैडम लंबी छुट्टी पर है, फरवरी में ट्राई कीजिएगा। उनके घर का फोन नंबर? सॉरी, नहीं मालूम। लाइन कट गई। उसने डायरेक्टरी में तीनों के नाम तलाश करने की कोशिश की, लेकिन कोई नाम नहीं मिला। उसने बारमैन को इशारा किया। बारमैन ने करीब आकर फोन और डायरेक्टरी काउंटर पर से उठा ली। उसने जीत सिंह को पांच रुपए वापस करने की कोशिश की, जो कि उसने नहीं लिए। जीत सिंह ने जेब में मौजूद एडवार्डो का दिया आखिरी सिगरेट सुलगा लिया और विस्की चुसकने लगा। प्रत्यक्षतः वो वहां के माहौल से लापरवाह था, लेकिन कनखियों से वो निरंतर दरवाजे की तरफ देख रहा था। दो मिनट बाद दोनों फिएट वाले बार में दाखिल हुए। दोनों की निगाह पैन होती हुई सारे बार में घूमी, जीत सिंह पर आकर ठिठकी और फिर वहां से भटक गई। फिर दोनों प्रवेश द्वार के करीब की एक टेबल पर बैठ गए। जीत सिंह ने इत्मीनान से सिगरेट खत्म किया, विस्की का गिलास खाली किया और दूसरे पैक की मांग की। उसने देखा कि फिएट वाले दोनों मवाली अपने बीच में बियर के गिलास रखे बैठे थे, लेकिन उनकी बियर में कोई दिलचस्पी नहीं जान पड़ती थी। कोई आधे घंटे में उसने अपना दूसरा पैक खत्म किया और फिर बारमैन को एक सौ का नोट पेश किया। बारमैन नोट के साथ पीछे बैठे कैशियर की तरफ बढ़ चला तो पीछे जीत सिंह ने सोडे की खाली बोतल काउंटर पर से उठाकर अपने कोट की जेब में रख ली।
किसी की उसकी उस हरकत की तरफ तवज्जो नहीं गई। बारमैन ने बाकी रकम उसके सामने काउंटर पर रखी। जीत सिंह ने उसकी तरफ हाथ नहीं बढ़ाया। वो स्टूल से उठा और लापरवाही से चलता, बिना दाएं बाएं निगाह डाले सीधा बाहर की ओर बढ़ चला। बाहर पहुंचकर भी उसने घूमकर पीछे निगाह दौड़ाने की कोशिश नहीं की। बार के करीब ही उसके पहलू में एक लंबी गली थी जिसमें अंधेरा था। उस अंधेरी गली में दाखिल होने से पहले तस्दीक कर ली कि वो दोनों मवाली बार से बाहर निकल आए थे और उन्होंने उसे अंधेरी गली में दाखिल होते देख लिया था। गली में दाखिल होते ही वो दबे पांव आगे दौड़ा और गली के मध्य में पड़े एक कचरे के ड्रम के पास पहुंचकर फुर्ती से उकड़ू होकर उसकी ओट में छुप गया और सावधान मुद्रा बनाए प्रतीक्षा करने लगा। दो साई गली के दहाने पर प्रकट हुए और फिर आगे बढ़े। कहाँ गया? जीत सिंह को एक मध्यम आवाज सुनाई दी, दिखाई नहीं दे रहा। कहाँ जाएगा? दूसरी आश्वासन भरी आवाज आई, अंधेरा है, आगे कहीं होगा, तेज चल, अभी दिखाई भी दे जाएगा। ठीक है, इधर अंधेरी गली में आकर हमारा काम आसानी किया है उसने। बरोबर। वो अभी भी फासले पर थे और गली में मुकम्मल सन्नाटा ना होता तो शायद उनके वार्तालाप की आवाज जीत सिंह के कानों तक ना पहुंच पाती। दोनों ड्रम के आगे से गुजर गए और फिर एकाएक ठिठके। जीत सिंह ने जेब से सोडे की बोतल निकालकर उसे गर्दन की तरफ से थाम लिया। वो निशब्द ड्रम के पीछे से निकला, एक ही छलांग में अधगंजे के सिर पर पहुंचा और बोतल का भरपूर वार उसने उसकी खोपड़ी पर किया। अधगंजे के घुटने मुड़े और उसका भारी भरकम शरीर निशब्द जमीन पर लुढ़क गया। लंबी कलमों वाले ने बौखलाकर अपने धराशायी साथी को देखा। तत्काल उसके हाथ में एक कमानीदार चाकू प्रकट हुआ। जीत सिंह ने बोतल का वार उसके चाकू वाले हाथ पर किया। चाकू उसके हाथ से छिटक कर परे जा गिरा। जीत सिंह ने बोतल वाला हाथ उसकी खोपड़ी की तरफ ताना तो वो भयभीत भाव से एक कदम पीछे हट गया। क्या मांगता है? जीत सिंह कहर भरे स्वर में बोला। लंबी कलमों वाले के मुंह से बोल नहीं फूटा। बड़े नर्वस भाव से थूक निकलता वो अपने बाएं हाथ से अपना दायां हाथ सहलाता रहा। जीत सिंह ने बोतल से उसकी नाक पर दस्तक दी। तत्काल उसकी नाक से यूं खून बहने लगा जैसे नक्सीर फूटी हो।
मेरे को फिर नहीं पूछने का है, जीत सिंह पूर्ववत कहर भरे स्वर में बोला। जवाब नहीं देगा तो भी कोई वांदा नहीं। मेरी नाक, वो कराहा, हाय मेरी नाक। हाय बाप, तू बोल, तू क्या मांगता है? किसने लगाया तुम्हें मेरे पीछे? मैं कुछ नहीं जानता बाप, जो फिट किया राम खुश किया। राम खुश कौन? उसने जमीन पर लुढ़के पड़े अपने साथी की तरफ इशारा किया। क्या तू इसका जोड़ीदार है? हाँ। नाम बोल। राम खुश। अरे साले, अपना नाम बोल। तागड़े। कोई तुम्हें मेरे को खल्लास करने को बोला क्या? राम खुश को। मैं तो बस राम खुश के पिच्छू। क्या करने के वास्ते? मुर्दे की जेबें खाली करने के वास्ते? वो क्या है कि जो बोला, कौन बोला, किसने लगाया मेरा सुपारी? बाप, वो वो क्या है कि जीत सिंह ने पूरी क्रूरता से उसकी टूटी नाक पर फिर दस्तक दी। नहीं मालूम, वो तड़प कर बोला, कसम गणपति की नहीं मालूम। अबे हलकट, कुछ तो मालूम होगा, ऐसे ही तो खून करने नहीं चल दिया होगा। जो मालूम है वो बोल। रामखुश ने बात का कुछ तो खुलासा किया होगा तेरे सामने। बाप, मैं पहले ही बोला कि जो बात हुई थी राम खुश की किसी से हुई थी, किससे हुई थी ये मेरे को नहीं मालूम। अबे खोटी अक्ल, तो सुना मैं तेरे से क्या पूछा? समझा? आदमी कौन था ये नहीं मालूम, पर बात क्या हुई थी ये तो मालूम कि ये भी नहीं मालूम। वो तो मैं बराबर बोला ना बाप, बात सुपारी उठाने की हुई थी। कितने में? प पचास हजार में। बस, मेरी जान की कीमत सिर्फ पचास हजार आंकी गई। राम खुश, अक्खा इडियट बाप, बहुत कम रोकड़े में हाँ बोल दिया। तू होता तो कितने में मानता? उसने जवाब नहीं दिया। वो फिर भयभीत दिखाई देने लगा। मेरे को पहचानता कौन था, तू या ये मोटा भैंसा? दोनों ही नहीं। तो फिर? कोर्ट पहुंचे। रामखुश को पहले से ही बोल के रखा गया था कि कोर्ट नंबर पांच में तेरे केस की जमानत के लिए सुनवाई थी। रामखुश मेरे को बोला कि सुपर स्टोर की डकैती के केस में जो भी भीड़ू जमानत पर छूटता वो हमारा शिकार होता। ना छूटता तो फिर क्या वांदा था? फिर तो वापस हवालात में, उधर से तू क्या कर सकता था? बाद में तेरे को कोर्ट से सजा हो जाती तो किस्सा ही खत्म हो जाता।
यूं किस्सा खत्म हो जाता तो तुम लोगों का पेटी का नुकसान हो जाता। वो खामोश रहा। उसने बेचैनी से पहलू बदला। कहाँ है? जीत सिंह बोला। कक क्या? पचास हजार। अभी बीस मिला, तीस काम हो जाने के बाद मिलने का था। बीस किधर है? इसी के पास है। मुकम्मल। द दस मेरे पास है। निकाल। मरता क्या ना करता के अंदाज से तागड़े ने जेब से नोट निकालकर जीत सिंह को सौंपे। बाकी इसकी जेब से निकाल, जीत सिंह बोला। तागड़े दो कदम आगे बढ़ा और उकड़ू होकर जमीन पर निश्चेष्ट लुढ़के पड़े अपने जोड़ीदार पर झुका। बाप, एकाएक वो सिर उठाकर आतंकित भाव से बोला, ये तो मर गया। अच्छा, जीत सिंह बोला, फिर तो तेरे लिए मुश्किल हो गई। मेरे लिए? हाँ, मेरे लिए काहे को? अभी मालूम पड़ता है, बाजू हट। वो परे हटा तो जीत सिंह ने खुद रामखुश की जेबें टटोली तो बाकी की रकम के साथ जो एक और चीज उसके हाथ आई वो दो फायर करने वाला देसी कट्टा था। उसने दोनों चीजों को अपनी जेब के हवाले किया और फिर परे गिरा पड़ा चाकू फल की तरफ से थाम कर उठाया। उसके दस्ते को रुमाल से रगड़ कर पहुंचा और फिर दस्ता रामखुश की दाईं हथेली पर रखकर उसके गिर्द उसकी मुट्ठी बंद कर दी। वो सीधा हुआ और सोडे की बोतल की तरफ आकर्षित हुआ। उसने बड़े यत्न से बोतल पर से अपनी उंगलियों के निशान पोंछे और फिर एकाएक बोतल को स्तब्ध से परे खड़े तागड़े की तरफ उछाल दिया। तागड़े ने हड़बड़ाकर बोतल लपक ली। तेरा जोड़ीदार बेईमान हो गया, जीत सिंह सहज स्वर में बोला। हिस्सा बटाने की जगह तेरे को खल्लास करने पर आमादा हो गया। तेरे पर कांटी निकाल कर झपटा। अपनी जान बचाने के लिए तूने इसकी खोपड़ी पर बोतल दे मारी। मैंने? नेत्र फैलाए वो बोला, मैंने? खोपड़ी साली अंडे की बनी निकली, एक ही वार में खुल गई। बोतल के? वो होलनाक लहजे से बोला। हाँ। उसने यूं हाथ से बोतल परे फेंकी जैसे तब तक सांप थामे था। नहीं चलेगा, फिर उसके मुंह से निकला। क्या बोला? जिसके पास गन हो वो कांटी निकाल के झपटेगा, करीब आके वार करेगा ताकि मैं उस पर वार कर सकता। वो तो गन निकालेगा और फासले से ही।
गन। जीत सिंह ने उसे कट्टा दिखाया, यानी कि ये कट्टा। उसके कस बल निकल गए। बड़े असहाय भाव से गर्दन हिलाते हुए उसने जीत सिंह की तरफ देखा। सब सोचे बैठा है बाप, वो बोला। क्या नाम बोला था तू अपना? तागड़े। हाँ तागड़े। तागड़े पकड़ा ना गया तो कोई बात ही नहीं है, पकड़ा गया तो इस कहानी पर कायम रहने का है। मेरा नाम लिया तो ऐसी मौत मारूंगा कि दुश्मन भी तरस खाएंगे, समझा? वो खामोश रहा। या मैं तेरे को भी इधर तेरे जोड़ीदार के बाजू में लिटाकर ही जाऊं? नहीं, वो भयभीत भाव से बोला, नहीं बाप, तू जैसा इच बोलेगा वैसा ही होगा। बढ़िया, अब पांच मिनट इधर ही खड़ा रहने का है। बाप, वो हौलनाक लहजे में बोला, मैं लाश के पास। हाँ, तू लाश के पास। बाप, पहले मुझे जाने देना। ज्यास्ती बात नहीं। या तो इस बाजू, मैं उस बाजू। थोबड़ा बंद वरना। ठीक है ठीक है, मैं पांच मिनट इधर। जीत सिंह घूमा और लंबे डग भरता गली से बाहर निकल गया। उसने टैक्सी की तलाश में आजू बाजू निगाह दौड़ाई तो करीब ही खड़ी एक टैक्सी का हॉर्न होले से बजा। वो टैक्सी के करीब पहुंचा तो उसे ड्राइविंग सीट पर गाइलो बैठा दिखाई दिया। गाइलो, जीत सिंह के मुंह से निकला, यहां भी पहुंच गया। इत्तेफाक से इधर का सवारी मिल गया। अभी पास्कल के बार के सामने उतारा। इधर से एग्जिट की तैयारी में था कि पैसेंजर दिखाई दे गया। कौन? मैं? हाँ। जीत सिंह ने असहाय भाव से गर्दन हिलाई। बैठना बाप, गाइलो हाथ बढ़ाकर टैक्सी का पिछला दरवाजा खोलता हुआ बोला, जिधर भी जाना मांगता है मैं छोड़ के आता है। जीत सिंह टैक्सी में सवार हो गया। किधर चलूं? गाइलो बोला। किधर भी नहीं, जीत सिंह ने जवाब दिया, अभी रुका रहे। वो दोनों भेड़ू मिले। हाँ मिले। तेरे पिच्छू थे क्या? हाँ, लेकिन अब मेरे से आगे है। आगे? जहन्नुम के रास्ते पर। गाइलो के नेत्र फैले। दूसरा लंबी कलमों वाला तागड़े नाम बताता है, अभी थोड़ी देर में उस गली में से बाहर निकलेगा जिसमें से मैं निकला था। गाइलो, हमने खामोशी से उसका पीछा करना है। कार फिएट उधर पार्किंग में खड़ी है। मैं देखा बाप। फिर भी बोलता है इत्तेफाक से इधर आया पैसेंजर लेके। वो आंख दबाकर हंसा।
मेरे पर इतनी मेहरबानी किस लिए? बाप, तू एंजो का दोस्त है। एंजो का दोस्त तो मेरा दोस्त। मेरी खातिर तू अपनी गवाही से फिर गया। अब पुलिस तेरी खबर लेगी, मालूम है ना? क्या करेगा बाप? दो चार दिन हवालात में बंद कर देगा, दो चार डंडे जमा लेगा, दो चार झापड़ लगा लेगा। गरीब का ऐसा ही जिंदगी। अब तो मैं कुछ किया, ये सब तो बिना कुछ किए भी होता रहता है। फिर भी वो आ रहा है बाप। जीत सिंह ने सामने निगाह दौड़ाई तो तागड़े को गली से बाहर कदम रखते देखा। तागड़े ने एक बार व्याकुल भाव से दाएं बाएं निगाह दौड़ाई और फिर लंबे डग भरता बार की ओर बढ़ा। ये तो बार में जा रहा है, जीत सिंह बोला। गला तर करना मांगता होएगा। इसे तो कार में सवार होकर फौरन यहां से निकल जाना चाहिए था। ऐसा ही करेगा, पर पहले घूट लगाएगा। देख के आप क्या करता है। बिना सवाल किए गाइलो टैक्सी से निकला और बार की ओर बढ़ चला। उल्टे पांव वो वापस लौटा। फोन कर रहा है, वो बोला। उधर पब्लिक टेलीफोन बूथ है, उसमें से देखते हैं आगे क्या करना है। तो टैक्सी में बैठ। गाइलो वापस स्टीयरिंग के पीछे आ बैठा। उसने टैक्सी को घुमाकर उसका रुख बार की तरफ कर लिया। कुछ क्षण खामोशी में कटे। तागड़े बार से बाहर निकला और लंबे डग भरता पार्किंग की तरफ बढ़ा। कार में ही जाएगा, जीत सिंह बोला। टेलीफोन पर बड़े बाप को रिपोर्ट देने को रिपोर्ट देने गया होगा। बड़ा बाप कौन? जीत सिंह ने उत्तर नहीं दिया। तागड़े फिएट के पास पहुंचा। उसने चाबी लगाकर उसका अगला ड्राइविंग सीट की ओर वाला दरवाजा खोला। बाहर खड़े खड़े क्षण भर को भीतर सिर डाला और फिर सीधे होकर दरवाजा बंद कर दिया। फिर वो घूमा और कार से परे चलने लगा। ये तो जा रहा है, जीत सिंह के मुंह से निकला। बाप, कार या तो इसके जोड़ीदार की होगी जो कि मर गया, या फिर चोरी की होगी। तो टैक्सी जरा फिएट तक लेके चल। गाइलो ने टैक्सी स्टार्ट की और उसे बड़ी दक्षता से पार्किंग की तरफ दौड़ाया। तागड़े ने टैक्सी करीब आती देखी तो उसे रुकने का इशारा करने के लिए हाथ उठाया, लेकिन फिर पीछे पैसेंजर बैठा देखकर तत्काल हाथ गिरा दिया और फिर सड़क की ओर चल दिया। टैक्सी फिएट के सामने आकर यूं तिरछी खड़ी हुई कि फिएट उसकी ओट में हो गई। जीत सिंह टैक्सी से बाहर निकला, फिएट तक पहुंचा। उसने उसका अगला दरवाजा खोलकर भीतर झांका और फिर वापस गाइलो के करीब पहुंचा। चाबी इग्निशन में लगाकर छोड़ गया है, वो बोला। इसका मतलब है कार लेने कोई और आएगा।
और कौन? देखेंगे। पर हमको तो उसके पीछू जाना माँगता था। तू जा उसके पीछू, मैं इधर रुकता हूँ। तो उसके पीछू लग के मालूम कर कि वो किधर पहुँचता है। मैं इधर फियट पर निगाह रखता हूँ। फियट पर पांव पांव निगाह रख कैसे रखेगा? इधर बहुत गाड़ियां खड़ी हैं, कोई सी खोल लूंगा। गाइलो ने हैरानी से उसकी तरफ देखा। वो टैक्सी में सवार हो रहा है। जीत सिंह जल्दी से बोला, तू जा उसके पीछू। बाद में किधर? इधर बार में फोन करना। फोन बारमैन उठाता है, बोलना बद्रीनाथ से बात करना माँगता है। बद्रीनाथ से? पन अब जा, टैम खोटा ना कर। गाइलो ने तत्काल टैक्सी आगे बढ़ा दी। जीत सिंह फियट से परे पार्किंग के एक अंधेरे कोने में सरक गया और प्रतीक्षा करने लगा। पांच मिनट बाद एक टैक्सी सड़क पर पहुंची। कुछ क्षण वहीं ठिठकी और फिर पार्किंग में दाखिल हो गई। फियट के करीब आकर वो रुकी। टैक्सी में से तीन आदमी बाहर निकले। एक भाड़ा चुकाने के लिए पीछे रुक गया। दो फियट की ओर बढ़ चले। वो दोनों फियट में सवार हुए। एक ने उसका इंजन चालू किया और कार को पार्किंग से निकाला। तब उनका तीसरा साथी भी कार में सवार हो गया। फियट बाहर सड़क पर पहुंच गई तो जीत सिंह लपक कर वहां से रवाना होने को तत्पर टैक्सी के करीब पहुंचा और उसमें सवार हो गया। टैक्सी ड्राइवर ने मीटर डाउन किया और बोला, किधर जाने का है? अभी इधर ही ठहर, जीत सिंह बोला। बोलता है। फियट अंधेरी गली में दाखिल हो गई। जीत सिंह के इशारे पर टैक्सी ड्राइवर टैक्सी को सड़क पर लाया और फिर आगे अंधेरी गली की दिशा में बढ़ा। टैक्सी गली के आगे से गुजर गई तो उसने उसे रुकवाया और खुद टैक्सी से उतरकर गली की तरफ बढ़ा। उसके दहाने पर पहुंचकर उसने सावधानी से भीतर झांका तो अंधेरे में भी उसे स्पष्ट आभास मिला कि वो तीनों जने रामखुश की लाश को उठाकर फियट में लाद रहे थे। वो गली के पास से हटा और फिर टैक्सी में आ बैठा। क्या चक्कर है? टैक्सी ड्राइवर संदिग्ध भाव से बोला। कोई चक्कर नहीं है, जीत सिंह बोला। अभी एक काली फियट उस गली में से निकलेगी, उसके पीछू चलने का है। कोई पंगे वाला काम तो नहीं? नहीं, ऐसा जान पड़े तो मुझे जहां मर्जी उतार देना, मैं हुज्जत नहीं करूंगा, ठीक है ना?
टैक्सी ड्राइवर ने हिचकिचाते हुए सहमति में सिर हिलाया। तभी काली फिएट रिवर्स होती हुई गली से बाहर निकली और सड़क पर दौड़ चली। टैक्सी ड्राइवर ने उसे थोड़ा आगे निकल जाने दिया और फिर टैक्सी उसके पीछे डाल दी। थोड़ी देर बाद जीत सिंह को एहसास हुआ कि अब वो धारावी के विशाल नाले के समानांतर चल रही थी। नाले के दोनों तरफ़ झोंपड़पट्टा था, लेकिन आगे नाले पर एक पुल से ही झोंपड़ों की कतारें खत्म हो गई थी। पुल पर उस घड़ी कोई आवाजाही नहीं थी। आसपास भी किसी तरह की कोई हलचल नहीं थी। फिएट पुल के दहाने पर तिरछी होकर रुकी। तीनों आदमी कार से बाहर निकले। फुर्ती से उन्होंने पिछली सीट पर से रामखुश की लाश निकाली और उसे आगे स्टीयरिंग के पीछे बिठा दिया। फिर तीनों ने कार को धक्का देकर पुल के करीब से नीचे नाले में गिर जाने दिया। एक धड़ाम की आवाज़ के साथ फिएट नाले में जाकर गिरी। तत्काल तीनों वापस लौट पड़े। तब उन्हें परे अंधेरे में खड़ी टैक्सी दिखाई दी। तीनों टैक्सी के करीब पहुँचे। अ, एक बोला, खाली है क्या? जीत सिंह टैक्सी की पिछली सीट पर से बाहर निकला और सड़क पर आन खड़ा हुआ। अब खाली है, वो बोला। कौन है बे तू? एक कड़क कर बोला। बोलता है। उसने टैक्सी ड्राइवर को एक सौ का नोट सौंपा और बोला, सवारी कहीं और जाके ढूंढ। टैक्सी ड्राइवर ने तेज़ी से कार को बैक करके यू टर्न दिया और फिर जिधर से आया था उधर ही टैक्सी भगा ले गया। मैं वो शख्स हूँ, जीत सिंह फिर तीनों से संबोधित हुआ, जिसने तुम तीनों को रामखुश की लाश कार समेत नाले में फेंकते देखा। तीनों को जैसे सांप सूंघ गया। तेरे को कैसे मालूम? फिर एक के मुँह से निकला कि राम खुश मर गया, मार डाला गया। किसने मारा? मैंने। फिर खामोशी छा गई। फिर तीनों की निगाहें मिली और वो एक साथ जीत सिंह पर झपटे। जीत सिंह ने कट्टा निकालकर उनकी तरफ़ तान दिया। तत्काल तीनों यूँ ठिठके जैसे सामने दीवार आ, आ गई हो। कट्टा फिर कोई बोला राम खुश का। साले अब तो नहीं बच सकता कोई और बोला। ऐसा क्या? कट्टा भूल गया क्या? ये दो ही गोलियाँ चलाता है तू दो गोलियों से तीन जनों को नहीं मार सकता।
दो को तो मार सकता हूं, फिर तेरा क्या होगा? बुरा होगा, पर मार के मरने में क्या वांदा है? किसी के मुंह से बोल नहीं फूटा। तू क्या चाहता है? फिर तीसरा जो अब तक नहीं बोला था वो बोला। कुछ जानना चाहता हूं, जीत सिंह बोला। क्या तुम लोग कौन हो और किसके कहने पर राम खुश की लाश ठिकाने लगाने आए थे? बस इतने से तसल्ली हो जाएगी तेरी। हाँ, पर जवाब सच देना और ये सोच के देना कि मेरी तुम्हारे से कोई अदावत नहीं। हम भंवरलाल के आदमी हैं। भंवरलाल कौन? बड़ा बाप है, सुपारी उठाता है। वो या राम खुश? राम खुश उसके अंडर में चलता था। भंवरलाल जो बोलता था राम खुश करता था। भंवरलाल को खबर कैसे लगी राम खुश की मौत की? अरे साथी तो थे दोनों, भंवरलाल ही तो हमारे को इधर से फोन लगाया। किधर से? पास्कल के बार से, और बोला कि रामखुश उधर बार के बाजू की गली में मरा पड़ा था। उसकी फिएट कार बार की पार्किंग में खड़ी ली थी और हमने कार को एक और रामखुश दोनों को ठिकाने लगाना था। तो तुम लोगों को अभी भंवरलाल ने फोन किया था जिसके जवाब में तुम तीनों यहां पहुंचे थे? हाँ, गोली का माफिक। पास्कल के बार से फोन किया था ना? ऐसा ही बोला भंवरलाल। झूठ बोल रहे हो क्या? क्योंकि मेरे को मालूम वो फोन किसने किया था। किसने किया था? तागड़े ने। भेड़ू, कोई नशा तो नहीं किएला है? क्यों? मैं भी तो यही बोला। क्या क्या बोला? कि भंवरलाल तागड़े हमेरे को पास्कल के बार से फोन लगाया। ओह, तागड़े का पूरा नाम भंवरलाल तागड़े है। और मैं क्या बोला? किधर पाया जाता है वो? क्यों पूछता है? मेरे को उससे मिलना मांगता है। तो अपना पता बोल, वो पहली फुर्सत में तेरे से मिल लेगा। मैं इंतजार नहीं कर सकता, मेरे को फौरन उससे मिलना मांगता है। उसका कोई अता पता बोल। तू है कौन? मैं वो शख्स हूं जो तागड़े नाम के सुपारी किलर से मिलना चाहता है। क्यों, तू भी किसी की सुपारी लगाना मांगता है क्या? हाँ। किसकी? बोलेगा, तागड़े को बोलेगा। बाप एकाएक एक दूसरा जना नेत्र फैलाकर बोला, कहीं तू?
तो वो ही भीड़ू तो नहीं, जरूर यही बात है। देखो बाप, अगर तुम वही भीड़ू है भंवरलाल और राम खुश जिसके पिच्छू थे, तो तुम्हारे को कैसे गारंटी होएगा कि हम लोग भंवरलाल का सही पता बोला? तुम उधर हमको साथ लेकर तो जा नहीं सकता। पते की तस्दीक के वास्ते, और दोबारा हम तुमरे को मिलने वाले नहीं हैं। तुम्हारे को बहुत कड़क जानकर सही पता भी बोलेगा तो क्या आगे भंवरलाल को खबरदार नहीं करेगा जिसके कि हम आदमी हैं? फिर सच्ची बोलना, हमारे से पता जान के तुम्हारे क्या हाथ आएगा? जीत सिंह को कबूल करना पड़ा कि वो ठीक कह रहा था। ठीक है, वो बोला, जाओ। सबने यूं चैन की सांस ली जैसे भारी संकट टल गया हो। जाते हैं बाप, पहले वाला बोला, पर एक बात बोलने का है। क्या? इधर तो कुछ नहीं देखा। राम खुश एक्सीडेंट एक्सीडेंट में मरा। कार ठीक कंट्रोल नहीं किया। पुल पर जाने की जगह कार बाजू से निकल गई और नाले में जाकर गिरी। हम भी नहीं सुना कि तू बोला कि राम खुश को तूने मारा, समझा? ठीक है, फूटो। तत्काल तीनों घूमे, लंबे डग भरते आगे बढ़े और फिर जीत सिंह के देखते देखते झोंपड़पट्टे की एक संकरी गली में विलीन हो गए। जीत सिंह वापस पास्कल के बार में पहुंचा। बार में अब भीड़ बढ़ गई थी, लेकिन कोने का जो बार स्टूल वो खाली छोड़कर गया था वो तब भी खाली था। वो फौरन उस पर काबिज हुआ। बारमैन उसके करीब पहुंचा। चौरासी रुपए के बिल पर सोलह रुपए टिप देने वाले ग्राहक के तौर पर उसने उसे फौरन पहचाना। वही उसने पूछा। हाँ, जीत सिंह बोला, इधर सिगरेट मिलता है क्या? कौन सा ब्रांड? कोई भी। सहमति में सिर हिलाता बारमैन परे हट गया। अनमना सा जीत सिंह पीछे बैठा बेध्यानी में हौले हौले बार काउंटर ठकठकाता बारमैन के लौटने की प्रतीक्षा करता रहा। भंवरलाल तागड़े के दो आदमी पास्कल के बार के सामने की सड़क के पार फुटपाथ पर उगे एक मोटे तने वाले पेड़ की ओट में खड़े थे, जबकि उन्हें अपना तीसरा साथी बार से बाहर निकलता दिखाई दिया। तत्काल दोनों में से एक पेड़ की ओट से निकला। उसने हौले से सीटी बजाई और हाथ हिलाया। तीसरा साथी सड़क पार करके उनके करीब पहुंचा। तीनों बहुत सावधानी से जीत सिंह का पीछा करते वहां पहुंचे थे। क्या हुआ? दो में से एक उत्सुक भाव से बोला। बार में है, तीसरा बोला। बार स्टूल पर जैसे पसरा बैठा है, उससे लगता नहीं कि उधर से जल्दी हिलेगा। तो फिर दूसरा बोला, आगे क्या इरादा है?
इरादा तो वही है। क्या? दाव लगे तो। यही तो प्रॉब्लम है। इधर इतना भीड़ है, ऊपर से कड़क आदमी है, कड़क और हौसलामंद भी। देखा नहीं पिच्छू कैसे पेश आया हमारे से। वो तो है, कहीं हमें ही ना टपका दे। मैं बोलता हूं क्या करने का है, पहला बोला। उसके साथियों ने उसकी तरफ देखा। भंवरलाल को खबर करने का है, फिर जैसा इच वो बोलेगा वैसा इच करेंगे। ठीक, परली सड़क पर फुटपाथ पर टेलीफोन बूथ है, उधर से सिक्का डाल के फोन करके आ। हम दोनों इधर ही ठहरे ले हैं। सहमति में सिर हिलाता पहला उनसे अलग हो गया। भंवरलाल तागड़े ने बहुत संजीदगी से अपने आदमी का फोन सुना। तौबा, उसके मुंह से निकला, ऐसी दीदा दलेरी, अकेला तीन जनों से उलझ गया। यही तो मैं बोला बाप, तुम लोगों को रामखुश को उसकी कार समेत नाले में धकेलते भी देख लिया। उसकी फिक्र नको बाप, मेरे को भी आदमी की पहचान, वो भेड़ू उस बाबत कुछ नहीं बोलने वाला। यानी कि सब चकाचक काबू में है। हाँ, फिर ऐसा एक्सप्रेस ट्रेन की माफिक फोन क्यों लगाया? बाप, वो तेरा पता पूछता था, बहुत डेंजर तरीके से, जैसे पता जानते ही तेरे सिर पर जा खड़ा होएगा और तेरे को टपका देगा। मेरा पता पूछता था, क्यों? बोला तो बाप, तेरे को टपकाने के वास्ते। पर क्यों? जब मैं उसके काबू में था तो नहीं टपकाया, तो अब क्यों? क्योंकि तब उसे मालूम नहीं था कि तू ही उसका सुपारी उठाया। अब मालूम है? हाँ। तो सब बोल दिया, मेरा पता भी बोल दिया। नक्को, कुछ नहीं बोला बाप, वो सुपारी वाला बात भी उसे खुद ही सूझा, बहुत शियाना था बाप। मैं देखेगा साले को, सब हेंकड़ी निकाल देगा। एक बार बच गया तो शेर हो गया, दोबारा नहीं बचेगा। तो बोल, वो उधर पास्कल के बार में बैठेला है ना? हाँ, पर इधर कुछ नहीं हो सकता, बहुत पब्लिक है, इधर कुछ हो सकता होता तो हम ही कर डालते। मालूम है। अब हमरे को क्या हुक्म है? उधर ही ठहरो, उस पर निगाह रखो, कहीं दाव लगे तो लुढ़का दो, ना दाव लगे तो पीछा करो, वो जिधर जाए उसके पीछू जाओ।
ठीक है। लाइन कट गई। तागड़े ने फोन रख दिया और माथा थाम लिया। कितना आसान काम था जो पेचीदा हो गया था। ऐसा ही होना था तो साला फीस ही ज्यादा मांगा होता। लिहाजा उसे अपने जोड़ीदार की मौत का कोई अफसोस नहीं था। उस घड़ी वो रोना इस बात का रो रहा था कि उसने कम फीस में सुपारी उठाई थी। बारमैन ने विस्की का पैक, सोडा और रेड एंड व्हाइट का पैकेट जीत सिंह के सामने रखा। शुक्रिया, जीत सिंह बोला। मेरा नाम बद्रीनाथ है। अभी मेरा यहाँ एक फोन आएगा, ध्यान रखना। बारमैन ने सहमति में सिर हिलाया और वहां से हट गया। बेमन से विस्की चुसकता और सिगरेट के कश लगाता वो वक्त गुजारी करने लगा। इस बार वो गुजश्ता वाकयात उसके जहन पर उभरा जो कि उसकी गिरफ्तारी की वजह बने थे। फ्लैशबैक, शनिवार 27 दिसंबर से सोमवार 5 जनवरी तक। शनिवार शाम को जीत सिंह को परदेसी की मार्फत एडवार्डो का संदेश मिला कि वो बंदरगाह के इलाके में स्थित एंगलर्स क्लब में पहुंचे और जो सिल्वेरा से मिले, जो कि उन नवे लोगों में से एक था और जिसका दो दिन पहले उसने जिक्र किया था। यानी कि एडवार्डो ये फैसला कर चुका था कि उसके नवे लोगों के साथ काम करने में कोई हर्ज नहीं था। उसने टेलीफोन डायरेक्टरी में एंगलर्स क्लब की एंट्री तलाश की और उसके आगे लिखे नंबर पर फोन लगाकर जोस सिल्वेरा से बात करने के लिए बोला। वो लाइन पर आया तो जीत सिंह बोला, मैं बद्री, वालपोई वाला बिग डैडी एडवार्डो मेरे को तुम्हारे से बात करने को बोला। यस यस, तुरंत एक उत्साहपूर्ण स्वर सुनाई दिया। किधर से बोलता है ब्रदर? चिंच पोखली से। ज्यास्ती दूर नहीं है, सात बजे इधर आना, डिमेलो रोड पर, जिधर की एंगलर्स क्लब है। डिमेलो रोड बंदरगाह के इलाके में है, मालूम है ना? इलाका मालूम है, सड़क जाके मालूम पड़ जाएगी। पर सात बजे क्यों? सात बजने में तो अभी दो घंटे बाकी हैं। आएगा तो मालूम पड़ जाएगा कि सात बजे क्यों। Okay okay, God bless you. संबंध विच्छेद हो गया। निर्धारित समय पर जीत सिंह बंदरगाह के इलाके में और फिर बड़ी सहूलियत से एंगलर्स क्लब पहुंच गया। जो सिल्वेरा वहां का मैनेजर निकला। एंगलर्स क्लब एक वैसा मामूली बार था जैसे कि उधर बंदरगाह के इलाके में आम पाई जाती थी। ऐसे अधिकतर बारों में दिन में कोई खास रौनक नहीं होती थी, लेकिन शाम ढले बैंड बजता था और नौ बजे के बाद किसी फीमेल पॉप सिंगर या किसी कैबरे डांसर का भी नजारा होता था।
इसलिए रौनक बढ़ जाती थी, जो कि आधी रात तक आम चलती थी। सिल्वेरा उससे बगलगीर होकर मिला और उसे एक ऑफिस नुमा कमरे में ले आया। ऑफिस में एक नदीदी शक्ल वाली नौजवान लड़की पहले से मौजूद थी और रंग रोगन से खूब पुती हुई थी। ये निकी है, सिल्वेरा बोला, निकी देसाई। जीत सिंह ने सहमति में सिर हिलाकर परिचय कबूल किया और निकी, सिल्वेरा बोला, ये बद्रीनाथ है, गॉड परमिटिंग ये हमारा लॉकमैन होगा। निकी ने यूं उसे सिर से पांव तक परखा जैसे कि कोई विलासी स्त्री मेल प्रोस्टिट्यूट को परखती है। हेलो, फिर वो जबरन मुस्कुराती हुई बोली, वेलकम. शुक्रिया, जीत सिंह भावहीन स्वर में बोला। बैठो ब्रदर, सिल्वेरा बोला। जीत सिंह निक्की की बगल में पड़ी एक कुर्सी पर बैठ गया। सिल्वेरा ऑफिस टेबल के पीछे पहुंचा और एग्जीक्यूटिव चेयर पर चेयर पर ढेर हुआ। विस्की पिएगा? वो बड़े प्रेम भाव से बोला। नहीं, जीत सिंह बोला। पीता नहीं है क्या? अभी नहीं। ओह, अभी नहीं। और सिगरेट है मेरे पास? अभी नहीं। क्यों नहीं, क्यों नहीं? वो एक क्षण ठिठका और फिर बोला, एडवार्डो अपना जात भाई है, गलत आदमी को रेकमेंड नहीं कर सकता। जीत सिंह खामोश रहा। तेरी बहुत तारीफ करता था, तेरे मिजाज की भी और तेरे हुनर की भी। बोला, जहीन लड़का है, कैसा भी ताला चुटकियों में खोल लेता है। मेरे को ऐसा ही आदमी मांगता था। तुम्हारे को? आजू बाजू कोई नहीं, सिर्फ तुम्हारे को। अरे नहीं भाई, अकेले कुछ होता है तो? आजू बाजू का एक नग तो तेरी बगल में ही बैठा है। जीत सिंह ने सक पकाकर निक्की की तरफ देखा। वो बड़ी अदा से मुस्कुराई। हर्राफा। और वो बोला, और क्या? सिल्वेरा सक पकाकर बोला, कुल जमा कितने जनों की शिरकत है? ओ दैट, तुझे मिलाकर पांच जनों की। बाकी दो कहां हैं? उनसे मुलाकात तेरी हां पर मनुहसर है। इससे मुलाकात में ऐसी कोई बात नहीं क्या? इसकी यहां हाजिरी जरूरी है ब्रदर, क्योंकि बहुत सी बातें ऐसी हैं जो ये बेटर एक्सप्लेन कर सकती है। हम्म, तेरे को सात बजे आने को इसीलिए बोला था क्योंकि सात बजे से पहले ये इधर नहीं पहुंच सकती थी।
काम क्या है? तेरे लिए वही काम है जिसमें तू माहिर है। टीम वर्क में कोई छोटा मोटा काम और भी करना पड़ सकता है। मैं ये नहीं पूछा मेरा काम क्या है, मैं पूछा काम क्या है। बताते हैं ब्रदर, बताते हैं। अभी तो पहुंचा है, तेरे को कौन सा कोई गाड़ी पकड़ने का है? जीत सिंह कुछ नहीं बोला। जो काम है उसकी जांच परख की जा चुकी है और वो सबको एन फिट लगा है। आगे सब दारोमदार इस बात पर है कि तू अपना काम चौकस कर पाएगा या नहीं। चौकस और फटाफट कर पाऊंगा। चौकस भी और फटाफट भी। हाँ, बहुत कॉन्फिडेंस से बोलता है। ऐसा मैं इसलिए बोला क्योंकि ये मान के चले बिना तुम्हारी कहानी आगे बढ़ती नहीं जान पड़ती। ओह ठीक है, बोलता है, पर पहले तेरे से एक प्रॉमिस मांगता है। क्या? काम तुझे ना जचे या तुझे लगे कि तू, तू उसे नहीं कर सकता या तुझे अपना पॉसिबल शेयर काम में हाथ डालने के काबिल ना लगे तो बात को इधर ही खत्म कर देने का है, भूल जाने का है कि जो सिल्वेरा कोई काम बोला। ओके? जीत सिंह ने सहमति में सिर हिलाया। Honesty among thieves, you know, चोरों में ईमानदारी का जो खास रिश्ता अक्खी दुनिया में होता है उसको ऑनर करने का है। वैसे मुझे उम्मीद नहीं कि तू अब आ गया है तो खाली हाथ इधर से जाएगा। एडवार्डो बोला। उसका काम मुझे काम की दहलीज तक पहुंचाने का था, जो कि वो कर चुका। उसके बाद एडवार्डो क्या बोला, बोला या नहीं बोला, सब बेमानी है। यार तू तो बड़ा खुश्क आदमी है। जीत सिंह ने नकली जम्हाई ली। हमारा निशाना सुपर सेल्फ सर्विस स्टोर है जो कि तारदेव के इलाके में है। वो एक रेलवे स्टेशन जैसा उस स्टाइल से बना कॉम्प्लेक्स है जैसे कि दुबई में होते हैं, हांगकांग सिंगापुर में होते हैं, लंदन में होते हैं। स्टोर तीन मंजिलों में फैला हुआ है और वहां से सुई से लेकर जहाज तक खरीदा जा सकता है। रोजाना की लाखों की सेल बताई जाती है। आजकल त्योहार के दिन है, इसलिए सेल फॉर टाइम ज्यादा होती होगी। वैसे तो उसके टॉप फ्लोर पर बने अकाउंट्स ऑफिस में जो सेफ मौजूद है उसमें करोड़ों की रकम मौजूद हो सकती है। किसी वजह से उस रकम तक हमारी पहुंच ना भी हो पाई तो भी मोटा माल हाथ आने की गारंटी बराबर है। अभी बड़ा दिन गुजरा है और नया साल आने वाला है, इसलिए अगर कोई मिस एडवेंचर भी हुई तो पचास लाख रुपया हाथ लगने की गारंटी है, क्योंकि इतनी जो आजकल वहां की डेली सेल है।
मिस एडवेंचर क्या होगी? हो सकता है अपने फुल कॉन्फिडेंस के बावजूद तो वॉल्ट ना खोल सके। हम्म वहाँ हाथ साफ़ करने में एक भेद है जो मैं आगे बयान करूँगा, लेकिन उसकी वजह से हम मजबूर होंगे वहाँ से सिर्फ़ बड़ा नोट उठाने में। कितने बड़े? पाँच पाँच सौ के। हम्म मैंने अंदाज़ा लगाया है कि एक दरमियाने साइज़ के सूट केस में पाँच पाँच सौ के नोटों की पाँच सौ गड्डियाँ आ सकती हैं। पाँच पाँच सौ के इतने नोट वहाँ ना हुए तो? तो बाकी बची जगह में सौ सौ के भर लेंगे। यूँ सूटकेस की जगह तो भर जाएगी, लेकिन रकम घट जाएगी। लेकिन मेरे को इनसाइड इंफॉर्मेशन है कि पाँच पाँच सौ के काफ़ी नोट वहाँ बरामद होंगे। इनसाइड इंफॉर्मेशन यानी कि स्टोर का कोई मुलाजिम भी इस प्रोजेक्ट में शामिल है। बिल्कुल, उसके बिना तो कुछ हो ही नहीं सकता। कौन है वो? जवाब में सिल्वेरा ने बड़े नाटकीय अंदाज से जीत सिंह की बगल में बैठी फुलझड़ी की तरफ़ इशारा किया। जीत सिंह ने सक पकाकर उसकी तरफ़ देखा। वो फिर मुस्कुराई। कुलच्छनी, ये स्टोर की मुलाजिम है, सिल्वेरा बोला। वहाँ के लगेज डिपार्टमेंट की इंचार्ज है और लगेज डिपार्टमेंट का हमारे प्रोजेक्ट में अहम रोल है। ओह, सच पूछो तो बेसिक स्कीम इसी की है। इसका बॉयफ्रेंड उधर स्टीवर्ड की नौकरी करता है। स्कीम की बाबत वो मेरे को बोला। मैं आगे अपने एक फ्रेंड को बोला। यूँ हम चार जने हो गए, जिन्होंने मिल बैठ के स्कीम को परखा और पॉलिश किया। फाइनल स्कीम में कोई कमी रह गई थी तो किसी एक्सपर्ट लॉकमैन की, और अब by grace of God almighty वो भी हमें मिल गया है। पाँच भेड़ू, यानी कि फ़ी भेड़ू हिस्सा दस लाख, सौ सौ के नोट उठाने पड़े तो और भी कम। क्या? जब एक सूटकेस में पचास लाख? अरे नहीं ब्रदर, एक सूटकेस का और उसकी कैपेसिटी का तो मैं एग्ज़ाम्पल दिया। वैसे तो सूटकेस हो सकते हैं, दो तीन सूटकेस भी हो सकते हैं और ज़्यादा भी हो सकते हैं। You understand my point? Jeet Singh ने सहमति में सिर हिलाया। सबका हिस्सा बराबर है क्या? फिर वो बोला, बट ऑफ़ कोर्स सबका काम इंपॉर्टेंट, सबका रिस्क बराबर, तो हिस्सा बराबर क्यों नहीं होएगा? बढ़िया। स्कीम में जो फच्चर है वो उधर का अकाउंट्स डिपार्टमेंट है, जिसकी फंक्शनिंग का तरीका बहुत हटके है। अकाउंट्स डिपार्टमेंट जैसा कि मैं बोला, स्टोर के टॉप फ्लोर पर है और वहाँ किसी की भी आवाजाही की मनाही है, सिवाय उस स्टाफ के जिनका कि वहाँ काम पड़ता है।
वो कौन हुए? वो हुए चार कैशियर और एक उनका इंचार्ज, जो कि अकाउंट्स ऑफिस में बैठते हैं। एक सशस्त्र गार्ड, जो कि बाहर गलियारे के सिरे पर सीढ़ियों के दहाने पर बने जंगले पर बैठता है। वो जंगला बंद रहता है और तभी खोला जाता है जब या तो अकाउंट्स ऑफिस का स्टाफ कहीं आना जाना चाहे या जब फ्लोर बॉयज कैश लेकर आते हैं। क्या मतलब? ब्रदर, वहां स्टोर के हर डिपार्टमेंट की इतनी सेल होती है कि हर डेढ़ दो घंटे बाद गल्ला भर जाता है। तब गल्ले को खाली करके नोट गिन के एक कैश ट्रे में रख के वाउचर बना के कैश ऊपर मेन अकाउंट्स ऑफिस में भेज दिया जाता है। वो कैश ट्रे ले जाने वाले फ्लोर बॉयज कहलाते हैं और ऐसा एक फ्लोर बॉय उधर हर डिपार्टमेंट में है। उसकी खास वर्दी है। खास वर्दी? हाँ, मैरून रंग की पैंट, वैसी ही ट्यूनिक, उसी रंग की गोल टोपी जिसका स्ट्रैप ठोड़ी के नीचे बनता है, जैसे बड़े होटलों के बेल बॉयज हो पहनते हैं, निकी बोली। इतने बड़े स्टोर के टॉप फ्लोर पर जीत सिंह बोला, सिर्फ अकाउंट्स डिपार्टमेंट है और मालिक का ऑफिस है, बाकी हिस्से में गोदाम है। हम्म, फ्लोर बॉयज की कहानी आगे बढ़ाओ। आगे कहानी की अहम बात यह है कि हर फ्लोर बॉयज के ड्यूटी आवर्स में उसके और सिर्फ उसके पास एक स्पेशल चाबी होती है, जिससे कि सीढ़ियों के निचले हिस्से में मौजूद जंगला खुलता है। यानी कि अगर कोई बाहरी आदमी उधर का रुख करेगा तो उसे दो बंद जंगलों के रूबरू होना पड़ेगा। हाँ, और दोनों जगह उसकी पेश नहीं चलेगी। उसके अलावा और कोई रास्ता नहीं अकाउंट्स ऑफिस तक पहुंचने का। एक है, लेकिन गार्ड वाला जंगला उसके रास्ते में भी आता है। ओ, और वो रास्ता सिर्फ और सिर्फ स्टोर के मालिक शिवनाथ पाटिल के एक्सक्लूसिव इस्तेमाल के लिए है। My dear brother, हमारा निशाना क्योंकि वही रास्ता है, इसलिए मैं बात को डिटेल से समझाता हूं। वो क्या है कि इस स्टोर के बाजू में एक गली है जिसमें अमूमन कोई आवाजाही नहीं होती, क्योंकि वो आगे से बंद है और उसके बाएं पहलू में स्टोर की इमारत के अलावा कुछ भी नहीं है। दाएं बाजू में एक कोई पांच फुट ऊंची दीवार है जिसके पार एक खाली मैदान है। पहले उस गली के दोनों ओर इमारतें होती थी, तो तब गली में भी आवाजाही होती थी। शिवनाथ ने बाएं बाजू की तमाम इमारतें खरीद कर उन्हें गिराकर उन पर अपना मैजेस्टिक सुपर स्टोर खड़ा किया था।
वैसा ही दाएं बाजू की इमारतें एक बिल्डर ने खरीदी थी। उसने उन पुरानी इमारतों को तो गिरा दिया, लेकिन किसी कानूनी पचड़ों की वजह से नई कंस्ट्रक्शन अटक गई और आज भी अटकी हुई है। नतीजन उस गली में आवाजाही नहीं है ना, सिवाय शिवनाथ पाटिल की आवाजाही के। उधर एक दरवाजा है जो कि देखने में लकड़ी का जान पड़ता है, लेकिन असल में रीएनफोर्स्ड स्टील है। उसका जो वॉल्ट जैसी चाबी लगती है वो सिर्फ पाटिल के अधिकार में होती है। उस दरवाजे के आगे सीढ़ियां हैं जो कि टॉप फ्लोर पर जाकर खत्म होती हैं। उस रास्ते की ब्यूटी यही है कि मालिक अपने शहर जैसे बड़े स्टोर की भीड़ भाड़ और शोर शराबे से दो चार हुए बिना सीधा अपने ऑफिस में पहुंच सकता है। क्या उन सीढ़ियों के दूसरे सिरे पर भी वैसा ही वॉल्ट जैसा दरवाजा है? दूसरे सिरे पर दरवाजा है ही नहीं। उसने निकी की तरफ देखा। मैं ठीक बोला ना हनी? हाँ हनी सहमति में सिर हिलाती हुई बोली, क्योंकि वहां से नीचे उतरकर कोई कहीं जा नहीं सकता और नीचे से ऊपर कोई आ नहीं सकता। हम्म, जीत सिंह बोला। उन सीढ़ियों के ऊपर के बिना दरवाजे वाले दहाने की पोजीशन ऐसी है कि उसे ना गार्ड वाले जंगले से देखा जा सकता है और ना फ्लोर बॉयज वाले जंगले से। फ्लोर बॉयज वाले जंगले से आगे एक लंबा गलियारा है जो कि आगे से दाएं घूमता है और फिर बाएं घूमकर उस लॉबी में दाखिल होता है जिसमें बाजू की गली से ऊपर आती सीढ़ियां आकर खत्म होती हैं। लॉबी के परले सिरे से गलियारा आगे बढ़ के दाएं घूमता है और फिर सीधा उस चार सीढ़ियों तक पहुंचता है जिनके टॉप पर गार्ड वाला जंगला है। लिहाजा अगर पाटिल वाले रास्ते से कोई ऊपर पहुंचे तो उसे आगे सिर्फ गार्ड से दो चार होना पड़ेगा ना? हाँ, लेकिन वो किसी अजनबी के लिए दरवाजा नहीं खोलेगा। ऊपर से वो सिक्योरिटी चीफ को फोन कर देगा कि वहां कोई चोर घुस आया था। ओ, लेकिन उस बात का तोड़ है। क्या? फ्लोर बॉयज, जिनकी वहां आवाजाही गार्ड के लिए कॉमन साइट है, और फ्लोर बॉयज इतने हैं कि वो सबकी शक्ल पहचान कर नहीं रख सकता। ऊपर से गार्डों की ड्यूटियां तब्दील भी होती रहती हैं। वहां किसी फ्लोर बॉय का मेजर शिनाख्त यही है कि उसके हाथ में नोटों की ट्रे है, उनका वाउचर है, वो फ्लोर बॉय की स्पेशल वर्दी पहने हुए हैं और वो पीछे वाला जंगला अपनी चाबी से खोलकर वहां तक पहुंचा है। कहने का मतलब ये है कि फ्लोर बॉय के लिए वो गार्ड बिना कोई सवाल किए अपना जंगला खोल देता है।
जो कि आगे अकाउंट्स ऑफिस में चला जाता है। नहीं, उसका अकाउंट्स ऑफिस में जाना मना है। तो वो रकम कैसे जमा कराता है? उसके लिए गलियारे में ही अकाउंट्स ऑफिस की एक ग्रिल वाली विंडो है, जिसमें इतना ही झरोका है कि नोटों की ट्रे उसके भीतर पास की जा सकती है। तो फिर क्या बात बनी? फिर बात यूं बनी कि टॉयलेट अकाउंट्स ऑफिस में है। गार्ड को अगर टॉयलेट जाना हो तो उसके लिए भीतर से दरवाजा खोला जाना पड़ता है, जो कि गार्ड हमारे लिए खुलवाएगा। नहीं, हमें उसकी जगह अपना गार्ड खड़ा करना होगा, क्योंकि गार्ड की जंगले पर मौजूदगी जरूरी है, क्योंकि कभी भी कोई और फ्लोर बॉय वहां ट्रे लेकर पहुंच सकता है। जीत सिंह के चेहरे पर उलझन के भाव आए। और मैं एक्सप्लेन करता हूं, सिल्वेरा बोला, ब्रदर तो फर्ज कर कि गली वाला स्टील का दरवाजा तो खोल लिया और हम चार जने टॉप फ्लोर पर पहुंच गए। चार जने? मैं, मेरा फ्रेंड, निकी का बॉयफ्रेंड और तू। निकी का उधर कोई रोल नहीं, इसका रोल अपने लगेज डिपार्टमेंट में है जो कि अभी सामने आएगा। ठीक है, आगे। निकी का बॉयफ्रेंड फ्लोर बॉयज की वर्दी में होगा, क्योंकि उसकी शक्ल सूरत और उम्र मोटे तौर पर फ्लोर बॉयज से मिलती है। उसके हाथ में नोटों से भरी ट्रे होगी और नोटों का वाउचर होगा। गलियारे का मोड़ काट कर वो अगले गलियारे में कदम रखेगा तो गार्ड के पास ये सोचने की कोई वजह नहीं होगी कि वो परले गलियारे का ताला अपनी चाबी से खोलकर वहां नहीं पहुंचा था। उसने अभी आगे पहली सीढ़ी पर कदम रखा होगा कि गार्ड जंगला खोल देगा। हमारा यंग मैन जंगला पार करके विंडो पर पहुंच जाएगा। यहां एक बात मेरे को बोलने का है, निकी बोली। वो क्या है कि फ्लोर बॉय का नोटों की गिनती तक वहां विंडो पर रुके रहना जरूरी नहीं होता। नोट नीचे से गिने हुए आते हैं, गिनकर ही उनका वाउचर बनाया जाता है और अकाउंट्स ऑफिस में इन गुड फेथ वाउचर पर रिसीव्ड के साइन करके उसके साथ फ्लोर बॉय को रुखसत कर दिया जाता है। क्या बाद में गिने जाने पर कैश में कोई कमी पेशी निकल, निकलती है? अगर निकले तो फ्लोर बॉय की खैर नहीं। आगे आगे ये कि सिल्वेरा बोला, कैश जमा करा के वापसी में हमारा फ्लोर बॉय एक साइलेंसर लगी गन के दम पर गार्ड को काबू में कर लेगा और उसकी जगह पहले से वैसा ही गार्ड बना मेरा फ्रेंड ले लेगा।
आजकल निकी बोली, उधर जिस गार्ड की ड्यूटी है, वो एक घनी दाढ़ी मूछ वाला सिख है, जिसकी शिनाख्त उसकी दाढ़ी मूछ और पगड़ी से है। अगले शनिवार तक, यानी कि तीन जनवरी तक, मैंने कंफर्म किया है कि उसकी ड्यूटी उधर रहने वाली है। उस गार्ड का सिख होना हमारे बहुत काम आएगा। वारदात वाले रोज जो कोई देखेगा, घनी दाढ़ी मूछ और पगड़ी देखेगा। पीछे सूरत जुदा थी, ये किसी को नहीं दिखेगा। अगर देखेगा तो कोई ऊपर से पहुंच गया फ्लोर बॉय ही देखेगा। उसके लिए तो गार्ड इसी बिना पर चौकस साबित हो जाएगा कि उसे चाबी लगाकर अपने जंगले का ताला खोलेगा। कैश विंडो से जीत सिंह बोला, उधर कुछ दिखाई नहीं देगा क्या? नहीं, उस विंडो से बाहर सिर नहीं निकाला जा सकता और वो जंगले से पंद्रह फुट दूर है। ऑफिस का एंट्री डोर अभी और पांच फुट आगे है। बहरहाल हमारे गार्ड पर कोई शक नहीं करेगा। आगे फिर सिल्वेरा बोला, हमारा गार्ड टॉयलेट जाने के बहाने अकाउंट्स ऑफिस का दरवाजा खुलवाएगा। मैं और निकी का बॉयफ्रेंड भीतर दाखिल होंगे और साइलेंसर लगी गन से सारे स्टाफ को कवर कर लेंगे। गन्स के बारे में भी बोल दो, निकी बोली। सिल्वेरा एक बार हिचकिचाया और फिर बोला, वो टॉय गन्स होंगी। टॉय गन्स? जीत सिंह की भवें उठी। खिलौना गन्स, नकली हथियार जो कि एन असली जैसे लगेंगे, जो कि फिल्मों में शूटिंग के लिए इस्तेमाल होते हैं। वजह? एक तो निकी ऐसा चाहती है। ऐसा चाहने की क्या वजह? ये नहीं चाहती कि उधर कोई खून खराबा हो। बड़े ऊंचे ख्यालात हैं। निकी ने घूर कर जीत सिंह को देखा। इसे कहते हैं गुड़ खाना, गुलगुलों से परहेज करना। डकैती क्या छोटा अपराध है? खून खराबे से तो छोटा अपराध ही है, वो गुस्से से बोली। हमें तुम्हारा नहीं पता, लेकिन हम लोगों में से कोई तजुर्बेकार क्रिमिनल नहीं है। जुर्म हम में से किसी का पेशा नहीं है। कोई घबरा गया, बौखला गया, आपे से बाहर हो गया और उधर गोली चल गई तो फांसी का फंदा ही गले पड़ेगा। इसलिए एन असली जैसे लगने वाले नकली हथियार, समझे मिस्टर लॉकमैन? समझा मैडम। ऊपर से नकली हथियारों से पीछा छुड़ाना आसान होगा, सिल्वेरा बोला। स्टोर में टॉय डिपार्टमेंट भी है, निकी उन्हें वहीं पहुंचा देगी। निकी ने सहमति में सिर हिलाया। खैर, जीत सिंह बोला, फिर? फिर क्या? सिल्वेरा बोला, फिर तो वॉल्ट खोलेगा और हम माल हथिया लेंगे।
वॉल्ट जबरन नहीं खुलवाया जा सकता क्या? क्या कहने? निकी मुंह बिचकाकर बोली, ऐसा हो सकता होता तो हमें तुम्हारी जरूरत होती क्या? ये मेरे सवाल का जवाब नहीं बहन जी। बहन जी, सिल्वेरा हंसा। हनी, अपना बद्री तेरे से राखी बंधवाना मांगता। Oh shut up. Okay okay, no offence honey, no offence. Vault को सिर्फ स्टोर का मालिक शिवनाथ पाटिल खोल सकता है। वॉल्ट में कैश बंद कराने के लिए वो अकाउंट्स ऑफिस में तीन फेरे लगाता है। पहला एक बजे, दूसरा पांच बजे और तीसरा स्टोर के क्लोजिंग टाइम पर आठ बजे। हम पाटिल के पास भी नहीं फटक सकते। स्टोर में 600 आदमियों का स्टाफ है, जिनसे अव्वल तो वो मिलता नहीं, मिलता है तो अपॉइंटमेंट से मिलता है, वो भी तब जब उसका सुपरवाइजर या इंचार्ज उसके साथ हो। सिर्फ फ्लोर मैनेजर, जो कि वहां तीन फ्लोर के लिए तीन हैं, और सिक्योरिटी चीफ उससे बिना अपॉइंटमेंट मिल सकते हैं। और अपनी निकी, सिल्वेरा हंसा, ना मैनेजर है ना सिक्योरिटी चीफ है। हों भी तो खुद को एक्सपोज करने का मेरा कोई इरादा नहीं। I understand Honey. वो इरादा मैं बना भी लूं तो अपनी आइंदा सेफ्टी के लिए मुझे दो खून करने पड़ेंगे, और मैंने पहले ही बोला है कि मुझे खून खराबा मंजूर नहीं। दो खून? जीत सिंह ने पूछा। हाँ, दो खून। मुलाकात की कोई फर्जी जरूरत खड़ी करके मैं पाटिल से मिलने की कोशिश करूंगी तो मेरा फ्लोर मैनेजर मेरे साथ होगा। एक खून पाटिल का और दूसरा फ्लोर मैनेजर का। सो सिल्वेरा बोला, that line of action is out. मैं वॉल्ट खोलूंगा, जीत सिंह बोला। हम माल हथियाएंगे और जिस रास्ते से आए होंगे उससे निकल भागेंगे। सिल्वेरा ने इंकार में सिर हिलाया। नहीं, जीत सिंह की भवें उठी। नहीं, उस रास्ते से हमारी वापसी नहीं हो सकती। वजह? हमारे अकाउंट्स ऑफिस से निकलते ही वो लोग दो बटन दबाएंगे। एक से ग्राउंड फ्लोर पर बने सिक्योरिटी चीफ के ऑफिस में वार्निंग बेल बजने लगेगी और दूसरे से स्टोर के निकासी के तमाम दरवाजे ऑटोमेटिकली बंद हो जाएंगे। वो बटन उन्होंने पहले ही हमारी मौजूदगी में ही दबा दिए तो हमने इस बात का खास ध्यान रखना है कि वो ऐसा ना कर पाए। कैसे रुकेगा ऐसा होने से?
हमारा गार्ड रोकेगा, जिस पर वो शक नहीं कर सकेंगे, जो उनकी मर्जी से एक रूटीन के तौर पर भीतर होगा। उसकी क्योंकि उनके सिर पर जा सवार होने की सुविधा होगी, इसलिए वो ऐसा नहीं होने देगा। फिर हम भी भीतर पहुंच जाएंगे तो ऐसा हो ही नहीं सकेगा। ओ, अलबत्ता बाद में हम उन्हें बटन दबाने से नहीं रोक सकेंगे। तो भी तो नतीजा माल के साथ चूहे की तरह पिंजरे में बंद होने जैसा होगा। ऐसा नहीं होगा। क्यों कर टलेगा ऐसा होना? टलेगा ब्रदर, टलेगा। मैं बोला था साफ करने में एक भेद था जो मैं आगे बयान करूंगा। वो भेद ये है कि हम लूट के माल के साथ बाहर निकल जाने की कोशिश करेंगे ही नहीं। तो और क्या करेंगे? हम माल के साथ एक फ्लोर नीचे लगेज डिपार्टमेंट में पहुंचेंगे। कैसे पहुंचेंगे? पहला जंगला तो बंद होगा, भीतर से खुल जाएगा। कैसे बता भाई। वो जंगला ऐसा है, निकी बोली, कि वो बाहर से चाबी से खुलता है, लेकिन भीतर से बिना चाबी के ही एक लीवर चलाकर खोला जा सकता है। ऐसा इंतजाम किस लिए? असल में तो पाटिल की सुविधा के लिए, ताकि अगर कभी वो उधर से अपने स्टोर में जाना चाहे तो उसे ताले चाबी के झंझट में ना पड़ना पड़े। दूसरे, इस इंतजाम से छुट्टी के वक्त स्टाफ भी उस झंझट से बच सकता है। हम्म, उस जंगले का मेन मकसद उधर से भीतर की तरफ किसी की आमद पर अंकुश लगाना है, भीतर वालों के बाहर जाने पर अंकुश लगाना नहीं है। ठीक, यानी कि उधर से हमारी निकासी कोई प्रॉब्लम नहीं है और वो पलक झपकते हो सकती है। एग्जैक्टली, सिल्वेरा बोला। नीचे लगेज डिपार्टमेंट में हमारी निकी हमारी ताक में होगी। ये हमें एक खाली कमरे में पहुंचा देगी, जहां इसका बॉयफ्रेंड फ्लोर बॉय की यूनिफॉर्म को और मेरा बॉय और मेरा फ्रेंड गार्ड की यूनिफॉर्म और फेस मेकअप को गुड बाय बोलेगा। वहीं हम टॉय गन्स को भी नक्की बोलेंगे। फिर उन चीजों को ठिकाने लगाना निकी का काम होगा। निकी ने यंत्र चालित ढंग से सहमति में सिर हिलाया। उस खाली कमरे में courtesy Nikki Desai, in charge luggage department, खाली सूटकेस पहले ही मौजूद होंगे। हम उनमें नोट भरेंगे, उन पर कोई खास खुफिया निशानी लगाएंगे ताकि बाद में नोटों वाले सूटकेस पहचान में आ सकें और उन्हें निकी की सुपरविजन में डिपार्टमेंट में मौजूद सैकड़ों सूटकेसों में रख आएंगे। फिर फिर क्या? फिर हम खाली हाथ हिलाते टहलते हुए वहां से निकल जाएंगे।
दरवाजे तो बंद होंगे, कभी तो खुलेंगे। शाम के वक्त निकी बोली, स्टोर में सात आठ सौ ग्राहक होंगे, उनको हमेशा तो वहां रोके रखा नहीं जा सकेगा। तो क्या होगा? सिक्योरिटी वाले गेट खोलेंगे और फिर एक एक ग्राहक को चेक करके वहां से निकालेंगे। खुद ही करेंगे वो ये काम, पुलिस को नहीं बुलाएंगे क्या? बुला सकते हैं, लेकिन पुलिस के आने से क्या होगा, सिवाय इसके कि चेकिंग करने वालों की तादाद बढ़ जाएगी। बहरहाल लोगों की तलाशी लेकर उन्हें वहां से निकाला जाएगा। मोटी तलाशी लेकर, जो कि फटाफट होती चली जाएगी, सुई ढूंढने वाली तलाशी लेकर नहीं। क्या हाथ आएगा तलाशी में? लूट का माल जेबों में भर के तो नहीं ले जाया जा सकता। वारदात के बाद हथियार भी कोई अहमक ही होगा जो पास रखेगा। भाई जहां डकैती पड़ी हो वहां ऐसी तलाशी का ये एक स्थापित दस्तूर होता है कि मौकाए वारदात से हर शख्स को चेक करके बाहर जाने दिया जाए। यूं कुछ लोगों को, सिल्वेरा बोला, शक की बिना पर जरूर डिटेन किया जाएगा, लेकिन बाद में जब साबित होगा कि उनका डकैती से कोई लेना देना नहीं था तो उन्हें भी छोड़ दिया जाएगा। क्या स्टाफ को चेक नहीं किया जाएगा? निकी से पूछ। जब स्टोर ग्राहकों से खाली हो जाएगा, निकी बोली, तो मेरी अक्ल तो यही कहती है कि रूटीन के तौर पर स्टाफ को भी चेक किया जाएगा, लेकिन वो हवा में हाथ मारने जैसी हरकत होगी। ये सवाल तो, जीत सिंह बोला, फिर भी सिर उठाए खड़ा होगा कि डकैत कहाँ गए, डकैती का माल कहाँ गया। इसका जवाब, सिल्वेरा बोला, उन्हें इसके सिवाय और कोई नहीं सूझेगा कि जैसे डकैतों ने गली वाले दरवाजे का वॉल्ट जैसा लोक खोलने का कमाल एक बार कर दिखाया था, वैसे ही वो कमाल उन्होंने दूसरी बार ऑटोमेटिक लॉकिंग के साथ भी कर दिखाया था, यानी कि मिशन सक्सेसफुल। कहां सक्सेसफुल? माल तो हाथ आया नहीं, वो तो तब भी स्टोर में होगा। अमानती सामान के तौर पर अगले रोज जब स्टोर खुलेगा तो हम ग्राहक बन के मेन एंट्रेंस से टहलते हुए भीतर दाखिल होंगे, ऊपर लगेज डिपार्टमेंट में पहुंचेंगे, कुछ सूटकेसों की खरीदारी करेंगे, उनकी पेमेंट चुकता करेंगे और टहलते हुए स्टोर से बाहर निकल आएंगे। इजी। नोटों में भी वजन होता है, उस वजन की खबर किसको होगी? खरीदार को। तुम, निकी बोली, भूल रहे हो कि वो सेल्फ सर्विस स्टोर है। वहां ग्राहक खुद अपनी जरूरत की आइटम के पास जाता है, उसे परखता है, पसंद करता है और फिर काउंटर पर आकर उसकी पेमेंट अदा करता है और आइटम के साथ चलता बनता है।
आइटम को पैक करके डिलीवरी के लिए तैयार करने का रिवाज होता है और डिलीवरी काउंटर जुदा होते हैं। वहां कैश काउंटर जुदा है और अगर ग्राहक आइटम पैक नहीं कराना चाहता तो पैकिंग उस पर जबरन नहीं थोपी जाती। ऊपर से तुम भूल रहे हो कि उस डिपार्टमेंट की इंचार्ज मैं हूं और ये मेरा जिम्मा है कि तुम सूटकेस खरीदने वहां आओ तो तुम्हें किसी अनचाही अड़चन का सामना ना करना पड़े। मुझे? किसी को भी, कोई भी वहां सूटकेस खरीदने जा सकता है, तुम भी जा सकते हो। वो सब, सिल्वेरा बोला, इस बात पर भी डिपेंड करता है कि हमारे हाथ कितने सूटकेसों से भरा जाने का काबिल माल लगता है। एनीवे, वो जब होगा जैसे होगा देखा जाएगा। अब तुम साफ बोलो कि इस स्कीम में तुम्हें कोई स्कोप दिखाई देता है क्या? देता है। इस जवाब को हम तुम्हारी हाँ समझे? हाँ। God bless you dear dear brother. इसी बात पर चीयर्स बोले। ठीक है। उसने फोन उठाकर उसका बजर दबाया और फिर धीरे धीरे माउथ पीस में कुछ बोला। फिर उसने रिसीवर रख दिया और गोल्ड फ्लेक का पैकेट निकालकर उसे सिगरेट पेश किया। इस बात जीत सिंह ने कोई हुज्जत नहीं की। उसने एक सिगरेट ले लिया। सिल्वेरा ने एक सिगरेट खुद लिया और फिर लाइटर जलाकर दोनों सिगरेट सुलगाए। तभी सफेद कमीज पर काली टाई लगाए और काला कोट पहने एक युवक वहां पहुंचा। वो दुबला पतला, गोरा चिट्टा, क्लीन शेव्ड, खूबसूरत युवक था, जो कि उम्र में 26-27 साल से ज्यादा का नहीं लगता था। अपने दोनों हाथों में वो ट्रे उठाए था, जिस पर सोडे और पानी से भरी कांच की दो फ्लॉस और विस्की के चार जाम रखे थे। उसने ट्रे मेज पर रख दी और जीत सिंह के दूसरे पहलू में कुर्सी पर बैठ गया। ये अनंत गोपसे है, सिल्वेरा ने परिचय दिया, हमारा फ्रेटर्निटी ब्रदर, यानी कि हम पांच का चौथा। जीत सिंह ने उससे हाथ मिलाया। तो ये था लुच्ची का बॉयफ्रेंड। बॉयफ्रेंड क्या था, भूंगा था, जो उस भयानक मकड़ी के जाल में फंसा हुआ था। गोपसे ने हर किसी की सोडे या पानी की चॉइस पूछ पूछ के ड्रिंक सर्व किए और एक पैक खुद संभाला। फिर सबने गिलास टकराए और चीयर्स बोला। जीत सिंह हैरान था कि ड्रिंक्स में निक्की भी शरीक थी। सिल्वेरा से उसकी हैरानी छुपी नहीं रही। ब्रदर, वो बोला, अभी जो तू इसको गुड़ और गुलगुल करके कुछ बोला एंड फिट बोला, देख लो विस्की पीती है, सिगरेट से परहेज करती है। निकी ने सिल्वेरा की तरफ आंखें तरेरी। दूसरे जाम के दौरान वहां प्रोजेक्ट का पांचवा पार्टनर भी पहुंच गया।
उस पर निगाह पड़ते ही गोपसे ने अपना गिलास खाली किया और वहां से उठकर उठकर चला गया। उसकी खाली कुर्सी पर आगंतुक ढेर हो गया। उसने हाथ बढ़ाकर सिल्वेरा के सामने पड़ा सिगरेट का पैकेट उठाया और एक सिगरेट सुलगा लिया। फिर उसने यूं जीत सिंह की तरफ देखा जैसे कसाई बकरे को देखता है। बद्रीनाथ, सिल्वेरा ने परिचय दिया। Great guy, very confident, will do the job, मेरे को पक्का है। और ब्रदर, वो जीत सिंह से बोला, ये अली शाह है, हमारा पांचवा फ्रेटर्निटी ब्रदर। एक वेटर चाय के नए जाम वहां छोड़ गया। वो साथ में चिकन के कबाब भी लाया था। चारों ने फिर चीयर्स बोला। जीत सिंह वैसी किसी बैठक का इच्छुक नहीं था, फिर भी उसे वहां रात के ग्यारह बज गए। उस दौरान उसे मालूम हुआ कि उसी इलाके में करीब ही सेंट जॉर्ज रोड पर ट्राई स्टार नाम का एंगलर्स क्लब जैसा ही मध्यम वर्ग का एक बार था, जिसका वैसे ही अलीशा मैनेजर था, जैसे सिल्वेरा एंगलर्स क्लब का मैनेजर था। तीसरे पैक के बाद निकी देसाई सबको गुड नाइट बोलकर वहां से परेल के लिए रुखसत हो गई थी, जहां की सूरत टेक्सटाइल मिल के वर्करों के लिए बने क्वार्टरों में से एक को सबलेट करके वो रहती थी। पीछे अली शाह ने जीत सिंह के साथ बहुत फ्रैंक होने की कोशिश की। नशे में वो उसके साथ ढोल धप्पे तक पर उतर आया, जिसकी वजह से जीत सिंह उससे विरक्त हुए बिना नहीं रह सका। फिल्मी मवालियों जैसा उसका रख रखाव भी जीत सिंह को नापसंद आया था। सिल्वेरा असल में कैसा भी था, ऊपर से अच्छे मैनर्स वाला फुल जेंटलमैन जान पड़ता था। अली शाह ना वैसा जान पड़ता था और ना वैसा जान पड़ने की उसकी कोई ख्वाहिश या कोशिश थी। मेरी भला से, उसने मन ही मन सोचा, मैंने कौन सी उससे या उनमें से किसी से भी यारी गांठनी है। आधी रात को मुकम्मल टुन हालत में वो चिंच पोकली अपने घर जाकर लगा। अगले रोज दोपहर बाद जीत सिंह और जोस सिल्वेरा तारदेव पहुंचे। वो रविवार का दिन था, इसलिए वहां रोजाना की तरह भीड़ से भी ज्यादा भीड़ थी। सिल्वेरा को वो विशाल स्टोर पहले से देखा भाला था, इसलिए उसी ने उसे हर जगह का चक्कर लगवाया। जो नई बात जीत सिंह की जानकारी में आई और बकौल सिल्वेरा संयोगवश जिसका पिछली रात जिक्र नहीं आया था, वो ये थी कि स्टोर के सिक्योरिटी चीफ का ऑफिस मेन इमारत से बाहर उसके सामने के कंपाउंड में था। लिहाजा जब ऊपर अकाउंट्स ऑफिस से बटन दबाने पर स्टोर के दरवाजे ऑटोमेटिकली बंद होते तो उन्हें दोबारा खोलने में सक्षम सिक्योरिटी चीफ बंद दरवाजों से बाहर होता।
यानी कि उसको मौत का डर दिलाकर ऑटोमेटिक लॉकिंग को कैंसिल करने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता था। स्टोर को लगेज डिपार्टमेंट जीत सिंह की अपेक्षा से कहीं बड़ा निकला। वहां छत के करीब तक एक दूसरे से समानांतर रैक लगे हुए थे और वहां हर रंग और आकार के सैकड़ों attache case, brief case, vanity case वगैरह मौजूद थे। वहां अपने डिपार्टमेंट में चुस्ती और मुस्तैदी की प्रतिमूर्ति बनी और पिछले रोज वाली ही पोशाक पहने, जो कि अब स्थापित हो चुका था कि वहां की महिला कर्मचारियों की यूनिफॉर्म थी, निकी देसाई मौजूद थी, लेकिन उसने ना उनसे आंख मिलाने की कोशिश की और ना ही उनके पास फटकने की कोशिश की। वारदात वाले दिन जो खाली कमरा उन लोगों के हवाले किया जाना था, वो लगेज डिपार्टमेंट में घुसते ही दाईं तरफ था। दरवाजे पर ताला लगा हुआ था। जीत सिंह की भवें उठी। चाबी हमारी गुड़िया के पास है, सिल्वेरा दबे स्वर में बोला। हमारी जरूरत के वक्त यहां ताला नहीं होगा। बढ़िया। आखिर में वो इमारत के बाहर निकलकर बाजू की उस गली में पहुंचे जहां की स्टोर के मालिक शिवनाथ पाटिल की प्राइवेट एंट्रेंस का फौलादी दरवाजा था। दरवाजे के बिल्ट ऑन लॉक का चाबी का छेद ही दिखाई देता था, जिससे ये कहना मुहाल था कि भीतर ताला कैसा था और कितना बड़ा था। वही बात बड़े सस्पेंस में सिल्वेरो ने भी कही। सिगरेट निकालो, जीत सिंह बोला। सिल्वेरा ने तत्काल गोल्ड फ्लैग का पैकेट जेब से निकाला और दोनों ने सिगरेट सुलगाई। फिर दोनों यूं दरवाजे के साथ टेक लगाकर खड़े हो गए जैसे सिगरेट का आनंद लेने के लिए ही वहां रुके हों। उस दौरान जीत सिंह ने जेब से एक लंबी पतली एल्यूमिनियम की पत्ती निकाली और सावधानी से बाएं बाएं दाएं बाएं देखकर उस ताले के छेद में सरकाया। कुछ क्षण वो बड़ी तन्मयता से, बड़ी दक्षता से, बड़े तरीके से पत्ती को आगे पीछे सरकाता रहा और दाएं बाएं उमेटता रहा। कोई आ रहा है, एकाएक सिल्वेरा बोला। जीत सिंह ने तत्काल पत्ती खींच ली और उसे जेब में डाल लिया। वो फिर ये जाहिर करने लगा जैसे सिगरेट पीने के लिए ही अपने साथी के साथ वहां रुका हो। फिर उसने सड़क की दिशा में, जिधर से कि वो वहां पहुंचे थे, निगाह डाली। एक आदमी गली में दाखिल हो रहा था। किधर जाएगा? जीत सिंह दबे स्वर में बोला। आगे तो गली बंद है। अभी पता चल जाएगा, सिल्वेरा बोला। वो आदमी गली में पांच छह कदम ही आगे बढ़ा, ठिठका और फिर खाली मैदान की दीवार के साथ पेशाब करने लगा। चल गया पता, सिल्वेरा तनिक हंसता हुआ बोला।
हाँ, ये काम इधर आम होता जान पड़ता है। हो सकता है ताला खोल लेगा ना? यहां से चलो। लगता है खोल लेगा। चलो। रात को एंगलर्स क्लब में पांचों की फिर मीटिंग हुई। डियर ब्रदरन, सिल्वेरा बोला, I have good news. हमारा डियर डार्लिंग लॉकमैन कहता है कि ये गली वाले दरवाजे का ताला बड़ी हद पंद्रह मिनट में खोल लेगा। ये कहता है कि वो दरवाजा ही फौलादी है, ताले में कोई खास खूबी नहीं है। वो आम टम्बल लॉक है जो एक ही चाबी एक ही बार घुमाने से खुल जाने वाली किस्म का है। इसके लिए आम है ना भाई? अली शाह बोला। हमारे लिए तो आम नहीं है ना? किसी के लिए भी आम नहीं है। आम मैं उसे लॉकमैन लोगों की जुबानी में बोला। जो माउंट एवरेस्ट चढ़ चुका हो उसके लिए माउंट एवरेस्ट से नीची चोटियां इजी क्लाइम्ड ही होती हैं। हमारा बद्रीनाथ अपने ट्रेड का तेन सिंह नोरके है, इसलिए इसके पॉइंट ऑफ व्यू से मैं उस लॉक को आम बोला, ना कि वो है ही आम। बहरहाल ये उसे खोल लेगा ना? हाँ। और वॉल्ट को? वॉल्ट को भी खोल लेगा, अलबत्ता उसके खोल लेने के मामले में कोई टाइम लिमिट मुकर्रर करना ये कहता है कि इसके लिए पॉसिबल नहीं, क्योंकि जैसे इसे दरवाजे के लॉक को परखने का मौका मिला वैसे वॉल्ट के लॉक को परखने का मौका नहीं मिलने वाला। सारा टाइम निकी भुनभुनाती सी बोली, वॉल्ट ही खोलने में लग गया तो ऊपर से पाटिल के आ जाने का वक्त हो गया तो। ऐसा नहीं होगा, सिल्वेरा बोला। तुम्हें क्या मालूम? अली शाह बोला। हमें उम्मीद करनी चाहिए कि ऐसा नहीं होगा, और उम्मीद पर my dear ब्रदरन दुनिया कायम है। कोई कुछ नहीं बोला। अब जैसा कि हमारी डॉल के बताए, हमें मालूम है कि इस चोर का मालिक पाटिल वॉल्ट में कैश बंद करने के लिए अकाउंट्स ऑफिस में तीन फेरे लगाता है। पहला एक बजे, दूसरा पांच बजे और तीसरा आठ बजे। यानी कि हमारे पास अपने काम के लिए तीन टाइम स्पैन है। पहला दस बजे के बाद किसी वक्त जबकि स्टोर खुलता है, दूसरा एक बजे के बाद और तीसरा पांच बजे के बाद। इनमें से पहला टाइम स्पैम चुनना हमारे लिए घाटे का सौदा होगा, क्योंकि स्टोर अभी खुला ही होता तो डेली सेल के खाते में तो अभी कुछ भी नहीं जुड़ा होगा। दूसरे टाइम स्पैन के साथ ही थोड़ी कमी पेशी के साथ यही बात है, क्योंकि सेल दोपहर बाद ही वार्म अप होती है। एम आई राइट हनी?
निकी ने सहमति में सिर हिलाया। अलबत्ता दूसरे टाइम स्पैन में ये एक एडवांटेज है कि उसका टाइम पीरियड सबसे बड़ा है। उस दौरान हमारे पास पूरे एक घंटे का एक्स्ट्रा टाइम होगा, लेकिन वो वक्त ब्रॉड डे लाइट का होगा जिसमें हमारे लॉकमैन का गली के दरवाजे के साथ चलता प्ले किसी की निगाह में आ सकता है। फिर तो हमारा निशाना, अली शाह बोला, पांच बजे के बाद का ही टाइम होना चाहिए। I agree with you, हमारा लॉकमैन भी यही कहता है। आजकल के मौसम में पांच सवा पांच तक ही दिन की रोशनी होती है, उसके बाद अंधेरा होना शुरू हो जाता है जो कि पौने छह तक मुकम्मल हो जाता है। डियर ब्रदरन, हम साढ़े पांच बजे वहां पहुंचेंगे। तब गली में अंधेरा होगा क्या? हाँ, गली के दहाने पर एक म्यूनिसिपैलिटी का स्ट्रीट लाइट है, जीत सिंह ने याद दिलाया। वो कई दिनों से खराब है, निकी बोली। मेरे को पक्का पता है, स्ट्रीट लाइट की ट्यूब पता नहीं कब से जलती नहीं देखी गई। Good, this is good sign. इसका मतलब है हालात भी हमारी मदद कर रहे हैं। So as I was saying, हम साढ़े पांच बजे वहां पहुंचेंगे। इससे अर्ली पहुंचना ठीक नहीं होगा क्योंकि गली में अभी दिन की रोशनी होगी। इससे लेट पहुंचना हम अफोर्ड नहीं कर सकते क्योंकि जितना हम लेट पहुंचेंगे उतना ही कम टाइम हमारे लॉकमैन को वॉल्ट खोलने के लिए मिलेगा। So 5:30 PM is perfect time for us. सबने सहमति में सिर हिलाया। बद्री सच में पंद्रह मिनट में दरवाजे का लॉक खोल लेगा तो छह बजे से पहले अपनी कारीगरी आजमाने के लिए वॉल्ट इसके हवाले होगा। वैसे तो ये 40-45 मिनट में वॉल्ट खोल लेने का दावा करता है, असल में साढ़े सात बजे तक भी खोल लेगा तो हमारा काम बन जाएगा, क्योंकि नोटों को प्लास्टिक की बोरी में ज्यादा नोट हुए तो एक से ज्यादा बोरियों में भरना चुटकियों का काम होगा। आगे जो होगा वो सबको मालूम ही है। अब किसी को कोई शंका हो तो वो बराए मेहरबानी उसे जुबान पर लाए। किसी ने कोई शंका व्यक्त नहीं की। सोमवार को डकैती में काम आने वाले तमाम साजो सामान का प्रबंध कर लिया गया। फिल्मों की नगरी मुंबई में वो प्रबंध बिल्कुल आसान काम था। उनकी जरूरत की तमाम चीजें फिल्मों के एक प्रॉप सप्लायर ने ही उन्हें ये जान के मुहैया करा दी कि वो किसी फिल्म कंपनी के आदमी थे और अपनी शूटिंग की तैयारी में थे। शाम को जीत सिंह और अली शाह तारदेव पहुंच गए और सड़क पार से सुपर स्टोर के प्रवेश द्वार का मुआयना करने लगे। आठ बजे स्टोर ग्राहकों से खाली हो गया और फिर धीरे धीरे कर्मचारी भी वहां से रुखसत होने लगे। रुखसत होने वाले शुरुआती कर्मचारियों में निकी देसाई भी थी, जो केवल एक क्षण के लिए सड़क पार करके उनके करीब पहुंची।
मैंने कभी ध्यान नहीं दिया था। वो जल्दी से बोली कि वो गार्ड सादे कपड़ों में ड्यूटी पर पहुंचता है, अपनी वर्दी वो स्टोर में आकर पहनता है और यहीं उतार कर जाता है। मतलब क्या हुआ? अलीशा उतावले स्वर में बोला। समझो, यहाँ और भी सिख कर्मचारी हैं, तुम्हें कैसे पता चलेगा कि उनमें से गार्ड कौन सा है, क्योंकि वर्दी में तो वो होगा नहीं। ओह, मेरा पर्स पीछे रह गया है, इसलिए मैं अभी वापस जा रही हूँ। जिस सिख से बतियाती हुई मैं दोबारा बाहर निकलूंगी, वही हमारा अकाउंट्स ऑफिस का गार्ड होगा, जिसकी दाढ़ी मूछ और पगड़ी का स्टाइल देखने तुम आए हो। मैं जाती हूँ। तत्काल वो घूमी और एड़ियां खटखटाती वापस चली गई। वो प्रतीक्षा करते रहे। दस मिनट बाद वो एक कोई चालीस साल के निहायत तंदुरुस्त सिख के साथ हंसती बतियाती बाहर निकली। सिख ने दाढ़ी फिक्सों से प्रेस की हुई थी और मूछें चढ़ाकर रखने की जगह नीचे को खींचकर दाढ़ी के साथ प्रेस की हुई थी। उसकी पगड़ी छाछ की तरह फैली हुई थी और उसके भीतर से लाल रंग की फिफ्टी झांक रही थी। सड़क पर पहुंचकर वो दोनों अपनी अपनी राह लग गए। क्या देखा? जीत सिंह बोला। वही अली शाह बोला जो देखने आए थे। उसकी बाईं आंख के नीचे एक मस्सा था। अली शाह ने हैरानी से उसकी तरफ देखा। बहुत दूरबीनी निगाह पाई है तूने बद्री। मस्सा भी शिनाख्ती निशान होता है। मैं ध्यान रखूंगा। मंगलवार शाम को पूर्व निर्धारित प्रोग्राम के मुताबिक एक काली एम्बेसडर कार मौकाए वारदात पर पहुंची, जिसे कि सिल्वेरा चला रहा था। उसके बगल में अपने औजारों के बैग के साथ जीत सिंह मौजूद था और पिछली सीट पर फ्लोर बॉय की यूनिफॉर्म में नोटों की ट्रे और उनके वाउचर समेत अनंत गोपसे और गार्ड की वर्दी में बाईं आंख के नीचे मस्से समेत सिख बना अली शाह मौजूद था। वहां पहुंचते ही उन्हें पहला झटका लगा। गली से बाहर की म्यूनिसिपैलिटी की जो स्ट्रीट लाइट कई दिनों से खराब थी, वो उस रोज चल रही थी। तौबा, अली शाह वितृष्णापूर्ण स्वर में बोला, कमेटी वालों को भी आज ही सोचना था ये ट्यूब चालू करना। बंद कर देते हैं, गोप से बोला। कैसे? सिल्वेरा बोला, फूंक मारकर या पत्थर मारकर या खंबे पर चढ़ेगा। जोर से थूक निकलता गोप से खामोश हो गया। चलती सड़क है, हम खामखा किसी की तवज्जो अपनी तरफ जाना अफोर्ड नहीं कर सकते। ट्यूब की रोशनी गली में थोड़ी दूर तक ही जा रही है, जीत सिंह बोला। तेरा मतलब है ये दरवाजे तक नहीं पहुंच रही होगी? शायद, लेकिन अंधेरा तो ना हुआ ना।
कोई काम परफेक्ट नहीं होता दुनिया में। छोटा मोटा फच्चर हर काम में होता है। माय डियर ब्रदर, अभी काम सिर्फ तेरा है, अभी रिस्क सिर्फ तेरा है। मैं रिस्क लेने को तैयार हूं। सोच ले। वक्त जाया करने वाली बातें बंद करो, अली शाह बोला। ठीक है, सिल्वेरा बोला, तू पहुंच अपने ठिकाने पर, हम दस मिनट बाद वापस लौटेंगे। अगर ताला खुल चुका हो तो दरवाजे के सामने मौजूद रहने की जगह खाली मैदान की दीवार से लगकर खड़े रहना, हम समझ जाएंगे। तब तक काम ना हो चुका हुआ हो तो हम पांच मिनट बाद वापस लौटेंगे। ओके? जीत सिंह ने हामी भरी। जा फिर, मैं फ्रांसिस से तेरी कामयाबी और सलामती की दुआ करूंगा। जीत सिंह कार से निकला और खामोशी से गली में दाखिल हो गया। कार आगे बढ़ चली। जीत सिंह स्टोर की इमारत के साय में चलता दरवाजे तक पहुंचा। वहां से उसने सड़क की तरफ निगाह दौड़ाई तो गली का दहाना उसे बहुत रोशन लगा। देखा जाएगा, उसने मन ही मन सोचा, कोई उधर को आएगा तो दरवाजे से हट जाऊंगा, ललकारेगा तो औजार दीवार से पार खाली मैदान में फेंक कर धार मारने का दिखावा करने लगूंगा। इतने से थोड़ी डांट पड़ सकती थी, थोड़ी फजीहत हो सकती थी, और कुछ नहीं हो सकता था। आश्वस्त होकर उसने अपना कार्य शुरू किया, जिसे कि पूरी तन्मयता के साथ कर पाना संभव नहीं था, क्योंकि उसकी तन्मयता पर गली में किसी भी क्षण किसी की आमद का अंदेशा हावी था। पांच मिनट बाद उसे गली के दहाने पर पहुंचकर एक कार रुकती दिखाई दी। क्या लौट भी आए वो लोग? नहीं, ये तो टैक्सी थी। क्या वांदा था, ऐसे खड़ी हो गई होगी, चली जाएगी। वो अपना काम करने लगा। उसने अगली बार सड़क की तरफ निगाह उठाई तो उसने टैक्सी में एक सवारी को बैठते देखा। फिर सवारी के पीछे पिछला दरवाजा बंद होते ही टैक्सी वहां से चली गई। बढ़िया। काली एम्बेसडर गली के दहाने पर प्रकट हुई। वो कुछ क्षण वहां ठिठकी और फिर आगे बढ़ गई। अगली बार जब वो लौटी तब जीत सिंह दरवाजे से परे हटकर खाली मैदान की दीवार के साथ लगा खड़ा था। एम्बेसडर का पिछला दरवाजा खुला। अली शाह और गोप से बाहर निकले। उन्होंने गली में कदम डाला तो एम्बेसडर आगे बढ़ गई। दोनों दबे पांव गली में आगे बढ़े। सिल्वेरा ने कार को कहीं पार्क करके वापस लौटना था।
जीत सिंह ने आगे बढ़कर दरवाजे को धक्का देकर थोड़ा सा खोला और भीतर दाखिल हो गया। उसके पीछे पीछे ही अली शाह और गोपसे वहां घुस आए। जीत सिंह ने तत्काल दरवाजा बंद कर दिया। भीतर रोशनी थी, जिसका बाहर गली में पड़ना उनके लिए ठीक नहीं होता, इसलिए वो दरवाजे में एक झिरी तक नहीं बना सकते थे जिसमें से कि वो सिल्वेरा को वहां पहुंचता देख पाते। बाहर आहट हुई। तीनों सावधान हो गए। दरवाजा खुला। सिल्वेरा ने फुर्ती से भीतर कदम रखा और अपने पीछे दरवाजा बंद कर दिया। दरवाजे का ऑटोमेटिक लॉक खुद ही लग गया। So far so good, Silveira दबे स्वर में बोला। मुबारक बद्री, अली शाह बोला। मेरी भी बधाई बद्री, गोपसे बोला। बढ़िया, जीत सिंह बोला। बधाइयों से ही बोरियां भरेंगे और यहीं से लौट चलेंगे। तीनों सक पकाए। फिर सहमति में सिर हिलाता सिल्वेरा आगे बढ़ा। बाकी तीनों उसके पीछे हो लिए। दबे पांव वो सीढ़ियां चढ़ने लगा। सीढ़ियों के ऊपरी दहाने पर पहुंचकर वो ठिठके। सलवेरा कुछ क्षण कान खड़े किए आहट लेने की कोशिश करता रहा। फिर उसने गोपसे को इशारा किया। गोपसे ने अपने एकाएक सूख आए होंठों पर जुबान फेरी। गणपति बप्पा मोरिया, वो होंठों में बुदबुदाया। अली शाह ने उसे आगे धकेला। ट्रे संभाले भारी कदमों से वो आगे बढ़ा और मोड़ काटकर उनकी निगाहों से ओझल हो गया। पीछे तीनों सांस रोके प्रतीक्षा करते रहे। कोई तीन मिनट बाद एक हल्की सी सीटी की आवाज उनके कानों तक पहुंची। वो गोपसे को अपने हिस्से के काम में कामयाबी की तरफ इशारा था। तीनों दबे पांव गलियारे में आगे लपके। वो अगले जंगले पर पहुंचे तो उन्होंने जंगला खुला पाया और बेहोश से गार्ड को गोपसे के कदमों में लुढ़का पड़ा पाया। अली शाह लपक कर गार्ड के करीब पहुंचा। सिल्वेरा ने एक करीबी क्लोजेट का दरवाजा खोला तो पाया कि उसमें बेहोश गार्ड को बंद करने के लिए पर्याप्त जगह थी। अली शाह ने उसे घसीट कर क्लोजेट के भीतर पहुंचाया। फिर उसने उसकी कमर पर से रिवॉल्वर वाली बेल्ट खोल ली और अपनी कमर से बांध ली। जीत सिंह सक पकाया। उसने सिल्वेरा की तरफ देखा तो वो जानबूझकर परे देखने लगा। उन्होंने क्लोजेट में गार्ड की पगड़ी से ही उसकी मुश्कें कसी और उसके मुंह में रुमाल ठूस कर ऊपर से एक और रुमाल बांध दिया। क्लोजेट का दरवाजा यथापूर्व बंद कर दिया गया। अली शाह गलियारे में आगे बढ़ा। पीछे तीनों ऑफिस के प्रवेश द्वार की ओर की दीवार के साथ लगकर खड़े हो गए।
टॉयलेट जाना है ब्रावो। अलीशाह खिड़की के पास पहुंचकर बोला, दरवाजा खोलो। फिर तत्काल वो आगे बढ़ गया। दरवाजा खुला। अलीशाह भीतर दाखिल हुआ। सिल्वेरा ने जेब से एक मुड़ा हुआ कपड़ा सा निकालकर जीत सिंह को थमाया और वैसा ही एक कपड़ा खुद थामा। जीत सिंह ने उसे खोला तो पाया कि वो एक नकाब थी। उसने नकाब सिर पर ओढ़ ली और उसके आंखों के सामने के छेद एडजस्ट किए। वैसा ही सिल्वेरा ने किया। मैं गोप से व्याकुल भाव से फुसफुसाया, मैं, मेरे लिए? तेरे को क्या फर्क पड़ता है? तुझे तो इधर ऑफिस का स्टाफ पहले ही देखा। फिर भी तेरे अभी आगे भी रोल है जिसमें नकाब नहीं चलने की। लेकिन चुप। हल्की सीटी फिर वातावरण में गूंजी थी। वे ऑफिस के दरवाजे की तरफ लपके। टॉय गन्स हाथ में लिए भीतर दाखिल हुए। भीतर अकाउंट्स ऑफिस के पांचों कर्मचारी दरवाजे के करीब की दीवार के साथ लगे खड़े थे। सबके हाथ उनकी गर्दनों के पीछे बंधे हुए थे और सब फटी फटी आंखों से कभी नवागंतुकों को देख रहे थे। अलीशाह के दोनों हाथों में गन थी। जीत सिंह ने विशेष रूप से नोट किया कि उसकी कमर से बंधी गार्ड की बेल्ट का होलिस्टर खाली था। सिल्वेरा के निर्देश पर गोपसे ने अपनी टोपी और ट्यूनिक उतारकर एक और डाल दी और बनियान और पतलून पहने कैश विंडो के सामने जा बैठा। फिर सिल्वेरा ने अलीशाह की जगह ले ली और अलीशाह जंगले पर गार्ड की जगह लेने के लिए वहां से बाहर निकल गया। जीत सिंह वॉल्ट पर पहुंच गया और अपने काम में जुट गया। वॉल्ट उसी दीवार में फिट था जिसमें कि कैश विंडो थी, इसलिए विंडो के रास्ते जीत सिंह पर निगाह नहीं पड़ सकती थी। वातावरण ब्लेड की धार की तरह पैना हो उठा था। दस मिनट वैसे ही गुजरे। फिर बाहर जंगला खुलने की आवाज हुई। सिल्वेरा ने गोपसे को इशारा किया। गोपसे संभल कर बैठ गया। कैश विंडो पर एक फ्लोर बॉय प्रकट हुआ। उसने ट्रे को विंडो से भीतर धकेला और बोला, वाउचर पकड़ो। गोपसे ने ग्रिल में से सरकाया गया वाउचर थामने के लिए हाथ बढ़ाया। अरे, फ्लोर बॉय के मुंह से निकला, गोपसे तू इधर। गोपसे के फ्लोर बॉय पर निगाह पड़ी तो उसके जैसे ही प्राण निकल ही गए। उसके सामने खड़ा फ्लोर बॉय उसका सुशील पारिक नाम का स्कूल का एक सहपाठी था, जिसकी सालों से उसने सूरत नहीं देखी थी। गोपसे का नाम लिया जाता सुनकर सिल्वेरा और जीत सिंह भी स्तब्ध रह गए थे। जीत सिंह का तो काम करता हाथ ही रुक गया था। दोनों सांस रोके कान खड़े किए ठिठके रहे थे।
हाँ, गोपसे बड़ी कठिनाई से बोल पाया, मैं इधर। कमाल है, फ्लोर बॉय बोला, तू भी सुपर स्टोर का मुलाजिम है और मेरे को मालूम ही नहीं। अभी क, क कल ही भर्ती हुआ। तभी तो छुट्टी के बाद मेन गेट पर मिलना, बातें करेंगे। अच्छा, आज ऑफिस में और कोई दिखाई नहीं दे रहा? और कोई? और कोई कौन? भाई बाकी स्टाफ, अकाउंटेंट, वो वो सब पाटिल साहब के पास हैं। क्यों? क्यों क्या बुलाया है प्रोपराइटर ने? ओह, शिवनाथ पाटिल साहब की बात कर रहा है? हाँ। तेरी कमीज कहाँ गई? कमीज? गंजी पहन के बैठा है, कमीज किधर है? कमीज? हाँ कमीज भीग गई। भीग गई? ब भिगो दी, चाय चाय गिर पड़ी थी, दाग को धोकर उधर उधर बाजू में लटकाई है, स सूख जाएगी तो पहन लूंगा। गोपसे, तू इतना घबराया हुआ क्यों है? मैं घबराया नहीं, नहीं तो चल ऐसे ही सही। अब मेरे वाउचर की कॉपी दे मुझे साइन करके। गोपसे ने कॉपी पर पढ़ ना पढ़े जा सकने वाले साइन घसीटे और वो आगे बढ़ा दी। फ्लोर बॉय गोपसे को शाम को मिलने की दोबारा ताकीद करता वहां से चला गया। पीछे गोपसे झटके से कुर्सी पर से उठा और सिल्वेरा के पास पहुंचा। आपने मुझे मरवा दिया, वो रुंधे कंठ से बोला। चुप, सिल्वेरा घुड़क कर बोला, ये ऐसी बातें करने का वक्त नहीं। अब मेरा क्या होगा? कुछ नहीं होगा इडियट। क्यों नहीं होगा? जब वो लड़का। चुप कर जा, बाद में करेंगे ये बातें। वक्त की नजाकत को समझ और अपनी जगह पर बैठ। लेकिन अबे डफर, जो डैमेज होना था वो हो चुका है। अब तेरी अगर मगर से कुछ नहीं बनने वाला। हादसा कहीं भी हो सकता है, कभी भी हो सकता है और उसकी चपेट में कोई भी आ सकता है। और जो हुआ है वो मामूली बात है, सब ठीक हो जाएगा। अब जाके अपनी जगह पर बैठ और जब तक कोई फ्लोर बॉय नहीं पहुंचता इन पर भी निगाह रख। मातमी सूरत लिए गोपसे वापस जा बैठा। एकाएक ठहर गया, फिर आगे वक्त आगे सरका। जीत सिंह अपने काम में जुट गया और आधे घंटे में उसने वॉल्ट खोल लिया। सिल्वेरा की बांछें खिल गई। वॉल्ट खुला देखकर तब पहली बार गोपसे की उजड़ी सूरत पर भी रौनक आई। एक बारगी वो भूल गया कि अभी वो सिर्फ उस पर आई मुसीबत से किस कदर हिला हुआ था।
वो लपक कर वॉल्ट पर पहुंचा। तत्काल वो और जीत सिंह प्लास्टिक की बोरियों में नोट भरने लगे। बड़े नोट, एकाएक जीत सिंह चेतावनी भरे स्वर में बोला, बड़े नोट। सब आने दो, लालच में लरचती आवाज में गोपसे बोला। अरे तेरा बॉस बोला। सब आने दो, ऐसा मौका क्या बार बार आता है? बोरियां चार ही हैं मूर्ख, देखी जाएगी, सब आने दो। जीत सिंह खामोश हो गया। ऑफिस का स्टाफ फटी फटी आंखों से वॉल्ट लुटता देख रहा था। सिल्वेरा की बात जैसी निगाह सब पर फिर रही थी और सब उसके दोनों हाथों में थमे आग उगलने वाले हथियारों से त्रस्त थे। आनन फानन चार बोरियां नोटों से भर गई और उनके मुंह पर गांठ लगा दी गई। सिल्वेरा ने दरवाजे को जूते की एड़ी से ठक ठकाकर अली शाह का ध्यान अपनी तरफ किया। तत्काल वो वहां पहुंचा। वॉल्ट खुला पड़ा देखकर उसने नाचने लगने से कसर न छोड़ी। निकलो, वो बोला, इधर मैं देखता हूं। जीत सिंह ने अपने औजार और एक बोरी संभाली। गोपसे ने पहले ट्यूनिक और टोपी पहनी और फिर सिल्वेरा के कहने पर दो बोरी संभाली। अली शाह के साथ आना, सिल्वेरा उसके कान में बोला, फिर एक बोरी वो संभालेगा। गोपसे ने सहमति में सिर हिलाया। फिर चौथी बोरी सिल्वेरा ने उठाई। उसने जीत सिंह को इशारा किया। दोनों वहां से बाहर निकल गए। ऑफिस से निकलते ही उन्होंने चेहरों से नकाब उतारकर जेब में रख ली और निशब्द आगे बढ़े। फिर दो बोरियों के साथ गोपसे बाहर निकला। मैं अभी बाहर ही हूं, भीतर अली शाह कहर भरे स्वर में बोला। पांच मिनट तक बाहर कदम रखने की कोशिश की तो गोली। तत तुम, अकाउंटेंट कंपित स्वर में बोला, हरनाम सिंह नहीं हो? शट अप। अकाउंटेंट सहम कर चुप हो गया। उल्टा चलता हुआ अली शाह बाहर निकला। उसने दरवाजे को बाहर से कुंडी लगा दी। फिर वो गोपसे के पीछे लपका। सिल्वेरा और जीत सिंह उस गलियारे में दिखाई नहीं दे रहे थे। उसने पहले निकले होने की वजह से वो आगे निकल गए थे। वो अगले गलियारे में पहुंचे। जिस रास्ते से वो आए थे वो उसके दहाने पर पहुंचे तो अली शाह ने गोपसे को धीरे से पुकारा। गोपसे ठिठका। उसने पीछे देखा। इधर चल, अली शाह दहाने की तरफ इशारा करता हुआ बोला। इधर, गोपसे सक पकाया। किस लिए? अबे चलेगा तो लगेगा ना। लेकिन भाड़ में जा, मुझे सिल्वेरा ने जो बोला वो मैंने तेरे को बोल दिया। लेकिन इधर तो।
अरे मूर्ख, निकी ने अलार्म का और दरवाजे बंद होने का ऑटोमेटिक सर्किट काट दिया हुआ है। हमने इधर से ही बाहर जाना है। वो दोनों भी इधर ही गए हैं। ओह, तो ऐसा बोलो ना। ऐसा ही बोला मैं, पर तेरे भेजे में किधर घुसता है? तत्काल गोप से उधर बढ़ा और गलियारा छोड़कर सीढ़ियों के आगे की ड्योढ़ी में दाखिल हो गया। उसने अभी पहली सीढ़ी पर भी कदम नहीं रखा था कि अली शाह ने उसे शूट कर दिया। उसने गार्ड की रिवॉल्वर को भी वहीं फेंका और झपट कर दोनों बोरे उठा लिए। तभी दहाने पर जीत सिंह प्रकट हुआ। क्या हुआ? वो बोला। यहां से चलो, अली शाह बोला, बताता हूं। तुमने इसे शूट कर दिया? करना पड़ा, चलो। अली शाह दो बोरियां संभाले वहां से दौड़ चला। मजबूरन जीत सिंह भी उसके पीछे लपका। दोनों निर्विघ्न लगेज डिपार्टमेंट के खाली कमरे में पहुंच गए, जहां की सिल्वेरा पहले ही पहुंचा हुआ था। अली शाह ने अपने चेहरे पर से दाढ़ी, मूछ, मस्सा, पगड़ी और फिफ्टी उतार कर सब सामान एक और फेंका और फिर वर्दी उतारने लगा। जीत सिंह ने उसकी बांह थाम ली। बांह छोड़, अली शाह खूंखार लहजे से बोला। छोड़ता हूं, पहले बोल पीछे क्या हुआ? यहां से बाहर निकल ले, फिर पहले बोल। क्या बात है? सिल्वेरा बोला। क्यों इस तरह? तुम्हें नहीं पता क्या बात है। हमारे साथ एक शख्स और था जो लौट के नहीं आया। तुम्हें नहीं सोचना चाहिए कि वो क्यों लौट के नहीं आया? अभी आ जाएगा। कहां से आ जाएगा? वो सीढ़ियों में मरा पड़ा है। इस कमीने ने उसे गोली मार दी। देख भेड़ू, अली शाह दांत पीसता हुआ बोला, अगर गाली दी तो तो क्या करेगा? मुझे भी शूट कर देगा। तभी दरवाजे पर दस्तक पड़ी और उसके पार से निकी फुसफुसाई, जल्दी करो वरना मेरे लिए मुसीबत हो जाएगी। सुना? अली शाह बोला। जीत सिंह ने उसकी बांह छोड़ दी। तीनों ने कपड़े तब्दील किए। फिर वहां पहले से निकी द्वारा पहुंचा दिए गए चार सूटकेसों को खोला गया और बोलियां खोलकर उन नोट उसमें भर दिए गए। फिर वहां पड़ी एक पेटी में सारे उतारे गए कपड़े, खाली बोरियां और जीत सिंह के औजार डाल दिए गए। सिल्वेरा ने मार्कर की सहायता से चारों सूटकेसों पर खुफिया निशान लगाए। आखिर में उन सूटकेसों के साथ वो बाहर निकले और वहां के पिछवाड़े के रैकों में उन्हें उन्होंने एक एक सूटकेस अलग अलग कतारों में कहीं ऊपर, कहीं बीच में तो कहीं नीचे कर दिया। वहां बाकी जो कुछ करना था निकी ने करना था। तब तक स्टोर में हाहाकार मच चुका था। पूरी बेफिक्री के साथ वो तीनों भी उस हाहाकार का अंग बन गए।
रात ग्यारह बजे चारों जने सिल्वेरा के ऑफ़िस में इकट्ठे हुए। निकी देसाई वहाँ सबसे आखिर में पहुँची थी। पीछे क्या हुआ? सिल्वेरा ने पूछा। कुछ नहीं हुआ, वो बोली। क्या होना था? पुलिस आई तो सिक्योरिटी वालों ने उनके साथ मिलकर पहले एक एक करके वहाँ से ग्राहकों को निकाला और फिर स्टाफ वालों को निकाला। पीछे पिंजरा खाली मिला, सिवाय गोपसे की लाश के। मैंने तुम्हारे पीछे छोड़े कपड़ों के टुकड़े टुकड़े करके टॉयलेट में बहा दिए और बद्री के औज़ार कूड़ेदान में फेंक दिए। वो जीत सिंह विरोधपूर्ण स्वर में बोला, बहुत कीमती औज़ार थे। इतने कीमती कि दोबारा नहीं खरीदे जा सकते क्या? जीत सिंह खामोश हो गया। टॉय गन्स का क्या किया? सिल्वेरा बोला, वो काम सबसे आसान था। वो सेल्फ सर्विस स्टोर है, जहाँ बहुत आइटमें लोग बाग एक जगह से उठाते हैं और दूसरी जगह डाल जाते हैं। मैंने उन्हें एक अटेंडेंट के हवाले किया और बोला कि कोई कमबख्त बच्चों वाला कस्टमर वो खिलौने हमारे डिपार्टमेंट में छोड़ गया था। वो जाकर उन्हें टॉय डिपार्टमेंट में रख आए। वो रख आया, कहानी खत्म। गुड। अब कामयाबी का जश्न हो जाए, अली शाह बोला। हो जाए, निक्की भी बोली। बद्री, सिल्वेरा की भवें उठी। मेरे को तेरी हामी नहीं सुनाई दी। जीत सिंह ने सिल्वेरा की बात का जवाब देने की कोई कोशिश नहीं की। वो निक्की की तरफ़ घूमा और बोला, तू ये नहीं पूछेगी पीछे तेरे यार के साथ क्या बीती, क्यों बीती? मिस्टर, वो सख्ती से बोली, तमीज से बात करो। या इसलिए नहीं पूछोगी कि जो हुआ उसमें तेरी भी हामी थी? सिल्वेरा, ये क्या कह रहा है? क्या कर रहा है ब्रदर? सिल्वेरा तिक्त भाव से बोला, एक आदमी मर गया, एक ऐसा आदमी मर गया जिसकी हमारे साथ बराबरी की शिरकत थी, जो इस बाई का बॉयफ्रेंड था, और तुम लोग उसकी मौत पर कोई अफसोस ज़ाहिर करने की जगह कामयाबी का जश्न मनाने की तैयारी में हो। कोई इससे सवाल तक नहीं कर रहा कि क्यों इस आदमी ने, उसने अली शाह की तरफ़ खंजर की तरह एक उंगली भोंकी, उस बेचारे को शूट कर दिया। वो बेईमान हो गया था, अली शाह गुस्से से बोला। नोटों की दो बोरियाँ हाथ में आई देखकर आधा हिस्सा कब्जाने के ख्वाब देखने लगा था। कैसे कब्जा सकता था वो? जब रकम के साथ हम बाहर नहीं निकल सकते थे तो वो कैसे निकल सकता था?
वो सीढ़ियों की तरफ जा रहा था। जरूर उसके पास कोई जरिया था, कोई तैयारी थी उधर से निकल भागने की। बकवास, खाम खा, ये बात नामुमकिन है। फिर भी तुम्हें ऐसा लगा था तो उससे माल छीन लेते, शूट क्यों किया? मैं माल छीनने की ही कोशिश में था, जबकि उसने मेरे पर हमला कर दिया था। टॉय गन से, चाकू से, जो कि उसके पास था, जो कि उसने एकाएक निकाल लिया था। वो चाकू लेकर तुम पर झपटा तो तुमने उसे गोली मार दी। हाँ, पेट में गोली मार दी। सामने से झपटते आदमी को उसकी पेट में गोली मार दी। अलीशाह को जवाब नहीं सूझा। उसने बेचैनी से पहलू बदला और पनाह मांगती निगाहों से सिल्वेरा की तरफ देखा। अरे my dear brother, Silveira अपने स्वर में मिश्री घोलता हुआ बोला, तू क्यों खाम खाम? चुपचाप बैठो, जीत सिंह सख्ती से बोला, अभी मेरी बात खत्म नहीं हुई। क्या सुना नहीं? सिल्वेरा खामोश हो गया। ये औरत खून खराबे के खिलाफ थी, इसलिए टॉय गन्स के इस्तेमाल का फैसला हुआ था। फिर इस भेदिए के पास असली रिवॉल्वर क्यों थी? अरे वो गार्ड की थी, तेरे सामने तो इसने। इस बात का कोई जिक्र पहले क्यों नहीं आया था कि वहां का गार्ड हथियारबंद होता था? भाई, गार्ड हथियारबंद ही होता है, इसलिए जिक्र नहीं आया होगा कि उसके पास हथियार तो अंडरस्टूड था। गार्ड हथियारबंद नहीं होगा तो कैसे कर पाएगा अपनी गार्डगिरी? ये सब लिपापोती की बातें हैं। हकीकत ये है कि पीछे उस लड़के का अंजाम पहले से तयशुदा था। सिर्फ मुझे इस बात की भनक नहीं लगने दी गई थी। बलि का बकरा बनाया तुम लोगों ने उस बेचारे को। वहम है तुम्हारा, इसमें से कोई इतने घटिया तरीके से अपना शेयर बढ़ाने का ख्वाहिशमंद नहीं। तुम लोग शेयर बढ़ाने के नहीं, शेयर महफूज करने के ख्वाहिशमंद थे। शेयर के साथ साथ खुद को भी महफूज करने के ख्वाहिशमंद थे, और ऐसा लड़के को शहीद किए बिना नहीं हो सकता था। क्या कह रहे हो? बीते दिनों में इतनी बार हम लोगों के बीच स्कीम पर तबसरा हुआ, क्या मैं पूछ सकता हूं कि एक बार भी कभी नकाब का जिक्र क्यों नहीं आया? नकाब जो ऐन मौके पर तुमने पहनी और मुझे पहनने को दी। मुझे तो नहीं दी, अली शाह बोला। बकवास ना कर, जीत सिंह चिढ़कर बोला। तुझे पता है क्यों नहीं दी? बोल, पता है कि नहीं? अली शाह कुछ नहीं बोला। तू तो घर से ही चेहरे पर नकाब चढ़ाकर गया था, घनी दाढ़ी मूछ का, ऊपर से चाँद जैसी पगड़ी। अभी और भी नकाब की जरूरत थी तुझे?
अली शाह परे देखने लगा। नकाब के जिक्र से तुमने इसलिए परहेज किया क्योंकि तुम नहीं चाहते थे कि गोपसे को सूझ जाता कि वहां उसकी और सिर्फ उसकी सूरत एक्सपोज होने वाली थी। उसे सूझा होगा तो वो इसलिए खामोश रहा होगा कि जैसे सबके साथ बीतती वैसे उसके साथ बीतती। वहां जाकर ऐन मौके पर ही उसे पता लगा कि ऐसा नहीं था। उसने खड़े पैर ऐतराज करने की कोशिश की तो उसे ये कहकर चुप करा दिया कि उसके रोल में नकाब नहीं चलने वाली थी। तो ये बात तुम लोगों को पहले नहीं मालूम थी? मालूम थी तो उसे क्यों नहीं बताई? कैसे बताते, फिर तुम्हारे प्रोजेक्ट की गाड़ी वहीं ना अटक जाती। अरे ब्रदर, सिल्वेरा फिर चिकने चुपड़े स्वर में बोला, तेरा वो कोई सगे वाला था जो? नहीं था ना, मुझे उसकी मौत का अफसोस है। तो फिर? लोग बाग मरते ही रहते हैं, जिसकी आई होती है उसने जाना ही होता है। मुझे अफसोस है तो इस बात का कि तुम लोगों ने उसे धोखे से मारा और उस धोखे में मुझे भी शरीक कर लिया। कोई कुछ नहीं बोला। दौलत की दीवानगी ये औरत उसे अपना बॉयफ्रेंड बताती थी। मुझे यकीन है कि वो इसका खसम भी होता तो इसे उसकी बलि पर कोई ऐतराज नहीं होता। वो तिल मिलाई। उसने यूं जीत सिंह की तरफ देखा जैसे निगाहों से भस्म कर देना चाहती हो। फिर उस पर कोई असर होता ना पाकर वो असहाय भाव से बोली, हे भगवान, क्या इस आदमी को कोई चुप नहीं करा सकता? अभी नई बैटरी पर चल रहा है, अलीशा विष भरे स्वर में बोला। बैटरी डाउन होगी तो अपने आप चुप कर जाएगा। ऐसा क्या? जीत सिंह अपलक उसे देखता हुआ बोला। हाँ ऐसा। तू मेरे को चुप कराना मांगता है? भौंकना बंद नहीं करेगा तो तू मेरे को कुत्ता बोला? अब बोल दिया तो बोल दिया, अलीशा पूरी ढिठाई के साथ बोला। जीत सिंह सिल्वेरा की तरफ घूमा। शनिवार जब मैं यहां आया था, वो बोला, तो सबसे पहले तुमने मुझे चोरों में ईमानदारी का सबक पढ़ाया था। कुछ अंग्रेजी में भी बोला था उस बाबत। ऑनेस्टी अमंग थीव्स, सिल्वेरा सक पकाया सा बोला। वो सबक खुद नहीं सीखा, इसे नहीं सिखाया जो मुंह से पखाना करता है। ठहर जा साले, अली शाह दांत किटकिटाता बोला और उस पर झपटा। जीत सिंह ने अपने बचाव की कोशिश नहीं की। उसने जीत सिंह को गिरेबान से थामा। जीत सिंह ने कोई ऐतराज नहीं किया। खून पी जाऊंगा, अली शाह उसे गिरेबान से झिंझोड़ता हुआ फुंकारा।
जल्दी कर ले, जीत सिंह शांति से बोला, क्योंकि तेरे पास टाइम का तोड़ा है, क्योंकि तुम सब के पास टाइम का तोड़ा है। जोश खाए अली शाह ने तो उसकी उस बात की तरफ ध्यान तक नहीं दिया, लेकिन सिल्वेरा के माथे पर बल पड़ गए। फिर एकाएक वो झिड़की बड़े अंदाज से बोला, अली शाह। अली शाह ने उसकी तरफ देखा। छोड़, सिल्वेरा ने आदेश दिया। लेकिन ये दादागिरी बंद कर और एक मिनट चुपचाप बाजू होके बैठ। सिल्वेरा के स्वर में ऐसी चेतावनी थी कि अली शाह ने तत्काल जीत सिंह के गिरेबान से हाथ खींच लिया और फिर उससे परे एक कुर्सी पर ढेर हुआ। बद्री, सिल्वेरा बोला, इधर मेरी तरफ देख। जीत सिंह ने देखा। क्या माजरा है ब्रदर, क्यों हमारे पास टाइम का तोड़ा है? कितने बजे हैं? जीत सिंह बोला। पीछे दीवार पर घड़ी लगी है, खुद देख। साढ़े ग्यारह बज गए, अभी दो मिनट बाकी हैं। दो मिनट खामोश बैठो, उसके बाद कुछ कहना जरूरी नहीं रह जाएगा, कुछ पूछना जरूरी नहीं रह जाएगा। बद्री, तू तो पहेलियां बुझा रहा है। बस दो मिनट, अब पौने दो मिनट। सिल्वेरा फिर नहीं बोला। ऑफिस में खामोशी छा गई। तीनों के चेहरे पर सस्पेंस के भाव आ गए, जैसे साढ़े ग्यारह बजते ही वहां बम फूटने वाला हो। केवल जीत सिंह निश्चिंत था। ऐन साढ़े ग्यारह बजे मेज पर सिल्वेरा के सामने पड़े टेलीफोन की घंटी बजी। स्तब्ध वातावरण में घंटी की आवाज इतनी जोर से गूंजी कि सबने चिहुंक कर टेलीफोन की तरफ देखा। सिल्वेरा ने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठाया। हेलो, माउथपीस में बोला। बद्री से बात करना मांगता है। दूसरी ओर से आती आवाज इतनी ऊंची थी कि बाकी लोगों को भी सुनाई दी। वो कौन है? सिल्वेरा सावधान स्वर में बोला। अगर तुम जोस सिल्वेरा बोलता है तो तुम्हारे को मालूम, अलीशा बोलता है तो भी तुम्हारे को मालूम, मर्दाना आवाज में निकी देसाई बोलती है तो भी तुम्हारे को मालूम। तुम कौन हो? मैं वो भेड़ू हूं जो अभी लाइन कट करेगा, पुलिस हेडक्वार्टर फोन लगाएगा और उधर टॉप बॉस को बोलेगा कि सुपर स्टोर की डकैती के लिए जिम्मेदार तीन महारथी किधर पाए जाते थे। सिल्वेरा को जैसे सांप सूंघ गया। मैं पुलिस को यह भी बोलेगा कि रोकड़ा अभी किधर पाया जाता था। पुलिस को उधर सुपर स्टोर के लगेज डिपार्टमेंट के सारे सूटकेस भी खोल खोल के चेक करने पड़ गए तो क्या वांदा है।
तब तीनों के, खास तौर से निकी के चेहरों पर हवाइयां उड़ने लगी। ओ नो, निकी के मुंह से निकला। अलीशाह ने जोर से थूक निकली। सिल्वेरा ने कान पर से रिसीवर तनिक परे किया और फिर जीत सिंह से संबोधित हुआ, तो ये माजरा है? जीत सिंह खामोश रहा। ब्रदर, सूरत से इतना चालाक नहीं लगता। सूरत से तो ये भी, जीत सिंह ने अली शाह की तरफ इशारा किया, इतना कमीना नहीं लगता। अली शाह ने कोई सख्त बात कहने के लिए मुंह खोला, लेकिन सिल्वेरा की चेतावनी भरी निगाह अपने पर पड़ती पाकर चुप हो गया। ले, सिल्वेरा जीत सिंह की तरफ रिसीवर बढ़ाता हुआ बोला, बात कर। जीत सिंह ने परदेसी से बात की। मैं बस चल रहा हूं, आखिरकार वो बोला। फोन पर ही रहना, दस मिनट में मेरा फोन ना आए तो इधर फिर फोन लगाना, इधर मेरे से बात ना हो तो दूसरा फोन लगाना। उसने रिसीवर वापसी क्रेडल पर रख दिया और अली शाह की तरफ घूमा। अली शाह, वो बोला, औरत के भड़काए तूने मुझे कुत्ता कहा, लेकिन जा, मैंने तुझे माफ किया। ये सोच के माफ किया कि कुत्ते को नहीं काटता। मेरे यहां से जाने के बाद अगर तुझे ये गम सताए कि सुरमाई दिखाने का तेरा अरमान पूरा नहीं हुआ, कि बाई पर रोब गालिब करने का एक मौका तेरे हाथ से निकल गया, तो याद कर ले कि मैं चिंच पोकली में रहता हूं और यहां से सीधा अपने घर जाऊंगा। वहां किसी से भी पूछना कि क्रॉफर्ड मार्केट का तालों वाला कारीगर कहाँ रहता है, फिर भले ही आकर नींद में गला काट जाना। तेरी सहूलियत के लिए मैं दरवाजा खुला छोड़ के सोऊंगा। अरे नहीं ब्रदर, अली शाह के मुंह खोल पाने से पहले ही सिल्वेरा मक्खन से लिपटे स्वर में बोला, ऐसा कहीं हो सकता है क्या? अब नहीं हो सकता, क्योंकि अब ऐसा होने के अंजाम से ये वाकिफ है, तुम भी, बाई भी। लेकिन असल सूरमा तो तभी कहलाएगा ना, जबकि अंजाम की परवाह किए बिना कोई कदम उठाएगा। सर सॉरी, अलीशा कठिन स्वर में बोला। मुझे तेरा सॉरी बोलना कबूल है। एक बात और याद रखेगा तो आइंदा मिजाज ठिकाने रहेगा। हम डकैती के अपराधी हैं, पकड़े गए तो हमारी सजा कम होगी। तू हत्या का अपराधी है, फांसी पर लटकेगा। अली शाह के गले की घंटी जोर से उछली। अरे क्यों कोई पकड़ा जाएगा? सिल्वेरा बोला। पकड़े जाने की स्टेज से तो हम निकल चुके हैं। अभी नहीं निकल चुके, क्योंकि अभी मैं जिंदा हूं।
ब्रदर, क्यों वही बदमजा कहानी फिर शुरू करता है? अरे, हम सब एक हैं। गोपसे के साथ सच है कि हमने जुल्म की, किया, खुदगर्जी दिखाई। ये भी सच है कि हमने अपनी स्कीम का वो पहलू तेरे से छुपा कर रखा, लेकिन अब जो हो चुका वो हो चुका। जो घंटी बज चुकी उसे अब अनबजी नहीं किया जा सकता। Nobody can unring a bell. Jeet Singh खामोश रहा। डियर ब्रदर, हमारा अहम तरीन काम बाकी है जो कि आपस में झगड़ते रहने से पूरा नहीं होने वाला। क्या ये बात इसे नहीं मालूम थी? मालूम थी, बराबर मालूम थी, लेकिन माथा गर्म है हलकट का, कभी भी घूम जाता है। इसे अपनी गलती का एहसास है, सॉरी भी बोल चुका अब ये, इसलिए इस किस्से को तू छोड़ दे। मैं रिक्वेस्ट करता हूं तेरे से, अपील करता हूं। ठीक है, गॉड ब्लेस यू। इस तलखी को दूर करने का अब यही तरीका है कि हम चीयर्स बोलें। मैंने दस मिनट में जाना है, तो दौलत के सपने देखें और उस पर काबिज होने का अपना आइंदा प्रोग्राम डिस्कस करें। उसमें क्या प्रॉब्लम है? प्रॉब्लम कोई नहीं है, लेकिन फिर हो भी तो सकती है। कैसे? देखो, अपने तमाम सिक्योरिटी प्रिकॉशंस के बाद स्टोर वालों का ना तो लुटा हुआ माल बरामद हुआ है और ना कोई डकैत पकड़ा गया है। पीछे मेरी वहां मौजूदगी तक निकी संजीदगी से बोली। आम ख्याल यही जाहिर किया जा रहा था कि जिस करिश्माई तरीके से डकैतों ने वॉल्ट खोल लिया था, उसी तरीके से वो आनन फानन पाटिल साहब की प्राइवेट एंट्रेंस का ऑटोमेटिक डबल डोर खोलने में भी कामयाब हो गए थे। और जब तक गली के दरवाजे की तरफ किसी की तवज्जो गई थी, तब तक वो माल के साथ वहां से फरार हो चुके थे। गोपसे की लाश उधर की सीढ़ियों में मिली। इस बात से भी इस थ्योरी की तस्दीक होती है। वैसे तो ये मुबारक ख्याल है, लेकिन ख्याल से हमारा काम नहीं चलने वाला। ये बड़ी वारदात है जिसकी बाबत पुलिस प्रेस को कोई स्टेटमेंट जरूर जारी करेगी। कल के अखबारों में अगर उनके हवाले से यही छपा कि लुटेरे खुद निकलने में और माल निकाल ले जाने में कामयाब हो गए थे, तो ये हमारे लिए गुड न्यूज होगी। फिर भी मेरी राय है कि प्रिकॉशन के तौर पर कल हमारे में से कोई एक जना वहां जाए और वो सूटकेस खरीदने का ड्रामा पेश करे। वो कामयाब हो गया तो बाद में सूटकेस खरीद लाएंगे। तुम्हारे ये वहम खड़ा करने के बाद अली शाह बोला कि वहां कोई प्रॉब्लम भी हो सकती है, मैं तो पहले वहां जाने से रहा। किसी को तो जाना ही होगा। हम ट्रायल वाला ख्याल छोड़ भी दे तो भी एक जना चार सूटकेस नहीं ला सकता।
मेरे ख्याल से तो, जीत सिंह बोला, बिना शक का शिकार हुए दो भी नहीं ला सकता। नोट भले ही कागज के होते हैं, लेकिन जब सूटकेस उनसे लबालब भरे हुए हों तो उनका बहुत वजन होता है। तुमने तय ये किया था कि सौ के नोट नहीं उठाए जाएंगे, लेकिन उस वक्त लालच में हमने बोरियों में वो नोट काफी भरे थे। यूं नोटों का वजन बढ़ गया था। जो बोरी मैंने उठाई थी उसके वजन का मेरा अंदाजा बीस किलो का है, जमा सूटकेस का वजन। ऐसे वजनी दो सूटकेस उठाकर जब कोई स्टोर से बाहर को कदम उठाएगा तो सिक्योरिटी वाला दूर से ही समझ जाएगा कि वो खाली नहीं थे। फिर वो यही देखने के लिए सूटकेस खुलवा लेगा कि उनमें बिना बिल भरे उठाया हुआ माल तो नहीं था। शॉप लिफ्टिंग का माल, सिल्वेरा के मुंह से निकला। हाँ, शायद यही कहते हैं अंग्रेजी में। बद्री, ये तो तू बड़ी खतरनाक बात सुझा रहा है। एक सूटकेस के साथ, अली शाह बोला, शायद ऐसा ना हो। हो तो एक के साथ भी सकता है, जीत सिंह बोला, लेकिन तब संभावना कम होगी। फिर भी होगी तो सही। अगर सूटकेस पैक्ड होगा, निकी बोली, तो उसमें शॉप लिफ्टिंग का सामान होने का शक नहीं होगा। पैक्ड क्या मतलब? अली शाह बोला। पैक्ड मतलब पैक्ड। वो इतना बड़ा मॉडर्न स्टोर है, वहां ग्राहक कोई चीज खरीदता है तो वो उसके हाथ में यूं ही थोड़े ही थमा दी जाती है। मेरे सेक्शन में सूटकेस को स्टोर का नाम पता छपे रैपिंग पेपर में लपेटकर ऊपर से पीवीसी का वैसा ही छपा हुआ फैंसी रिबन बांधकर डिलीवर किया जाता है। मैं नहीं समझती कि कोई सिक्योरिटी वाला ऐसे सूटकेस पर शक करेगा। ना सही, लेकिन मैं पूछता हूं, हमारा खुद जाना क्यों जरूरी है? हम किसी को भी भेज सकते हैं, बल्कि चार जनों को भेज सकते हैं। चार जुदा जुदा वक्तों पर चार जनों को भेज सकते हैं। निकी उन्हें सूटकेस की शिनाख्त करा देगी और खुद उन्हें यूं पैक कर देगी कि वो शॉप लिफ्टिंग का जरिया ना लगे। जीत सिंह ने देखा निकी पहले ही इंकार में गर्दन हिलाने लगी थी। क्यों? अलीशा बोला, क्या हुआ? किसी भी वजह से सब के सब या उनमें से कोई एक जना पकड़ा गया और उसने ये बयान दिया कि वो सूटकेस लगेज डिपार्टमेंट की इंचार्ज मैडम ने, जिसे कि वो जानता तक नहीं था, खरीदवाया था, तो जरा सोचो फिर मेरा क्या हाल होगा। और सिल्वेरा बोला, इसका वो हाल हो चुकने के बाद हमारा क्या हाल होगा। अली शाह की जुबान को ताला लग गया। आप मेरे बिना स्वर्ग नहीं मिलता, जीत सिंह धीरे से बोला।
You said it my dear brother, Silvera बोला। मैंने जो बोल दिया बोल दिया, अली शाह बोला। पहले मैं नहीं जाने का। तो फिर फैसला कैसे होगा? निकी तलखी से बोली, तुम मर्द लोग यूं पीठ दिखाओगे तो फैसला लॉटरी से होगा, सिल्वेरा बोला। लॉटरी? अली शाह सक पकाया। अभी तीन नामों की तीन पर्चियां बनाकर किसी कंटेनर में डालकर हिलाई जाएंगी और फिर निकी को एक पर्ची निकालने को बोला जाएगा। जिसके नाम की पर्ची निकलेगी वो ये काम करेगा, उसे ये काम करना पड़ेगा। ये ठीक है, निकी उत्साह से बोली। ठीक है तो ठीक है, अली शाह मरे स्वर में बोला। बद्री, सिल्वेरा बोला, मेरे को तेरा यस सुनाई नहीं दिया। जरूरत नहीं, जीत सिंह धीरे से बोला। क्या तो यस बोलना नहीं मांगता क्या? लॉटरी नहीं मांगता। तो फैसला कैसे होगा? समझ लो फैसला हो गया। कैसे? ट्रायल के लिए अपनी राजी से मैं खुद को पेश करता हूं। क्या? कल एक सूटकेस खरीदने मैं जाऊंगा, पकड़ा गया तो तुम लोगों का नाम जुबान पर नहीं लाऊंगा, बच निकला तो इधर लौट के नहीं आऊंगा। लौट के नहीं आएगा? हाँ, मैं समझूंगा मेरा हिस्सा मुझे मिल गया। ओ, मैं वहां एक सूटकेस के साथ पकड़ा गया तो निकी के जरिए खबर तुम्हारे तक पहुंच जाएगी। वो खबर ना आई तो समझ लेना मैं कामयाब हुआ। फिर जैसे मैं कामयाब वैसे तुम भी कामयाब। लेकिन अलीशा यूं बोला जैसे आदतन ऐतराज कर रहा हो, ये कैसे हो सकता है? क्यों नहीं हो सकता? क्या खराबी है इसके होने में? नोट मिक्स है, हो सकता है जो सूटकेस तुम ले जाओ उसमें ज्यादा से ज्यादा पांच पांच सौ के नोट हों, यूं तुम्हारा शेयर तो बहुत बड़ा हो जाएगा। ये भी तो हो सकता है कि जो सूटकेस मैं उठाऊं उसमें ज्यादा से ज्यादा सौ सौ के नोट हों या सब के सब सौ सौ के नोट हों, तब मेरा हिस्सा बहुत छोटा हो जाएगा। अली शाह लाजवाब हो गया। बद्री, सिल्वेरा बोला, मुनासिब तो यही होगा कि जब सारों चारों सूटकेस यहाँ आ जाएं तो हम सब, निकी भी यहाँ मौजूद हो, तमाम रकम गिने और उसके बराबर बराबर चार हिस्से कर लें। जीत सिंह ने इंकार में सिर हिलाया। मैं लौट के नहीं आना चाहता, वो बोला। क्यों? क्योंकि जीत सिंह एकाएक उठ खड़ा हुआ। मैं अपनी आइंदा जिंदगी में तुम लोगों की सूरतें नहीं देखना चाहता। तीनों ने यूं शक्लें बनाई जैसे मुंह पर तमाचा पड़ा हो। यार तू तो फिर इस बार अली शाह खुशामदी लहजे में बोला, तू तो अभी भी नाराज का नाराज ही है।
ऐसी कोई बात नहीं, नाराज़गी का मेरे फैसले में कोई दखल नहीं। मैंने एक व्यवहारिक बात की है, मैं ऐसे लोगों से कोई वास्ता नहीं रखना चाहता, जो सबक दूसरों को देते हैं, उस पर खुद अमल नहीं करते। चोरों में ईमानदारी, क्या कहने? कोई कुछ नहीं बोला। कल के अखबार में कोई दिल बैठा देने वाली खबर मुझे ना छपी दिखाई दी तो कल साढ़े ग्यारह बजे मैं सुपर स्टोर पहुंचूँगा। कोई मेरी निगाह बिनी करना चाहता हो तो उधर आ जाए। कोई मेरे जैसा रिस्क लेके मेरे साथ चलना चाहता हो तो भी उधर आ जाए। तब तक के लिए नमस्ते। वो वहाँ से रुखसत हो गया। अगले रोज से दो स्वप्न का लंबा दौर शुरू हुआ, जिसका उसकी तौबा बुलवा दी। अगले रोज के बुधवार 31 दिसंबर के अखबार में सुपर सेल्फ सर्विस चोर तारदेव की डकैती की खबर हर अखबार के मुख्य पृष्ठ पर थी। जीत सिंह ने वो खबर नव भारत टाइम्स में पढ़ी, जिसमें खबर के साथ खुले वॉल्ट की सीढ़ियों में लुढ़के पड़े मृत अनंत गोपसे की और गार्ड हरनाम सिंह की तस्वीरें छपी थी। खबर का शेषांश पिछले पृष्ठ पर था, जहाँ की फ्लोर बॉय सुशील पारेख के बयान के साथ उसकी तस्वीर छपी थी। उसने अपने बयान में बड़े यकीन के साथ कहा था कि मृत पाया गया व्यक्ति उसका स्कूल का सहपाठी अनंत गोपसे था, जिसे उसने कई सालों के बाद अकाउंट्स ऑफ़िस की कैश विंडो पर कैशियर की ड्यूटी भुगताते बैठा देखा था। अकाउंटेंट ने बयान दिया था कि वो उसके स्टाफ का आदमी नहीं था। पर्सनल मैनेजर ने बताया था कि वो स्टोर का ही आदमी नहीं था। उस नाम का कोई मुलाजिम वहाँ नहीं था। ना ही कोई भी स्टोर का मुलाजिम उसकी सूरत पहचानता था। पुलिस के एक प्रवक्ता ने बयान दिया था कि पुलिस को यकीन था कि वो डकैतों का साथी था, जो अपने साथियों में से ही किसी की चलाई गोली का शिकार हुआ था। उसी पृष्ठ पर स्टोर के सिक्योरिटी चीफ का बयान था, जिसने डकैती जैसी कोई वारदात होने पर वहाँ लगे ऑटोमेटिक लॉकिंग सिस्टम पर प्रकाश डाला था। मुख्य पृष्ठ पर एक बॉक्स में उस डिस्ट्रिक्ट के डीसीपी के कमेंट्स छपे थे, जिसमें उसने अपनी पुरजोर राय ज़ाहिर की थी कि सिक्योरिटी सिस्टम ज़रूर उतना फुल प्रूफ नहीं था जितना कि वो बताया गया था। और डकैतों के साथ ज़रूर ही कोई बहुत ही पहुँचा हुआ वॉल्ट बस्टर था, जिसने पौने घंटे से भी कम समय में अभेद्य वॉल्ट को खोल दिखाया था। ज़रूर उसी वॉल्ट बस्टर ने गली वाले साइड डोर की ऑटोमेटिक लॉकिंग भी वैसे ही चुटकियों में खोल ली थी, जैसे कि उसने स्टोर में प्रवेश का रास्ता बनाने के लिए उसका टम्बलर लॉक बाहर से खोल दिया था।
स्टोर के सिक्योरिटी चीफ ने ये कहकर परोक्ष में डीसीपी की धारणा की पुष्टि की थी कि अलार्म बेल बजने के बाद उसके साथ स्टोर के तमाम दरवाजों के ऑटोमेटिकली लॉक हो जाने के बाद उसकी तमाम तवज्जो स्टोर के प्रवेश द्वारों पर ही रही थी और उस वाक्य के बहुत देर बाद उसे गली वाले साइड डोर का ख्याल आया था। लेकिन तब तक लुटेरे लूट के माल के साथ उधर के खाली मैदान के रास्ते फरार हो चुके थे। अपने एक मुर्दा साथी को निकासी के रास्ते पर पड़ा छोड़कर अकाउंटेंट और मालिक शिवनाथ पाटिल की सामूहिक पड़ताल का नतीजा ये निकला बताया गया था कि डकैतों के हाथ कोई पौने दो करोड़ रुपए लगे थे। एक अन्य पृष्ठ पर गोपसे की लाश से निकला। उसका एक क्लोजअप शॉट छपा था, जिसमें उसकी पथराई हुई आंखों को रिटच करके काफी हद तक नॉर्मल बना दिया गया था और पब्लिक से उसकी शिनाख्त की दरख्वास्त की गई थी। जीत सिंह जानता था कि ऐसी शिनाख्त के मामले में पुलिस के मुखबिर ज्यादा काम आते थे, जो कि अपनी जानकारी चुपचाप पुलिस तक पहुंचा देते थे। लिहाजा अनंत गोपसे की असलियत पर से पर्दा उठ जाना महज वक्त की बात थी। अखबार के तीसरे पृष्ठ पर स्टोर का खूब बड़ा विज्ञापन था, जिसमें ग्राहकों से उनकी पिछले रोज की असुविधा के लिए खेद प्रकट किया गया था और उन्हें सूचित किया गया था कि बुधवार 31 दिसंबर को, यानी कि न्यू ईयर ईव पर स्टोर बदस्तूर सुबह 10 बजे खुलेगा और ग्राहकों को पिछले रोज वहां हुई वारदात की वजह से कोई असुविधा न होने की गारंटी होगी। बढ़िया। अपने नियमित समय पर पुरसूमल लैमिंगटन रोड पहुंचा तो उसने अपने पीडी नवलानी को बेचैनी से फुटपाथ पर टहलते पाया। पुरसूमल को देखते ही वो लपक कर उसके करीब पहुंचा। क्या बात है? पुरसूमल बोला, इतना एक्साइटेड क्यों है? खबर ही ऐसी है, नवलानी बोला। हमारे सब्जेक्ट की? हाँ। क्या क्या खबर है? भीतर चलिए बताता हूं। पुरसूमल उसके साथ अपने ऑफिस में पहुंचा। सुबह से कम से कम नहीं तो दस बार आपके घर के फोन पर आपसे बात करने की कोशिश की। नवलानी एक कुर्सी पर ढेर होता बोला, हर बार फोन आपकी मिसेस ने उठाया। घर आने पर आपने पाबंदी लगाई हुई है, इसलिए यहां पहुंचा। हुआ क्या है? उस जीत सिंह ने बहुत बड़ा कांड कर दिया है। क्या किया? आज का अखबार नहीं पढ़ा क्या आपने? पढ़ा। उसमें छपी तारदेव की डकैती की खबर पढ़ी है क्या? अरे पढ़ी है भाई, अब कुछ बोलो भी तो सही। उधर सुपर स्टोर से पौने दो करोड़ की रकम लुट गई, एक आदमी हलाक हो गया। बॉस, ये डकैती और फौजदारी अपने जीत सिंह का कारनामा है।
क्या कह रहे हो? तीन आदमी और थे उसके साथ। साइड डोर का दरवाजा खोलकर भीतर घुसे। दरवाजा जीत सिंह ने खोला। ऊपर वॉल्ट भी यकीनन उसी ने खोला होगा। उस खबर से उत्तेजित होने की जगह पुरसुमल अपना ही हिसाब सोच रहा था। पौने दो करोड़, चार जने, बटा चार। कोई हादसा ना हुआ तो एक और बड़ी रकम से सुष्मिता को नवाजने आता ही होगा कर्मा मारा। बॉस, नवलानी कह रहा था, अब चौंके नहीं? चौंक गया भाई, चौंक गया। अब बोलो तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है? ये मैं बताऊं तो और कौन बताए? बॉस, मेरे आदमी उस डकैती के चश्मदीद गवाह हैं। वो डकैतों को पहचानते हैं। ये बड़ी वारदात है जिसकी बाबत पुलिस ने पब्लिक से अपील की है कि अगर किसी के पास कोई क्लू हो तो वो सामने आए। मेरे पास तो क्लू क्या, वारदात का हल ही मौजूद है। तुम्हारा पुलिस के पास जाने का इरादा तो नहीं? एक जिम्मेदार नागरिक होने के नाते जाना तो चाहिए मुझे। तुम जिम्मेदार नागरिक पहले हो या जिम्मेदार प्राइवेट डिटेक्टिव पहले हो? बॉस, धंधा अपनी जगह है, सिविल सेंस अपनी जगह है। तुम्हारी मोटी फीस पुलिस ने भरी है या सिविल अथॉरिटीज ने? वो तो ठीक है, लेकिन लेकिन क्या? जब तुम क्लाइंट के लिए काम कर रहे हो तो उसके लिए जो भी जानकारी तुम हासिल करते हो उसको सीक्रेट रखना तुम्हारा फर्ज बनता है। जो जानकारी क्लाइंट ने तुम्हारी फीस भरकर तुम्हें पैसा दे के खरीदी है उसे तुम किसी और काम में लाने के हकदार नहीं हो। तुम ऐसा कुछ करोगे तो तुम्हारा क्लाइंट उसे व्यावसायिक कदाचार का दर्जा देगा। नवलानी हक बकाया सा उसका मुंह देखने लगा। मेरे और तुम्हारे बीच मरीज और डॉक्टर जैसा, क्लाइंट और वकील जैसा रिश्ता स्थापित है। जो मरीज डॉक्टर को कहता है या क्लाइंट वकील को कहता है, वो प्रिविलेज्ड कम्युनिकेशन कहलाती है और उसको प्रोटेक्ट करके रखना जैसे डॉक्टर और वकील का धर्म होता है, वैसे ही तुम्हारा भी धर्म है। मरीज डॉक्टर को बोले कि पड़ोसी की बीवी के साथ संभोग करने की वजह से उसे सिफिलिस हो गया है, तो डॉक्टर पड़ोसी को खबर करने नहीं चल देता। मुलजिम अपने वकील को बोले कि उसने कत्ल किया है, तो वकील उसे मुलजिम का इकबालिया बयान मानकर उसके खिलाफ गवाह नहीं बन जाता। कहने का मतलब ये है कि जो कारोबारी पाबंदियां डॉक्टर और वकील पर आयद होती हैं, वो तुम्हारे पर भी आयद होती हैं। समझे पीडी साहब? नवलानी का सिर स्वयंमेव ही सहमति में हिलने लगा। फिर भी इस बाबत मुंह खोला या अपने ऑपरेटरों को खोलने दिया तो मैं तुम्हारा पीडी का लाइसेंस खारिज करा दूंगा।
जी। For professional misconduct and breach of privilege communication, understand? I do now sir. तो kindly contain yourself, cover your enthusiasm and remain loyal to your client and to nobody else. Yes sir. मेरा काम बदस्तूर जारी रहे। Yes sir. Now get along. भारी कदमों के साथ नवलानी वहां से रुखसत हुआ। ठीक साढ़े बारह बजे जीत सिंह सुपर स्टोर पहुंचा। सिल्वेरा या अली शाह के दर्शन उसे नहीं हुए। दो मंजिल सीढ़ियां चढ़कर वो लगेज डिपार्टमेंट में पहुंचा, जहां निकी देसाई अपनी ड्यूटी पर मौजूद थी। जीत सिंह के उससे उसकी केवल एक बार निगाह मिली, फिर वो तत्काल परे देखने लगी। जीत सिंह कुछ क्षण इधर उधर भटका तो उसने महसूस किया कि स्टोर में काफी ग्राहक मौजूद थे। धीरे धीरे वो हॉल के मध्य के उस एक रैक के करीब तक सरक आया, जिस पर पिछली शाम एक निशान शुदा सूटकेस रखा गया था। वो सूटकेस वहां मौजूद था। बाकी के तीन निशान शुदा सूटकेसों की वहां मौजूदगी की तस्दीक करने की कोशिश उसने नहीं की। जब वैसा एक सूटकेस मौजूद था तो बाकी तीन ने मौजूद होना ही था। उसका मिशन सिर्फ एक सूटकेस हथियाना था, इसलिए बाकी के तीन सूटकेसों से उसका कोई लेना देना नहीं था। निशानशुदा सूटकेस रैक के टॉप पर से पहली कतार में था और उसके दाएं बाएं उसी रंग और आकार के कई सूटकेस मौजूद थे। उसने निशानशुदा सूटकेस की तरफ हाथ बढ़ाया, लेकिन फिर कुछ सोचकर ऐन उसके बगल का सूटकेस उठा लिया। उस सूटकेस के साथ वो हॉल के प्रवेश द्वार के करीब बने काउंटर पर पहुंचा, जहां की निकी देसाई मौजूद थी। उसने खामोशी से वो सूटकेस उसके सामने रखा। निकी ने सूटकेस का प्राइस टैग देखा और फिर व्यवसाय सुलभ मधुर स्वर में बोली, seven hundred eighty rupees sir. कोई फेस्टिवल डिस्काउंट? जीत सिंह गंभीरता से बोला। नो सर, वो क्रिसमस ईव पर था, न्यू ईयर ईव पर नहीं है। ठीक है, मैं कैश मेमो काटूं? Yes please. निकी ने तीन कार्बन कॉपियां बनाने वाली कैश मेमो की किताब अपने सामने खींच ली। जीत सिंह ने सावधानी से हर तरफ निगाह दौड़ाई। वहां मौजूद किसी भी शख्स की उसकी तरफ या उसकी खरीद की तरफ कोई तवज्जो नहीं थी। उसने जेब से अपने घर के ताले की चाबी निकाली और उसको जोर से सूटकेस के एक पहलू पर घसीटा, जहां तत्काल एक खरोंच दिखाई देने लगी। निकी ने कैश मेमो में से दो कापियां फाड़ी और उन्हें जीत सिंह की तरफ बढ़ाती हुई बोली, आप पेमेंट उधर पीछे करके आइए, तब तक मैं इसे पैक कर देती हूँ।
आज दो हेल्पर छुट्टी पर है, इसलिए ये काम मुझे ही करना पड़ेगा। आप उधर जरा ठहरिए, जीत सिंह जानबूझकर कदरन उच्च स्वर में बोला। निकी खामोश हो गई। सूटकेस पर ये इधर लकीर से क्या है? निकी ने सूटकेस का रुख अपनी तरफ किया और लकीर का मुआयना किया। खरोंच है, वो बोली। मुझे खरोंच वाला सूटकेस लेना पड़ेगा क्या? हरगिज नहीं सर, ये सूटकेस तो अब डैमेज माना जाएगा और स्टोर में जाएगा। बाद में ये सेकंड्स के सेल में बिकेगा। आप नया सूटकेस ले सकते हैं। कैश मेमो आपको फिर बनानी पड़ेगी। आपकी दूसरी चॉइस भी यही मॉडल, यही साइज होगी तो नहीं। ठीक है, मैं देखता हूं दूसरा सूटकेस। उसने पहला सूटकेस उठाने की कोशिश की तो निकी बोली, इसे आप यहीं छोड़ दीजिए, मैंने कहा ना ये अब स्टोर में जाएगा। ओ, वो वहां से हटा और हॉल में वापस उस स्थान पर पहुंचा जहां से उसने पहला सूटकेस उठाया था। इस बार उसने रैक पर से निशानशुदा सूटकेस उठाया। सहज भाव से चलता वो वापस लौटा। किसी ने उसे टोका नहीं, किसी ने उसे रोका नहीं। वो वापस काउंटर पर पहुंचा। उसने सूटकेस को काउंटर पर निकी के सामने रखा। निकी ने उसे डुप्लीकेट में कैश मेमो थमा दी और फिर पीछे परली दीवार के साथ बने कैशियर के पिंजरे की तरफ इशारा कर दिया। जीत सिंह घूमकर लंबे डग भरता उधर बढ़ा। कैशियर के पिंजरे के सामने पेमेंट करने वाले तीन ग्राहक और खड़े थे। वो प्रतीक्षा करने लगा। उसकी बारी आई तो उसने कैशियर को कैश मेमो और रकम सौंपी। कैशियर ने रकम चौकस की और कैश मेमो की मूल प्रतिलिपि पर पेड़ का ठप्पा लगाकर उसे वापस कर दिया। जीत सिंह वापस लौटा। खूबसूरती से पैक किया गया उसका सूटकेस काउंटर पर तैयार पड़ा था। सूटकेस यूं पैक किया गया था कि उसका हैंडल पैकिंग से बाहर था। निकी ने कैश मेमो उसके हाथ से ली, उस पर पेड़ के ठप्पे के नीचे डिलीवर्ड का ठप्पा लगाया और सूटकेस जीत सिंह की तरफ सरका दिया। थैंक यू सर, वो मुस्कुराती हुई बोली। कम अगेन सर। जवाब में जीत सिंह ने भी जबरन मुस्कुराते हुए थैंक यू बोला। फिर उसने सूटकेस काउंटर पर से उठा लिया और बाहर को चल दिया। निर्विघ्न वो लगेज डिपार्टमेंट से बाहर निकला और नीचे की सीढ़ियां उतरने लगा। वो खुश था कि कोई अड़चन पेश नहीं आई थी, कोई पंगा नहीं पड़ा था। उसके हिस्से का माल थोड़ी बहुत कमी पेशी के साथ उसके कब्जे में था। वही सूटकेस जो रैक से उठाते वक्त उसे बहुत भारी लग रहा था, अब यूं लग रहा था जैसे उसका कोई भार ही ना हो, जैसे भीतर नोट ना हो, फूल भरे हुए हो। वो ग्राउंड फ्लोर पहुंचा और निकास द्वार की तरफ बढ़ा।
निकास द्वार पार गुजरने के कई काउंटर थे और सब पर एक एक गार्ड मौजूद था, जो कि कैश मेमो पर पेड और डिलीवर्ड का ठप्पा लगा देखकर ही ग्राहक को काउंटर के बैरियर से आगे निकलने देता था। काउंटरों के आगे लाइन थी। जीत सिंह को जो लाइन सबसे छोटी लगी, वो उसमें लग गया। उसका नंबर आया। उसने गार्ड को कैश मेमो सौंपी। गार्ड ने उसके हाथ में थमा सूटकेस देखा। कैश मेमो पर निगाह डाली और बोला, एक ही आइटम है क्या? हाँ, जीत सिंह बोला। गार्ड मुस्कुराया। उसने कैश मेमो को दोहरा किया और उसे जीत सिंह को वापस सौंपने की जगह अपनी वर्दी की जेब में रख लिया। जीत सिंह के कानों में खतरे की घंटियां बजने लगी। वो आतंकित हो उठा, लेकिन इससे पहले कि वो कुछ सोच समझ पाता, वो चार मजबूत हाथों की गिरफ्त में था। एक पांचवें हाथ ने उसकी पकड़ से सूटकेस निकाल लिया। गार्ड की हरकत जरूर कोई इशारा था जिस पर कि अब अमल हो रहा था। यूं आनन फानन उसे सिक्योरिटी चीफ के ऑफिस में ले जाया गया कि पीछे किसी को पता भी न चला कि वहां कोई असाधारण घटना घटित हुई थी। वहां सिक्योरिटी चीफ के साथ एक वर्दीधारी पुलिस इंस्पेक्टर मौजूद था, जिसके बारे में उसे बाद में मालूम हुआ कि वो तारदेव थाने का सर्कल अधिकारी गोविलकर था। उसे एक कुर्सी पर उन दोनों के सामने धकेल दिया गया। तब उसे मालूम हुआ कि उसे पकड़कर लाने वाले भी सादी वर्दी में पुलिस वाले ही थे और हर कोई उसी की ताक में वहां मौजूद था। उसी की ताक में। इस बात की तस्दीक कोने में रखे एक टीवी ने भी की, जिस पर कि लगेज डिपार्टमेंट के उस हिस्से के दृश्य उभर रहे थे जिसमें कि सूटकेस वाले रैकों की ऊंची कतारें थीं। जरूर वहां छत पर एक या एक से अधिक क्लोज सर्किट कैमरे फिट थे। लगेज डिपार्टमेंट पर वो विशेष फोकस खामखा नहीं हो सकता था। फिर उस पर सवालों सवालों की झड़ी लगा दी गई। क्या नाम है? जीत सिंह। किधर रहता है? चिंच पोकली। क्या काम करता है? लॉक स्मिथ हूं, तालों की चाबियां बनाता हूं। अंग्रेजी बोलता है? सीधे क्यों नहीं बोलता कि ताला तोड़ है? ताला तोड़ हूं जनाब। जुबान लड़ाता है? किधर काम करता है? क्रॉफर्ड मार्केट में, उधर एक तालों की बड़ी दुकान पर मेरा अड्डा है। कल शाम साढ़े पांच बजे कहाँ था? चिंचपोकली में अपने घर पर। अड्डे पर क्यों नहीं था? तबीयत खराब थी।
साले, झूठ बोलता है। कल शाम साढ़े पांच बजे तू इधर था और स्टोर के बाजू की गली वाले दरवाजे का ताला खोल रहा था। नहीं साहब। तू कल की डकैती में शरीक था, अपने साथियों के नाम बोल। साहब, ये मेरे पर झूठा इल्जाम है। मुझे झूठा बोलता है? साहब, मैं मैं ये सूटकेस क्यों खरीदा तूने? जरूरत थी। चिंचपोकली में सूटकेस नहीं मिलता जिधर तू रहता है, क्रॉफर्ड मार्केट में नहीं मिलता जिधर तू अपना अड्डा बताता है, इधर क्यों आया? साहब, ये बड़ी मार्केट है, इधर सब तरह का माल होता है। बड़ी चॉइस के लिए आया है क्या? हाँ साहब। इतना महंगा सूटकेस क्यों खरीदा? इतना महंगा तो नहीं साहब, फिर मेरे को यही पसंद था। इसलिए पसंद क्योंकि इसमें नोट भरे थे? नहीं साहब, इसमें कल की डकैती में लुटे रोकड़े का एक हिस्सा मौजूद है। नहीं साहब। तो खास ये सूटकेस खरीदने इधर आया था ताकि तू रोकड़े का एक हिस्सा यहां से सरका सकता। रोकड़े की ऐसी एक सूटकेस में मौजूदगी की खबर डकैतों के सिवाय किसी को नहीं हो सकती थी, इसलिए कबूल कर कि तू कल की डकैती में शामिल था और तूने गली का दरवाजा और वॉल्ट खोलने का अहम तरीन काम करके दिखाया था। नहीं साहब, मैं डकैत नहीं हूं। अपने साथियों के नाम बोल। मेरा कोई साथी नहीं साहब, मेरा डकैती से कुछ लेना देना नहीं साहब, मैं गरीब आदमी हूं। गरीब आदमी है इसलिए सात सौ अस्सी रुपए का सूटकेस खरीदता है। पसंद आया साहब, कभी कभी पसंद पर पैसा खर्चना पड़ता है साहब। सात सौ अस्सी रुपए खर्च के कितना रोकड़ा हाथ आया? पचास लाख, साठ लाख, सत्तर लाख। साहब, गरीब मार ना कीजिए, मैं बेगुनाह हूं। अभी ये सूटकेस मैं तेरे सामने खोलूंगा, जब ये नोटों से भरा निकलेगा तो तब भी अपनी बेगुनाही की दुहाई दे सकेगा क्या? जीत सिंह के मुंह से बोल नहीं फूटा। साले उल्लू बनाता है, इतना भारी सूटकेस उठाए फिर रहा था, नए खरीदे खाली सूटकेस का इतना भार होता है क्या? साहब, मैंने सोचा बीच में पैकिंग होगी। पैकिंग का इतना भार होता है क्या? साहब, जब था तो खोल के देखा था? नहीं। क्यों? इतना खबरदार, इतना शयाना ग्राहक है तू। पहले सूटकेस पर लगी खरोंच देखी, वैसा कोई नुक्स चेक करने के लिए दूसरे सूटकेस को खोलकर भीतर झांकना जरूरी नहीं समझा।
जीत सिंह को सांप सूंघ गया। उस एक सवाल ने साबित कर दिया कि सुबह स्टोर खुलने के बाद से वहां उसी का, डकैतों में से किसी का या सबका इंतजार हो रहा था। लगेज डिपार्टमेंट में लगा क्लोज्ड सर्किट टीवी कैमरा इस बात का सबूत था। पुलिस ने अपने डीसीपी का ये बयान किया। बावजूद स्टोर की आधुनिक ऑटोमेटिक सिक्योरिटी लॉकिंग के, डकैत अपनी आमद के रास्ते से ही माल निकल ले जाने में कामयाब हो चुके थे। डकैतों को गुमराह करने के लिए ये बयान था। उन्होंने पुलिस की काबिलियत को बहुत कम करके आंका था। उसी बात का खामियाजा अपनी गिरफ्तारी की सूरत में अब वो भुगत रहा था। साले, इंस्पेक्टर बोला, मैं जानता हूं तू क्या सोच रहा है और क्या नहीं सोच रहा है। अब तू ये नहीं सोच रहा है कि पुलिस अक्खी इडियट। हम कल ही समझ गए थे कि डकैत माल इधर ही कहीं छुपाकर ग्राहकों में मिलकर खाली हाथ इधर से गए थे। अकाउंट्स ऑफिस का स्टाफ बोलता है कि तुम चार जने रोकड़े को प्लास्टिक की चार बोरियों में भर के लेकर गए थे। अलार्म बजने के बाद वैसी बोरियां तुम लोग उठाए फिरते नहीं रह सकते थे। उन बोरियों की वजह से किसी की तवज्जो तुम्हारी तरफ ना भी जानी होती तो जाती, इसलिए तुमने रोकड़ा लगेज डिपार्टमेंट में छुपाया, क्योंकि वो ऊपर की सीढ़ियां उतरते ही स्टोर का पहला डिपार्टमेंट है। वहां के स्टाफ में जरूर तुम्हारा कोई मददगार था जिसके सूटकेसों में रोकड़ा छुपाने में और कपड़े वगैरह तब्दील करने में तुम्हारी मदद की। जीत सिंह का दिल डूबने लगा। अब बहुत कुछ निकी देसाई पर निर्भर करता था, जो पता नहीं पुलिस की क्रॉस क्वेश्चनिंग का डटकर मुकाबला कर सकती थी या नहीं। लगेज डिपार्टमेंट के दो हेल्पर छुट्टी पर हैं, इंस्पेक्टर कह रहा था। हमें उन पर शक है। ओ, हेल्परों पर शक है? लेकिन वो कभी तो ड्यूटी पर लौटेंगे, फिर देखेंगे। वैसे ही इंस्पेक्टर ने खा जाने वाली निगाहों से जीत सिंह की तरफ देखा, जैसे इस वक्त तुझे देख रहे हैं। साहब, मैं बेगुनाह हूं, मेरा डकैती से कुछ लेना देना नहीं, मेरा यकीन कीजिए। अभी ये सूटकेस तेरे सामने खोला जाएगा, अगर इसमें से नोट निकले तो अपना गुनाह कबूल कर लेगा क्या? जीत सिंह के मुंह से बोल नहीं फूटा। अब उसे अपने सामने अंधेरा ही अंधेरा दिखाई दे रहा था। अब बोलती क्यों बंद हो गई? वो खामोश रहा। खोलो, इंस्पेक्टर ने आदेश दिया।
सूटकेस को मेज पर रखकर खोला गया। भीतर से पुराने अखबारों की रद्दी बरामद हुई। इंस्पेक्टर यूं भौचक्का सा सूटकेस को देखने लगा, जैसे जो दिखाई दे रहा हो उस पर यकीन ना आ रहा हो। ये ये क्या है? वो भड़क कर बोला। मैंने खुद अपनी आंखों से इसमें नोट देखे थे। इसमें और बाकी के तीन सूटकेसों में क्या करतब किया तूने साले सूटकेस के साथ? मैंने कुछ नहीं किया साहब। तो रोकड़ा अखबारों की रद्दी में कैसे तब्दील हो गया? मुझे क्या मालूम साहब, मुझे तो सूटकेस में ना रोकड़े की खबर थी और ना अखबारों की रद्दी की। दांत पीसता इंस्पेक्टर बेबस सा उसे देखता रहा। बाकी के तीन सूटकेस फिर उसके मुंह से निकला, कहीं उनमें के नोट भी तो रद्दी नहीं बन गए। मैं मालूम करता हूं, सिक्योरिटी चीफ तब पहली बार बोला। उसने मेज पर रखा एक फोन अपनी तरफ घसीटा और उस पर एक नंबर डायल किया। हेलो, संपर्क होने पर वो बोला, मिस देसाई, मैं सिक्योरिटी चीफ दिवाकर शेट्टी बोल रहा हूं। जरा जाकर बाकी के तीन सूट केसों को चेक करो कि क्या उनमें नोट बदस्तूर है। मैं होल्ड करता हूं। मिस देसाई देखें, निकी देखें। जीत सिंह सन्नाटे में आ गया। धोखा, बहुत बड़ा धोखा। निकी पर कोई भला क्यों शक करता? वो तो उनके कॉन्फिडेंस में थी और बढ़ बढ़ के उनका साथ दे रही थी। आखिर अपने डिपार्टमेंट की इंचार्ज थी और उसके सदके सिल्वेरा और अली शाह को खबर लग चुकी थी कि पुलिस उनकी चाल को समझ चुकी थी और अब माल पर उनकी नजर थी, यानी कि बाकी के तीन सूट केसों की फिराक में वहां कोई नहीं आने वाला था। वो ही अहमद था जिसने इतना बड़ा खतरा मोल लिया था। गुनाह बेलज्जत। लेकिन शायद वो निकी के बारे में गलत सोच रहा हो। शायद वो बाकी के तीन सूट केसों में से माल खिसका चुकी हो। उसकी निगाह टीवी स्क्रीन पर पड़ी। वहां रैकों के बीच में निकी का अक्स उभरा। वो एक स्थान पर ठिठकी। उसने एक स्टूल पर चढ़कर एक सूटकेस उतारा। उसे स्टूल पर रखकर खोला और भीतर झांका। ढक्कन की ओट हो जाने की वजह से कैमरे सूटकेस के भीतर का दृश्य नहीं दिखा सका। निकी ने सूटकेस बंद किया और उसे वापस यथास्थान पहुंचा दिया। वो आगे बढ़ी तो कैमरा उसके साथ चला। उसने पूर्ववत दो और सूटकेस चेक किए। वो वापस लौटी। आखिरी रैक से आगे कदम रखते ही वो कैमरे के रेंज से निकल गई। जीत सिंह की निगाह स्क्रीन पर से हटकर सिक्योरिटी चीफ पर आ टिकी। सिक्योरिटी चीफ एकाएक सचेत हुआ और फिर माउथ पीस में बोला, हाँ मिस देसाई, बोलिए। क्या तीनों सूटकेस में नोट मौजूद हैं? पहले की तरह कोई छेड़खानी नहीं? ऐसा तो नहीं कि ऊपर नोट और नीचे रद्दी कागज हो?
आई सी, नीचे तक देखा आपने? Okay, thank you. उसने रिसीवर रख दिया। बाकी माल चौकस है, वो इंस्पेक्टर से बोला। फिर तो बात साफ है। स्टोर में इस आदमी का इंस्पेक्टर ने आग्नेय नेत्रों से जीत सिंह की तरफ देखा। कोई अकॉम्प्लिस इसके साथ मौजूद था? इसने सूटकेस में से नोट निकालकर उसके हवाले कर दिए और सूटकेस को रद्दी अखबारों में भर लिया। कोई दूसरी मंजिल से मेन गेट तक आने में बहुत वक्त लगता है, लिहाजा ऐसा करने के लिए इसके पास बहुत वक्त था। साहब, जीत सिंह घबराए स्वर में बोला, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। तूने बराबर किया। तूने नहीं किया तो क्या जादू के जोर से सूटकेस में से नोट गायब हो गए? साहब, गुस्ताखी की माफी के साथ पूछता हूं, आपने सूटकेसों में नोट कब देखे थे? पूछ ले, जवाब सुन ले। पिछली रात दो बजे, जबकि उधर लगेज डिपार्टमेंट में लगेज का एक एक पीस खोलकर देखा जा रहा था। फिर आज सुबह दस बजे, यानी कि पब्लिक के लिए स्टोर खोलने के वक्त फिर देखे थे। साहब, ढाई घंटे में कोई दूसरा शख्स नोटों के साथ कोई हेराफेरी कर सकता था? नहीं कर सकता था। तब से क्लोज सर्किट कैमरे में बराबर उन सूटकेसों का यहां टीवी स्क्रीन पर दिखा रहा है। साहब, गुस्ताखी माफ, बीच में कभी मॉनिटर ऊंग गया होगा या कैमरे में कोई नुक्स आ गया होगा। शाबाश। साहब माफी के बाद बोला, अगर किसी दूसरे ने ये काम किया तो एक ही सूटकेस के साथ क्यों, चारों के साथ क्यों नहीं किया? जीत सिंह लाजवाब हो गया। जो किया तूने किया, अभी हाल ही में किया, हमारी आंखों में धूल झोंक कर किया। तो टॉप का लॉकमैन ही नहीं, टॉप का कॉन मैन भी जान पड़ता है। लेकिन अपनी कॉनमैनशिप को तूने जितना आजमाना था आजमा चुका। अब आगे जो होगा वो मैं करूंगा। अब तू गा गा के बताएगा कि तूने यहां अभी नोटों के साथ क्या चालाकी की और कल शाम डकैती में तेरे जोड़ीदार कौन थे। शेट्टी साहब, मैं इसे थाने ले जा रहा हूं, आप यहां की विजिल बरकरार रखिए। आपको, सिक्योरिटी चीफ बोला, अभी भी उम्मीद है कि बाकी सूट केसों की फिराक में इसका कोई जोड़ीदार यहां आएगा क्या? बराबर है। बावजूद इसकी गिरफ्तारी के।
इसकी गिरफ्तारी को फिलहाल राज रखा जाएगा। फिर ठीक है, जब तक इसकी गिरफ्तारी की खबर आम नहीं हो जाती तब तक यहाँ विजिल जारी रहेगी। हालांकि सुप्रीम कोर्ट का स्पष्ट निर्देश था कि मुलजिम को हथकड़ी ना लगाई जाए, फिर भी उसे हथकड़ी पहनाकर तारदेव थाने लाया गया और लॉकअप में बंद किया गया। बुधवार का बाकी का दिन का एक और अगला पूरा दिन लॉकअप में खूब उसकी डंडा परेड हुई और हर डंडा परेड के साथ नई जवाब तलबी हुई। इंस्पेक्टर गोविलकर एक राक्षस की तरह उसके साथ पेश आया, लेकिन अपनी भरपूर कोशिशों के बावजूद वो उससे अपना मनमाफिक बयान नहीं निकलवा पाया। नतीजतन हर नियम और कायदे कानून को ताक पर रखकर वो जीत सिंह पर अपना दमन चक्र चलाता रहा। जीत सिंह जानता था कि गिरफ्तारी के 24 घंटे के अंदर अंदर मुलजिम को मैजिस्ट्रेट के सामने पेश किए जाने का नियम था, लेकिन गुरुवार को ही जाहिर हो गया था कि इंस्पेक्टर गोविलकर की ऐसी कोई मर्जी नहीं थी, यानी कि बिना उसकी गिरफ्तारी रिकॉर्ड किए, बिना उसका पंचनामा किए वो जब तक चाहता उसे लॉकअप में रख सकता था और उससे अपना मन माफिक बयान निकलवाने के लिए उस पर जुल्म ढाता रह सकता था। जीत सिंह भी जानता था कि वो किसी हद तक ही पुलिस की जोत पुजार बर्दाश्त कर सकता है। अनिश्चित काल तक वो उस थर्ड डिग्री के आगे टिका नहीं रह सकता था, लेकिन वो ये भी जानता था कि उसका इकबालिया बयान ही पुलिस का काम आसान कर सकता था, जिसके जबरन हासिल करने को पुलिस की कोशिश जारी थी। जीत सिंह को अपने जोड़ीदारों का कुछ मीठा नहीं था, लेकिन उसकी समस्या ये थी कि उनकी निशानदेही से खुद उसकी कोई गति नहीं होनी थी। उसका अपराध गंभीर था। वो सशस्त्र डकैती में शरीक था। उसने वॉल्ट खोला था और यूं डकैती के दुर्गम काम को आसान बनाया था, जिसकी वजह से उसके वादा नमाफ गवाह बना लिए जाने की संभावनाएं नगण्य थी। जब वो बच नहीं सकता था तो क्यों खामखा सब कुछ उगल देने को तैयार हो जाता, खासतौर से जबकि गोविलकर ने उसे साफ कहा था कि उसे वादा माफ गवाह नहीं बनाया जा सकता था। अलबत्ता सजा सुनाते वक्त अदालत उसके साथ नरमी से पेश आ सकती थी और उसे कदरन कम सजा सुना सकती थी। वो कोई खास तसल्ली नहीं थी। उस विकट स्थिति से आखिरकार उसे एक संयोग ने उबारा। शुक्रवार सुबह नौ बजे अंडर ट्रायल कैदियों के सामान्य नागरिक अधिकारों के उल्लंघन पर निगाह रखने वाली एक राष्ट्रीय स्तर की समाज सेवी संस्था के प्रतिनिधियों का दौरा तारदेव थाने में हुआ। दौरा इतना एकाएक ऑर्गेनाइज किया गया था कि थाने में उसकी कोई पूर्व सूचना नहीं पहुंची थी।
और प्रतिनिधि मंडल के साथ कई नेशनल डेलीज के पत्रकार और खुद ज्वाइंट कमिश्नर रैंक का पुलिस का एक उच्च अधिकारी आया था। अपनी भरपूर कोशिशों के बावजूद थाने वाले जीत सिंह को प्रतिनिधि मंडल की जानकारी में आने से ना रोक सके। पूछे जाने पर मालूम हुआ कि वो दो दिन से वहां बंद था और तब तक ना उसके खिलाफ कोई एफआईआर दर्ज नहीं हुई थी और ना ही उसे कोई औपचारिक चार्ज लगाकर किसी मैजिस्ट्रेट के सामने पेश किया गया था। ऊपर से हथकड़ी तब भी जीत सिंह को लगी हुई थी और ऊपर से उसकी खस्ता हालत देखी नहीं जाती थी। सात सदस्यों के प्रतिनिधि मंडल में चार महिलाएं थीं। उन्होंने कोहराम खड़ा कर दिया और उसी क्षण पुलिस कमिश्नर को वहां बुलाए जाने की मांग की। एक सदस्य थाने के ही टेलीफोन से चीफ मिनिस्टर के ऑफिस में फोन लगाने लगी तो दूसरी मोबाइल निकालकर नई दिल्ली गृह मंत्री को फोन लगाने लगी। बड़ी मुश्किल से ज्वाइंट कमिश्नर ने सबको शांत किया, थाना अध्यक्ष को डांट पिलाई और उसे मुअत्तल कर देने की धमकी दी। पत्रकारों से फरियाद की कि वो उस वाक्य को अखबारों में ना उछाले, क्योंकि सब कुछ उनकी मौजूदगी में उनकी आंखों के सामने दुरुस्त हुआ जाता था। नतीजतन जीत सिंह की हथकड़ी निकाल दी गई। उसे अपना हुलिया सुधारने का और प्रतिनिधि मंडल के सदस्यों के साथ बैठकर चाय पीने का मौका दिया गया। तुम पुलिस के खिलाफ कोई रिपोर्ट दर्ज करना चाहते हो क्या? एक सदस्य ने जीत सिंह से पूछा। दरिया में रहकर मगर से बैर भला कौन लेता? नहीं, वो दबे स्वर में बोला। डर के जवाब ना दो, अब डरने की कोई बात नहीं है, ये हमारा आश्वासन है तुम्हें। मैं पुलिस के खिलाफ कोई रिपोर्ट दर्ज नहीं कराना चाहता। मुलजिम को मारना पीटना अपराध है, उसको हथकड़ी लगाना सुप्रीम कोर्ट की अवमानना है, फिर भी नहीं। नहीं, जो हुआ वो गलतफहमी के तहत हुआ। कैसी गलतफहमी? जीत सिंह चुप रहा। कैसी गलतफहमी? फिर पूछा गया। इसकी शक्ल, इंस्पेक्टर गोविलकर बोला, एक नॉन आईएसआई एजेंट से मिलती पाई गई थी, इसी गलतफहमी के तहत। आप चुप रहिए, हमें किसी ऑफिशियल जवाब की जरूरत होगी तो वो हम आपके आला अफसर से हासिल करेंगे, जो कि यहाँ मौजूद हैं। अपमान से तिल मिलाता गोविलकर खामोश हो गया। इसे आईएसआई एजेंट बताकर आपने इसका एनकाउंटर करवा देने की भूमिका पहले ही बना ली मालूम होती है। नेवर, जॉइंट कमिश्नर हड़बड़ाकर बोला, नेवर, ऐसा कहीं होता है क्या? आम होता है, इसी मुल्क में होता है, पुलिस ही करती है।
जॉइंट कमिश्नर ने जोर से थूक निगली। ये आदमी पुलिस के खिलाफ रिपोर्ट लिखवाने से इनकार इसलिए कर रहा है क्योंकि ये खौफजदा है, ना कि इसलिए कर रहा है क्योंकि इस पर कोई जुल्म नहीं हुआ। सब ठीक हो जाएगा, जॉइंट कमिश्नर बोला। आप इसकी दुर्गति के लिए जिम्मेदार पुलिस ऑफिसर पर एक्शन लेंगे क्या? Yes madam. उस एक्शन की एक कॉपी हमें भेजेंगे ना? Yes madam. फौरन? Yes madam. By email, by fax और by courier, but immediately. Yes madam. इसके अधिकारों के हनन की आइंदा कोई कोशिश नहीं होगी। इसकी पुलिस की बदनाम डंडा परेड नहीं होगी। नहीं होगी। आज ही कोर्ट खुलते ही इसे चार्ज लगाकर अदालत में पेश किया जाएगा क्या? इसे अपना वकील करने का मौका दिया जाएगा और इस सिलसिले में ये किसी से मिलना चाहता होगा तो इसे मिलने दिया जाएगा। Yes madam. और भविष्य में ऐसी किसी घटना की पुनरावृत्ति नहीं होगी। हरगिज नहीं होगी madam. I in my personal capacity give you my word madam. Good, thank you for the nice tea. तब कहीं जाकर तमाम पुलिसियों की जान में जान आई। प्रतिनिधि मंडल और साथ आए प्रेस रिपोर्टर वहां से रुखसत हो गई। पीछे ज्वाइंट कमिश्नर इंस्पेक्टर गोविलकर पर बुरी तरह बरसा, इसलिए नहीं कि उसने मुलजिम के एफआईआर दर्ज क्यों नहीं की या उस पर जुल्म क्यों ढाया या उसे हथकड़ी क्यों लगाई, बल्कि इसलिए कि वो ये क्यों भूल गया कि प्रतिनिधि मंडल की आमद के वक्त एक हथकड़ी लगा मुलजिम लॉकअप में बंद था। उसने उस मुलजिम को वहां से गायब क्यों नहीं किया? वक्त रहते उसकी हथकड़ी क्यों नहीं निकाली? ठीक ग्यारह बजे सुपर स्टोर डकैती के संभावित अभियुक्त के तौर पर जीत सिंह को कोर्ट में पेश किया गया और उसका तीन दिन का रिमांड हासिल किया गया। बावजूद मुअत्तली की धमकी के, बावजूद सबके सामने आला अफसर से डांट फटकार के, इंस्पेक्टर गोविलकर के मिजाज में कोई तब्दीली नहीं आई थी। बावजूद इसके कि प्रतिनिधि मंडल के सामने जीत सिंह के उसके खिलाफ रपट लिखवाने पर मुअत्तली क्या, उसकी बर्खास्तगी भी हो सकती थी। उसने तीन दिन के रिमांड के दौरान भी कई बार जीत सिंह की डंडा परेड करवाई। कोई लिहाज किया तो ये कि हथकड़ी नहीं लगवाई, कोई गंभीर चोट ना लगने दी और एक बार फोन कर लेने दिया और फोन सुनकर आए परदेसी से दो मिनट को मिल लेने दिया।
यूं बाजरिया परदेसी वो एडवार्डो को अपनी जमानत के लिए मुंबई बुला सका। चश्मदीद गवाह के मुकरने का वाकया ना हुआ होता, गोइलो एंजो का कजन ना निकल आया होता, वो एडवार्डो को पहले से जानता पहचानता ना होता तो वो यकीनन पहले आठ दिन के रिमांड पर लॉकअप में पहुंचता और फिर पता नहीं कब तक के लिए जेल रहता, क्योंकि और आठ दिन तक डंडा परेड झेलना उसके बस का नहीं रहा था। अब वो आधा आजाद था और दोबारा गिरफ्तार होने का कतई तमन्नाई नहीं था। भले ही उसे एडवार्डो को दिए अपने आश्वासन से मुकरना पड़ता और बेल जंप करनी पड़ती। अब जरूरत पड़ने पर वो इस इंस्पेक्टर के बच्चे का भी कत्ल करने को तैयार था जिसने उस पर इतना जुल्म ढाया था। मंगलवार 6 जनवरी। किसी ने उसे बांह से पकड़ लिया। उसने चिहुक कर सिर उठाया तो बारमैन को अपने सामने खड़ा पाया। किन ख्यालों में था बाप? बारमैन बोला। दो बार नाम लेकर पुकारा, सुन के ना दिया, हिलाया तो चेता। ख्यालों में ही था। जीत सिंह तनिक खेदपूर्ण ढंग से मुस्कुराता हुआ बोला, क्या है? फोन है। ओह, फोन है, शुक्रिया। जीत सिंह ने बारमैन के हाथ से फोन ले लिया। बारमैन परे हट गया। हेलो, जीत सिंह फोन में बोला, गाइलो? हाँ बाप, गाइलो की आवाज आई। इधर चर्च गेट से बोलता है। वो आदमी उधर पहुंचा? हाँ, वो यहाँ एक छह मंजिला इमारत के टॉप फ्लोर पर। बाप, वो तो वापस आ गया, वो तो इधर से जा रहा है। उधर ही रहना बाप, मैं फिर फोन करेगा। लाइन कट गई। जीत सिंह दोबारा फोन आने की प्रतीक्षा करते रहा। अपने पीछे लगे गाइलों से बेखबर तागड़े डिमेलो रोड पर पहुंचा। रात की उस घड़ी एंग्लस क्लब की रौनक जोरों पर थी, लेकिन तागड़े उसमें शरीक नहीं हो सकता था क्योंकि वो वहां कोई गुड न्यूज लेकर नहीं आया था। मेन हॉल में कदम रखते ही एक काले कोट वाला स्टीवर्ड उसके करीब पहुंचा। सिल्वेरा साहब कहाँ हैं? उसने पूछा। ऑफिस में देख। वो हॉल से निकलकर उस गलियारे में पहुंचा जिसमें मैनेजर का ऑफिस था। ऑफिस का दरवाजा बंद था। उसने उसकी धक्का देकर भीतर झांका तो ऑफिस बंद पाया। दरवाजा बंद करके वो वापस घूमा तो उसने अपने सामने एक चपड़ासी को खड़ा पाया। क्या है? चपड़ासी संदिग्ध भाव से बोला। क्या क्या है? तागड़े बोला। अरे गोटिया, पहचाना नहीं मेरे को? पहचाना, तभी तो पूछता है क्या है। कुछ नहीं है, तागड़े बोला। सिल्वेरा साहब को देखता है। यहां नहीं है। अबे मुझे भी दिखाई दे रहा है, यहां नहीं है तो कहां है? हाल का नाम न लेना, वहां नहीं है।
अपने फिलेट में है। वो क्लब की इमारत से बाहर निकला और उसका घेरा काट कर पिछवाड़े पहुंचा। उधर एक बंद दरवाजा था जो उसके धक्का देने पर खुल गया। आगे एक नीम अंधेरी ड्योढ़ी थी जिसमें से ऊपर को जाती सीढ़ियां थी। उधर वो सीढ़ियां एक गलियारे में खत्म हुई जिसमें कई बंद दरवाजे दिखाई दे रहे थे। तागड़े ने करीबी दरवाजे पर दस्तक दी। दरवाजा खुद जो सिल्वेरा ने खोला। सिल्वेरा के एक हाथ में विस्की का गिलास था और दूसरे में ताजा सुलगाया सिगरेट था। पीछे धुएं से भरे कमरे में सोफा चेयर पर सिगरेट और शराब की वैसी ही सजावट के साथ अली शाह मौजूद था। सिल्वेरा ने उस पर निगाह डाली और फिर घूम कर बोला, अपना तागड़े आया, जरूर गुड न्यूज लाया। भीड़ू वरना ना आया होता, इसके लिए भी ड्रिंक बना। गुड न्यूज नहीं है बाप, तागड़े दबे स्वर में बोला। क्या? सिल्वेरा सक पकाया। तो फिर इधर किस लिए आने का था? और न्यूज है बाप। बुरी। ऐसा ही छे। भीतर आ। तागड़े भीतर आया और सिल्वेरा के निर्देश पर एक सोफे पर ढेर हुआ। अलीशाह ने उसके लिए ड्रिंक बनाने की कोशिश नहीं की। बुरी खबर लाने वाले की खातिर का क्या मतलब? क्या हुआ? सिल्वेरा ने पूछा। तागड़े ने बताया। सांता मारिया। वो खामोश हुआ तो सिल्वेरा वितृष्णापूर्ण स्वर में बोला, सब बंगल कर दिया, सबका सब बंगल कर दिया। दो हथियारबंद भेड़ू वैसे ही स्वर में अलीशाह बोला, वो भी प्रोफेशनल, एक आदमी को काबू में नहीं कर सके? ना कर सके तो ना कर सके, सिल्वेरा बोला, उल्टे उसके काबू में आ गई, जोड़ीदार लुढ़का दिया इसका। इसे पता नहीं कैसे छोड़ दिया। हमें सैड स्टोरी सुनाने को छोड़ दिया, पर नाक तोड़ के, रोकड़ा छीन के। बाप, तागड़े बोला, वो क्या है कि वो क्या है कि क्या है? अभी अक्का केम नहीं बिगड़ा, अपन का तीन आदमी उसका पीछू है। दो के काबू में नहीं आया तो तीन के काबू में आ जाएगा क्या? तागड़े खामोश रहा। फिर भी तू एक समझदारी का काम किया तागड़े, सिल्वेरा इस बार कदरन नम्र स्वर में बोला, जो उधर से रामखुश की लाश को उसके कार समेत नक्की किया। जरूरत पड़ने पर तेरे आदमी गवाही देंगे कि उन्होंने लाश को नाले में धकेले जाते देखा था।
देखा था? तागड़े हैरानी से बोला। देखा था नहीं समझता क्या? मैं पुर्तगाली बोला क्या? मैं समझ गया बाप। शुक्र है। हाँ बाप, बोलेंगे। पक्की करके ना? एकदम। जो बोलेंगे उससे हिलेंगे नहीं। गुड, फिर तो बिगड़ी बात मैं संवारता हूं। कैसे? कैसे भी, अब तो नक्की कर इधर से। हाई क्लास विस्की की बोतल पर हसरत भरी निगाह डालता तागड़े वहां से रुखसत हुआ। पीछे सिल्वेरा ने डायरेक्टरी में तारदेव पुलिस स्टेशन का नंबर तलाश किया और फिर एक साइड टेबल पर पड़ा टेलीफोन गोद में रखकर उस नंबर पर कॉल लगाई। हेलो, जवाब मिलने पर वो लहजा बदलकर बोला, सर्कल इंस्पेक्टर साहब से बोलो कि एक मुखबिर अर्जेंट बात करना मांगता है। वो ऐसी लाइन थी जिसे कोई थानाध्यक्ष नजरअंदाज नहीं कर सकता था। तत्काल इंस्पेक्टर गोविलकर फोन पर आया। बहुत काम की बात है साहब, सिल्वेरा विनीत भाव से बोला, बहुत गौर से सुनने का है। सुन रहा हूं। धारावी के एकरेजी के इलाके में पास्कल के बार की बाजू की गली में रामखुश करके एक आदमी का कत्ल हो गया है। कैसे? सर पर सोडे की बोतल मारी, मगज निकाल दिया, उधर ही ढेर हो गया रामखुश। कत्ल किसने किया? बद्रीनाथ नाम के एक भीड़ू ने। और क्या जानते हो उसकी बाबत? चिंच पोकली में रहता है, लॉक स्मिथ है। क्या वो जीत सिंह के नाम से भी जाना जाता है? मालूम नहीं। आगे बोलो। वो इस वक्त पास्कल के बार काउंटर पर बैठेला है। उधर ही कत्ल करके अभी भी बैठा है, क्योंकि उसकी उधर कोई डेंजर नहीं है। क्यों? क्यों डेंजर नहीं है? क्योंकि लाश उधर नहीं है। उसने लाश की लाश को राम खुश की ही कार में डालकर उधर से काफी दूर नाले में लुढ़का दिया है, ताकि ऐसा लगे कि राम खुश खुद एक्सीडेंट किया। कार कैसी है? फिएट है, काली, चौरासी मॉडल, राम खुश के ही नाम रजिस्टर्ड है, सेकंड हैंड खरीदी। नंबर नंबर बोलो। M S A seven two seven nine. क्या कोई गवाह है कत्ल का या लाश के साथ कार नाले में लुढ़काई जाने का? दोनों का है। पेश करो, शाबाशी मिलेगी, इनाम मिलेगा। करेंगा बाप, पर पहले उस आदमी को गिरफ्तार करने का है, फिर कार बरामद करने का है और फिर कार में से राम खुश की लाश बरामद करने का है। मैं सुबह फिर फोन करेंगा, दोनों काम हो चुका होएगा तो तब गवाहों की बाबत बोलेगा।
तुम क्यों उसकी मुखबरी करते हो? वो भी दूसरी बार फोन करेगा तो बोलेगा। कोई बदला उतारना चाहते हो क्या? ऐसा ही छे बाप, वरना खामखा कौन पंगे में पड़ना मांगता है। नाम बोलो अपना। सुबह बोलेगा ना बाप। उसने लाइन काट दी। अब वो खुशी से दमकता हुआ बोला, ऐसा फंसेगा साला कि अखी लाइफ साबित नहीं कर सकेगा कि वो कातिल नहीं था। सिल्वेरा, अली शाह बोला, कातिल को कातिल पुलिस ने साबित करना होता है। सच को साबित करना इजी। सुना नहीं तागड़े क्या बोल के गया? वो साला हमारा लॉकमैन ही तो सोडे की बोतल खोपड़ी पर मारकर खाम राम खुश को लुढ़काया। तागड़े चश्मदीद गवाह है उसकी करतूत का। क्या वो गवाही देगा? क्यों नहीं देगा? उसको तो अपनी सर्विस का पैसा चौकस होना मांगता है। उससे पूछ तो लिया होता, पक्की तो कर लिया होता। अभी क्या जल्दी है? फिर भी अरे ब्रदर, जब वो अपने आदमियों को झूठी गवाही के लिए तैयार कर सकता है तो खुद सच्ची गवाही देने को वो भी मोटी फीस लेकर क्या वो ना बोल देगा? अली शाह खामोश रहा। पैग बना ब्रदर, कल की कल देखेंगे, पहले वो कमबख्त गिरफ्तार तो हो। अली शाह ने हिचकिचाते हुए सहमति में सिर हिलाया। इंस्पेक्टर गोविलकर ने रिसीवर को वापस क्रेडिल पर रखने की जगह उसे टेलीफोन के पहलू में रख दिया। तकरीबन शहरी इस हकीकत से वाकिफ नहीं होते थे कि पुलिस थाने के फोन पर या सौ नंबर पर आई टेलीफोन कॉल तब तक नहीं कटती थी जब तक कि कॉल रिसीव करने वाला उसे ना काटे। यूं कॉलिंग लाइन होल्ड अप पर रहने की वजह से एक्सचेंज से मालूम किया जा सकता था कि कॉल कहां से आई थी। अपने वायरलेस टेलीफोन से उसने पुलिस कंट्रोल रूम के नंबर से संपर्क किया और टेलीफोन की बाबत अपनी दरख्वास्त कंट्रोल रूम में दोहराई। जवाब आने की प्रतीक्षा में गंभीर मुद्रा बनाए वो सोचने लगा, क्या जीत सिंह ही बद्रीनाथ हो सकता था? सिर्फ इसलिए कि वो भी पिंच चिंच पोकली में रहता था और वो भी लॉक स्मिथ था। हो तो सकता था, लेकिन बड़ी मुश्किल से जमानत पर छूटा कोई आदमी जिस पर रोजाना थाने की हाजिरी भरने की पाबंदी थी, कैसे पहले ही रोज अपने हाथ खून से रंगना अफोर्ड कर सकता था? और कैसे किसी गवाह के बिना, किसी आधिकारिक रपट के बिना वो उसे इतने जघन्य अपराध का अपराधी ठहरा सकता था?
अगर कॉल करने वाला पकड़ में आ, आ जाए तो? वायरलेस फ़ोन बजा। उसने कॉल रिसीव की। दूसरी तरफ़ से बताया गया कि कॉल फ़ोन नंबर 2374109 से की गई थी और वो फ़ोन एंगलर्स क्लब में लगा हुआ था, जो कि बंदरगाह के इलाके में डिमेलो रोड पर थी। इंस्पेक्टर गोविलकर की ये सदा से स्थापित आदत थी कि हर सनसनीखेज काम को अंजाम देने का यश वो खुद लेने की कोशिश करता था, लेकिन आज वो ऐसा नहीं कर सकता था और न डिमेलो रोड जा सकता था, क्योंकि उसे पूर्व सूचना थी कि रात को किसी वक्त जॉइंट कमिश्नर साहब की थाने में विज़िट होने वाली थी, इसलिए वो थाने में ही मौजूद रहे। उसने अपने एक मातहत सब इंस्पेक्टर को तलब किया। साठे, वो बोला, फ़ौरन धारावी जाना है। उधर किधर साहब? एक्रेजी, पास्कल के बार में। पास्कल का बार मालूम है ना? मालूम, बहुत बदनाम जगह है। अक्खी मुंबई के मवालियों का अड्डा है। क्या करना है? गोविलकर ने बताया। सब इंस्पेक्टर साठे चला गया। फिर उसने वायरलेस टेलीफोन पर फ़ील्ड में गए एक अन्य सब इंस्पेक्टर गोखले से संपर्क किया। किधर है? उसने पूछा। पोद्दार अस्पताल, जवाब मिला। काम हो गया क्या? हाँ, बयान ले लिया, लौट ही रहा था। अभी मत लौट, सीधे एंगलर्स क्लब डिमेलो रोड पहुँच। एंगलर्स क्लब डिमेलो रोड, ये तो वही जगह है जहाँ वो भीड़ स्टीवर्ट की नौकरी करता था, जो सुपर स्टोर की डकैती में पीछे मरा पड़ा पाया गया था। अनंत गोप से नाम था। उसकी पड़ताल पर तू ही एंगलर्स क्लब गया था, इसलिए ये काम भी मैं तेरे को बोल रहा हूँ। ये काम, ये कोई जुदा काम है क्या? अभी तो ऐसा ही लगता है। क्या काम है? क्या है वहाँ? गोविलकर ने बताया। तभी दौड़ता हुआ हवलदार रावले वहाँ पहुँचा। बड़े साहब आ गए, वो हाफता हुआ बोला। गोविलकर ने संबंध विच्छेद किया, वर्दी की सिलवटें निकाली और मेज पर से पीक कैप उठाकर सर पर रखी। फिर वो बाहर को लपका। उसी क्षण जॉइंट कमिश्नर की वायरलेस एरियल हूटर और लाल बत्ती से सुसज्जित सफ़ेद एम्बेसडर थाने की इमारत के प्रवेश द्वार के सामने आकर लगी। गोविलकर ने खुद आगे बढ़कर कार का पिछला दरवाज़ा खोला और जमकर सैल्यूट मारा। जॉइंट कमिश्नर ने बाहर निकलकर उसके सैल्यूट का जवाब दिया। फिर थाने का और उसके स्टाफ का निरीक्षण शुरू हुआ। इत्तेफाक से लॉकअप उस रोज खाली था।
रोज नामचे को और एफआईआर रजिस्टर को काफ़ी पीछे तक उसने खास तौर से जांचा। आखिरकार उसने थानाध्यक्ष की कुर्सी पर से सिर उठाया और उसने पता नहीं कब से तने खड़े गोविलकर पर निगाह डाली। गोविलकर और तन गया। एट ईज इंस्पेक्टर गोविलकर विश्राम की मुद्रा में आया। Sit down thank you sir वो बड़े अदब से अपने आला अफसर के सामने एक विजिटर्स चेयर पर बैठ गया। शुक्रवार सुबह जॉइंट कमिश्नर बोला, जिस मुलजिम की वजह से उस समाज सेवा संस्था वालों ने यहाँ इतना हंगामा किया था, उसका क्या हुआ? सर, उसे उसी रोज कोर्ट में पेश किया गया था और तीन दिन का रिमांड हासिल किया गया था। रिमांड खत्म होने के बाद आज उसे फिर कोर्ट में पेश किया गया था और आठ दिन के रिमांड की दरख्वास्त की गई थी। लेकिन एक गवाह के मुकर जाने की वजह से रिमांड नहीं मिल सका था। अब वो मुलजिम जमानत पर बाहर है, लेकिन रोज सुबह ग्यारह बजे उसे यहाँ हाजिरी भरनी होगी। ऐसी पहली हाजिरी अभी कल ग्यारह बजे लगेगी। यस सर तुम उसका डंडा परेड करोगे, ऐसा मौका तुम्हें रोज हासिल होगा, है ना? सर, मैं यकीनी तौर पर कह सकता हूँ कि वो मुजरिम है। कानून का कारोबार तुम्हारे यकीन से नहीं चलता, इंस्पेक्टर। उसके लिए सबूत की ज़रूरत होती है। उसके खिलाफ कोई पुख्ता सबूत तुम्हारे पास है क्या? नहीं है, सर। लेकिन सबूत जुटाने के लिए ही तो डंडा परेड। ये चिट्ठी पढ़ो। जॉइंट कमिश्नर ने एक तयशुदा कागज़ वर्दी की जेब से निकालकर उसके सामने डाला। चिट्ठी गोविलकर सब पकाया। हे भगवान, क्या वो उसका सस्पेंशन ऑर्डर था? हाँ चिट्ठी कमिश्नर साहब के नाम है, नई दिल्ली से आई है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग से जिसे नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन भी कहते हैं। सहमति में सिर हिलाते गोविलकर ने तय खोलकर चिट्ठी को सीधा किया। मैंने जॉइंट कमिश्नर संजीदगी से बोला, समाज सेवी संस्था वालों से वादा किया था कि उस रोज के वाक्य के लिए जिम्मेदार अधिकारी पर फॉरेन एक्शन लिया जाएगा और एक्शन टेकन की एक कॉपी उन लोगों को भेजी जाएगी। ये चिट्ठी मेरी कोताही का खामियाजा है। उन लोगों को हमारी ओर से कोई कम्युनिकेशन नहीं मिली तो उन्होंने राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग में हमारी कंप्लेंट भेज दी। नतीजतन ये फर्रा कमिश्नर साहब के नाम आ गया। उन्होंने आज शाम को मेरी क्लास ले ली और फर्रा मुझे थमा दिया, जिससे कि मैं अब आगे तुम्हें थमा रहा हूँ। पढ़ो।
गोविलकर ने पढ़ा। उसमें उसकी भर्त्सना तो थी ही। जॉइंट कमिश्नर पर भी आक्षेप लगाया गया था कि वो अपने मातहतों की बेजा कारगुजारियों पर पर्दा डालने की कोशिश करता रहता था। अंत में कमिश्नर से उस बाबत समुचित सुधार का अनुरोध किया गया था। उसने चिट्ठी पर से सिर उठाया। मैं उसी रोज उन लोगों के सामने तुम्हें सस्पेंड कर देता तो ये नौबत नहीं आती। सर, गोविलकर घबराकर बोला, अब क्या होगा? अब क्या होगा? अब तो डंक निकल गया है, लेकिन तुम्हारी ट्रांसफर का हुक्म हो सकता है। सख्त वार्निंग लेटर कमिश्नर साहब खुद जारी कर रहे हैं, जो कि तुम्हें कल मिल जाएगा। सर साहब, मैं क्या साहब तुम? शुक्र मनाओ कि नौकरी बच गई। नौकरी बची रहती ही देखना चाहते हो तो आइंदा के लिए सबक लो। क्या सबक लूं सर? थोड़े अरसे के लिए अपने आप को अमरीश पुरी समझने से परहेज करो और लो प्रोफाइल अडॉप्ट करो, समझ गए? वो सब मैं जरूर करूंगा आपके हुक्म के मुताबिक। लेकिन सर, आपसे क्या कुछ छुपा है? डंडे के यार कहीं डंडे के बिना मानते हैं क्या? फिर भी आइंदा दिनों में उस अंडर ट्रायल पर डंडा नहीं चलाना जिसकी वजह से ये बखेड़ा खड़ा हुआ। क्या नाम था उसका? जीत सिंह। उस जीत सिंह की शक्ल तुम्हें रोज दिखाई देगी और तुम रोज चाहोगे उसकी हड्डी पसली एक कर देना, क्योंकि वो जमानत पर छूट कर तुम्हारी पकड़ से बाहर हो गया। इंस्पेक्टर गोविलकर, तुम्हारे अपने हित में मैं तुम्हें कह रहा हूं कि ऐसा नहीं करना है। प्रेस रिपोर्टर अभी भी तुम्हारी ताक में हो सकते हैं। जीत सिंह को लेकर अखबार में कुछ उल्टा सीधा छप गया और खबर नई दिल्ली पहुंच गई तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग वाले खुद यहां आ धमकेंगे। फिर तुम्हारा तो कहीं पता भी नहीं लगेगा। मेरी नौकरी भी खतरे में पड़ जाएगी। उस आयोग के पास जुडिशियल पावर्स होती हैं। वो तुम्हारे खिलाफ एक्शन की सिफारिश नहीं करेंगे, खुद ही एक्शन ले लेंगे। और वो एक्शन क्या होगा तुम खुद बेहतर समझ सकते हो। चिट्ठी रिसीव करो। एक अलग कागज पर चिट्ठी की संदर्भ संख्या, तारीख वगैरह दर्ज करके उसकी पावती रसीद गोविलकर ने जॉइंट कमिश्नर को दी। फिर जॉइंट कमिश्नर वहां से रुखसत हो गया। गोविलकर जो जॉइंट कमिश्नर के जाते ही सीधे धारावी का रुख करने का मन बनाए बैठा था, अब अपनी कल्पना बेरोजगार शख्स के तौर पर करने लगा। एक मोरी के कीड़े की वजह से मसल दूंगा, उसने दांत किटकिटाए। लाश का पता नहीं लगने दूंगा। जरा ये क्राइसिस गुजर ले या ये बद्रीनाथ ही जीता निकल आए। बार के फोन की घंटी घन घनाई। बारमैन ने फोन रिसीव किया और फिर टेलीफोन चुपचाप जीत सिंह की तरफ बढ़ा दिया।
जीत सिंह ने रिसीवर कान से लगाया। गाइलो, वो माउथ पीस में बोला। हाँ बाप, आवाज़ आई। कमाठीपुरे से बोलता है। अब उधर पहुँच गया। अपने भीड़ों के पीछू पहले वो डिमेलो रोड गया था, जहाँ एंगलर्स क्लब में वो पाँच छह मिनट ही ठहरा था। अब इधर से जल्दी नहीं टलने वाला। वजह? साथ में एक बाई है, दो तंदूरी चिकन है, दारू की बोतल है। ओह, तू इधर मेन रोड पर East and West travel agency के ऑफ़िस के सामने पहुँच। आगे मैं बोलेगा किधर जाने का है। पहुँचता हूँ। जीत सिंह ने रिसीवर बारमैन को लौटाया, उसका बिल चुकाया, उसे एक मोटी टिप दी और वहाँ से रुखसत हो गया। सब इंस्पेक्टर साठे पास्कल के बार में दाखिल हुआ। उसके साथ अपने थाने का एक हवलदार और धारावी थाने से संबंधित बीट के दो सिपाही थे। चार वर्दीधारी पुलिसियों से बार में दाखिल का वहाँ के शोर शराबे पर, जो कि उस घड़ी अपनी चरम सीमा पर था, रत्ती भर भी असर नहीं हुआ। पुलिस की वैसी आमद वहाँ का रोज़मर्रा का वाकया था। साठे सीधा बार पे पहुँचा। उसने बार के भीतर जाकर वहाँ से काउंटर के पास बार स्टूल्स पर बैठे बारह तेरह व्यक्तियों पर निगाह डाली। सब ड्रिंक कर रहे थे, पहले से नशे में थे और बहुत बेबाकी से वार्तालाप में मशगूल थे। कोई दो जने एक दूसरे से मुखातिब थे तो किन्हीं दो जनों के पास उनके स्टूलों के बीच कोई तीसरा जना या चौथा जना खड़ा था। बार पर एक भी शख्स ऐसा नहीं था जो कि तन्हा था, जबकि उसके थानाध्यक्ष के मुताबिक उसके शिकार ने वहाँ तन्हा बैठे होना था। बार में यार दोस्त मिल गए होंगे। उसने बारमैन को इशारे से करीब बुलाया। पुराना मुलजिम है इधर का, उसने पूछा। हाँ, बारमैन बोला। बार पर जो लोग मौजूद हैं सबको जानता है क्या? हाँ, मैं सबको बोला, खड़ों को भी और बैठों को भी। सबको जानता है, सब इधर के रेगुलर्स हैं, सबको नाम से जानता है। बिना इशारा किए परले कोने से एक एक का नाम बोल। बारमैन ने बोला, बद्रीनाथ का नाम उन नामों में नहीं आया। अभी थोड़ी देर पहले इधर कोई अकेला आदमी मौजूद था क्या? साठे ने पूछा। नहीं, जो काफ़ी देर बैठा हो, लेकिन अभी चला गया हो। नहीं, बद्रीनाथ नाम था उसका। कोई बद्रीनाथ इधर अकेला आकर नहीं बैठा था। आकर बैठा होता तो तुझे मालूम होता कि उसका नाम बद्रीनाथ था। रेगुलर होता तो मालूम होता, और अगर नवा होता तो? तो कैसे मालूम होता? फिर तू ये कैसे बोला कि कोई बद्रीनाथ इधर अकेला आकर नहीं बैठा था? मैं किधर बोला?
आप ही बोला बाप, आप ही तो बोला अकेला आदमी, काफी देर बैठा, अभी चला गया, नाम बद्रीनाथ। ऐसा कोई आदमी इधर नहीं था। नहीं, मैं इधर एक एक को चेक करूंगा, अगर कोई बद्रीनाथ निकल आया तो। एक क्यों बाप, दस निकल आए, मेरे को क्या वांदा है? क्या बकता है? मैं इधर के रेगुलर्स को जानता है, सारे ग्राहकों को नहीं जानता। सारे ग्राहक तो इधर सौ से ज्यादा हैं, किस किस को नाम से जानेगा? रोज नवा ग्राहक आता है। रेगुलर्स इधर बार पर आकर बैठना पसंद करता है, इसलिए सबको जानता है। अब तक इधर 500 ग्राहक आके गया होगा, 600 ग्राहक आके गया होगा, कैसे सबको जानेगा? ग्राहक का नाम माथे पर तो लिखा नहीं होता। बस कर बस कर, अब आप ही इधर आया। वर्दी में ना होता तो कैसे मालूम होता कि पुलिस वाला है। आके बार पर बैठता, ड्रिंक मांगता तो कैसे मालूम होता कि नाम बद्रीनाथ है कि नहीं। बोला ना, बस कर। वो बार के पीछे से बाहर निकल आया। सारे हॉल में उसने एक एक कोने खुदरे का चक्कर लगाया। उसे किसी भी टेबल पर कोई आदमी तन्हा बैठा नहीं मिला। सब ग्रुप में थे और सबके चेहरों पर ऐसे भाव थे जैसे वो दीन दुनिया से बेखबर हों। कैसे कोई आदमी कत्ल करने के तत्काल बाद ऐसी निश्चिंतता दिखा सकता था? फिर भी पूरी ढिठाई के साथ जिस पर भी उसे शक हुआ उसने उसकी जवाब तलबी की। कुछ हाथ नहीं आया। सब इंस्पेक्टर साठे ना तजुर्बेकार था। वो नहीं जानता था कि वो टिपिकल मवाली बार था, जहां पुलिस की मदद करना स्टाफ के दस्तूर के खिलाफ माना जाता था। इसी वजह से एक अनजान आदमी के लिए भी बारमैन ने झूठ बोला। ऊपर से उसे इतनी बढ़िया टिप मिली थी, वो भी एक बार नहीं, दो बार। जीत सिंह कमाठीपुरा पहुंचा। ईस्ट एंड वेस्ट ट्रेवल्स के बंद शटर के सामने उसे गायलों की टैक्सी खड़ी मिली। उसे देखते ही गायलो टैक्सी से बाहर निकला और निशब्द चलता हुआ उसके करीब पहुंचा। इसी इमारत के टॉप फ्लोर पर एक फ्लैट है, गायलो बोला। अभी पांच मिनट पहले नीचे आया था और उधर बाजू वाले रेस्टोरेंट में एक तंदूरी चिकन ऊपर पहुंचाने को बोलकर गया था। टॉप फ्लोर पर और भी फ्लैट है क्या? मैं देखा, दो और हैं, पर उन पर ऑनर की नेम प्लेट। खाली एक फ्लैट के दरवाजे पर कोई नाम नहीं। अपना भिड़ू उसी फ्लैट में गया, मैं देखा।
फ्लैट उसका है या बाई का? मालूम नहीं, कैसे मालूम होएगा? कोई वांदा नहीं, तू इधर सीढ़ियों के दहाने पर ठहर। चिकन लेकर कोई आए तो बोलना तू चिकन का ही पता करने जा रहा था। चिकन तेरे को मिल जाए तो बढ़िया, वरना जो कोई भी चिकन लेकर आया हो उसके साथ ऊपर आना और मेरे को एडवांस में खबर करना। ठीक, वो चिकन मेरे को दे दे तो तो टैक्सी में बैठ के खाना। गाइलो हंसा। वो जीत सिंह के साथ सीढ़ियों तक आया। जीत सिंह उसे वहीं खड़ा छोड़कर सीढ़ियां चढ़ने लगा। चार मंजिल सीढ़ियां चढ़कर वो अपने मुकाम पर पहुंचा। उसने बिना नेम प्लेट वाले दरवाजे पर दस्तक दी। कौन? भीतर से एक स्त्री स्वर सुनाई दिया। चिकन लाया है। अच्छा, ठहर उधर ही। एक मिनट बाद दरवाजे की चिटकनी हटने की आवाज आई। फिर उसका एक पटक आधा खुला और उसमें से सिर निकालकर तागड़े ने बाहर झांका। जीत सिंह ने उसके चेहरे से उसका दायां हाथ सटाया और उसे जोर से पीछे धक्का दिया। साथ ही उसने दरवाजे में कदम डाला और भीतर पहुंचकर दरवाजा अपने पीछे बंद कर दिया। तागड़े भर भराकर एक सोफे पर जाकर गिरा था और अब फटी फटी आंखों से जीत सिंह को देख रहा था। जीत सिंह ने देखा उसी सोफे के कोने में एक तीस से एक साल की औरत बैठी थी। मेज पर पड़ी विस्की की बोतल आधी के करीब खाली हो चुकी थी। करीब दो गिलास थे जो एक तिहाई भरे हुए थे। एक प्लेट में सिर्फ चिकन की हड्डियां पड़ी थी। उसकी निगाह वापस तागड़े पर आकर स्थिर हुई। उसने देखा कि तागड़े की नाक पकौड़े की तरफ फूली हुई थी और उस पर बैंडेड लगी हुई थी। कमीज जिस पर की नाक से खून टपका था उसने बदल ली जान पड़ती थी। होश में आ, जीत सिंह कर्कश स्वर में बोला। तू? तागड़े फंसे कट से बोला, यहां पहुंच गया? शुक्र है पहचान तो गया मुझे, वरना नशे में क्या पता लगता था। यहां कै, कैसे पहुंच गया? यहां तो मैं पहली बार आया हूं। यहां की ठिया बाई का है। उसने पीछे एक बंद दरवाजे पर निगाह डाली और फिर औरत से संबोधित हुआ, पीछे क्या है? बेडरूम। औरत अचंबा थी कि बिल्कुल संतुलित स्वर में बोली, वहां कौन है? कोई नहीं है। उठ के भीतर जा, दो मिनट मर्दों की बातें होने दे, मैं अभी चला जाऊंगा, इसे कुछ नहीं होगा। कुछ हो तो इधर ना हो। मंजूर। औरत उठकर चली गई। बीच का दरवाजा फिर बंद हो गया। जीत सिंह उसके सिर पर जा खड़ा हुआ।
मैं एक बार तेरी बातों में आ गया, वो कठोर स्वर में बोला, अब दोबारा नहीं आने वाला। इसलिए फिर मुझे बातों से बेवकूफ बनाने की कोशिश करेगा तो अपना और मेरा दोनों का टैम खोटी करेगा। अब बोल, कौन मेरी सुपारी लगाया? मैं पहले ही बोला ना कि सब राम खुश सेट किया। वो वो तेरे अंडर में चलने वाला भीड़ू था। असल भीड़ू तू है, भंवरलाल भंवरलाल तागड़े, जो मेरी सुपारी उठाया। वो खामोश रहा। जीत सिंह ने जेब से कट्टा निकाला और उसे तागड़े के माथे से लगा दिया। मैंने ताकीद की थी, टैम खोटी ना कर, ना चुप रहकर, ना झूठ बोलकर। ये तेरा जाना पहचाना कट्टा है, इसीलिए तुझे मालूम होगा कि इसमें दो गोलियां हैं। तू बास नहीं आएगा तो कट्टा खाली होगा और तेरे भेजे में दो गोलियां भरी होंगी। उसके गले की घंटी जोर से उछली। साले, मैं तेरे से कोई ऐसी बात नहीं पूछ रहा जो मुझे पहले से नहीं मालूम। क, क क्या? हाँ, मैं जानता हूं कौन लोग मुझे जिंदा नहीं देखना चाहते। जानता है तो पूछता क्यों है? तस्दीक मांगता है, तेरे से पक्की करना मांगता है। अब बोल, कौन बोला तुझे मेरी बाबत? सिल्वेरा? उसके नेत्र फैले। अलीशा? उसके नेत्र और फैले। या निकी देसाई? हटा, वो फंसे कट से बोला। जीत सिंह ने अपने कट्टे वाले हाथ को सिर्फ दो इंच पीछे खींचा। यूं कट्टे की नाल तागड़े के माथे में गड़नी बंद हो गई। मैं सच बोलूंगा, तागड़े बोला। तो तू मुझे छोड़ देगा? अरे तेरा क्या करना है मैंने, जीत सिंह बोला। तेरी मेरे तेरी मेरी क्या अदावत है? तूने अपना धंधा किया, तुझे धंधे में नुकसान हुआ, तेरा जोड़ीदार मारा गया। नफा होता तो मैं मारा जाता। ऐसा ही चलता है ये धंधा, ये दुनिया, ये जिंदगी। उसका सिर हौले से सहमति में हिला। मेरे को जो बोला सिल्वेरा बोला। फिर वो बोला, अलीशा और निकी देसाई की मौजूदगी में क्या? अलीशा उधर था, निकी देसाई मैं जानता तक नहीं कि कौन है। किधर थे दोनों? एंगलर्स क्लब में। अच्छा, यानी कि उन्हें तेरी कामयाबी की पूरी गारंटी थी, वरना वो कहीं जा छुपे होते। तागड़े खामोश रहा। तो उन्हें खबर कर चुका कि तू मेरे मामले में नाकाम रहा? कर ही चुका होगा, वरना एंगलर्स क्लब क्यों गया होता, जहां से कि तू इधर पहुंचा है। तागड़े के चेहरे पर सख्त हैरानी के भाव आए। वो दोनों अभी भी उधर ही हैं क्या? हाँ। कहाँ? ऑफिस में? नहीं, ऊपर सिल्वेरा के फ्लैट में।
सिल्वेरा वहीं रहता है, क्लब के ऊपर? हाँ, पिछवाड़े से रास्ता है। अली शाह कहाँ रहता है? फोर्ट के इलाके में कहीं रहता है, पता नहीं मालूम। कोई बात नहीं, अब एक का पता मालूम हो गया है तो दूसरे का भी हो जाएगा, तीसरे का भी हो जाएगा। वो खामोश रहा। मैं सिल्वेरा से मिलने जा रहा हूं तो उसे खबर करेगा क्या? वो निगाहें चुराने लगा। यानी कि करेगा, जिससे एक बार धोखा खाया हो उसे दोबारा धोखा देने का मौका नहीं देना चाहिए। फिर भी मैं तेरी जान बख्शी कर रहा हूं, इस बात का तुझे कोई लिहाज नहीं है क्या? वो वो क्या है कि इधर तो ऐश करने आया, मस्ती मारने आया, पर मेरे को तेरा पक्का ठिया मालूम भी, भी मालूम, जो कि चर्च गेट पर है, जिधर से तू कमीज बदल कर आया। उस क्षण तागड़े के चेहरे पर आए भावों ने सिद्ध कर दिया कि उसका तुक्का निशाने पर बैठा था। मैं एंगलर्स क्लब जाता हूं, जीत सिंह बोला। अगर वो दोनों मुझे वहां ना मिले तो वहां से मैं सीधा चर्च गेट पहुंचूंगा और उधर तेरा इंतजार करूंगा। उसने जोर से थूक निगली। उधर धारावी में तेरे साथी बोले कि मैं कुछ नहीं देखा, रामखुश एक्सीडेंट में मरा। वो लोग भी नहीं सुना कि मैं बोला कि रामखुश को मैंने मारा। वो समझदार भीड़ू थे। अब मैं देखेगा कि तू अपने अंडर में चलने वालों जितना भी समझदार है या नहीं। तागड़े ने मशीनी अंदाज से सहमति में सिर हिलाया। वस्तुतः उसकी समझ में कुछ भी नहीं आया था। मैं जाता है, जाने से पहले एक बात बोलता है, अगर तेरी अकल में आए तो अपने मौजूदा धंधे में किसी मुकाम तक पहुंचने के लिए अभी तुझे बहुत चांद सूरज देखने पड़ेंगे। कोई और धंधा देख। वो वहां से बाहर निकल गया। वो नीचे पहुंचा और जाकर गाइलो के पहलू में उसकी टैक्सी में सवार हो गया। बढ़िया चिकन था, गाइलो हंसता हुआ बोला, तेरे के लिए एक टंगड़ी बचाकर रखेला है। गाइलो ने कार्डबोर्ड का एक खुला डिब्बा उसकी तरफ बढ़ाया। जीत सिंह ने टांग चबाई, जो कि वाकई लजीज थी। क्या हुआ ऊपर? गाइलो उत्सुक भाव से बोला। खास कुछ नहीं हुआ, जीत सिंह बोला। बस तस्दीक हुई कि मेरे डकैती के साथी ही मेरी जान के दुश्मन बने हुए हैं और एक के घर का पता मालूम हुआ। डिमेलो रोड चल। अली शाह ने अपना खाली गिलास मेज पर रखा और नशे में थर्राते स्वर में बोला, बस भाई, और नहीं।
One for the road brother, Silvera उसके स्वर से मैच करते स्वर में बोला। यार, ये वन फॉर द रोड से हिसाब बिगाड़ देता है। ठीक है, वन फॉर द रोड. थरथराते हाथों से सिल्वेरा ने दो पैक तैयार किए। अलीशाह ने नए जाम का एक घूंट पिया, होंठ चटकाए और फिर रंगीन लहजे में बोला, मजा आ गया। यस, सिल्वेरा ने अनुमोदन किया, मजा आ गया। क्या ख्याल है, अपना भेड़ू अभी तक गिरफ्तार हो चुका होगा क्या? डेफिनेटली, और गा गा कर अपना गुनाह कबूल कर रहा होगा या प्रेपरेटरी टू दैट डंडे खा रहा होगा। बढ़िया। मैंने जानबूझकर धारावी की जगह तारदेव थाने पर कॉल लगाई थी। अब तक तो सुपर स्टोर के वॉल्ट बस्टर के तौर पर उसकी शिनाख्त हो चुकी होगी। अब देखना, आज हुई जमानत तो कैंसिल हो ही जाएगी, आगे हो ही नहीं सकेगी। बढ़िया बढ़िया फिट हो गया साला अपनी ही करतूत से। तभी दरवाजे पर दस्तक पड़ी। वेटर होगा, सिल्वेरा बोला, खाना लेके आया होगा। उसने उठकर दरवाजा खोला। नमस्ते, जीत सिंह भावहीन स्वर में बोला। सिल्वेरा का जैसे नशा हिरण हो गया। बद्री, उसके मुंह से निकला। ब्रदर बद्री, मेरे जमानत पर छूटने का जश्न हो रहा है। यहां कैसे पहुंच गया? टैक्सी पकड़ी पहुंच गया। क्या वांदा था? तुझे यहां नहीं आना चाहिए था। बाजू हटो, मुझे दूसरे खलीफा को भी सलाम बोलने दो। सिल्वेरा फिर भी ठिठका खड़ा रहा तो जीत सिंह ने बांह पकड़कर उसे जबरन एक तरफ कर दिया। जीत सिंह पर निगाह पड़ते ही अली शाह का भी सिल्वेरा जैसा ही हाल हुआ। सलाम बोलता है बाप। अली शाह के मुंह से बोल नहीं फूटा। सिल्वेरा ने दरवाजा बंद किया और लपक कर जीत सिंह के सामने पहुंचा। बद्री, वो व्यग्र भाव से बोला, तूने बहुत गलत काम किया। तुझे तो हमारे पास भी नहीं फटकना चाहिए था। तुम्हें खुशी हुई मेरे जमानत पर छूटने की? बराबर हुई, लेकिन क्यों हुई? क्यों हुई क्या मतलब? तुम्हें नहीं मालूम क्या मतलब? जिस शख्स को खुद फंसाया हो उसके आजाद होने की खुशी होती है क्या? मैंने फंसाया? उसकी तो मौत का सामना किया जाता है, सुपारी लगाई जाती है, भंवरलाल तागड़े को पचास हजार रुपए में ठीक किया जाता है, बद्री को खल्लास करने के वास्ते बीस हजार रुपया एडवांस दिया जाता है। ये रुपया जीत सिंह ने जेब से निकालकर नोटों की दो गड्डियां दिखाई। ब्रदर, सिल्वेरा थूक निकलता बोला, इस बाबत तेरे को कोई गलत फहमी है।
ऐसा क्या? हाँ, तू बैठ तो सही। उसने जीत सिंह को जबरन एक सोफे पर धकेला। मैं तेरे लिए ड्रिंक बनाता हूं। नहीं मांगता, जीत सिंह बोला। क्या बोलता है brother, you are between friends. मुझे यहां कोई दोस्त दिखाई नहीं देता। अभी अभी दिखाई देगा, you just wait and see. एक पिछला दरवाजा खोलकर वो जल्दी से उसके पीछे गायब हो गया। जब लौटा तो उसके हाथ में एक खाली गिलास था। वो वापस जीत सिंह के सामने एक सोफे पर बैठा और उसने ड्रिंक बनाकर जीत सिंह के सामने रखा। जीत सिंह ड्रिंक की तरफ झांका तक नहीं। तुम लोगों ने, वो बोला, मेरे खिलाफ कोई कदम नहीं उठाया क्या? नहीं, सिल्वेरा बोला। मैं उधर एक सूटकेस निकालने गया, खामखा गिरफ्तार हो गया। मैं उधर सूटकेस हाथ में लेके खुशी से नाचता हुआ गा गा के बोला कि लोगों देखो, मेरे हाथ में नोटों से भरा सूटकेस है। मेरे हाथ में पिछली शाम वार्ड से लुटे नोटों से भरा सूटकेस है। ख खामखा तो नहीं। पुलिस रात को ही इस नतीजे पर पहुंच चुकी थी कि डकैती का माल स्टोर से बाहर नहीं गया था। उन्हें रात को ही मालूम हो चुका था कि वो कहां और कैसे छुपाया गया था। पुलिस की उस खोज की निकी को खबर थी। अगले रोज उसके ड्यूटी पर पहुंचते ही खुद पुलिस ने उसे बताया होगा कि लूट का माल उसके डिपार्टमेंट में छुपा हुआ था और वो लोग डकैतों को पकड़ने के लिए वहां क्या तैयारी किए बैठे थे। निकी ने इस बाबत तुम्हें खबरदार किया, लेकिन किसी ने मुझे खबरदार करना जरूरी नहीं समझा। क्यों? हमने हमने कोशिश की थी। कैसे कोशिश की थी? किधर कोशिश की थी? सिल्वेरा ने व्याकुल भाव से अली शाह की तरफ देखा। हम साढ़े बारह बजे सुपर स्टोर के सामने पहुंचे थे, अली शाह दिलेरी से बोला, पर तू दिखाई ही नहीं दिया। तेरा पता ही नहीं लगा कि तू किधर से अंदर घुस गया। दोपहर को काफी भीड़ थी, भीड़ की वजह से ऐसा हो गया होगा। वही तो। लेकिन भीतर मेरी मंजिल की तो तुम्हें खबर थी, लगेज डिपार्टमेंट में क्यों नहीं पहुंचे? अली शाह ने सिल्वेरा की तरफ देखा। हम, सिल्वेरा बोला, डर गए थे। तुम लोगों के लिए तो उधर डरने वाली कोई बात नहीं थी। फिर भी पुलिस की वहां मौजूदगी की वजह से। वो कहते नहीं है कि, अली शाह हंसता हुआ बोला, चोर का दिल छोटा।
हंसता क्यों है? जीत सिंह बोला। अली शाह की हंसी को ब्रेक लगी। मैं इधर तेरे से मस्करी करने के लिए आया हूं क्या? अली शाह ने जोर से थूक निकली। चलो मान लिया कि पुलिस के डर से तुम स्टोर में दाखिल नहीं हुए। अब बोलो, निक्की की क्या प्रॉब्लम थी? क्या मतलब? सिल्वेरा बोला। वो तो सब कुछ जानती थी, उसने मुझे खबरदार क्यों नहीं किया? ब्रदर, पेपर में छपा है कि उधर क्लोज सर्किट टीवी के कैमरे लगे हुए थे। वो तस्वीर निकालते हैं, आवाज नहीं पकड़ते, जीत सिंह बोला। कई बार बिना आवाज भी अंदाजा हो जाता है कि क्या कहा जा रहा था। कैमरे के दायरे में वो जगह नहीं आती थी जहां की निकी का काउंटर था। तुम्हें कैसे मालूम? बस है मालूम किसी तरह से। निकी को इस बात की खबर नहीं होगी, वो नहीं जानती होगी कि कैमरा लगेज डिपार्टमेंट का हर हिस्सा नहीं दिखाता था। वो यकीनन जानती थी, वरना उसकी मजाल ना हुई होती सूटकेस बदलने की। क, क्या? जैसा सूटकेस मैंने उधर से लेके जाना था, उसने वैसा अखबारों की रद्दी से भरा। एक सूटकेस पहले से ही पैक करके काउंटर के नीचे छुपाकर रखा हुआ था। यानी कि बद्री से धोखे का इरादा तुम लोगों के बीच नहीं बना हुआ था। उसकी तैयारियां भी पहले से ही मुकम्मल थी। तुम जानते थे कि पुलिस को माल की खबर लग चुकी थी और अब उसको हाथ लगा पाना तुम्हारे लिए नामुमकिन हो गया था। तब तुमने कफन खसोट वाला काम किया, चोर से चोरी करने की स्कीम बनाई। निकी तुम्हारी आंखों के सामने सूटकेस कैसे बदल सकती थी? वो ही बदल सकती थी, उसी ने बदला था, और कोई ये काम नहीं कर सकता था। सिर्फ उसको मालूम था कि मैं कौन सा और कैसा सूटकेस खरीदने वहां पहुंचा था। उसने कैश मेमो काट कर मुझे पेमेंट के लिए कैशियर के पिंजरे की ओर भेजा और पीछे से सूटकेस तब्दील कर दिया। मैं पेमेंट के बाद वापस लौटा तो मुझे पैकिंग पेपर में लिपटा वो सूटकेस थमा दिखाई दिया, जो कि नोटों की जगह रद्दी अखबारों से भरा हुआ था और नोटों से भरा सूटकेस खुद कब्जा लिया। अब खबरदार जो किसी ने ये कहा कि वो उसे वहां से बाहर नहीं निकाल सकती थी। वो रकम तुम लोगों के कब्जे में नहीं आ चुकी होती तो तुम लोग यहां बैठे जश्न न मना रहे होते। तो मेरे से पीछा छुड़ाने के लिए तुम लोगों ने मेरी सुपारी ना लगाई होती। अब बोलो, माल किधर है? दोनों एक दूसरे का मुंह देखने लगे।
मैं इंतजार कर रहा हूं जवाब का। फिर दोनों ने आंखों आंखों में फैसला किया। फिर अली शाह के तेवर बदले। साले, वो आंखें निकालता हुआ बोला, किसी को टपकाने के लिए उसकी सुपारी लगाना ही जरूरी नहीं होता। अच्छा, यहां से समंदर करीब है, तेरी लाश का पता भी नहीं लगेगा। तो बेल पर छूटा हुआ है, सिल्वेरा बोला। पुलिस यही समझेगी कि तो बेल जंप करके फरार हो गया। खत्म, अली शाह बोला। ब्रदर, बहुत गलती की तूने इधर आके, अकेला इधर आके। इस बार तो तेरा पिछली बार वाला ट्रिक भी काम नहीं आने वाला। इस बार कौन यकीन करेगा तेरे पर? बद्री, मैं फिर भी तेरे को चांस देता है। अपनी खैरियत चाहता है तो चुपचाप इधर से चला जा और दोबारा कभी लौट के ना आना। चला जाता हूं, जीत सिंह बोला। That's like a good boy. मेरा माल मेरे हवाले करो, चला जाता हूं। माल को भूल जा ब्रदर, जान की फिक्र कर, वरना। अली शाह बोला। वरना क्या? वरना ये। अली शाह के हाथ में एक खंजर जैसा खतरनाक चाकू प्रकट हुआ। कैसे धोखेबाज कमीने, मतलब परस्त और यार मार लोग हो तुम। ठहर जा साले। जीत सिंह ने कट्टा निकालकर हाथ में ले लिया। उस पर झपटने को तत्पर अली शाह जैसे रास्ते में ही फ्रीज हो गया। क्या? जीत सिंह सहज भाव से बोला। अली शाह के मुंह से बोल ना फूटा। किसी ने मुझे यहां आते नहीं देखा। मेरे लिए तो लाशें समंदर के हवाले करना भी जरूरी नहीं होगा। अली शाह ने अपने एकाएक सूख आए होंठों पर जुबान फेरी। यूं तुझे रकम मिल जाएगी क्या? सिल्वेरा बोला। मिल जाएगी, जीत सिंह बोला, क्योंकि तुम दोनों के जहन्नुम रसीद हो जाने के बाद भी अभी एक नग बाकी होगा जो मुझे रकम की बाबत बताएगा। तो सात जन्म निकी तक नहीं पहुंच पाएगा। देखेंगे, नहीं पहुंच पाया तो रकम का गम खा लूंगा। लेकिन मैंने दिल से बोला था कि मैं दोबारा कभी तुम लोगों की सूरतें नहीं देखना चाहता था, लेकिन तुम्हारी करतूतों ने दिखा दी। खैर कोई वांदा नहीं, अब तो ना तुम बाकी रहोगे ना तुम्हारी सूरतें। उसने अपना कट्टे वाला हाथ ऊंचा किया, तभी भड़ाक से दरवाजा खुला और एक बदहवास चपरासी ने भीतर कदम रखा। बॉस, वो आतंकित भाव से बोला, पुलिस।
Sub inspector Gokhale Anglers Club पहुँचा। गोखले वो सब इंस्पेक्टर था जो शुरू से सुपर स्टोर की डकैती के केस में अपने सीनियर इंस्पेक्टर गोविलकर के साथ था। पुलिस को डकैतों के पीछे मृत पाए गए साथी का नाम आनन फानन मालूम हो गया था। फिर भी उसका कोई अता पता मालूम होने में तीन दिन लगे थे। अखबार में उसकी शिनाख्त की अपील छपने के तीन दिन बाद एक लड़ता, लड़का डरता झिझकता थाने पहुँचा था और आकर पूछने लगा था कि क्या अनंत गोपसे के बारे में कुछ बताने पर कोई इनाम था। तब गोखले की एक ही घुड़की से उसकी इनाम पाने की अभिलाषा हवा हो गई थी। उसने बताया था कि वो एंगलर्स क्लब में वेटर था और अखबार में छपी सूरत वहाँ के एक स्टीवर्ड से मिलती थी, जिसका नाम अनंत गोपसे था। लाश क्योंकि लावारिस जान पड़ती थी, इसलिए तब भी सरकारी मुर्दा घर में पड़ी थी। वेटर को लाश की सूरत दिखाई गई तो उसने तस्दीक की कि वो एंगलर्स क्लब के स्टीवर्ड अनंत गोपसे की लाश थी। गोखले तब खुद एंगलर्स क्लब पहुँचा तो मालूम हुआ था कि गोपसे लोअर परेल में एक किराए का मकान लेकर रहता था और मूल रूप से वो औरंगाबाद का रहने वाला था। उसने उसके एम्प्लॉयमेंट के रिकॉर्ड से उसका औरंगाबाद का पता निकलवाया था और वहाँ गोपसे की बाबत एक्सप्रेस टेलीग्राम भेजी थी, जिसका कोई जवाब ना आने पर अभी कल ही गोपसे की लाश को लावारिस करार देकर उसका अंतिम संस्कार किया गया था। हैरानी थी कि जिन लोगों के साथ वो नौकरी करता था या लोअर परेल में जिन लोगों के बीच वो रहता था, उनमें से किसी ने उसके अंतिम संस्कार में शरीक होने में कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई थी। वजह एक ही मुमकिन थी। अखबार में उसे डकैत घोषित किया गया था और वो गोली खाकर मरा था। कौन ऐसे शख्स के साथ अपना नाम जोड़ना चाहता था? डकैती की वारदात को हफ़्ता होने जा रहा था, लेकिन अभी तक गोपसे वाले एंगल से केस पर काम करने की नौबत नहीं आई थी। वजह वो शख्स था जो कि डकैती के अगले रोज स्टोर पर से गिरफ़्तार हुआ था। इंस्पेक्टर गोविलकर को पूरी गारंटी थी कि अंत पंत जीत सिंह नाम के उसी शख्स के माध्यम से केस के सारे राज खुल जाने वाले थे, जबकि ऐसा तो हुआ ही नहीं था। ऊपर से अब वो जीत सिंह जमानत पर रिहा हो गया था। लेकिन उसके अफसर को अभी भी फुल गारंटी थी कि सब किया धरा उसी का था और अगर आठ दिन का फर्दर रिमांड मिल गया होता तो वो उस कमीने के पिल्ले को मुकम्मल तौर से तोड़कर दिखा देता। उसने अपनी मोटरसाइकिल को स्टैंड पर चढ़ाकर खड़ा किया और क्लब में दाखिल हुआ। उस पर निगाह पड़ते ही एक वर्दीधारी स्टीवर्ड उसकी तरफ़ लपका। वेलकम सर, वो दांत निकालता बोला।
वेलकम, गोखले ने उसे घूरा। वर्दी नहीं दिखाई देती? देती है सर। फिर पुलिस को वेलकम कौन बोलता है? हम बोलते हैं सर। सेवा बताइए। टेलीफोन किधर है? स्टीवर्ड उसे बार के एक कोने में लगी चिट क्लर्क की मेज तक लाया। उसने वहां रखे फोन की तरफ इशारा किया। गोखले ने देखा कि फोन पर उसका नंबर लिखा था। फिर भी उसने पूछा, क्या नंबर है इसका? Two three seven nine eight eight four sir, steward बोला। इधर एक ही फोन है क्या? Yes sir. इतनी बड़ी इमारत में एक ही फोन है? इमारत में तो एक और फोन है सर, इधर बार में एक ही फोन है। दूसरा फोन कहाँ है? मैनेजर के ऑफिस में। मैनेजर जो सिल्वेरा? Yes sir. उस फोन का number two three seven four one zero nine है क्या? Yes sir. दिखाओ। स्टीवर्ड उसे ऑफिस के बंद दरवाजे पर लाया। सिल्वेरा साहब ऑफिस में नहीं है गोटिया? स्टीवर्ड ने चपरासी से पूछा। नहीं, चपरासी बोला, वो तो कब से नहीं है। अभी कोई पंद्रह बीस मिनट पहले, गोखले बोला, फोन करने तो आए होंगे। फोन करने यहां क्यों आएंगे सिल्वेरा साहब? चपरासी बोला, जब उनके फ्लैट पर ही फोन है तो। तुम तो कह रहे थे, गोखले ने स्टीवर्ड को घूरा, कि इमारत में एक ही और फोन है। ठीक कह रहा था, ऑफिस वाला ही फोन फ्लैट में भी चलता है। यानी कि पैरेलल में? Yes sir. गोखले ने आगे बढ़कर दरवाजा खोला और ऑफिस के भीतर कदम रखा। पीछे स्टीवर्ड चपरासी के कान में फुसफुसाया, दौड़ के ऊपर जा, साहब को पुलिस की खबर कर। तत्काल चपरासी बाहर को लपका। स्टीवर्ड ऑफिस के दरवाजे पर ठिठका खड़ा इंस्पेक्टर को ऑफिस टेबल पर रखे फोन का मुआयना करता देखता रहा। गोखले वापस लौटा। फोन का क्या चक्कर है सर? स्टीवर्ड उत्सुक भाव से बोला। पैरेलल फोन पर लेकर चलो। जवाब देने की जगह गोखले ने हुक्म दनदनाया। आइए। जीत सिंह को सीढ़ियों पर पड़ते ऊपर को आते कदमों की आवाज साफ सुनाई दी। मुझे कहीं छुपाओ, वो उछलकर खड़ा होता हुआ बोला, अपनी ही भलाई के लिए मुझे कहीं छुपाओ। सिल्वेरा, अगर मेरी वजह से अपने पर फोकस नहीं चाहते हो तो फौरन कुछ करो। सिल्वेरा ने एक क्षण भी नष्ट किए बिना जीत सिंह की बांह पकड़ी और उसे पिछवाड़े का दरवाजा खोलकर उसे भीतर धकेल दिया। वो दरवाजा बंद करके वापस घूमा ही था कि सब इंस्पेक्टर ने भीतर कदम रखा। उसने गोखले को तत्काल पहचाना, क्योंकि वो पहले भी दो बार गोपसे की बाबत तफ्तीश करने वहां आ चुका था।
आइए जनाब, वो जबरन अपने लहजे में मिश्री घोलता हुआ बोला, आज इतनी रात गए कैसे आए? जश्न चल रहा है क्या? गोखले बोला। ऐसा ही छे ब्रदर। छूटती नहीं है जालिम मुंह की लगी हुई, अली शाह बोला। आपकी तारीफ? गोखले बोला। ये अली शाह है, मेरे फ्रेंड हैं, करीब ही ट्राई स्टार करके बार है, उसका मैनेजर है, कभी कभी इधर आता है। एक साहब जो उठ के चले गए वो भी फ्रेंड ही होंगे। दोनों को जैसे सांप सूंघ गया। क्या उस काइया पुलिसिए को बद्री की वहां मौजूदगी की खबर थी? उठ के चले गए? फिर सिल्वेरा हिम्मत करके बोला, कौन उठ के चले गए? जिनका ये गोखले ने उस अनछुए पैक की तरफ इशारा किया जो कि जीत सिंह के लिए बनाया गया था। तीसरा गिलास है। तीसरा गिलास, सिल्वेरा हंसा। अरे नहीं ब्रदर, ये मेरा ही है। मेरे गिलास में कुछ गिर गया था, मैंने नए गिलास में अपने लिए पैक बना लिया था। गोखले ने अली शाह से परे मेज पर पड़े विस्की के एक तिहाई भरे गिलास की तरफ निगाह उठाई। मुझे तो उसमें कुछ गिरा नहीं दिखाई दे रहा, वो बोला। निकाल के फेंक दिया, सिल्वेरा पूर्ववत हंसता हुआ बोला, पर वहम हो गया, इस वास्ते नया पैक बनाया। आई सी। अभी बोला नहीं ब्रदर, इतनी रात गए कैसे आए? इधर टेलीफोन किधर है? सिल्वेरा ने साइड टेबल पर पड़े फोन की तरफ इशारा किया। क्यों? वो बोला, किधर करना मांगता है? क्या इसका number two three seven four one zero nine है? हाँ। अभी थोड़ी देर पहले इस टेलीफोन से तारदेव पुलिस स्टेशन आपने फोन किया था? मैंने या आपके दोस्त ने या किसी और शख्स ने जो यहां से उठ के चला गया? इधर तो किसी ने कोई फोन नहीं किया। किया, बराबर किया। मुखबिर बन के एक कत्ल की वारदात की खबर देने के लिए किया, मुजरिम बद्रीनाथ को गिरफ्तार कराने के लिए किया। सिल्वेरा का दिल जूते में पहुंच गया। सांता मारिया, कैसे जानता था वो पुलिसिया वो सब? कैसे मालूम? उसके मुंह से निकला। क्या कैसे मालूम? गोखले बोला। कि फोन इधर से हुआ? थाने फोन करने पर फोन करने वाले की लाइन हेल्ड अप हो जाती है, फिर एक्सचेंज से मालूम हो जाता है कि किधर से फोन आया, ऐसे मालूम। कमाल है, लेकिन इधर से तो किसी ने फोन नहीं किया। आपकी गैर हाजिरी में किया होगा। हम तो दो घंटे से इधर ही हैं। साहब, साथ आया स्टीवर्ड तत्पर स्वर में बोला, शायद नीचे ऑफिस से किसी ने किया हो।
शायद। उस संभावना में पनाह लेता सिल्वेरा बोला, ब्रदर, बिजनेस आवर्स में नीचे मेरे ऑफिस को ताला तो लगा नहीं होता। हो सकता है कोई अनऑथोराइज्ड पर्सन कोई बाहर से भटका हुआ भीड़ू उधर फोन करने के लिए घुस गया हो। साहब, चपड़ासी बोला, थोड़ी देर पहले अपना तागड़े उधर था। अच्छा। हाँ, मैंने उसे ऑफिस के दरवाजे पर दरवाजा बंद करते देखा था। तब हैंडल उसके हाथ में था, भीतर से ही निकला जान पड़ता था। मैं पूछा क्या है, तो बोला सिल्वेरा साहब को देखता था। मैं बोला सिल्वेरा साहब अपने फ्लैट में थे तो उधर से चला गया था। जरूर उसी ने उधर से फोन किया होगा, स्टीवर्ड बोला। सिल्वेरा ने असहाय भाव से गर्दन हिलाई। उसे वो सिलसिला बहुत रास आता, अगरचे कि तागड़े का नाम लिए जाने की जगह जोर किसी अनजान व्यक्ति पर होता। तागड़े कौन है? गोखले ने पूछा। साहब का मिलने वाला भेड़ू है, चपड़ासी बोला, अक्सर आता है। सिल्वेरा ने खा जाने वाली निगाहों से चपड़ासी की तरफ देखा। पूरा नाम क्या है? गोखले चपड़ासी को संबोधित हुआ। भंवरलाल तागड़े, चपड़ासी बोला। भंवरलाल, वो तो नोन बैड कैरेक्टर है। मिस्टर सिल्वेरा, ऐसे शख्स से आपका क्या वास्ता? कोई वास्ता नहीं। इसने अभी तो कहा कि वो आपका मिलने वाला भीड़ू है और वो नीचे ऑफिस में भी आप ही को ढूंढ रहा था। इसको गलत फहमी है ब्रदर, वो मेरा मिलने वाला नहीं है। तो क्यों इधर आता है? कोई कोई उसको बोला कि इधर वेटर की वेटर की वैकेंसी थी, उस वजह से आता है। नौकरी मांगने? हाँ। यानी कि सुधर गया। सुधर गया इसलिए अपने जराइम पेशा धंधे छोड़ के नौकरी करना मांगता है। मेरे को नहीं मालूम था कि वो कोई बैड कैरेक्टर था। आप ऐसे ही किसी को भी नौकरी पर रख लेते हैं क्या, बिना वेरिफिकेशन के? नहीं ब्रदर, वेरिफिकेशन करते हैं। तागड़े को भी करते? हाँ। कहां से? क्या मतलब? उसका पता बोलिए। एसआई साहब, अगर उसने नीचे से एक टेलीफोन कॉल कर भी ली तो क्या आफत आ गई? कोई आफत नहीं आ गई, बस शर्ते कि उसने बताया होता कि वो कौन बोल रहा था और कहां से बोल रहा था।
जब कोई खुद अपने आप को मुखबिर तस्लीम करता है तो वो अपना नाम पता नहीं छुपाता। पुलिस वाले अपने मुखबिरों की आइडेंटिटी को पूरी तरह से प्रोटेक्ट करके रखते हैं। कोई कथित मुखबिर अपनी आइडेंटिटी छुपा के रखता है तो उसका कोई मतलब होता है। हमें वो मतलब मालूम होना चाहिए। अब बताइए वो कहाँ पाया जाता है? पता बोलिए उसका। पता ढूंढना पड़ेगा, भारी बेचैनी महसूस करता सिल्वेरा बोला। ढूंढिए। अभी मैं गेस्ट के साथ बिजी हूँ, इनको रुखसत करके नीचे ऑफिस में जाऊंगा, पता ढूंढूंगा और फिर आपके थाने में फोन कर दूंगा। पहले ढूंढिए। भाई मैं बोला ना कि मैं अपने गेस्ट के साथ बिजी हूं। मैंने सुना, जो मैंने बोला वो आप भी सुनिए, सुनिए और समझिए। वो आदमी जितना फोन पर बोला उससे ज्यादा जानता हो सकता है, इसलिए हमें पूछताछ के लिए उसकी जरूरत है। इस मामले को आप टालने या लटकाने की कोशिश करेंगे तो मैं समझूंगा आप उसके बारे में गलत बयानी कर रहे हैं। तो मैं आगे समझूंगा कि असल में वो गुमनाम फोन कॉल पुलिस को आपने की थी या आपके गेस्ट ने की थी। तब मजबूरन मुझे आप दोनों को हिरासत में लेकर थाने ले जाना पड़ेगा। खामखा नहीं खामखा, आपके यहां से अनऑथोराइज्ड कॉल होती है तो आपके उसके आप जिम्मेदार हैं। अब या तो आप भंवरलाल तागड़े का पता बोलिए या मुझे अपनी सोच पर अमल करने दीजिए कि वो कॉल आपने की थी। मैं मैं तलाश करता हूं उसका पता, बल्कि मुझे याद ही आ गया है। ये सबसे अच्छा है। अब आपको अपने गेस्ट के पास से गैर हाजिर नहीं होना पड़ेगा। बोलिए पता। सिल्वेरा ने एक पता बोला जो कि गोखले ने नोट कर लिया। शुक्रिया, वो बोला। अब एक आखिरी सवाल और, वो भी पूछिए। आपके स्टीवर्ड अनंत गोपसे के बारे में पूछिए। वो डकैती जैसे गंभीर अपराध में शामिल था, ये जानकर आपको कोई हैरानी नहीं हुई क्या? सख्त हैरानी हुई। उसकी आपराधिक विचारधारा पर कभी आपको कोई शक नहीं हुआ क्या? नहीं हुआ। वो तो बड़ा शरीफ, गॉड गॉड फेयरिंग लड़का था। पता नहीं कैसे इतना बड़ा काम कर बैठा। जरूर बुरी सोहबत का शिकार हो गया था। कैसी बुरी सोहबत? कैसी भी, अब मैं क्या कहूं।
आप उसकी पर्सनल लाइफ के बारे में कुछ नहीं जानते क्या? नहीं, कुछ नहीं जानता। कोई खास दोस्त, कोई खास गर्लफ्रेंड? मुझे कोई जानकारी नहीं। नौजवान लड़का था, कोई तो गर्लफ्रेंड होगी। कोई बड़ी बात नहीं कि वो यहाँ उससे मिलने भी आती हो। मुझे ऐसी कोई जानकारी नहीं साहब। वो आपके स्टाफ का आदमी था। उसके अंतिम संस्कार में शामिल होने की आपकी ख्वाहिश नहीं हुई क्या? हुई, लेकिन ये ख्याल करके हवा हो गई कि असल में वो एक डकैत था। ओके, थैंक यू, अब मैं चलता हूँ। सिल्वेरा ने चैन की सांस ली। लेकिन गोखले चेतावनी भरे स्वर में बोला, आपके बताए भंवर लाल के पते में अगर कोई भेद निकला तो मेरे लौटने का इंतजार कीजिएगा सिल्वेरा साहब। गोखले वहां से रुखसत हो गया। पीछे सिल्वेरा धम से सोफे पर ढेर हुआ और रुमाल निकालकर पसीना पहुंचने लगा। फिर उसने झपट कर टेलीफोन उठाया और तागड़े के घर का नंबर डायल करने लगा। कोई नहीं उठाता। आखिरकार वो रिसीवर क्रेडल पर पटकता हुआ बोला, घर पर नहीं है कमबख्त। तुम खामखा हलकान हो रहे हो, अली शाह बोला। वो समझदार आदमी है, बात को संभाल लेगा। आखिर झूठे गवाह भी तो उसी के होने हैं। वो पुलिस को फोन कॉल की होने की हामी भर देगा तो उस पर कोई पहाड़ नहीं टूट पड़ेगा, जबकि बात सच है। सच में हमारे लॉकमैन ने रामखुश का खून किया है और सच में वो उसका चश्मदीद गवाह है। तभी दरवाजा खोलकर जीत सिंह ने बाहर कदम रखा। तुम्हारी कमीनगी का तो, वो सिल्वेरा से बोला, लगता है कोई और चोर नहीं है। सब सुन लिया, सिल्वेरा खोखले स्वर में बोला, और समझ लिया, लेकिन मैं उस पर तबसरा करने के लिए यहां नहीं रुकना चाहता। बहरहाल मुझे माल की बाबत अपना फाइनल जवाब दो। बद्री, तुझे तेरा हिस्सा मिल जाएगा। हाथ आया माल वैसे का वैसा कहीं पड़ा है। अभी हमें नहीं मालूम कि कुल रोकड़ा कितना है, लेकिन हम उसे तेरे सामने गिनने को तैयार हैं ताकि तू अपना हिस्सा चौकस कर सके। गिनने की कोई जरूरत नहीं, वो जितना भी है मेरा हिस्सा है। हमारे में ये फैसला पहले ही हो चुका है कि कोई सा एक सूटकेस मेरा हिस्सा है। तू मूर्खों जैसी बात कर रहा है बद्री। सूटकेस तेरे हाथ किधर आया? निकी सूटकेस तब्दील करने को राजी नहीं होती या वो अपने काम में कामयाब ना होती तो किधर रखा था तेरा हिस्सा? तू डकैत साबित ना हो सके और सजा पाने से बच जाए तो भी किधर रखा है तेरा हिस्सा? सब कुछ खो चुका कोई शख्स जो बाय चांस बचा है उसके टोटल पोजीशन का दावा कैसे पेश कर सकता है?
जीत सिंह लाजवाब हो गया। मुझे इस बात का खामियाजा हासिल होना चाहिए। फिर वो पूरी ढिठाई से बोला कि तुम लोगों की धोखाधड़ी और यार मारी की वजह से गिरफ्तार सिर्फ मैं हुआ और पुलिस के हाथों हफ्ता भर मुतवातर मार सिर्फ मुझे लगी। मैं छूटा तो तुम लोगों ने मेरी सुपारी लगा दी। अभी यहां भी ये भेड़िया चाकू लेकर मेरे पर झपटने वाला था। ऊपर से तुम लोग सिर्फ इसलिए सेफ हो क्योंकि मैं खामोश हूं। मैं जुबान खोलूंगा तो तुम दोनों और तुम्हारी वो डॉल तीनों जेल में होंगे, हम सब के सब अंदर होंगे, तो फिर कौन किससे हिस्सा बटाएगा? सिल्वेरा ने जवाब नहीं दिया। कई क्षण वातावरण में बड़ा बोझिल सन्नाटा छाया रहा। तू क्या चाहता है? आखिर सिल्वेरा बोला। आधा हिस्सा मुझे दो, जीत सिंह बोला। आधा तीनों आपस में बांटो। बदले में तू हमारी बाबत खामोश रहने की गारंटी करता है क्या? तुम फिर मेरे कत्ल की कोशिश से बाज आने की गारंटी करते हो क्या? हाँ। तुम्हारी हामी में इसकी और निक्की की हामी शामिल है क्या? शामिल है, अली शाह बोला। तुम्हारी हामी मैंने सुन ली, निक्की का क्या कहते हो? वो हमारे से बाहर नहीं जा सकती, सिल्वेरा बोला। हम जो फैसला करेंगे वो उसे कबूल होगा, मैं गारंटी करता हूं। ठीक है फिर निकालो मेरा हिस्सा। यहां कहां निकालें? मैं बोला बोला ना कि माल कहीं महफूज पड़ा है, बरामद करो वहां से। टाइम लगेगा, कल शाम तक हम। मुझे आज ही रात माल चाहिए। ऐसी जिद की वजह क्या है? मुझे रोज सुबह पुलिस की हाजिरी भरने का हुक्म हुआ है। मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं, मैं अपना हिस्सा लेकर फरार होना चाहता हूं। ऐसा है तो अर्ली मॉर्निंग इधर आ जाना। या अली शाह बोला, सुबह तक सुबह तक इधर ही ठहर। मुझे दोनों काम नामंजूर है, जीत सिंह बोला। तो फिर कैसे बीतेगी? हम तो तेरे यहां आ नहीं सकते, किसी ने देख लिया तो गजब हो जाएगा। जो तार अब तक नहीं जुड़ा वो तब जुड़ जाएगा, अली शाह बोला। तो फिर? जीत सिंह बोला। दोनों सोचने लगे। तू ऐसा कर ब्रदर, आखिरकार सिल्वेरा बोला, किसी होटल में चला जा। फिर? जीत सिंह बोला, होटल जैसी पब्लिक प्लेस में तेरे को कोई खतरा भी नहीं होगा।
मैं बोला, फिर? फिर क्या? फिर जब हमारा दाव लगेगा, हम अपनी सीक्रेट प्लेस से माल निकालेंगे और तेरे पास पहुंच जाएंगे। तुम ये और निकी। निकी किस वास्ते? ताकि मेरे को एतबार आ सके कि तुम्हारी हाँ में उसकी हाँ है, ताकि उसे एतबार आ सके कि हिस्से एग्रीमेंट के मुताबिक हुए थे। ऑल राइट, मैं ये और निकी, अब ठीक है? ठीक है, होटल की बाबत मैं सुबह तुम्हें फोन पर खबर कर दूंगा। सुबह नहीं, पहुंचते ही। वो किस लिए? ताकि माल निकालने के मामले में अगर हमारा दाव फौरन लग जाए तो हम फौरन तेरे पास पहुंच सकें। लेकिन बद्री, जितनी जल्दी माल तेरे हाथ आएगा उतना ही ज्यादा वक्त तेरे पास फरार होने के लिए होगा। ठीक है, आधे घंटे में यहां खबर पहुंच जाएगी कि मैं कौन से होटल में हूं। गुड। जीत सिंह उठ खड़ा हुआ। एक रिक्वेस्ट है बद्री। क्या? अब इधर से मन साफ करके जा, हम तेरे गुनाहगार हैं, लेकिन अब जो हो रहा है तेरी पसंद से हो रहा है। वो खामियाजा करके जो तू बोला वो भी तेरे को हासिल हो रहा है। अब इधर से दोस्त की तरह रुखसत हो। ठीक है, ठीक है, तो अपना ड्रिंक खत्म कर जिसे तूने छुआ भी नहीं। जीत सिंह ने विस्की का गिलास उठाया और एक ही सांस में उसे खाली कर दिया। जाता हूं, फिर वो बोला। सिल्वेरा ने उठकर बड़ी गर्मजोशी से उससे हाथ मिलाया। अली शाह ने भी। जीत सिंह इमारत से यूं बाहर निकला जैसे किसी भी क्षण उसे अपने पर आक्रमण होने की आशंका हो। वैसी ही सावधानी उसने मेन रोड पर पहुंचकर गाइलो की टैक्सी में सवार होने में बरती। टैक्सी वहां से रवाना हुई। पीछे क्या हुआ बाप? गाइलो उत्सुक भाव से बोला। बहुत कुछ हुआ, जीत सिंह बोला। जान जाते जाते बची, गिरफ्तार होते बचा। गिरफ्तार होते भी? हाँ, उधर एक महाशियाना पुलिस वाला पहुंच गया। ऊपर से था भी तारदेव थाने का ही। मेरे को उधर देख लेता तो बेड़ा गर्क हो जाता, किस्मत ने ही बचाया। ओ, अब किधर चलूं? किसी ऐसे होटल में चल जिसमें मेरे जैसे थर्ड क्लास आदमी की समाई हो सके। रात होटल में काटने का है क्या? हाँ। वजह है? कोई वजह? अभी छोड़ वो किस्सा, नशे से मेरा माथा भन्ना रहा है।
नागपाड़ा चलता है। उधर अलेक्जेंड्रा सिनेमा के करीब एक होटल है राजदीप करके, तेरे को माफिक आएगा। टैक्सी राजदीप पहुंची। कुछ रोकड़ा दे बाप, गाइलो बोला, मैं तेरे वास्ते रूम फिट करके आता है। जीत सिंह ने उसे नोटों की दो गड्डियों में से एक सौंप दी। ये क्या? गाइलो सक पकाया। रख ले होटल का किराया, तेरी टैक्सी का भाड़ा, सब इसमें, सिवाय तेरे एहसान के, जिसका बदला रोकड़े से नहीं चुकाया जा सकता। क्या बोलता है बाप? बहुत थोड़ी देर का साथ था मेरा और एंजो का, पर उतने से भी हमारे में भाइयों जैसा प्यार और भाईचारा बन गया था। मुझे उसकी मौत का गम है। क्या किस्सा ले बैठा बाप? तू मेरे को मिला, मेरे को लगा एंजो मिल गया। बाप, तू जज्बाती हो रहा है, तू नशे में जज्बाती हो रहा है। अब जा। पर ये ये रोकड़ा हराम का माल है, समझ ले आधा आधा बांट लिया। मैं नहीं समझना मांगता, पर तू बोलता है तो ठीक है। वो चला गया। दरवाजे पर निरंतर पड़ती दस्तक ने जीत सिंह को सोते से जगाया। उसने बेड स्विच ऑन करके कमरे में रोशनी की और वॉल क्लॉक पर निगाह डाली। दो बजने को थे। वो बिस्तर से निकला। सिरहाने के नीचे से कट्टा निकालकर उसने हाथ में ले लिया और फिर उस हाथ को पीठ पीछे छुपाए दरवाजे पर पहुंचा। खाली हाथ से उसने चिटकनी गिराई और दरवाजा खोला। चौखट पर निक्की देसाई खड़ी थी। जीत सिंह ने देखा उसके चेहरे पर हवाइयां उड़ रही थी। तुम? उसके मुंह से निकला। जवाब देने की जगह उसने जीत सिंह को एक तरफ धकेला और कमरे में घुस आई। उसने खुद ही दरवाजा बंद करके उसकी चिटकनी चढ़ाई और उसके साथ पीठ लगाकर हांफने लगी। क्या हुआ? जीत सिंह बोला, इतनी रात गई यहां कैसे? पता कैसे जाना? उधर सिल्वेरा के पास मेरे सामने तुम्हारा फोन आया था। फिर तो मेरे जाते ही उसने तुम्हें वहां बुला लिया होगा। हाँ, वही कुछ हुआ जिसकी वजह से तुम अपने वजूद मौजूद हाल को पहुंची हो। हाँ, उधर कुर्सी पर आराम से बैठो और फिर बताओ कि क्या हुआ। दरवाजे से हटकर वो कुर्सी पर ढेर हो गई। जीत सिंह उसके सामने पलंग पर नीचे पांव लटकाकर बैठ गया। कट्टा उसने दाईं जांघ के नीचे दबा लिया। क्या हुआ? वो बोला।
दोनों में झगड़ा हो गया, बहुत जोर का। अली शाह को तुम्हें आधा हिस्सा देना कबूल नहीं था। सिल्वेरा कहता था और कोई चारा नहीं था। बोलता था तुम्हें पहले ही बहुत धोखा दिया जा चुका था, अब और धोखा देने का अंजाम सबको जेल पहुंचा सकता था। मेरी कोई पूछ ही नहीं थी। अली शाह की जिद थी कि उसे एक तिहाई हिस्सा दिया जाए, क्योंकि तुम्हारे नए दखल से पहले यही तय हुआ था, और बाकी के दो तिहाई हिस्से को मैं और सिल्वेरा जैसे जी में आए बांटे। यही तकरार इतनी बढ़ गई कि दोनों में हाथापाई हो गई। मेरे पहुंचने पर ही फुल टोन थे, ऊपर से और पी रहे थे। नतीजा ये हुआ कि नशे में ताव खाकर अली शाह ने सिल्वेरा का खून कर दिया। अरे, ये लंबा चाकू निकालकर पता नहीं कहां घोंपा कि बेचारे को दूसरी सांस नहीं आई। मैं फौरन भाग ना खड़ी हुई होती तो अली शाह जरूर मुझे भी मार डालता। कमाल है, अब वो अकेला सारा माल हड़प जाने की फिराक में है। कहां से हड़प जाने की फिराक में है? कहां है माल? धारावी में। वहां कहां? काला किला में। वो लक्ष्मी बाग के बाजू में एक इलाका है, वहां एक पुराना कब का खाली पड़ा गोदाम है जिसकी चाबी अली शाह के पास है। उस गोदाम के ऑफिस में है माल। और कोई जगह नहीं सूझी माल छुपाने की? तब सबको वही सेफ जगह लगी थी। बुधवार को तुम्ही ने अपने डिपार्टमेंट में सूटकेस बदले थे ना? ये भी कोई पूछने की बात है, और कौन बदलता? पहले से मालूम था कि वहां फिट टीवी कैमरा तुम्हारे काउंटर तक नहीं पहुंचता था। हाँ, कैसे? एक तो उसके एंगल से ही, दूसरे बहाने से नीचे सिक्योरिटी ऑफिस में गई जहां की कैमरे का कमाल मैंने टीवी मॉनिटर पर देखा। यानी कि सूटकेस बदलना कोई मुश्किल काम साबित नहीं हुआ। जरा भी नहीं। मुश्किल साबित होता तो भी ये काम तो मैंने हर हाल में करना ही था। कैमरा तुम्हारा काउंटर नहीं दिखाता था, फिर भी इंस्पेक्टर गोविलकर को उसे खरोंच वाले सूटकेस की खबर थी जिसे मैंने पहले पसंद किया था। कैसे थी? मैंने की थी। क्यों? मुझे हुक्म था नोटों वाला सूटकेस उठाने, वहां पहुंचे शख्स की हर हरकत की रिपोर्ट करने का। चुप रहती तो क्या फायदा होता? टीवी कैमरा की वजह से तुम्हारे दर्शन तो सबको पहले ही हो चुके थे। मैं चुप रहती तो छोड़ो, माल बाहर कैसे निकाला? क्या वांदा था? वो लगेज डिपार्टमेंट है, भूल गए। उधर से एक बड़ा सा बैग लिया, उसकी अपने नाम कैश मीमो काटी, सूटकेस में से माल उसमें ट्रांसफर किया और शाम को छुट्टी होने पर बैग झुलाती वहां से निकल गई। इजी। कमाल है। एक तो मैं सेक्शन की इंचार्ज, ऊपर से पुलिस की तरफ, यानी कि डकैतों को फंसाने की उनकी स्कीम का ही एक हिस्सा। मेरे पर कौन शक करता? वो बैग अब काला किला के एक गोदाम में है क्या? हाँ, तुम मेरे साथ चलो तो हम बैग वहां से निकाल सकते हैं। तुम्हें गोदाम के ऑफिस का और फिर स्टील की एक अलमारी का ताला खोलना होगा, जो कि तुम्हारे लिए चुटकियों का काम होगा। बैग क्या अभी भी वहां रखा होगा? अब तक तो अलीशाह बैग लेकर कब का वहां से जा चुका होगा। ऐसा नहीं हो सकता। क्यों? उसके पीछे पुलिस है। पुलिस है? वो कैसे? सिल्वेरा के ऑफिस के चपरासी गोटिया ने पहले मुझे और फिर अली शाह को वहां से भागते देखा था। वो फौरन ऊपर पहुंचा था, जहां उसने सिल्वेरा की लाश पड़ी देखकर शोर मचा दिया गया। फौरन पुलिस को कॉल लगाई गई थी। अब पुलिस अली शाह के पीछे है, इसलिए वो सीधे धारावी का रुख करना अफोर्ड नहीं कर सकता, क्योंकि यूं तो वो जान और माल दोनों से जाएगा। देख लेना, जब तक उसे गारंटी नहीं हो जाएगी कि वो पुलिस की निगाहों में नहीं था, वो गोदाम का रुख नहीं करेगा। हम अभी भी उससे पहले वहां पहुंच सकते हैं। क्या करेंगे वहां पहले पहुंचकर? मेरे औजार तो तुमने कूड़ेदान में फेंक दिए, अब क्या मैं फूंक मारकर ताले खोलूंगा? तुम कोई ना कोई जुगत कर लोगे। ना कर सका तो? तो हम वहां छुपकर अली शाह के वहां पहुंचने का इंतजार करेंगे। जब बैग उसके काबू में आ जाए तो उसको तुम उससे छीन लेना। जब मैं ऐसी कोशिश करूंगा तो जो चाकू उसने सिल्वेरा को घोंपा वो मुझे भी घोंप देगा। बच्चे मत पढ़ाओ, तुम्हारे पास गन है। कैसे जाना? अभी एक झलक आंखों से देखी, पीछे सिल्वेरा ने बताया। जीत सिंह ने जांग के नीचे से कट्टा निकाला। देसी कट्टा है, वो बोला, सिर्फ दो फायर कर सकता है। एक भी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसकी तुम्हारे पास मौजूदगी की दहशत ही काफी होगी अली शाह के लिए। फिर भी जरूरत पड़ेगी तो एक ही फायर काफी होगा।
दूसरा तुम्हारे लिए बचा के रख लूंगा। मेरे पर तुम्हारा गुस्सा नाजायज है। मैंने वही किया जो मुझे करने को कहा गया। फिर जब तुमने सिल्वेरा को बख्श दिया, अली शाह को बख्श दिया, तो मुझे क्यों नहीं बख्श सकते? मैंने वारदात के बाद तो कुछ नहीं किया, उन्होंने तो बाद में भी किया। जमानत पर छूटते ही तुम्हारी सुपारी लगा दी, फिर गिरफ्तार कराने की कोशिश की, फिर अली शाह चाकू लेकर झपटा। सब जानती हो, वहां पहुंच के जाना, उन दोनों की तकरार के दौरान जाना। हम्म, अब बोलो क्या कहते हो? वही कहता हूं जो तुम कहलाना चाहती हो। क्या? चलता हूं। निकी ने चैन की मील लंबी सांस ली। ये है गोदाम, निकी फुसफुसाई। जीत सिंह ने सिर उठाकर गोदाम की टूटी फूटी काली पड़ चुकी इमारत पर निगाह डाली। टैक्सी पर वो उस इलाके में पहुंचे थे। उन्होंने टैक्सी जानबूझकर परे छोड़ दी थी और फिर दबे पांव वहां तक पहुंचे थे। औजारों के नाम पर जीत सिंह के पास एक पेचकस, एक छोटी सी हथौड़ी और दो तार के टुकड़े थे। यहां तो एकदम सन्नाटा है, जीत सिंह बोला। दरवाजे तक चलो, असलियत वहां से सामने आएगी। अगर दरवाजे का ताला खुला हुआ तो ठीक है। दोनों दो सायों की तरह चलते हुए दरवाजे तक पहुंचे। खुला है, निकी उत्तेजित भाव से बोली। वो भीतर है। क्या जरूरी है? क्या पता आके चला गया हो। ऐसा होगा तो अलमारी खुली होगी, ऑफिस का दरवाजा भी खुला होगा। क्यों? अरे अपना मतलब हल हो जाने के बाद वो उन्हें बंद करने की जहमत क्यों करेगा? ऑफिस किधर है? आओ। जीत सिंह ने कट्टा निकालकर हाथ में ले लिया और निकी के पीछे गोदाम में कदम रखा। यहां रोशनी नहीं है, जीत सिंह फुसफुसाया। है, लेकिन जलाना ठीक नहीं होगा। निकी भी वैसे ही फुसफुसाई। वो भीतर हुआ तो उसे खबर लग जाएगी। वो तो ठीक है, लेकिन अगर अंधेरे का फायदा उठाकर वो ही हमारे पर झपट पड़ा तो? इतना अंधेरा नहीं है, खुले दरवाजे से कुछ रोशनी भीतर आ रही है। इसका फायदा उसे भी तो पहुंच सकता है। वो हमारी आमद की बाबत जान सकता है, लेकिन वो फासले से वार नहीं कर सकता। तुम कर सकते हो। आओ चलो। मुझे नहीं जच रहा। क्या नहीं जच रहा? अंधेरे में यूं कदम रखना मौत के मुंह में कदम रखना है। तुम पागल हो। अली शाह को मालूम है तुम्हारे पास कट्टा है। चाकू लेकर तुम पर झपटने की उसकी मजाल हो सकती है। अंधेरे में हो सकती है। इस दौरान उसने वहीं से कोई गन भी मुहैया कर ली हो सकती है।
अरे, उम्मीद करो कि इधर वो नहीं होगा, फिर हम ही बैग लेके चलते बनेंगे। अभी तो तुम कह रही थी कि दरवाज़ा खुला था, इसलिए वो भीतर होगा। मैंने उम्मीद करने को ही तो बोला है। भीतर आवाजाही के लिए एक ही दरवाज़ा है क्या? हाँ। हम यहीं रुकते हैं। क्या मतलब? वो भीतर होगा तो भीतर ही तो बैठा नहीं रहेगा। इधर पहुंचेगा तो देख लेंगे, बाहर से आएगा तो भी देख लेंगे, आगे जा चुका होगा तो बात हो गई खत्म। तुम इतना लंबा इंतज़ार कर सकते हो? मैं औरत हूँ, मेरे से नहीं रहा जाता। मुझे मालूम होना चाहिए कि बैग भीतर है या नहीं। मुझे मालूम होना चाहिए कि दौलत मेरे करीब है या मेरे से हमेशा के लिए दूर चली गई है। जीत सिंह खामोश रहा। ठीक है, भाड़ में जाओ, मैं खुद देखती हूँ। तत्काल वो आगे बढ़ चली। जीत सिंह हिचकिचाता सा उसके पीछे बढ़ा। वो गोदाम के पृष्ठ भाग में बने बंद कमरे के दरवाजे पर पहुँची। उसने आँखें फाड़ फाड़ कर दरवाजे की तरफ़ देखा। अरे, उसके मुँह से निकला, यहाँ तो ताला लगा हुआ है। क्या मतलब हुआ इसका? इसका एक ही मतलब हो सकता है। क्या? वो हमारे आगे आगे ही यहाँ पहुँचा था। उसने अभी बाहरला दरवाज़ा खोला ही था कि उसे हमारी आहट मिल गई थी और वो फ़ौरन इधर उधर हो गया था। फिर तो वो किसी भी घड़ी हमारे सिर पर आ धमक सकता है। तुम कट्टा मुझे दे दो और खुद ताला खोलो। वो पास भी फटका तो मैं उसे शूट कर दूँगी। खुले दरवाजे के पास जाकर खड़ी हो। क्या मतलब? वो बाहर कहीं नहीं है तो तुम्हें आता दिखाई देगा, तब मुझे सावधान कर देना। कैसे? कैसे भी, दरवाज़ा को होले से खटखटाकर, मुझे पुकार कर या मेरे करीब आकर। लेकिन अब जाओ। लेकिन मैं कहती हूँ कि अब जा भी चुको, जीत सिंह एकाएक कर्कश स्वर में बोला। वो घूमी और भागी कदमों से आगे बढ़ चली। जीत सिंह उसे जाता देखता रहा। वो खुले दरवाजे के करीब पहुंचकर उसके करीब दीवार के साथ जा लगी तो उसने घूमकर ताले की तरफ़ तवज्जो दी। ताला उसे मामूली लगा और साबित भी हो गया कि मामूली था, जबकि दो मिनट में उसने उसे खोल लिया। उसने दोनों पल्लों को धक्का देकर पूरा खोला, एक कदम भीतर डाला और फिर स्विच बोर्ड तलाश करने के लिए दीवार टटोलने लगा। तभी जैसे उस पर गाज गिरी, उसके घुटने मुड़े और वो रेत के बोरे की तरह भर भराकर धराशायी हुआ। चेतना लुप्त होने से पहले उसके जहन से सिल्वेरा की आवाज़ टकराई, well done my dear doll, well done.
टेलीफोन की निरंतर बजती घंटी की आवाज़ से पुरसुमल की नींद टूटी। उसने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठाया और कान से लगा लिया। उसके पहलू में लेटी सुष्मिता कुन मुनाई और फिर करवट बदलकर सो गई। पुरसुमल ने टेलीफोन के करीब पड़ी ल्यूमिनस डॉयल वाली टाइम पीस पर निगाह डाली तो पाया कि साढ़े तीन बजने को थे। हेलो, वो दबे स्वर में माउथ पीस में बोला, कौन? शुक्र है बॉस की फोन आपने उठाया, मैडम ने नहीं उठाया। उसे नवलानी की आवाज़ सुनाई दी। साईं, पुरसुमल झुंझलाया, इतनी रात गई क्यों फोन लगाया? बॉस, आपके लिए एक ऐसी खबर है जो इंतज़ार नहीं कर सकती। ऐसा क्या? हाँ, पास मोबाइल ना होता तो किस्सा ही खत्म हो गया होता। बात क्या है? हमारा सब्जेक्ट मौत की कगार पर खड़ा है। क्या? यहाँ धारावी में एक उजड़ा हुआ गोदाम है, जिसके वीरान ऑफ़िस में वो एक कुर्सी से बंधा हुआ है और उसकी गोद में एक टाइम बम रखा है, जो कि पाँच मिनट में फूटने वाला है। झूले लाल, किसने किया ऐसा? उसके डकैती के साथियों ने, जिनमें कि अब एक औरत का इजाफा हो गया है। वो सब अभी अभी गोदाम से गए हैं और गोदाम वाली सड़क से अगली सड़क पर खड़ी एक कार में जा बैठे हैं। उनकी धमाका सुन के जाने की मंशा मालूम होती है। बम क्यों? जब वो कब्जे में था तो वैसे ही क्यों नहीं मार डाला? बम बहुत ताकतवर है। ज़रूर नहीं चाहते होंगे कि लाश की शिनाख्त हो पाती। और वो फरार समझा जाता। हाँ बॉस, जल्दी बोलिए मेरे लिए क्या हुक्म है? क्या तुम उसे बचा सकते हो? हाँ मैं उसके सिरहाने ही तो खड़ा हूँ। मैं बम को डिफ्यूज कर सकता हूँ। तो करो। बॉस, ये फैसला मैं खुद भी कर सकता था, लेकिन मैंने ये सोचकर आपको खबर करना ज़रूरी समझा कि उसकी मौत आपके लिए मुफीद साबित हो सकती है। यूँ फसाद की जड़ ही उखड़ सकती है। पुरसोमल ने एक सावधान निगाह सुष्मिता की तरफ़ डाली। क्या वो सो रही थी या आँखें बंद किए सब सुन रही थी? मैं ऐसा नहीं चाहता, वो बोला। वो आदमी आपका खून कर सकता है, वो आपकी बीवी को विधवा देखना चाहता है। फिर भी मैं ऐसा नहीं चाहता। वजह? तुम्हारी समझ में नहीं आएगी, लेकिन यकीन जानो कि आज के बाद सब ठीक हो जाएगा। क्या सब ठीक हो जाएगा? वो तुम नहीं समझोगे। ठीक है, जैसी आपकी मर्ज़ी। और तुम अपनी असाइनमेंट को खत्म समझो। जी, Call off the operation. You have done the job well, thank you. कल अपना फाइनल बिल भेज देना। पुरसूमल ने रिसीवर वापस क्रेडल पर रख दिया। नवलानी ने मोबाइल जेब में रखा और सबसे पहले बम की तरफ आकर्षित हुआ। उसने उसे कुर्सी के साथ बुरी तरह जकड़े पड़े जीत सिंह की गोद में से उठाया और सबसे पहले उसकी घड़ी रोकी। फिर उसने बड़ी दक्षता से उसकी दो तारें खींची। आखिर में घड़ी और डेटोनेटर को बम से अलग किया और तीनों चीजों को मेज पर डाल दिया। जीत सिंह की गोद में पड़ा कट्टा उठाकर भी उसने मेज पर डाला। जीत सिंह के मुंह पर पट्टी बंधी हुई थी, केवल आंखें खुली थी, जिनसे वो बितर बितर सब नजारा कर रहा था। नवलानी ने उसके मुंह की पट्टी खोली और मुंह में ठूसा रुमाल बाहर निकाला। कौन हो भाई? जीत सिंह हाफता सा बोला। कट्टा तुम्हारा है क्या? उसके बाकी बंधन खोलने की कोशिश करता वो बोला। हाँ। तभी गोद में रख गए तुम्हारा मुंह चिढ़ाने के लिए। तुम कौन हो? समझ लो कि एक खुदाई फरिश्ता जो खास तुम्हारी मदद के लिए आसमान से उतरा। भगवान को मानते हो ना? हाँ। तो शत शत प्रणाम करो उसे जिसने तुम्हें निश्चित मौत से बचाया। तुमने बचाया, मेरे लिए तो तुम ही भगवान हो। मैं वो अकिंचन हूं, तुम्हें बचाने के लिए भगवान ने जिसे अपनी पावर्स डेलीकेट की। तुम फोन पर किसी से बात कर रहे थे, उसी के कहने पर तुमने बम डिफ्यूज किया। मेरी जान बचाने का हुक्म तुम्हें किसने दिया? नाम सुनोगे तो यकीन नहीं करोगे, इसलिए छोड़ो ये किस्सा। तुम सब कुछ जानते हो, तुम ये भी जानते हो कि मेरी ये गत किन लोगों ने बनाई। तुम कब से मेरे पीछे लगे हो? क्यों लगे हो? हो कौन तुम? अरे अरे, एक साथ इतने सवाल, जवाब दो। हाथ खोल दिए मैंने तुम्हारे, अब पांव खुद खोल लेना। नवलानी वहां से रुखसत हो गया। गोदाम से दूर अंधेरे में एक मारुति वैन खड़ी थी। उसमें आगे ड्राइविंग सीट पर अली शाह मौजूद था और उसके पहलू में जो सिल्वेरा बैठा हुआ था। पिछली सीट पर निकी देसाई पसरी पड़ी थी। उसके पैरों के करीब नोटों से भरा बैग पड़ा था। तीनों के चेहरे पर परम संतुष्टि के भाव थे। तूने बढ़िया काम किया निकी, सिल्वेरा पीछे घूमकर उसकी तरफ देखता हुआ बोला। बहुत बढ़िया हैंडल किया अपने लॉकमैन को।
महाहरामी था साला, निकी मुंह बिगाड़ कर बोली। बार बार साबुन की तरह हाथ से फिसल जाता था। हे भगवान, कितनी हुज्जत की कमीने ने अंधेरे में कदम रखने में। एक बार तो ये भी लगा कि सब छोड़ छाड़ के चल ही ना दे। फिर उसकी मर्दानगी को ललकारा और औरत औरत होने को हाईलाइट किया तो कहीं जाकर हिला। मैंने सिल्वेरा का खून कर दिया, अली शाह बोला। ये कहानी भी उसे आराम से हजम हो गई थी क्या? जब मैंने इतना high tension song and dance drama पेश किया था तो क्यों ना होती। हजम हो गई थी तभी तो हिला था मेरे साथ चलने को। You did a great job honey, Silvera बोला। उसने अपनी कलाई घड़ी पर निगाह डाली। उसकी गाड़ी छूट क्यों नहीं रही? छूटेगी, अलीशा विश्वास के साथ बोला, अभी छूटेगी। दो मिनट ऊपर हो गए हैं। पांच मिनट तक की कमी पेशी चलती है। आनन फानन काबू में किया बम है ना? ऐसा तो नहीं कि फूटे ही नहीं, निकी बोली। नहीं नहीं, ऐसा कहीं होता है क्या? टाइम बम के मामले में अपने दराब शाह की कारीगरी आज तक फेल नहीं हुई। फिर खामोशी से पांच मिनट और गुजरे। कुछ गड़बड़, आलिशा अलीशा होंठों में बुदबुदाया। There has to be a first time for everything, Silvera बोला। दराब शाह की कारीगरी फेल होने की पहली बार लगता है आज हो गई। जाके देखना पड़ेगा, अलीशा अपनी ओर का दरवाजा खोलता हुआ बोला। आओ। आता तो हूं, सिल्वेरा बोला, लेकिन क्या ये ठीक होगा? क्या मतलब? हम बम चेक करने जा रहे हैं ना? हाँ। वो हमारे मुंह पर फूटा तो? ऐसा नहीं होगा, दस मिनट ऊपर हो चुके हैं, अब तक फूटना होता तो फूट लिया होता। तो उसको फिर सेट करेगा? हो सका तो, नहीं तो गला काट दूंगा साले का, या गोली मार देंगे, क्योंकि कट्टा तो वही है जो तू उसका मुंह चिढ़ाने के लिए बम के ऊपर ही रख आया था। हाँ, बहरहाल हमारा ये अरमान पूरा होने से रह जाएगा कि पुलिस ये समझे कि वो बेल जंप करके भाग गया। आओ चलो अब। दोनों कार से निकल आए। चौकस बैठना पीछे, अलीशा निक्की से बोला, माल है तेरे पास। फिक्र ना करो, निक्की बोली। मन ही मन वो अलीशा को सौ गालियां दे रही थी, जो कि वेन की चाबी इग्निशन से निकालकर साथ ले जा रहा था।
दोनों गोदाम के दरवाजे पर पहुँचे। वहाँ पूर्ववत सन्नाटा था। दोनों भीतर दाखिल हुए और सावधानी से चलते हुए ऑफ़िस के दरवाजे पर पहुँचे। अलीशाह ने बिजली का स्विच ऑन किया। रोशनी में उसकी निगाह कुर्सी पर पड़ी। कुर्सी खाली थी और बम खाली कुर्सी के सामने मेज पर बिखरा पड़ा था। दोनों भौचक्के से एक दूसरे का मुँह देखने लगे। कहाँ गया? फिर एक साथ दोनों के मुँह से निकला। यहाँ गया। पीछे से आवाज़ आई। आवाज़ पहचान कर ही दोनों के प्राण काँप गए। उनकी घूमकर पीछे देखने की हिम्मत नहीं हुई। अलीशाह पेट में गोली मारने का स्पेशलिस्ट था। जीत सिंह बोला, इसलिए लगता है पेट में ही गोली खाना चाहता है। सिल्वेरा साहब की भी ऐसी ही तमन्ना है। तो मैं करूँ अपना काम? गोली चलाऊं क्या? दोनों जैसे स्लो मोशन में घूमे और उन्होंने हाथ में कट्टा लिए सामने खड़े जीत सिंह पर निगाह डाली। बद्री, सिल्वेरा होंठों पर ज़ुबान फेरता बोला, आई कैन एक्सप्लेन. क्या एक्सप्लेन करेगा कमीने? मुझे अली शाह ने बहकाया, मजबूर किया कि मैं ऐसा क्या? हाँ, I swear by Saint Francis. संतों की गवाही की ज़रूरत नहीं, मुझे तेरी बात पर यकीन है। सिल्वेरा ने चैन की सांस ली। इसीलिए तो अली शाह से पाँच सेकंड ज़्यादा जिएगा। उसने पहले अली शाह को और फिर सिल्वेरा को शूट कर दिया और खाली कट्टे को पोंछकर वहीं डाल दिया। फिर जहाँ जहाँ उसके हाथ लगे होने की संभावना थी, उसने हर उस जगह को रगड़ कर पहुँचा। आखिर में उसने अली शाह को जेब से उसका कमानीदार चाकू बरामद किया और बत्ती बुझाकर वहाँ से बाहर निकल पड़ा। वो जानता था निकी ने करीब ही कहीं होना था। वो दबे पाँव उसकी तलाश में जुट गया। गोदाम से दूसरी सड़क पर उसे तन्हा खड़ी मारुति वैन दिखाई दी। नीम अंधेरे में भी उसने उसकी पिछली सीट पर बैठी निकी को पहचान लिया। सामने से वैन की तरफ़ बढ़ने की जगह वो उस सड़क से और आगे निकल गया और परली सड़क का घेरा काटकर फिर वैन वाली सड़क पर वैन के पृष्ठ भाग में पहुँचा। उसने एक झटके से वैन का पिछला दरवाज़ा खोला और निकी की बगल में जा बैठा। क्या? वो खूंखार लहजे से बोला। उस पर निगाह पड़ते ही निकी के चेहरे से यूँ खून निचड़ा कि चेहरा कागज़ की तरह सफ़ेद हो गया। फिर उसकी आतंकित निगाह उस पर से भटक कर सामने सड़क की तरफ़ उठी। वो नहीं आने वाले, जीत सिंह बोला। दोनों गोदाम में मरे पड़े हैं। ऐन उसी जगह पर जहाँ तू मेरी लाश के परखच्चे उड़ते होने का तसव्वुर कर रही होगी। उसने फटी फटी आँखों से जीत सिंह की तरफ़ देखा।
अब कुछ बोल तो सही। तो, तो तुम तुम वो घिघियाई, बैग ले लो और मेरी जान बख्श दो। जिंदगी में अपने साथियों का इतना बढ़िया साथ दिया, अब मौत में उनका साथ नहीं दोगी क्या? मामा माफ कर दो। मुझे तो किसी ने माफ नहीं किया। मैं मैं मरना नहीं चाहती। मैं मरना चाहता था क्या? मुझे औरत जान के माफ कर दो। नागिन तो सुना है नाक से ज्यादा खतरनाक होती है। माफ कर दो, मेरा सब कुछ ले लो, लेकिन सब कुछ ले लो, औरत है ना, ये हथियार आजमाए बिना कैसे रह सकती थी। प्लीज प्लीज मुझे जाने दो। जैसे मुंह हंसता है वैसे कभी गला हंसता देखा है क्या? न नहीं, मैंने भी नहीं देखा, अब देखूंगा। उसने बड़ी दक्षता से चाकू के एक ही वार से उसका गला एक कान से दूसरे कान तक काट दिया। बुधवार सात जनवरी। स्टोर खुलते ही पुरसुमल स्टोर पहुंचा, जो कि स्टाफ के लिए काफी हैरानी की बात थी। उसने अपने हम उम्र मैनेजर को अपने ऑफिस में तलब किया। स्टोर का बाहर सड़क तक नजारा कराने वाली विशाल ग्लास विंडो पर उसने वेनेटियन ब्लॉडर्स का पर्दा खींच दिया। विराजिए तिवारी जी, पुरसुमल गंभीरता से बोला। थैंक यू, मैनेजर उसके सामने बैठता हुआ बोला। तिवारी जी, आप मेरे भरोसे के आदमी हैं, आपके सदके मेरा कारोबार चलता है। आज मुझे आज तक कभी आपसे ना उम्मीदी नहीं हुई। उम्मीद करता हूं कि आज भी नहीं होगी। नहीं होगी, मैनेजर ने संकोच बोला। क्यों होगी? मेरा एक व्यक्तिगत काम है जिसके लिए स्टोर के इतने मुलाजिमों में से मैंने आपको महज इसलिए चुना क्योंकि आप मेरे भरोसे के आदमी हैं, बल्कि इसलिए भी चुना है क्योंकि आपकी उम्र और कद काठ मोटे तौर पर मेरे से मिलता है और आपकी रंगत मेरी तरह गोरी है। कोई फर्क है तो ये है कि इस उम्र में भी दूर की बिनाई ठीक होने की वजह से आप बाईफोकल्स नहीं लगाते। आपके बाल काले हैं लेकिन खोपड़ी खलवाट है और आप मूछ नहीं रखते। बाकी एक छोटा सा फर्क तोंद का भी है जो कि मेरे है, आपके नहीं है, लेकिन मुझे उम्मीद है कि उसकी तरफ किसी की तवज्जो नहीं जाएगी। मैं कुछ समझा नहीं सर। अभी समझ जाएंगे, कमीज उतारिए। जी, और पतलून भी। चंगुलानी साहब, आप।
फिर पुरसुमल को खुद भी कपड़े उतारता देखकर वो खामोश हो गया। मेरा सूट पहनिए, पुरसुमल बोला, देखें कैसा आता है आपको। लेकिन सर क्यों? ताकि मेरा वो व्यक्तिगत काम हो सके जिसका मैंने अभी आपसे जिक्र किया था। ओह, दोनों ने आपस में कपड़े तब्दील किए। जंच रहे हैं, पुरसुमल विनोदपूर्ण स्वर में बोला। सूट ही इतना शानदार है कि मैनेजर संकोचपूर्ण स्वर में बोला, जो पहनेगा जचेगा और उम्र में दस साल छोटे लग रहे हैं। जवाब में मैनेजर ने अपनी खलवा खलवाट पर हाथ फेरा। इसका क्या है, आजकल लोग बाग नौजवानी में गंजे हो जाते हैं। तिवारी खामोश रहा। अभी एक आदमी यहां आएगा जो कि फिल्मों में मेकअप मैन का काम करता है। वो अपने साथ मेरे हेयर स्टाइल जैसा विग लाएगा जो वो आपके सिर पर फिट करेगा और आपके चेहरे पर मेरे जैसी नकली मूछें लगाएगा। बाईफोकल्स की जगह वो एक प्लेन ग्लासेस का चश्मा आपके लिए लाएगा। वो अपने काम से फारिग हो जाएगा तो आप इधर मेरी कुर्सी पर बैठेंगे और ग्लास विंडो पर से पर्दा हटा देंगे ताकि आपको सारे स्टोर से और बाहर सड़क से देखा जा सके। मैं समझ गया, मुझे यहां आपकी जगह लेनी है ताकि आप चुपचाप कहीं जा सकें। ठीक समझे आप। लेकिन आपकी सेक्रेटरी यहां आ गई तो, या स्टाफ का कोई आदमी आ गया तो? कोई नहीं आएगा। मेरे ऑफिस के दरवाजे पर बाहर लाल बल्ब जलता हो तो आप जानते हैं भीतर कोई नहीं आता। जी हां, किसी की मजाल ही नहीं होती। एग्जैक्टली। बाहर लाल बल्ब जलाकर आप तब तक यहां बैठेंगे जब तक कि मैं लौट नहीं आता। जाने से पहले मैं अपनी सेक्रेटरी को यह हिदायत दे दूंगा कि जब तक मैं ऑर्डर कैंसिल ना करूं मुझे कोई टेलीफोन कॉल ना लगाई जाए और किसी विजिटर को मुलाकात के लिए मेरे पास ना भेजा जाए। Okay? Okay. You will manage it ना? Yes sir. इतना दिखावा कर लेंगे कि कोई बाहर से देखे तो यही समझे कि सेठ जी आज कामकाज में बहुत बिजी हैं। Yes sir. Good. तभी मेकअप मैन ने दरवाजे से भीतर कदम रखा। ठीक ग्यारह बजे पैदल चलता हुआ जीत सिंह तारदेव थाने पहुंचा। बैग गार्ले के हवाले था जो कि वहां से बहुत दूर एक बिजी टैक्सी स्टैंड पर अपनी टैक्सी लगाए बैठा था। हवलदार रावले ने उसे पहचान कर थानाध्यक्ष तक पहुंचाया। जीत सिंह ने उसे सलाम किया और विनीत भाव से बोला, हाजिरी भरने आया साहब? बहुत एहसान किया मेरे ऊपर। इंस्पेक्टर गोविलकर उसे घूरता हुआ बोला। जीत सिंह ने थूक निगली। वो सम्मान की मुद्रा बनाए खामोश खड़ा रहा।
बैठ। जीत सिंह के चेहरे पर हैरानी के भाव आए। सुना नहीं? गोविलकर झिड़क कर बोला। जीत सिंह हड़बड़ाता सा एक कुर्सी पर बैठा। किस फिराक में था ये काइया पुलिसिया? बिठा क्यों रहा है उसे? कल रात कहाँ था? कोई खास जगह नहीं था साहब। यहाँ से छूटकर नहाने धोने और कपड़े बदलने की नीयत से चिंचपोकली अपने घर गया था। फिर चौपाटी चला गया। उधर के ही एक ढाबे से खाना खाया और चौपाटी की रेत में सो रहा। घर जाकर क्यों नहीं सोया? अंदेशा था साहब। क्या अंदेशा था? साफ बोल, किश्तों में बात ना कर। अंदेशा था कि रात को किसी भी वक्त पुलिस आएगी और उठाकर ले जाएगी, इसीलिए चौपाटी पर सोया। जी हाँ। ताजमहल होटल जाना था। तू तो रईस आदमी है, इतना माल है तेरे पल्ले, अभी गिना या नहीं? साहब, आप फिर वही इल्जाम। स्टोर के मालिक पाटिल साहब ने पीछे के तीन सूट केसों का रोकड़ा गिना था। उस हिसाब से तेरे पल्ले पचास लाख पड़े हैं। आपकी खाम ख्याली है साहब। असल में मैं बताऊं तो कहां था? बताइए। तो पास्कल के बार में था। वो कहां है? क्या तुझे नहीं मालूम? नहीं। धारावी में है, वहां के एक्रेजी के नाम से जाने वाले इलाके में। मैं वहां कभी नहीं गया साहब। तू कल वहां था और वहां तूने रामखुश नाम के एक मवाली का खून किया था और फिर लाश को उसकी कार में लाद कर कार नाले में गिरा दी थी। मैंने? जीत सिंह हाहाकारी स्वर में बोला। हां तूने। कौन कहता है? भंवरलाल तागड़े नाम का एक मुखबिर कहता है। वो अभी हमारी पकड़ाई में नहीं आया। रात को कहीं खिसक गया, तेरी तरह चौपाटी पर जाकर सो रहा होगा। लेकिन भागकर कहां जाएगा? वो तेरी करतूत का चश्मदीद गवाह जान पड़ता है। पकड़ा जाएगा तो तेरी साफ शिनाख्त करेगा। साहब, आपने कहा था कि पुलिस की निगाह हर वक्त मेरे ऊपर होगी। अगर ऐसा था तो कत्ल के मामले में पुलिस किसी मुखबिर की मोहताज क्यों है? पुलिस को तो खुद ही मालूम होना चाहिए था कि मैं कहां था और कहां मैंने क्या किया था। बहस अच्छी कर लेता है, ऐन अपने वकील के माफिक। जीत सिंह खामोश रहा। साले, पुलिस को एक तेरा ही काम है। आप ही बोला साहब। कल रात पुलिस तेरे पीछे होती तो तुझे रंगे हाथों गिरफ्तार न करती। गोविलकर ने घूर कर जीत सिंह को देखा। वैसे तो कोई कसर भी नहीं थी रंगे हाथों गिरफ्तारी में। बाल बाल बचा तू साले। पुलिस के पास्कल के बार में पहुंचने से जरा ही पहले तू खिसका था उधर से।
मैं उधर गया ही नहीं था साहब। मुखबिर क्यों झूठ बोलेगा? अब मैं क्या बोलूं साहब? उसके बाद देर रात गए धारावी के ही एक और इलाके में तूने तीन खून किए। कौन से इलाके में? मुझे क्या मालूम साहब। काला किला, जो कि उधर लक्ष्मी बाग के बाजू में है, उधर खाली पड़ा एक गोदाम, बाहर सड़क पर खड़ी एक सफेद मारुति वैन, दोनों जगह लाशें। अब याद आया कुछ? कहां से याद आएगा साहब, मेरा उधर क्या काम, मैं तो चौपाटी पर। देख, अगर तू अपना गुनाह कबूल कर ले तो खुद पुलिस ही अदालत से दरख्वास्त करेगी कि वो तेरे साथ नरमी से पेश आए। कैसे नरमी से पेश आए? फांसी की रस्सी रेशम की बनवाने का हुक्म जारी कर देगी या रस्सी की लंबाई कम कर देने का? अरे हम दरख्वास्त लगाएंगे कि तुझे फांसी की जगह उम्र कैद की सजा दी जाए। अभी तू नौजवान है, उम्र कैद काट कर जब छूटेगा तो तब भी तेरे सामने अभी बहुत जिंदगी बाकी होगी। साहब, क्यों गरीब मार कर रहे हो? क्यों ऐसा गुनाह कबूल करने की राय दे रहे हो जो मैंने नहीं किया? साले, मैं तुझे डकैती का गुनेगार भले ही ना साबित कर पाऊं, लेकिन कत्ल का मुजरिम मैं तुझे साबित करके रहूंगा। साहब, मैं आपकी कामयाबी की दुआ तो नहीं कर सकता क्योंकि वो मेरे लिए बददुआ होगी, लेकिन इतना फिर भी कहूंगा कि वक्त ही जाया करेंगे, आप कुछ साबित नहीं कर पाएंगे। हम कुछ साबित नहीं कर पाएंगे या तूने कुछ किया नहीं, दोनों एक ही बात है। मुझे हैरानी है तेरे पर जीत सिंह, जैसा शातिर मुजरिम तू साबित हुआ है वैसा सूरत से जरा नहीं लगता। क्योंकि मैं हूं ही नहीं शातिर मुजरिम। बराबर है, शातिर और दिलेर, दिलेर और खुशकिस्मत, रंगे हाथों पकड़ा जाकर भी आजाद है। अब मेरे लिए क्या हुक्म है साहब? गोविलकर का जी तो चाह रहा था कि अपने से जुबान लड़ाते उस कमीने को वहीं ढूंढ दे, लेकिन उसे अपने जॉइंट कमिश्नर की चेतावनी नहीं भूल रही थी। दफा हो जा, वो बोला। जीत सिंह उछलकर खड़ा हुआ। शुक्रिया साहब, वो बोला, और मेरा इंतजार करना दफा 302 के तहत गिरफ्तारी के लिए। पुरसोमल अपने फ्लैट पर पहुंचा। कॉल बेल के जवाब में सुष्मिता ने दरवाजा खोला। अरे, उस पर निगाह पड़ते ही वो बोली, ये क्या हुलिया बनाया हुआ है? तेल का कनस्तर उलट गया। पुरसोमल हंसता हुआ बोला, ऊपर आकर पड़ा। सारा सूट तेल तेल हो गया। मैनेजर के कपड़े पहनकर आया।
मुझे फोन कर दिया होता, मैं नया सूट वहीं ले आती। एक ही बात है। पुरसोमल ने बेडरूम में जाकर नया सूट निकालकर पहना और उतारे हुए कपड़ों को तय करके एक पेपर बैग में डाला। चाय बना दूं क्या? सुष्मिता बोली। हाँ बना दे, मैं थोड़ा रेस्ट करके जाऊंगा। सुष्मिता किचन में चली गई। पुरसोमल ड्राइंग रूम में आ बैठा। एक साइड टेबल पर रखे सिगार बॉक्स में से उसने एक सिगार निकाला और उसे बड़े यत्न से सुलगाया। वो सिगार वहां मेहमानों के लिए रखे जाते थे। आम हालात में वो सिगार नहीं पीता था, लेकिन आज हालात आम कहाँ थे। सब ठीक हो जाएगा, वो होंठों में बुदबुदाया। सब ठीक हो जाएगा। सुष्मिता एक ट्रे पर चाय के दो कप और एक बिस्कुटों की प्लेट रखे वहां पहुंची। उसने पति को चाय और बिस्कुट सर्व किए और फिर दूसरा कप खुद लेके उसके सामने बैठ गई। उसने चाय का एक घूंट पिया और फिर तृप्तिपूर्ण भाव से होंठ चटकाता बोला, गुड। आज सिगार पी रहे हो? सुष्मिता बोली। ऐसे ही जी कराया। जी कराया? सोचा जी मार के जीना भी कोई जीना है। क्या कहने? नहीं। क्या नहीं? जी मार के जीना भी कोई जीना है? वो तो है। आज ऐसी बातें क्यों सोच रही हैं आपको? यूं ही जरा रिलैक्स्ड मूड में हूं, शायद इसलिए। हम्म, मैं कुछ और भी सोच रहा था। और क्या? इंसान गुनाह करता है तो उसे छुपाने की कोशिश क्यों करता है? क्योंकि क्योंकि वो सजा से डरता है। सजा से डरता है तो गुनाह क्यों करता है? सुष्मिता सख्त पकाई। क्या गुनाह करते वक्त उसे खबर नहीं होती कि गुनाह की सजा भी मिलती होती है? मेरे ख्याल से कई बार हालात ऐसे बन जाते हैं कि ना चाहते हुए भी इंसान गुनाह करने पर मजबूर हो जाता है। ये बात तो तुमने ठीक कही। हालात के ही तो हवाले होता है आम इंसान। पुरसोमल ने चाय की एक चुस्की ली, सिगार का एक कश लगाया और फिर बोला, ऐसी कोई मजबूरी कभी तुम्हारे सामने पेश आई क्या? जी। मैंने कहा, ऐसी कोई मजबूरी कभी तुम्हारे सामने पेश आई कि ना चाहते हुए भी तुम्हें गुनाह करना पड़ा हो? जी जी नहीं। फिर तो तुम खुशकिस्मत हो, यानी कि स्ट्रेट और इवेंटलेस लाइफ रही आज तक तुम्हारी। कहा, जवान बहन नहीं मरी क्या मेरी? वो उसकी लाइफ थी, मौत उसकी लाइफ का वाकया था।
बड़ी अनोखी बातें कर रहे हैं आज आप। पुरसोमल ने चाय का कप खाली करके मेज पर रखा और फिर बोला, बेडरूम में एक पोर्टेबल टेप रिकॉर्डर पड़ा है, उसे उठा के यहाँ ले आओ। मन ही मन एक अजीब सी बेचैनी महसूस करती सुष्मिता उठी और बेडरूम की तरफ बढ़ी। न जाने क्यों एकाएक उसे फ्लैट का वातावरण बोझिल लगने लगा था। वो टेप रिकॉर्डर के साथ लौटी। पुरसोमल ने जेब से ऑडियो कैसेट निकालकर टेप रिकॉर्डर में डाला। पारिवारिक विषमताओं वाले लंबे टीवी सीरियल तुम बहुत शौक से देखती हो। समझ लो ऐसे किसी टीवी सीरियल का एक एपिसोड आज मैंने दिखाया। दिखाया? पति को टेप रिकॉर्डर ऑन करता पाकर वो बोली, हाँ, ऑडियो वाला हिस्सा टेप रिकॉर्डर पेश करेगा, विजुअल्स का तसव्वुर तुम्हें खुद करना पड़ेगा। So here you are. Sushmita की अपनी स्पष्ट आवाज फ्लैट में गूंजी, फिर जीत सिंह की आवाज। सुष्मिता का कलेजा लरच गया। आतंकित भाव से उसने पुरसोमल की तरफ देखा तो उसने उसे आंखें नीचे सिगार के छोटे छोटे कश लगाते पाया। टेप चलता रहा। हर तीसरे क्षण टेप में से ऐसी इल्जाम लगाती आवाज निकलकर फ्लैट में गूंजी कि उसे हर बार लगा कि उसके दिल की धड़कन बंद हो जाएगी। मौत, ग्राहक और जीत का कोई भरोसा नहीं, कभी भी आ सकता है। फिर टेप रिकॉर्डर से आवाज निकलनी बंद हो गई। पुरसोमल ने आंखें खोली। सोफे पर अध लेटे पड़े खुद को सीधा किया और फिर हाथ बढ़ाकर टेप रिकॉर्डर का स्विच ऑफ किया। उसने अपलक सुष्मिता की तरफ देखा। सुष्मिता का चेहरा राख की तरह सफेद था। मुंह मांगी कीमत अदा करने का ऐलान करके गया वो, पुरसोमल धीरे से बोला, अपनी कोई कीमत मुकर्रर की या नहीं अभी तुमने? सुष्मिता के मुंह से बोल नहीं फूटा। पिछहत्तर अदा कर चुका, जो कि यहां मौजूद है। सुष्मिता के चेहरे पर हाहाकारी भाव आए। यहां मौजूद है, यही उसने सुना क्या? यानी कि ऐसी ही एक बड़ी रकम के साथ वो यहां पहुंचने वाला है। पहुंचने वाला है? उसकी मौजूदगी में सुष्मिता को ऐसा लगा जैसे कोई उसका दिल मुट्ठी में जकड़कर मसल रहा हो। मुझे नहीं मालूम था कि औरतें इतनी महंगी भी होती हैं। आप आप बड़ी कठिनाई से वो बोल पाई। क्या कह रहे हैं?
तुम्हें मालूम है मैं क्या कह रहा हूँ? पुरसुमल शांति से बोला, नहीं मालूम तो बोलता हूँ। सुष्मिता, तुमने उस लड़के को और मुझे ही धोखा नहीं दिया, खुद अपने आप को भी धोखा दिया। एक सांस में उसे दफा होने को कहती हो और दूसरी सांसों में उसके लाए नोटों के नजराने को कबूल बोलती हो। वो वो जबरदस्ती, कैसी जबरदस्ती? कोई जबरदस्ती नुमाया नहीं है। उसने जबरदस्ती करनी होती तो कहीं और करता, किसी और तरीके से करता। उसने सिर से पांव तक एक निगाह सुष्मिता पर दौड़ाई। जबरदस्त शय के साथ करता। जो किया तुमने अपनी रजामंदगी से किया और वो तुम्हारे लालच ने कराया, तुम्हारे इस गुमान ने कराया कि तुम दो किश्तियों की सवारी कर सकती थी। क क्या कराया? मेरे से दोबारा परछत्ती नहीं चढ़ी जाएगी। जो बालकनी में से सीढ़ी उठाई और परछत्ती से सलेटी रंग का बड़ा ब्रीफ केस और महरून रंग का सूटकेस उतारकर यहां लाओ। जाओ। वो उठी और यंत्र चालित सी आगे बढ़ी। पीछे पुरसुमल की सिगार नोशी तेज हो गई। दोनों चीजों के साथ वो वापस लौटी। सूटकेस में चालीस लाख रुपए हैं, पुरसुमल बोला। ब्रीफकेस में पैंतीस लाख। मैंने देखे और गिने। देखे? वो फुसफुसाई। गिने? तुम्हारी पार्ट पेमेंट। आप मुझ पर बेजा इल्जाम लगा रहे हैं, वो तड़प कर बोली। दूसरे की बीमार सोच मेरे पर थोप रहे हैं। बीमार तो यकीनन, क्योंकि दुनिया की किसी औरत को मैं इतनी बड़ी कीमत के काबिल नहीं समझता। मुझे उस लड़के पर गुस्सा नहीं आता, उस पर तरस आता है। गुस्सा तुम पर आता है। म मेरे पर? क्योंकि तुमने उसे धोखा दिया, उसके साथ बेवफाई की, वादा खिलाफी की। मैंने उससे कोई वादा नहीं किया था। बराबर किया था। तुमने उससे कहा था कि उसके सदके अगर तुम्हारी बहन बच जाती तो तुम उम्र भर उसके पांव धो धो के पीती। क्या आपको ये भी मालूम है? वो भौचक्की सी बोली। मीरा मेरी जात बहन है, उसकी निष्ठा सहेली के लिए कम और जात भाई के लिए ज्यादा निकली। ओह, अब बोलो, कैसे पांव धो धोकर पीती? रोज सुबह उसके घर चरणामृत लेने जाया करती या उसे कहती कि दूध वाले की तरह, अखबार वाले की तरह वो तुम्हें चरणामृत सप्लाई किया करता। उसके मुंह से बोल नहीं फूटा। उसने ठीक कहा था कि अपना वादा निभाता तुम्हें इसलिए जरूरी नहीं लगा क्योंकि तुम्हारी बहन वक्त से पहले मर गई।
मैंने जो किया शादी से पहले किया। वो सर झुकाए दबे स्वर में बोली, अभी आप खुद कबूल करके हटे हैं कि कई बार इंसान गुनाह करने के लिए मजबूर हो जाता है। यानी कि तुम कबूल करती हो कि उसके साथ वादा खिलाफी करके तुमने गुनाह किया? हाँ। हर गुनाह की तलाफी होती है। तुम अपने गुनाह की तलाफी करना चाहती हो? कब कैसे? सोचो। अब कुछ नहीं हो सकता। अब मैं आपकी ब्याहता बीवी हूं। ये बंधन टूट सकता है। सुष्मिता ने तमक कर सिर उठाया। मेरी एक बात का जवाब दो, मैंने तुमसे शादी क्यों की? क्या इसलिए कि तुम बहुत खूबसूरत थी? मैं मैं क्या बोलूं? ना बोलो तुम, मैं ही बोलता हूं। मेरा जवाब है कि ऐसा नहीं था। ऐसा होता तो पहले मैंने तुम्हारी बहन पर निगाह मैली की होती, जो कि मेरी मुलाजिम थी। तुम जाती तौर पर जानती हो कि मैंने ऐसा कभी ख्याल भी नहीं किया था। मेरे ऐसे ख्यालात होते तो क्या मैं इंतजार कर रहा होता कि तुम्हारी बहन मरती और मैं तुम्हारे रूबरू होता? मुंबई शहर में खूबसूरत औरतों का तोड़ा है क्या? क्या मेरे लिए ऐसी औरत से शादी करना जरूरी था जो दहेज में तीन बच्चों के भरण पोषण की बदमजा जिम्मेदारी साथ लाने वाली थी? नहीं। फिर भी मैंने तुमसे शादी क्यों की? क्योंकि तुम्हारी बहन के अंतिम संस्कार के वक्त जब मैंने उन तीन अबोध बिना मां के बच्चों की मुरझाई सूरत देखी थी, जब मैंने बहन की लाश पर कलेजा चाक कर देने वाला विलाप करते तुम्हें देखा था, तो मेरे दिल से खुद ही आवाज उठने लगी थी कि मुझे इन लोगों का आसरा बनना चाहिए था। मुझे गिट good deed of the life time के तौर पर इन लोगों को अपनाना चाहिए था। मैं अपने साईं झूलेलाल की कसम खाकर कहता हूं कि अगर तुम इनकार कर देती तो तब भी अस्मिता के बच्चों के लिए मैं वही कुछ करता जो कि मैंने तुमसे शादी के बाद किया। मैं तुम्हारी भी हर जरूरत निस्वार्थ पूरी करता और समझता कि जिस बेमिसाल निष्ठा और ईमानदारी से तुम्हारी बहन ने मेरी मुलाजमत की थी, मैंने उसका बदला उतारा। तुमने मुझसे शादी करना क्यों कबूल किया? मैं तुमसे नहीं पूछूंगा, लेकिन मैंने तुमसे शादी क्यों की ये राज मैंने पूरी पूरी ईमानदारी और साफ गोई से बयान कर दिया। वो रोने लगी। वो लड़का मुझे बड़ी औकात का पहाड़ बताता था, जिसकी ऊंची चोटी पर जा बैठना तुम्हारा सपना था। सपने जरूर देखने चाहिए, सपने जिंदगी रंगीन करते हैं। रंगीन सपने जिंदगी और ज्यादा रंगीन करते हैं, और दौलत से ज्यादा रंगीन सपना और कौन सा हो सकता है।
एक क्षण ठिठक कर पुरसूमल ने रोती सुष्मिता पर निगाह डाली और फिर बोला, जैसा कि मैंने अभी कहा, जी मार के जीना कोई जीना नहीं। अगर तुम्हारा जी दौलत में लगता है तो वो अब कहीं और भी बहुत आयत में उपलब्ध है। अगर पैसे से ही आदमी के बच्चे की औकात बनती है तो अब उस लड़के की औकात भी छोटी नहीं। ऊपर से तुम्हें अपने गुनाह की तलाफी का मौका मिलेगा। तभी कॉल बेल बजी। सुष्मिता ने चिहुक कर दरवाजे की तरफ सिर उठाया। वो आ गया। पुरसुमल सुसंयत स्वर में बोला, तुम अभी इसी घड़ी से मेरी तरफ से मुकम्मल तौर पर आजाद हो। तलाक की कानूनी कार्यवाही बाद में होती रहेगी। जाओ। यंत्र चालित सी वो उठी। वैसे ही अंदाज से उसने अपने आंसू पोंछे। ये सब साथ लेके जाओ, और भी किसी चीज की जरूरत समझो तो वो तुम्हें यहां से ले जाने की खुली छूट है। उसने सेंटर टेबल पर से एक हाथ में सूटकेस और दूसरे में ब्रीफ केस उठा लिया। कॉल बेल फिर बजी। भारी कदमों से वो आगे बढ़ी। दरवाजे पर पहुंचकर उसने एक क्षण को ब्रीफकेस नीचे रखा और दरवाजे की चिटकनी गिराकर उसे खोला। सामने कंधे से कैनवस का बैग लटकाए जीत सिंह खड़ा था। सुष्मिता ने खाली खाली निगाहों से उसकी तरफ देखा। सुष्मिता, वो बोला, मैं सिर्फ दो। यहां कोई सुष्मिता नहीं रहती। वो एक एक शब्द पर जोर देती हुई बोली, ये मिसेस चंगुलानी का घर है, आइंदा भी याद रखना। उसने सूटकेस और ब्रीफकेस बाहर फेंके और भड़ाक से दरवाजा बंद कर लिया। एक क्षण को जीत सिंह को यूं लगा जैसे उसे लकवा मार गया था। मुंह बाएं उसने अपने मुंह पर बंद हुए दरवाजे की तरफ देखा, जिसके पीछे से सिर्फ एक क्षण के लिए एक छलावे की तरह सुष्मिता प्रकट हुई थी और गायब हो गई थी। ग्लानि और अपमान के मारे जीत सिंह का उस वक्त जी चाह रहा था कि उस पर बिजली गिरती है और वो वहीं भस्म हो जाता। कितने ही क्षण वो बुत बना वहीं खड़ा रहा। आखिरकार उसके शरीर में हरकत हुई। उसने बैग को कंधे से लटक रहने दिया और झुककर सूटकेस और ब्रीफकेस उठाए। भारी कदमों से जैसे अपनी सलीब को खुद ढोता हुआ वो लिफ्ट तक पहुंचा। जिस लिफ्ट पर सवार होकर वो उस मंजिल तक पहुंचा था, वो तब भी वहीं खड़ी थी और उसका दरवाजा खुला था। वो लिफ्ट में दाखिल हुआ। उसने ग्राउंड फ्लोर का बटन दबाने के लिए हाथ बढ़ाया, लेकिन फिर हाथ वापस खींच लिया। उसने ब्रीफ केस खोला। अपेक्षा अनुसार वो नोटों से ठुसा हुआ था। उसने सारे नोट विशाल लिफ्ट में अपने सामने उलट दिए।
सूटकेस और बैग के नोट भी उसने पहले नोटों पर ढेर कर दिए। लिफ्ट में उसके सामने नोटों का अंबार लग गया। उसने जेब से माचिस निकाली और उसकी एक तीली जलाई। एक हाथ में जलती तीली थामे उसने दूसरे हाथ से ग्राउंड फ्लोर का बटन दबाया। निशब्द लिफ्ट के दरवाजे बंद हुए और वो नीचे को सरकने लगी। उसने जलती तीली नोटों के ढेर पर उछाल दी।
दोस्तों, इसी के साथ ये कहानी यहीं कंप्लीट होती है। आपको कहानी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, एक कंप्लीट ऑडियो बुक बनाने में बहुत मेहनत लगती है। ऐसे में आपका वीडियो पर एक लाइक और कमेंट बहुत मैटर करता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक खुश रहें, मुस्कुराते रहें, अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखें। Thank you for watching.